महराश्ट के सियासी संकट में एक जबरदस्त मोडा गया है सिपसेना से बागी हुए एकनाथ सिंदे ने बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बनाने की कबायत शुरू कर दी है इंडिया टूडे की खबर के मुताबिक एकनाथ सिंदे सुक्रवार की रात गोहाटी से निकले थे उन्होंने बडोदरा में जाकर महराश्ट के पूर्व सियम और बीजेपी के दिगज नेता देवेंद्र फटनवी से मुलकात की ऐसे भी दाबे हुए कि अमिद साभी बडोदरा में मौजूद थे लेकिन इसकी किसी ने पुष्टी नहीं की है कि अमिद साभी बैठक में थे या नहीं मेडिया रिपोर्ट के मुताबिक गोहाटी के होटल में बागियों के साथ रह रहे एकनाथ सिंदे प्राइवेट जेट से सुक्रवार की रात बडोदरा रवाना हुए थे एकनाथ सिंदे ने बडोदरा में फटनवीस से मुलकात की उनसे मुलकात के बाद सिंदे सनिवार की सुबद 6 बच कर 45 मिनट पर गुहाटी बापस लोट गए दूसरी तरब देवेंदर फटनवीस को लेकर दावा है कि उन्हें सुक्रवार की रात साढ़े 10 वजे मुंबई एरपोर्ट पर देखा गया था सिंदे से मुलकात के बाद वो भी मुंबई लोटा है ऐसे भी कावे हो रहे हैं कि सुक्रवार की रात अमित्सा बडोदरा के सरकिट हाउस में मुझूद थे बड़ी बात यह है कि सनिवार की सुब़ा ही पत्रकारों के सवालों के जबाब में सिपसेना सांसत संजे राउग ने देवेंद्र फटनवीश को महराष्ट के सियासी संकट से दूर रहने की सला दी थी मैं देवेंद्र जी को देवेंद्र जी को एक सला दूंगा वो भी राजनीते में बहुत सालों से माहिच खिला रही है महराष्ट में लगातार गहराते सियासी संकट के वीच सनिवार को मुंबई के सिपसेना भवन में कारकारनी की बैठक भी हुई इसमें छह परस्ता उपास किये गए जिसमें बागी विधायकों को किसी भी सूरत में माफ नहीं करने का फैसला भी लिया गया बैठक में नहीं आने वाले एकनाच सिंदे समित 16 बागी विधायकों को अयोग भोसित करने से जुड़ा नोटिस भी जारी किया गया जारी नोटिस में बागी विधायकों को 27 जुन की शाम 5 बजे तक अनुपस्थित रहने पर लिखित जवाब देने को कहा गया है इन सब के भी सनिवार की साम ऐसी खबरे आई कि बडोदरा में देवेंदर फटनवीस और एगनाच सिंदे की मुलाकात हुई है इस कबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे ये वन इंडिया हिंदी के साथ महरास्ट में सियासी रार की बीच शूसेना के बागी विधायक बाला साहब ठाकरे के नाम से एक नई सियासी पार्टी को जन्म दे सकते हैं बागी शूसेना विधायकों के साथ असम के गुहाटी में ठहरे एकनाच शिंदे नई पार्टी बना सकते हैं शियुसेना के बागी विधायक दीपक केसरकर ने इस बात के संकेती है एनाई के साथ बाचीत में उनुने कहा कि हमारे पास 38 विधायकों का समर्थन है हम विधान सभा में एक नया दल गठित करेंगे जिसका नाम बाला साहब ठाकरे शियुसेना हुका यह खबर उद्धव ठाकरे के नित्रत वाली शियुसेना द्वारा विधान सभा सायोग ठहराये जाने के दबाओ के बीच आई है आपको बता दें कि एकनाज शिंदे की बगावत के बार शियुसेना ने उन्हें मनाने की कोशिश की लेकिन बात नहीं बने जिसके बाद अब शियुसेना की कोशिश पार्टी बचाने पर shift हो चुकी है क्योंकि floor test होते ही सरकार गिरने की पूरी समभावना नजर आ रही है पहीं पार्टी बचाने के लिए अब शुसेना बागियों के खिलाफ कारवाई की बात कर रही है इसके लिए डिप्टी स्पीकर से शिकायत की जा रही है और बागी विधायकों को नोटिस भेजने की तयारी भी है सियम उद्धव ठाकरे पहले ही बागी विधायकों को अपनी तरफ से अल्टीमेटम दे चुके हैं जिसमें उन्होंने 24 घंटे के भीतर वापसी की बात कही थी है राजनितिका सहजता में अकेले पड़े उद्धव ठाकरे शियुसेना की राष्ट्री कार्यकार्णी की बैठक को संबोधित कर रही है जिसमें बागीयों को सपष्ट संदीज देने की कोशिश की जा रही है ताकि शियुसेना में अपना सियासी रुद्वा कायम रख सके क्योंकि राजनितिक हलकों से मिली जानकारी के अनुसार बताया जा रहा है कि भारी संख्या में शिवसेना सांसद भी बागी रुखक त्यार कर सकते हैं बताते चले कि शिंदे गुट ने नई पार्टी बनाने की बात तो की है हाला कि नियमों के हिसाब से पहले अलग गुट को मानेता मिलना जरूरी है उसके बाद पार्टी के नाम और मानेता के लिए चुनाव आयोग तक जाना होगा ये सब करने के बाद ही नई पार्टी का गठन किया जा सकता है तो फिलाल के लिए इस खबर में इतना है अपडेट्स के लिए बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ महराष्ट में जारी शिवसेना वर्सस शिवसेना की लडाई और गहरा गई है मान मनवल और मनोहार के बाद भी एकनात शिंदे अपने रुख पर अडे हुए है लेकिन इस बीच उन्हें महराष्ट विधान सभा से एक जोरदार जटका लगा है महराष्ट विधान सभा के डिप्टी स्पीकर नरहरी जिर्वाल ने उनके अर्मानों पर पानी फेरते हुए अविश्वास प्रस्ताव को खारिच कर दिया है लिहाजा यहाँ से मायूसी हाथ लगने के बाद शिंदे गुट ने फैसला किया है कि वो अब सुप्रीम कोर्ट का रुख करेंगे शिंदे की ओर से ये फैसला ऐसे वक्त पर लिया गया है जब डिप्टी स्पीकर ने 16 बागी विधायकों को नोटिस जारी किया है उनसे 26 जून तक जवाब बांगा गया है आपको बता दें कि शिंदे गुट के विधायक अभी भी गुवाहाटी के एक रिजॉर्ट में बने हुए हैं इस बीच महाराष्ट के सियासी गलियारों में एक चर्चार ने जोर पकड़ा है कि एकनाथ शिंदे शिवसेना पर आधिपत्य नहीं जमाएंगे बलके अपने गुट के विधायकों के साथ एक अलग दल का गठन करेंगे इस बीच उड़ते उड़ते एक खबर ये भी आई कि वे अपने दल के नाम में शिवसेना और बाल ठाकरे के नाम का भी इस्तिमाल करने वाले हैं चर्चा ऐसी थी जिससे उद्धव के नेत्रित्व वाली शिवसेना के भी कान खड़े हो गए लिहाजा उन्होंने अगाडी मारते हुए सीधे चुनाव आयों के दर्वाजे पर दस्तक देने की बात कह डाली उद्धव ठाकरी की ओर से इस बात को लेकर पुरजोर आपत्ती जताई गई है कि शिवसेना के नाम का इस्तिमाल नहीं कर सकता इसे लेकर उद्धव गुट ने कारेकारणी की एक बैठक भी बुलाई जिसमें इस बात को लेकर प्रस्ताव पास हुआ कि किसी भी समूह या गुट को शिवसेना या बाल ठाकरे के नाम का इस्तिमाल करने की अनुमती नहीं दी जाएगी कारेकारणी की इस बैठक में पहुँचे नेताओं ने उद्धव ठाकरे में अपनी आस्था दिखाई साथी बागी विधायकों को लेकर आगे का फैसला उद्धव ठाकरे पर छोड़ दिया इस दोरान उद्धव ठाकरे ने पार्टी के बागी विधायकों को लेकर कहा कि वे एक ऐसे बंपर बैठे हैं जो सुलग रहा है वहीं शिंदे पर व्यंग कस्ते हुए उन्होंने कहा कि एक नाथ शिंदे पहले नाथ थे अब दास हो चुके हैं आपको बता दें कि इस बीच एक ऐसी चर्चा ने जोर पकड़ा था कि शिंदे अपने दलकानाम शिवसेना बाला साहब ठाकरे रखने पर विचार कर रहे हैं जिसके बाद उद्धव ठाकरे के गुट ने इसे गंभीरता से लेते हुए इसके खिलाफ चुनाव आयोग जाने क की बात कह डाली विरासत की सियासत को बचाने की जद्धो जिहद और इस पर पन पे हालात अब उग्र होते दिखाई दे रहे हैं महारास्ट में कुछ जगहों पर शिवसेनकों को उग्र होते देखा गया है पूरे में धारा 144 लगाई गई है उधर शिंदे गुट में शामि विधाय को और गद्धारों को इसी तरह की कारवाई का सामना करना पड़ेगा इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रहे हैं वन इंडिया हिंदी के साथ महराष्ट में जारी सियासी महा संग्राम लगातार गैराता जा रहा है शनीवार को मुंबे के शिप्षेना भवन में हुई राष्टिय कारकार्णी की बैटक में च्छा परस्ताव पारित किये गए बड़ी बात ये रही कि बागी बिधायकों को किसी भी सूरत में माफ नहीं करने का फैसला लिया गया शिप्षेना की राष्ट के कारकार्णी की बैटक खत्व होने के बाद अनुपस्तित रहने वाले बिधायकों की चिंता जरूर बढ़ गई बैटक में नहीं आने वाले एकनाथ सिंदे समेत 16 बागी बिधायकों को अयोग घोशित करने का नोटिस जारी कर दिया गया जारी नोटिस में बागी बिधायकों से 27 जून की शाम 5 बजे तक अनुपस्तित रहने पर लिखित जवाब देने को कहा गया है कहने का मतलब है कि सियम उद्धव ठाकरे ने बागी बिधायकों की खिलाब सबसे बड़ी चाल चल दी है 16 बागी बिधायकों को भेजे गए नोटिस में पूछा गया है कि आपकी सदस्ता क्योंन रद कर दी जाए एक दिल पहले सुक्रवार को ही सिपसेना ने 16 बागी बिधायकों की सदस्ता रद करने की अरजी डिप्टी स्पीकर को दी थी नोटिस में इस बात का भी जिक्र है कि अगर बागी बिधायक जवाब नहीं देते हैं तो ये मान लिया जाएगा कि उनके पास जबाब देने के लिए कुछ नहीं है इसके बाद कानून के तहट कारवाई की जाएगी सिपसेना की राष्टे कारकारणी की बैठक के बाद संजेर आउपने मीडिया को जानकारी भी उन्होंने बताया कि पार्टी ने तै किया है कि जिसने भी गदारी की है उसे माफ नहीं किया जाएगा बागी बिधायकों की खिलाब काठोर कारवाई की जाएगी अगर कोई बैक्ती या पार्टी राजनीतिक फाइदे के लिए बाल ठकने के नाम का इस्तमाल करता है तो उसके खिलाब भी कारवाई होगी इस लोगों ने कायों कितनी भी बड़ा हो नेता हो मंत्री हो जुसने शिवसरा के साथ गदारी या बेहिमानी की है उनके उपर कठोर कठोर कारवाई करने के सरवादिगार हमने एक रिजुलोशन के नादे उद्धो ठकरे साथ को दिये है और जल्दे है उसके उपर अमल हो ये इस रिजुलोशन में काया है उत्तरा resolution number six उसमें हमने कहा है बाला साथ ठाकरे का नाम अगर कोई अपने राजिने इतिक स्वार तेक लिए जूज करता है तो हमें मंदूर नहीं उसका उपर legal action लिया जाए अगर जो छोड़ कर गए है वो लोग शिवसना का नाम से लिक मत मांगे और अगर होट मांगते है तो आपने खूद के बाप के नाम पर मांगे शिवसना के बाप हमारे बाप उत्तर ठाके के नाम पर मत मांगने का अपको अधिकार नहीं आप अपने बाप के नाम से होट दूसरी तरब गुहाटी के रेडिसन ब्लू होटल में बैठब के बाद एकनाथ सिंदे ने 38 बिधायकों की सुची जारी की इसके पहले एकनाथ सिंदे ने सिपसेना के 34 बिधायकों की सुची जारी की थी आंखडों के हिसाब से समझे तो महाराश्ट की उद्धो ठाकरे सरकार को अल्गमत में लाने के लिए एकनाथ सिंदे को 37 बिधायकों की जरूरत है इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ महाराश्ट में शिव सेना वर्सल सिव सेना के बीच सियासी घमासान जारी है इसमें एक और है उद्धव ठाकरे वाली शिव सेना तो दूसरी और है एकनाथ सिंदे वाली शिव सेना दोनों के बीच तलवारें खिची नजरा रही है महरास्ट में जो जुबानी जंग अब तक मीडिया के कैमरों के सामने जानी था उसका टैंपरेचर अब और बढ़ गया है ठाडे में तो धारा 144 तक लगानी पड़ गई है एक और शिवसेना वरकर्स के एक धड़े में नाराजगी दिख रही है तो इस बीच शिवसेना के दूसरे धड़े मसलन एकनाथ शिंदे वाली शिवसेना में शिंदे समर्थक 38 विधायकों के परिवारों की सुरक्षा हटा ली गई है इस बात से एकनाथ शिंदे इस कदर खफा हुए हैं कि उन्होंने इसे लेकर CM उधव समेथ प्रदेश के ग्रह मंत्री और DJP को एक चिठे लिख डाली है जिसमें उन्होंने सरकार पर ये आरोप मढ़ दिया है कि 38 विधायकों के परिवारों की सुरक्षा का हटाया जाना दर असल दुरभावना से लिया गया फैसला है उन्होंने सीधे सीधे चेतावनी भरे लहसे में ये तक कह डाला कि अगर विधायकों के परिवार जनों को कोई चोट पहुचती है तो उसके लिए कोई और नहीं बलकि सीधे मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे संजेराउद आदित्य ठाकरे और शर्द पवार ही जिम्मिदार होंगे मराठी में पांच पन्नों में लिखी गई इस चिठी का मजमून कुछ यूँ है हम वर्तमान विधायक हैं तथा पे हमारे आवास पर और साथ ही हमारे परिवार के सदस्यों को प्रोटोकॉल के अनुसार प्रदान की गई सुरक्षा को प्रतिशोध के रूप में अवैध रूप से वापिस ले लिया गया है यह उल्लेक करने की आविशक्ता नहीं है यह भयावा है कदम हमारे संकल्प को तोड़ने का एक और प्रयास है और NCP और कॉंग्रेस के गुंडो वाली MVA सरकार की मांगो को पूरा करने के लिए हमारे हाथ जबरन मरोडने की कोशिश है शिंदे के इन आरोपों पर महराष्ट के ग्रह मंतरी दिलीप वलसे पाटिल ने ट्विटर के जरिये जवाब दिया है उन्होंने शिंदे के आरोपों को सरा सर गलत बताया है अपने ट्वीट में ग्रह मंतरी दिलीप वलसे ने लिखा है ना तो मुख्यमंत्री और ना ही ग्रह विभाग ने राज्य में किसी विधाय की सुरक्षा हटाने के आदेश दिये हैं इस संबंध में लगाये गए आरोब पूरी तरह से गलत और भ्रामक हैं आपको बता दें कि एकनाथ शिंदे के ग्रह जिले ठाने में पुलिस ने निशे धाग्या लगा दी है ऐसे में इस शेत्र में किसी भी प्रकार से हिंसा में प्रयोग किये जा सकने रायक अस्त्र शस्त्र आदी लाए या ले जाए नहीं जा सकेंगे साथ ही किसी भी तरह के भढ़काऊ पोस्टर लगाने पर भी प्रतिबंध लगाया गया है पुलिस की ओर से इस तरह के कदम एहतियाती तोर पर उठाए गए हैं इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रही है One India हिंदी के साथ महराष्ट के महासंगराम में हरुस सियासी किरदार पर जुबानी हमले हो रहे हैं जिसने सिमसेना या उसके नेताओं को चुनोती देने की कोशिश की एकनाथ सिंदे के बागी तेवर के चलते सिमसेना के लिए लगातार मुश्किले खड़ी हो रही है सिंदे कुट अपने 38 बिधायकों के साथ असम के एक होटल में डटा हुआ है दूसरी तरब सिमसेना सांसत संजे राउत ने एक बार फिर से कई मुद्दों पर बेवाक राय रखी मेडिया से बात करते हुए संजे राउत ने कहा कि सिमसेना राज और देश में बहुत बड़ी पाटी है इस पाटी को बनाने में बाला सहाब ठाकरे, उद्धर ठाकरे और सभी कारकरताओंने खून पसीना बहाया है सिमसेना पर कोई भी आसानी से टाका नहीं डाल सकता, केवल पैसे के दम पर कोई पाटी नहीं खरीच सकता है संजे राउत ने बागी विधायकों को बकरी बताते हुए मुंबई आने की चुनोती भी इसके साथ ही बीजेपी के दिगज नेता दिवेंद्र फट नवीज पर भी बड़ा हमला कर दिया पार्टी बहुत बड़ी है राज्य में और देश में इस पार्टी को बनाने में हमने खून पसीना बहाया है बाला साथ ठाकरी जी हो उद्दव ठाकरी जी हो सबी कारे करता हो तो ये पार्टी इतनी असानी से कोई हैजाक नहीं कर सकता सोज भी नहीं सकता ये पार्टी हमारे खून से बनी हुई पार्टी है शेकड़ों लोगों ने बलिदान दिया इस पार्टी के लिए सिप पैसा है किसे के पास और पैसे की बल पर कोई पार्टी खरिद नहीं सकता बकरी जैसे बेवेवेवे कर रहे है छोड़ दिजी ये बात अभी भी मौका नहीं गया है कल भी रात को शरत पाउर साब और अजीद पाउर साब जैंद्राव पाटिल प्रफुल पटेल सब मातुस रिपे आई थे उनके सामने उनके मौदूदगी में वहां से दस हैमेले ने हमसे बात कि उनके मौदूदगी में अरे क्या बोल रहा है कौन किसके साथ है आईए आप महराष्टा में फ्लोर अब दा हाउस पर किसमें कितना दम है वो पता चलेगा और मैं बहुत ही जिम्मेदारी से और कॉन्फिरेंटली बोल रहा हूँ यह हवा की बात नहीं है संजे राउद कभी हवा में बात नहीं करता उद्दो ठाकरी जो चाहते है वो इमें बोलूँगा और हमारे पास क्या है कौन सी ताकत है मुझे मालूम है और जो बगावत पे उतराए है वो अपने विधाय की बचाए आप महाराष्टा से बाहर है भाई आप महाराष्टा में आकरे बात कर लिए किसी की सुरक्षा नहीं निकाली है इस जिम्मेदारी हमारी नहीं है लोगों का गुसा जरूर है अब तक गुसा जो है उसका विस्पोर्ट नहीं हो है लेकिन हो सकता है अभी मेरे पास सांगले के लोग आए हमारे पुछना चाहते हैं हम लोग क्या करे अगर लोग भड़क गए तो आग लग जाएगी मैं आपको बताना चाहता हूँ लेकिन सब को बोला है सयम रखो मुझे विश्वास है जब विधायक मुंबई में आ जाएंगे तो हमारे पाले में आ जाएंगे मैं देवेंद्र जी को देवेंद्र जी को एक सला दूँगा वो भी राजनीते में बहुत सालों से माहिच खिला रही है आप फिर जमेले में मत पड़िए फिर एक बार जो सुभा का हो गया था ना वो शाम का हो जाएगा इस हमेले में मत पड़िए आप आप आपकी जो भी बच्ची कुची प्रतिष्टा है वो संभाल कर रखिए चुनाव में देखेंगे इस हमेले में आप मत पड़िए आप फट जाओगे नमस्कार मैं हो कुल दिवेदी और आप देख रहे हैं वन इंडिया हिंदी स्यूसेना में वर्चस्चु की लडाई के चलते धाई साल में ही महाविकाय सगाडी सरकार पर संकट के बादल चाय हुए है महाराश्च की राजनीती में हर रोज परिवर्तन हो रहा है पहली बार महाराश्च की गद्दी में बैठा स्यूसेनिक राजनीती में बगावर और राजनीतिक दाउपेच का शिकार हो गया है स्यूसेना में खीस्तान जारी है उद्धो की कुर्सी के साथ साथ उनकी पार्टी सिउसेना की कमान भी उनके हाथ से जाती हुई दिखाई दे रही है वधान सबा में सिउसेना का संख्या दल लगातार घट रहा है हालां कि इस बात के संकेत अम मिलने लगे हैं कि जल्दी महाराष्ट में ये मामला निपटने वाला नहीं है महाराष्ट के लड़ाई लंबी चलने वाली है इसके पीछे एक बड़ा कारण है बागी मंत्री एक नाथ सिंदे दिन बदिन ताकतवर हो रहे हैं क्योंकि सिंदे सेना के पहले 33 विधायक थे जो गुरुवार को बढ़कर 38 हो गए 9 विधायक निर्दली हैं, 2 विधायक प्रहार जन्शक्ति पार्टी के हैं महराष्ट में सत्ता और स्युसेना के कबजे की लडाई स्पीकर तक पहुँच गई अब सभी की निगाह स्पीकर के कदम पर होगी क्योंकि गुरुवार को स्पीकर ने महादिवक्ता के साथ बैट कर बाच्चित की है ऐसे में फ्लोर्टेस्ट की सम्भावना भी बढ़ गई है अब सवाल है कि अगर फ्लोर्टेस्ट हुआ तो क्या होगा? अब आपको बताते हैं फ्लोर्टेस्ट होता क्या है? दरसल फ्लोर्टेस्ट में फैसला किया जाता है कि मौदूदा दल के पास सरकार में बने रहने या बनाने के लिए संख्याबल है या नहीं इसमें राजपाल किसी तरह का हस्ता छेट तो नहीं करते वहीं सुप्रीम कोट के एक आदेस में कहा गया है कि राजपाल को फ्लोर्टेस्ट के आदेस देने की शक्ति से बन्चित नहीं किया जा सकता अगर राजपाल को लगता है कि सरकार के पास सदन में संख्याबल कम है तुँओ चाहें तो flow test के लिए बुला सकते हैं अब आपको बताते हैं flow test लेता कौन है कानून के मुताबिक अगर विधान सबा सत्र चल रहा है तो विधान सबा अध्यक्ष flow test के लिए बुला सकते हैं लेकिन अगर सत्र नहीं चल रहा अब अगर बात बहुमत साबित करने की आई तो महराष्ट की 288 विधायकों वाली विधान साबा में किसी भी राजनीतिक दल को अपना बहुमत साबित करने के लिए 144 विधायकों का समर्थन चाहिए होता है मौजूदा सरकार की बात करें तो MBA सरकार में स्यूसेना के 55, NCP के 33, कॉंग्रेस के 44 विधायक इसके अलावा MNS, स्वाभिमानी पक्ष, राष्टिय समाज पक्ष के एक-एक विधायक और 6 विधायक निर्दलिये हैं जिनका समर्थन सरकार को मिला हुआ है वहीं BJP के पास 106 विधायक हैं जो महराष्टे में मुख विपक्षी पार्टी है अब बात कर लेते हैं उस समीकरन की जो एकनाज सिंदे की बगावत के बाद पैदा हुआ है एकनाज सिंदे के बागी होने के बाद कहा जा रहा है कि उद्धो सरकार अल्प मत में चल रही है क्योंकि सिंदे का दावा है कि सियुसेना के 38 विधायक उनके साथ है इसके अलावा नौ निर्दली दो प्रहार जनसक्ती पार्टी के विधायकों का समर्तन सिंदे को मिला हुआ है इसके साथ ही अगर बीजेपी साथ हाई तो बीजेपी के एक सुच्छे विधायकों के साथ सबसे बड़ी पार्टी सिंदे के साथ होगी ऐसे में आसानी से बहुमत साबित किया जा सकता है क्योंकि 38 सिंदे और 106 बीजेपी कुल मिलाकर 144 यानि बीजेपी और सिंदे की लोटरी लग सकती है अगर सरकार के साथ विधायकों की बात करें तो 114 विधायक ऐसे हैं जो सरकार के साथ है जिनमें इनसीपी के तिरपन, सिंदे के बचे हुए सत्र है और कॉंग्रेस के 44 विधायक शामिल है तो वहीं सरकार के खिलाफ या आंकड़ा ज़्यादा बड़ा है जहां 164 कुल विधायक हो रहे हैं जो सरकार के खिलाफ खड़े हुए जिनमें बीजेपी के 106 हैं बागी शिंदे के 38 अन्न 20 विधायकों को सरकार के खिलाफ खड़ा हुआ देखा जा सकता है हलां कि इस सब के बीच संजय राउत का एक अपना अलागी रुख है संजय राउत का दावा है कि विधान सभा में स्यूसेना का संख्याबल घटा जरूर है लेकिन शक्ति परिक्षण में बागी विधायकों का समर्थन M.V.A. के साथ होगा राउत ने कहा है कि संख्या किसी भी वक्त बदल सकती है उन्होंने दावा किया है कि मुंबई लोटने के बाद सभी विधायक जो बागी है वो पार्टी के प्रति वफादारी की अस्ली परिच्छा देंगे राउत ने पत्रकारों से बादचीत में स्वयकार कर लिया है कि बगावत के कारण विधान सभा में पार्टी का संख्या बल कम हुआ है उन्होंने कहा है कि बागी गुट ने परयाप्त संख्या बल होने का दावा किया है और लोगतंत्र संख्या बल पर ही चलता है लेकिन नंबर किसी भी वक्त बदल सकते हैं जब बागी विधायक लोटेंगे तो बाला साफ ठाकरे और सियुसेना के प्रती उनकी वफादारी की परिक्षा भी होगे यानि सबके अपने दावे हैं और सबकी अपनी आख्रेबाजी है इस सबके बीच जो पीछे छूट रहा है वो है महराश्ट महराश्ट का विकास मराथी मानुस जिसका विकास और उत्थान का दावा इन नेताओं ने किया था जो अब सत्ता की कुर्सी के लिए ही इस्ताम करते नजार आ रहे हैं उमीद है अपने वर्चस्ट की लडाई के बीच जल्द ही वो जनता का खयाल लाएंगे और जनमानस के कारियों में फिर से रूची लेंगे आपको हमारी ये खबर कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं फिलाल इस खबर में इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ नमस्कार महरास्टर में चल रहा सियासी शेहमात का खेर अपने आखरी पड़ाओ पर पहुँच गया है शिंदेगुर नए नाम के साथ पार्टी बनाने की बात कर रहा है तो शिवसेना नेता संजय राउत अपताकत दिखाने पर उतारू है दोनों तरफ मामला टेंशन वाला है बेहिसाब बैठके जल रही है बैठकों के बाद बयान भी सामने आ रही है नई नई रड़नीतियां बनाई जा रही है लेकिन इस बीज सवाल है कि जो कई दफा उट रहा है कि दो तिहाई शियुसेनिक विदायक बागी हो गए और उदो ठाकरे को बनक तक नहीं लगी इस सवाल को अब शियुसेना के संगी साथी भी उठाने लगी है दरसल आज तक की एक रिपोर्ट के मुताबिक इस सवाल कड़े कर दिये है इस सवाल उठाते हुए कहा गया कि इस बड़े सतर पर बगावत हो गई और पार्टी नेतर तो इस सबसे बेख़बर कैसे रह गया जो नेता सीयम हाउस की बेख़ग में शामिल हुए थे वो अगले ही रोज बागी होकर महरास्टर से बाहर कैसे चले गए इसके साथ ही सवाल किया गया कि जमीनी स्तर पर काम करने वाले कारेकरताओं के बीच आखिर क्या चल रहा है कोई प्रतिक्रिया क्यों नहीं आ रही है वहीं उद्धो ठाकरे ने इसका जवाब देते हुए कहा कि एकनाज शिंदे बीजेपी के साथ जाने की बात कर रहे थे जिसको मैंने मना किया था इसके अलावा उन्होंने कहा कि कुछ बागी विठायक उनके संपर्क में हैं वो उनसे SMS के जरिये बात कर रहे हैं उम्मीद है कि वे मुंबई आएंगे तो फिर से संपर्क करेंगे और उनका साथ देंगे इसके अलावा उद्धो ठाकरे ने जवाब देते हुए कहा कि पार्टी कैडर को किसी भी प्रतिक्रिया के लिए मना किया गया था लेकिन आने वाले समय में पार्टी कारेकरता चुप नहीं बैठेंगे फिलाल के लिए इस खबर में इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ महराष्ट में मचे सियासी घमासान के बीच केंद्रियों मंत्री और भारती रिपब्लिकन पार्टी के अध्याक्ष रामदास अठावले ने पूर्व सियम देवेंद्र फन्नविस से मुलाकात की मुलाकात के बाद उन्होंने कहा कि शिवसेना में फैली अंद्रूनी कला से हमारा कोई लेना देना नहीं है उद्धर ठागरे और एकना शिंदे अपने बीच के विवात को खुद सुल जा लेंगे इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है इसके साथ ही उन्होंने कहा कि बागी विधायकों को सुरक्षा देनी चाहिए और उनके घरों और दफ्तरों पर तोड़ फोर नहीं होनी चाहिए शक्राइन को संब्ध में अभी कोई सोचाता नहीं है जब आगे क्या होता है हम देखते है लेकिन जो माननी चेह रट पवार जी माननी अजित पवार जी माननी उद्धु ठाकरे जी संजी राउस जी जो बोल रहे कि वाए हम एज़ुड़ी तेखाएगे तो इतने पिने म स्थाथ याय अगर बाहर आये तो आप कैसे मुझसे बोल सकते हैं हम मेंजुर्टिस तक करेंगें टीक बात है हाउस में अगर देखना है तो हाउस में देख सकते हैं लेकिन 16 जो ML उनको सस्पेन करने का कोई अधिकार डेपूटी स्पिकर को तो बिल्कुल नहीं है और आइसा अगर होता है तो यह अन्याकार एक भूमिका होगी महाराश्रा में इसी तरह का इल्लीगल काम नहीं चलना चाहिए और 230 मेज़र डी से एकना सिंदे के साथ ML चले इसको रूपने के आवाशकता है लेकिन पूलिस के सामने इसी तरह की तोड़पाट हो रही है एबात बिल्कुल नाजायश है और बहुत घंबीर बबात है तो पूलिस ने ध्यान देने के आवशकता है उनके सभी ML अगर को ब्रोडेक्शन देने के आवाशकता है आई से दादागिरी बिल्कुल नहीं चलेगी और दादागिरी अगर करने कुशित होगी तो दादागिरी को दादागिरी से उत्तर दिया जा सकता है इन सब के बीच सीयम उद्धव ठाकरे ने शुषेना राश्री कारेकारणी समीती के बैठक बुलाई और आगे किरणीती पर चर्चा हुई बैठक में कई प्रस्ताओं पर मुहर लगी और मीडिया से बातचीत में संजेर आउत ने कहा कि शुषेना के आगे फैसले खुद उड़ आता जा रहा है बागी विधायकों और सीयम उद्धव के बीच जंग लगातार बढ़ती जा रही है कई विधायक सीयम उद्धव ठाकरे का खेमा छोड़ सिंदे गुट में शामिल हो गये हैं बावजूद इसके संजेराउत सरकार पर कोई खत्रा नहीं होने की बात कह रहे हैं इस ख़बर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ महराष्ट में सियासी संकट जारी है शनिवार को शिप्षेना की कारकारनी की बैठक हुई इसमें बागी बिधायकों के खिलाब कड़ी कारवाई का प्रस्ताव पास हुआ दूसरी तरब सोला बागी बिधायकों को अयोग ठहराने से जुड़ा नोटिस भी जारी किया गया इन सब के बिच महराष्ट के सियासी महासंगराम पर AI MIM चीप असलबी नोवैसी ने भी बयान दिया है उन्होंने समचार एजंसी ANI से बात की और कहा कि महाविकास अगाड बागी को इस मामले पर विचार करने दे हम सामने आरे ड्रामा पर नजर रख रहे हैं यह बंदरों का डांस लग रहा है एक साखा से दूसरी साखा में खूदने वाले बंदरों की तरह काम कर रहे हैं यहां सुनिये महराष्ट संकट पर असदुदील वैसी ने क्या कुछ कह मुझे इस बारे में कुछ बोलना नहीं है वो महाविकास अगाडी जाने वो तैय करें वो उनका अंदरोंी मामला है वो उस पर देखें वो फैसला करें हमको क्या करना है उसे हमारास्ट की सियासत में आप भी एक प्ले है हाँ बिलकुल है हम बहुत बड़े हमारा रोल है औ हो का नहीं मालों वो तैय करेंगे संजे राउट का जैसे बयान है किसी सैनिक रोड पे आएंगे इसको लेकर क्याते हैं हरे रोड पे आएंगे तो आणा चाहिए उनको यह नहीं आना चाहिए वो मसंद कर रहे हैं मैं जा कियूंगों कि उसमें खामका अपना आप राजिनितिकी केसा हाँ अरे अब ही तो हम चोटे-मूटे पुलिटीशन हैं बड़े नहीं यह इतने हम देख रहे हैं ना देख रहे हैं नजर रख रहे हैं हम देख रहे हैं कि वहां पर जो बंदरों का नाच हो रहा है एक ज देखा नहीं जाता मगर देख रहा हूँ महराश्ट में जारी सियासी महा संगराम के बीच सनीवार को भी जबरदस्त उतार चाढ़ो दिखा शिपसेना ने कहा है कि वो बागियों के सामने जुकने वाली नहीं है दूसरी तरब शिपसेना के बागी बिधायकों के साथ असम में जम्मे एकनाथ सिंदे में 38 बिधायकों का समर्थन पत्र जारी कर दिया शिंदे की तरब से जारी पत्र में 38 विधायकों के हस्ताथ छर भी हैं दरसल महराश्ट में सियासी सह मात के जारी खेल के बीच हिंसा की खबरे भियानी शुरू हो गई है पूने में सिपसेना विधायक ताना जी सावंत के आफिस में पार्टी के कार करताओं ने स्षनिवार को जम कर तोड़ फोड की इसके अलावा उनके दुकानों में भी तोड़ फोड की गई इस दोरान सिपसेनिक सावंत के खिलाब नारेवाजी भी करते दिखे उन्होंने ताना जी सावंत के आफिस और दुकानों की दिवारों पर गदार लिख दिया ताना जी सावंत भी एकनाथ सिंदे के साथ गुहाटी में है एक दिल पहले सुक्रवार को भी शिबसेना के कुरला से बागी विधायक मंगेश कुडालकर के ओफिस में तोलपोड की गई थी इस हमले कारोप शिबसेना के कारकरताओं पर लगा था कुडालकर मुंबई ये कुरला से शिबसेना के विधायक है वो सुक्रवार को गुहाटी गए थे और एकनाथ सिंदे के गुट में शामिल हो गए थे इसके पहले सिबसेनकों ने महराष्ट के नासिक में बागी नेता एकनाथ सिंदे के पोश्टर पर भी कालिक पोधी थी पोश्टर पर अंडे भी फेके गए और सिंदे के बिरोद में जोरदार नारेवाजी भी की गई थी इन सब के बिच सनीवार को पूले में सिम सेना के बिदायक ताना जी सावंत के आफिस में पार्टी के कारकरताओं ने जम कर तोड़ फोड़ की कर तोड़ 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 कर तोड महाराष्ट में महा अगाडी सरकार स्यूसेना की फूट से चूज रही है, पूरे मामले में लगतार वार पलटवार का खेल चल रहा, राजी की सियासत दिन बदिन गरमाती दिख रही है, इस बीच मौका पाकर निर्दली हिसान सद नौनीत राणा ने उद्धो सरकार और संज राउद पर निशाना साधा है, नौनीत राणा ने वीडियो जारी करते हुए ग्रहमंत्री अमिस्ता से महाराष्ट में राष्ट पती सासन लगाने की मांग की है, शूशल मीडिया पर नौनीत राणा ने एक वीडियो शेर किया है, जिसमें वो कहती है ये गुंडगर्दी बंद की जाए, महाराष्ट में उद्धो ठाकरे, गुंडगर्दी, पावर का गलत इस्तमाल, सम्विधान को खत्म करने वाला नियम राज्य मिल्ले कराए हैं, उन्होंने कहा कि मेरी विंती है कि इनके परिवारों को सुरक्षा दी जाए, साथ ही महाराष्ट में रष्ट प परिवारों को सुरक्षा दी जाए, मैं अमीज शाजी से विनंती करूंगी, जितने भी विदायक जो बाड़ा साहिब के विचारधारों पे लेकर, हिंदुत वादी विचारधारों को लेकर, उद्धव ठाकरे को छोड़कर अपनी विचारधारों से जुड़कर वो अल्ल परिवारों को सिक्योर किया जाए, और हमारे महाराष्ट्र से उद्धव ठाकरे की गुंडे शाई, ये बंद की जाए, क्योंकि बार बार ये धाई वर्षों में हमने मेरे हमारे महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे की गुंडा गर दी, और पावर का दुरूपियों और दरसल बागी विधायकों को लेकर शुसेना कारेकरताओं में गुस्सा देखने को मिल रहा है इसी के चलते पुरे में शुसेना के बागी विधायक ताना जी सामंद के दफ्तर में शुसेना कारेकरताओं ने तोड़ पोड की है इस दौरान कारेकरताओं ने उद्धो ठाकरे क पर हमला बोलते हुए फीडियो शेर किया पतादे कि इस युसेना के नेता संचे राउत ने कुणे में बागी विधायक ताना जी सावंत के दफ्तर में हुई तोड़ पोड को सही करार देते हुए कहा था कि ये केवल एक्षन का रियक्षन है उन्होंने कहा कि इस युसेना की भासा में सभी विधायकों को जवाब दिया जाएगा और इसी वज़े से ये रियक्षन अबराज्य में हर जगए दिखेगा इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे ये वन इंडिया हिंदी के साथ महाराष्ट में शिव सेना दो फाड होने की कगार पर है उद्धफ ठाकरे ने पहले मनाने की कोशिश की फिर पद छोड़ा फिर छोड़ा सरकारी आवास और तो और शिंदे का पार्टी में पद और कद बढ़ाने की भी पेशकश की लेकिन मजाल क्या कि एकनात शिंदे टस से मस हुए हो बेलगातार अपने रुख पर कायम बने हुए हैं और हुने जता दिया है कि मान मनवल के लिए अब बहुत देर हो चुकी है लिहाजा पार्टी का विभाजन तह है इस बात से शिवसेना में खुद उधव और उनके वफादार सहयोगी आहत हैं पार्टी में इस तरह के बिखराव को लेकर संजे राउत कई बार संकेतों की भाशा में बीजेपी को घेर चुके हैं उस पर आरोप मढ़ चुके हैं और ऐसा होने के लिए सियासी शडयंतर तक बता चुके हैं ऐसे में इसे तंजपूर्ण धंग से महरास्ट में ओपरेशन लोटस भी कहा जा रहा है बीजेपी हाला की इसे लेकर शांत मुद्रा में बनी हुई है इसे शिवसेना का आंतरिक मसला बता कर वो लगभग मौन बनी हुई है वो और बात है कि महरास्ट के रा करते हुए बीजेपी पर तंज कसा है अपने ट्वीट में कनहिया कुमार लिखते हैं कि इसे ओपरेशन लोटस नहीं बलकी Ọपरेशन लूटस कहा जाना चाहिए कनहिया कुमार की ओरसे ऐसा बयान तब सामने आया है जब महरास्ट में पनपास सियसी संकत। और गहरा गया ह शिवसेना तूट के कगार पर है एकनात शिंदे अपने गुट को लेकर नामों पर विचार मिमर्श कर रहे हैं तो इस बीच महरास्ट के कुछ जिलों में तनाव बढ़ता दिखाई दे रहा है शिंदे के ग्रहजिले ठाणे में धारा 144 लगानी पड़ी है ताकि किसी तरह की अराजकता की संभावना को कम किया जा सके ठाणे में पुलिस ने निशेधाग्या लगा दी है ऐसे में इस शेतर में किसी भी प्रकार से हिंसावे प्रयोग किये जा सकने लायक अस्तर शस्तर आदी लाने या ले जाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है साथ ही किसी भी तरह के भड़काऊं पोस्टर लगाने पर भी प्रतिबंध लगाया गया है पुलिस की ओर से इस तरह की कदम एहतियाती तोर पर उठाए गये हैं इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ कंगना रनौट और उठाखरे की बीच चली रार फिर से चर्चा में हैं दरहसल कंगना रनौट का एक पुराना वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वाईरल हो रहा है और बुलडोजर चला रिया था उन दिनों अभिनेत्री ने उद्धर ठाकरे को निशाना बनाते हुए कहा था कि उद्धर ठाकरे तुम्हें क्या लगता है कि तुमने मुझसे बदला लिया है आज मेरा घर टूटा है कल तुम्हारा घमन टूटेगा इसके अलावा कगना रनाउत का एक और वीडियो वायरल हो रहा है इसमें मैं कहती हैं कि जब भी कोई व्यक्ती औरत का अप्मान करता है उसका पतल जरूर होता है अज मेरा घर टूटा है कल तेरा घमन टूटेगा यो वक्त का पहिया है याद रखना हमेशा एक जैसा नहीं रहता है आपको बता दे कि BMC ने साल 2020 में कंगना रनाउत के मुंबई स्थित ओफिस में जमकर तोड़ फोर की थी इसके बाद अभी नेत्री ने BMC के खिलाफ Bombay High Court का दरवाजा खटखटाया था और मुआवजे की मांग की थी इस मामले में कोड का फैसला भी कंगना के हक में आया था कोड का कहना था कि BMC ने खराब नियत से यह कतम उठाय था और कंगना का दफ्तर गलत इरादे से तबहा किया गया कोड ने कहा कि यह नागरिकों के अधिकार के भी विरुद्ध था अदालत के फैसले के बाद कंगना रनावत ने ट्वीट किया था जब कोई व्यक्ती सरकार के खिलाफ खड़ा होता है और जीता है तो यह व्यक्ती की जीत नहीं बलकि लोगतंद की जीत दोती है यह पूरा मुद्धा उस वक्त काफी चर्चा में रहा था जो एक बार फिर वा प्रश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री और पीडीपी प्रमुख महबूबा मुफ्ती ने आज केंदर की मोधी सरकार पर जम कर निशाना साधा उन्हों ने कहा कि इस देश को जवाहर लाल नहरू इंदरा गांधी राजीव गांधी जैसे नेताओं के खून पसीने से बनाय वो आपको मार कर धन प्राफ्त करते हैं मैं उनसे बंदुक उठाना बंद करने का रोध करती हूं मैं मॉल्वी सन रोध करती हूं कि पंडितों को हमारे संसाधन घोशित करें उन पर कई हमले हुए नहीं होने चाहिए थे बढूब पादी वह थे लिए पादी थे लुट्ट्टा बैसिट को उसकी जो ढूबस की जो बश्रत पूर्टेश प्रॉजब लुट्ट्राइख गांधी हुए टूर्ट्ट्ट बढूए लुट्ट्ट वह को आपको करती हूं मारे पर्चाई खिर थे लूए लुट्ट इसके साथ ही महबुबा मुफ्ती ने शोपिया में हुए सूमो धमाके का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि सूमो में हुए धमाके में चालक शौकत एहमद शेख को गिरफतार कर लिया क्या और उसे हिरासत में ले लिया क्या। दस दिनों के बाद वे कहते हैं कि वे कुप वाड़ा में एक मढ़भेड में मारा गया था लेकिन वे हिरासत से वहां तक आखिर कैसे पहुँचा। तो फिलाल के लिए इस खबर में इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहिए One India हिंदी के साथ। सांता क्रूस थाने लिजाये गया। जहां उनके अलावा दो पूर्व IPS अधिकारियों के खिलाफ FIR दर्श की गई है। उन पर ये कारवाई एहमदबाद सिटी की अपराद शाखा के इंस्पेक्टर दर्शन सिंग बराड की शिकायत पर की गई है। तीस्ता सितलवाड और पूर्व IPS आर्वी श्रीकुमार और संजीव भट के खिलाफ ये कारवाई गुजरात दंगा मामले में जोटी जानकारी देने के आरोप में की गई है। दर्श FIR के मताबिक इस मामले में आरोपियों ने जाक्या जाफरी के जरीए कोर्ट में कई आचिकाय दी थी जबकि SIT समेथ अन्य आयों को गलत जानकारिया दी थी। आपको बता दें कि इस संबंध में पूर्व IPS आर्मी श्रीकुमार के अलावा हीरेन पांडिया और संजीव भट ने SIT के सामने जो बयान दर्श करवाए थे वे जूटे और निराधार सावित हुए थे। इसे रद्द करते हुए कोट ने टिपड़ी की थी कि इस मामले में तीस्ता सीतलवाण को लेकर और च्छानबीन किये जाने की जरुवत है। कि तीस्ता इस पूरे मामले में इसी वजह से घुशी रही क्योंकि जाकिया जाफरी इस मामले में असल पीडित है। कोर्ट ने अपनी टिपड़ी में ये भी कहा था कि तीस्ता अपने हिसाब से इस मामले में मदद के बहाने इसे नियंत्रित कर रही थी और अपने हित को साधने की भी कोशिश कर रही थी इस खबर में फिलहाल इतरा ही बाकी अपडेट्स के लिए बदे रहिए One India हिंदी के सुप्रीम कोर्ट ने 2002 गुजरात दंगे के मामले में असाइटी की ओर से पीम नरेंद्र मोधी को दी गई क्लीन चीट बरकरार रखी है कोर्ट ने असाइटी के काम की तारीफ करते हुए कहा कि राज्य प्रिशासन के कुछ हधिकारियों की लापरवाही का मतलब ये नहीं राज्य प्रिशासन की ये साजिश थी महिस सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद ग्रे मंत्री अमिशा ने अनाई को दिये इंटर्विव में कहा कि पीम मोधी पिछले 18 सालों से भगवान शंकर की तरह विश्पान करते रहे लेकिन किसी से कभी भी कुछ नहीं कहा उन्होंने कहा कि मैंने प्रधान मंत्री मोधी को नस्दीक से इस दर्द को जेलते हुए देखा है क्योंकि न्याईक प्रक्रिया चल रही थी तो सब कुछ सत्य होने के बावजूद भी हम कुछ नहीं बोले बहुत मजबूत मन का आदमी ही ये स्टेंड ले सकता है दिखे सबसे पहले क्लीन चीट नहीं है मैं इसके बारे में बात में बात करूंगा सुप्रिम कोट ने पूरे आरोपों को खारीज किया है और आरोप क्यूं घड़े गहे इसके बारे में भी सुप्रिम कोट ने कहा है एक प्रकार से आप कह सकती हो कि सुप्रिम कौट ने आरोब पोलिटिकली मोटिवेटेड है ये भी सिद्ध कर दिया है। सुप्रिम कौट के जजमेंट ने सिद्ध किया है। जहां तक कैसा लगा का सवाल है? अठारा उननेस साल की लड़ाई देश का इतना बड़ा नेता एक सब्द बोले बगर सभी दुखों को भगवान संकर के विश्पान की तरह गले में उतार कर सहन करकर लड़ता रहा। और आज जब अन्त में सत्य सोने की तरह बारा है, चमकता हुआ बारा है, तो आनन्दी होगा। मैंने बहुत नद्दीक से मोदी जी को इस दर्द को जहलते हुए दिखा है, इस आरोपों को जहलते हुए दिखा है। और सब कुछ सत्य होने के बावजूद भी, क्योंकि नाएक प्रक्रिया चालू है, हम कुछ नहीं बोलेंगे, इस टेंड को कोई बहुत मजबूत मन का आदमी ही इस टेंड ले सकता है। इसके साथ ही अमिर्शा ने कहा कि मोदी और बीजेपी के खलाब करीब दो दशक से दुश्प्रचार चले रहा था। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोट ने सभी आरोपों को खारिज कर दिया। आप कह सकते हैं कि सुप्रीम कोट के फैसले ने ये सिद्ध कर दिया कि सभी आरोप राजनितिक रूप से प्रेडित थे। उन्नीस साल के बाद सुप्रीम कोट के खंड़पित ने आज जो जज्जमेंट दिया है उस जज्जमेंट से मोदी जी पर लगे हुए सारे घलत आरोप को खारीज कर दिया गया और ये भी कहा गया है कि कुछ लोगों ने उस आरोपों को पोलिटिकली मोटिवेटेड तरीक इसे लगाया था विस्टेड इंट्रेस था कौन थे वो आपके साथ से ना मैं बताता हूं बाद में और तीसरा इस से भारतिय जनता पार्टी की सरकार पर जो धबा लगा था वो भी धुला है और मोदी जी जैसे वैस्विक नेता पर जो घलत आरोप लगाये थे मैं मानता ह कि लोग तंत्रनर के अंदर मोदी जी ने संविधान का संद्मान कैसे हो सकता है इसका एक आदर्स उदाहन सभी राजनिती में काम करने वालों लोगों के सामने करा है मोदी जी की भी पुत्ताच हुई थे किसी ने धर्णा प्रदसन नहीं करा था देश भर से कारे करता आकर मोदी जी के समर्थन में सॉलिराडिटी के लिए खड़े नहीं हुए थे हम कानून को कॉपरेट किये थे आपको बता दें कि जस्टिस ए एम खान विलकर दिनेश महश्वरी और सीटी रवी कुमार की बेंच ने 452 पन्नों में फैसला सुनाया सुनमाई के दोरान कोर्ट ने कहा कि जो छान बीन हुई उसमें ऐसा कोई तत्थ है नहीं जो बताया कि अल्प संख्यक समुदा के खलाप हिंसा के लिए हाई लेवल पैर्ट साजिश रची गई थी इस ख़बर में फिलाल इतना ही अफडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ बिहार के राजदानी पत्ना में शनिवार को एक बार फिर से बिमान हाथ सटल गया पत्ना एरपोर्ट से उरान भरने के ठीक पहले गुहाटी जा रही स्पाइस जेट की फ्लाइट में तकनीकी खरावी आ गई जिसके बाद प्लेन को रनवे से बापस लोटा दिया गया रिपोर्ट्स के मुताबिक स्पाइस जेट का प्लेन पटना से गुहाटी के लिए टेक ओफ करने वाला था, टेक ओफ के दौरान ही वार्निंग लाइट जलने लगी, जिसके बाद टेक ओफ को कैंसिल कर दिया गया, इस फ्लाइट में करीब 50 यातरी सामिल थे, दरसब प्लेन पटना से नई दिल्ली जारी स्पाइस जेट की फ्लाइट के इंजन में बर्ड हिट हो गया था, इस कारण इंजन में आग लग गई थी, बात में पाइलेट ने सूझ बूच के साथ प्लेन को पटना एर्पोर्ट पर लेंड करा दिया था, उस फ्लाइट में 185 पैस एंडिये की राष्टपती पत की उमिदबार द्रौपदी मुर्मू ने शुक्रवार को अपना नमांकन दाखिल कर दिया, इस मौके पर पियम नरेंदर मोधी समित कई दिगजनेता मौजूद रहे, एंडिये की राष्टपती पत की उमिदबार के लिए बीजेपी लगाता समर्थन जुटा रही है, इसी बिच द्रौपदी मुर्मू ने टीमसी प्रमुक और पश्चिम बंगाल की सीम ममता बनर्जी से समर्थन की अपील की, पीटी आई की रिपोर्ट के मुताबिक द्रौपदी मुर्मू ने पश्चिम बंगाल की सीम ममता बनर्जी से फोन पर ब अमिदवार द्रौपदी मुर्मू ने ममता बनर्जी के अलाबा कॉंग्रे सद्यक्स सोनिया गांधी, जारखंड के सियम हेमंत सोरेन और NCP चीप सरद पवार से भी बात की। उन्होंने तमाम बड़े दलों से समर्थन मांगा है। सभी ने द्रौपदी मुर्मू को राष्टपती चुनाओ के लिए सुपकाम नाए दी। रिबोर्ट के मुताबिक नमांकन दाखिल करने से पहले तमाम नेताओं को फोन किया गया था। दरसल विपक्ष ने यस्वंत सिना को राष्टपती पत का उमिदबार बनाया है। 27 जुन को दिल्ली में राष्टपती पत के उमिदबार यस्वंत सिना अपना नमांकन दाखिल करेंगे। रिबोर्ट के मुताबिक मम्ता बनर जी ने द्रौपदी मुर्मू से कहा कि पार्टी तै करेगी कि क्या करना है। अगर सियासी समीकरन की बात करें तो मम्ता बनर जी में कई नेताओं के साथ बैठक की थी। उनकी कोशिश विपक्च के उमिदबार के लिए समर्थन चुटाना था। अगर राष्टपती पत के चुनाओ की बात करें तो 18 जुलाई को मतदान होगा। यदि द्रौपदी मुर्मू को जीत मिलती है तो वो पहली आदिवासी औ मुझूदा राष्टपती रामनात कोविंद का कारेकाल 24 जुलाई को समाप्त हो रहा है। इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ। पस्तो पेश में डाल दिया है। पोडिशा से आने वाली आदिवासी नेता द्रौपदी मुर्मू ने बच्छी खेमे में सेन लगा दिया है। बता दे आज बीएसपी चीफ मायवती ने मुर्मू को राष्पती चुनाम में समर्थन देने का एलान किया है। उन्होंने का ह कि आदिवासी समाज बीएसपी के मुर्मेंट का खास हिस्सा है। इसलिए हमने द्रौपदी मुर्मू को समर्थन देने का एलान किया है। परत्मान समय में इसी कड़ी में राष्पती चुनाम में अपना फैसला खुद लेने के लिए सर्तंत्र आजाद है। जिसके तहती हमारी पार्टी ने आदिवासी समाज को अपनी मुर्मेंट का खास हिस्सा मानते हुए द्रौपती मुर्मियू को राष्पती पद के लिए अपना समर्थन देने का फैसला लिया है। वे बिना किसी दवाग के कारी कर पाएगी ये तो आगे चलकर समय ही बताएगा। अंत में अब मैं अपने आदिवासी समाज की महला को देश का राष्पती बनाने के लिए अपनी पार्टी का बोट देने का एलान करते हुए अपनी बात यहीं समाज करती हूँ। बाउजों समाज पार्टी की प्रमुग मायवती ने द्रौपती मुरू के समर्थन का एलान कर दिया है। भी साफ किया कि हमने यह फैतला अपनी पार्टी और आंदलन को ध्यान में रखते हुए लिया है। गौर्ट दलबै की बसपा दलित मुव्मेंट में उपजी पार्टी है। पार्टी का बेज वोट बैंक भी दलित है। ऐसा होने पर वो देश की पहली आदिवासी महिला राश्पति होंगी। बीएसपी का समर्थन मिलने से एंडिय की उमिद्वार को और मजबूती मिली है। इस ख़पर में फिलाल इतना ही बनरिया बंडिया हिंदी के साथ। देश में राश्पति चुनाव को लेकर अब सियासत तेज हो गई है। वहीं विपक्षी पार्टी के बीच भी अब जुबानी जंग लगातार तेज होती जा रही है। इंडिया ने आदिवासी समुदाय के मिला द्रौपती मुर्मू को अपना उमिद्वार बनाया। तो वहीं विपक्ष की ओर से यश्वन सिना राश्पति पत के उमिद्वार है। विपक्ष की ओर से राश्पति उमिद्वार को लेकर होई हाल फिलाल बैठकों में बीच पको नहीं बुलाया गया। जिसको लेकर मैयावती नाराज हैं। बता दें कि विपक्ष की ओर से 21 जुन को राश्पति चुनाव को लेकर एक बैठक बुलाई गयी थी। ये बैठक ममता वनेट जी ने बुलाई थी। जिसमें विपक्ष की तमाम बड़ी पार्टियां शामिल हुई। लेकिन इस बैठक में ना तो मैयावती को बुलाया गया और नहीं उनसे यश्वन सिन्हा को उमिद्वार बनाये जाने से पहले चर्चक ही गई। जिसको लेकर अब उन्होंने विपक्षी दलोबन निशाना साधा है। बियस्पी सुप्रीमों मैयावती ने बड़ा एलान करते हुए द्रौपदी मुर्मू के समर्थन की बात कही। आगे मयावती ने कहा कि हमारी पार्टी ने आदिवासी समाज को अपने मुवमेंट का खास हिस्सा मानते हुए द्रौपदी मुर्मू को राष्ठपती पद के लिए अपना समर्थन देने का फैसला लिया है। इसके साथ ही मायवती ने ये भी साफ किया, कि हमने ये फैसला अन्डिये के पक्ष में या यूपिये के विरोध में नहीं लिया, बलकी अपनी पारटी के मूवमेंट को ध्यान में रखते हुए एक आदिवासी महिला को देश की राश्पती बनाने के लिए ये फैसला लिया इस खपर में फिलाल इतना आई अपडेट्स के लिए बने रही है बन इंडियाज हिंदी के साथ भारत में मांगाई ने आम जन जीवन को अस्त बेस्ट कर दिया है हालात ऐसे हैं कि आम से लेकर खास जनता तक मांगाई से प्रभावित है पेट्रॉल डीजल से लेकर LPG और खाने पीने के सामान भी महंगे हो गए हैं दुनिया के कई दूसरे देशों में भी मांगाई ने रिकॉर्ड तोड़ दिया है इसी विच AIMIM चीप असदुदीन ओवैसी ने देश में जारी महंगाई को लेकर PM नरेंदर मोदी पर निशाना साधा है ओवैसी ने ट्विट करके बढ़ती महंगाई पर मोदी सरकार पर जोरदार तंज कसा है ओवैसी ने ट्विट में लिखा ये सस्बी परधान मंतरी सिरी नरेंदर मोदी जी के नेतरित्म में महंगाई नई उचाईया छू रही है ये हमारा सौभाग है कि हमें ऐसे परधान सेवक मिले हैं मोदी जी लगता है कि आप कहीं और बीजी है टेंसन मत लिजिए आपके आठ साल के राज की बदोलत देश बास्यों की सहन सकती भी नई उचाईया छू रही है अपने ट्विट के साथ असदुदी नोवैसी ने एक चार्ट भी सेर किया है जिसमें उर्जा, कपड़े और खाने पीने से जुड़े सामानों की लिश्ट और उनके बढ़ते दामों का जिक्र है बताते चले कि AIMIM चिप असदुदीन वैसी लगतार केंदर सरकार पर जुवानी हमले करते रहते हैं इसके पहले ओवैसी ने अगनिपत स्कीम को लेकर भी मोधी सरकार पर निशाना साथा था उन्होंने अगनिपत स्कीम को बापस लेने की मान की थी अब ओवैसी ने मांगाई के मुद्दे पर मोधी सरकार को घेरा है इस ख़बर में फिलहाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ हिमाचल परदेश विधान सभाद चुनाओ को लेकर आम आदमी पार्टी पूरी तरह से संजीदा दिखाई दे रही है लिहाजा पार्टी के सयोजक अर्विंद केजरिवाल एक बार फिर से हिमाचल दोरे पर पहुँचे है उनके साथ पंजाब के मुख्यमंतरी भगवंत मान भी कुल्लू पहुँचे भुंतर एरपोर्ट पर पार्टी कारेकरताओं ने उनका ग्रेंड वेलकम किया करीब 300 मीटर तक विरत यातरा पर भी सवार दिखाई दिये इस दोरान सैकडों की संख्या में पार्टी कारेकरताओं ने तिरंगा यातरा निकाली यहाँ से केजरिवाल का रत धालपूर पहुँचा जहां उन्होंने प्रदेश सरकार पर स्वास्थ, शिक्षा और बिजली समेत कई मुर्भूत सुविधाओं के अभाव के मुद्धों पर जम कर प्रहार किया पार्टी के सिध्धानतों का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि हम राजनीती नहीं जानते और ना ही हिमाचल में राजनीती करने आये हैं उन्होंने कहा कि पार्टी का मकसद सिर्फ और सिर्फ काम करना और भरष्टाचार को मिटाना है आप आज इतनी धूप में हमारे साथ तिरंगा यात्रा निकालने के लिए कठ्थे हुए आज आप यहाँ पे सारे कठ्थे हुए इसके लिए मैं तहे दिल से आपका शुक्रियादा करना चाहता हूँ जैसा भी मेरे छोटे भाई भगवन जी ने कहा हमें राजनीती करनी नहीं आती हमें पॉलिटिक्स करनी नहीं आती हम यहाँ पॉलिटिक्स करने भी नहीं आये अन्ना अंदोलन से शुरू हुआ था हमारा सिलसला अन्ना अंदोलन के बाद हमने पार्टी बनाई कसम खाइधी की इस देश से ब्रश्टाचार दूर करेंगे और आज भी उसी रस्ते के ओपर चल रहे हैं पहले दिल्ली में ब्रश्टाचार खतम किया अब पंजाब के अंदर सिलसला चालू हो गया आपने कभी सुना था कोई मुख्य मंत्री अपनी कैमिरेट के मिनिस्टर को खुदी पकड़के और जेल में डाल दे कभी सुना था आपने अभी मान साब ने थोड़े दिन पहले इनके पास एक कोई रेकॉर्डिंग देखे गया उस रेकॉर्डिंग को इन्होंने सुना उसमें पता चला कि इनका जो हेल्थ मिनिस्टर था वो गड़वड कर रहा था विपक्ष वालों को नहीं पता था भी मीडिया वालों को भी नहीं पता था ये चाहते तो दबा देते यह चाहते हैं तो Health Minister को बुला के बोलते कि थोड़ो मेरा हिस्सा कहा है इन्होंने अशा नहीं किया इन्होंने अपनी पुलिस बुलाई और उसको पुलिस के आतों कर दी आज वो जेल में बैठा है इनका Health Minister ये केवल एक ही पार्टी कर सकती है इस डेश में आम आदमी पार्टी कर सकती है केबल और कोई नहीं कर सकता Zero Tolerance भ्रशकाचारियों को छोड़ेंगे नी हमारे वाला करेगा उसको भी नी छोड़ेंगे उनके वाला करेगा उसको भी नी छोड़ेंगे इस खबर में फिलहाली तरही बाकी अपडेट्स के लिए बने रहे रहे वन इंडिया हिंदी के साथ सेना में भरती की नई इसकीम अगरीपत को लेकर मचे घमासान में जहां सड़कों पर उनमाद में युवा उपद्रव और हिंसा पर आमादा दिखे तो तमाम विपक्षी दल इसे लेकर बेहत आग बबूला नजराये थे एक के बाद एक केंदर सरकार की इस नई भरती सकीम को लेकर जबानी प्रहार किये जा रहे थे जिस पर सरकार तो कुछ फेर बदल के साथ अपने रुख पर कायम रही अलबता इस पर अब सियासत दानों के अलावा सम्वधानिक पदपर आसीन मेगाले के राजजिपाल सत्तिपाल मलिक ने एक गर्मा गर्म बयान दे डाला है NDTV की एक रिपोर्ट के मुदाविक उन्हें भी सेना में भरती की ये नई स्कीम नहीं भाई है लिहाज़ा उन्होंने भी तमाम विरोधी दनों के सुर में सुर मिलाते हुए इस स्कीम को वापिस लेने की अपील की है इसलिए कर अपने एक बयान में उन्होंने कहा मैं प्रधानमंत्री मोदी से हाद जोड़ कर अपील करता हूँ कि इस योजना को वापिस लें ये योजना बताती है कि सरकार और गामों के बीच दूरी बढ़ रही है मैं युवाओं से भी आगरह करता हूँ कि प्रदर्शन करते वक्त हिंसा ना करें सेरा में भरती की इस रई स्कीम पर नाराज़गी जाहिर करते हुए में एक हाले कि राज़िपाल सत्यपाल मलिक ने तंज कसते हुए कहा कि जो मुख्यमंत्री ये वादे कर रहे हैं कि वो नौकरियां देंगे उनका ही भरोसा नहीं है कि वो दोबारा मुख्यमंत्री बनेंगे या नहीं वही उन्होंने कहा कि सेना के अधिकारी जो सरकार का बचाव कर रहे हैं वो भी गलत है राजिपाल मलिक ने कहा कि वर्दी और न्यायाले की ही इज़त बची है लिहाजा वर्दी वाले जेनरल को भी टीवी पर लाना सरासर गलत है उन्होंने कहा कि उन्हें पद की लालसा नहीं है लेकिन वो बोलना बंद नहीं करेंगे अपने बयान में वे आगे कहते हैं कि उन्हें कहा जाए तो वे राजिपाल का भी पद छोड़ने को तयार है आपको बता दें कि सेरा में भरती की इस नई स्कीम अगरिपत को लेकर कई राजियों में जबरदस्त विरोध देखने को बिला था अगर परदर्शनों के दोरान रेलवे की संपत्तियों को भी भारी नुकसान पहुँचाया गया था हाला कि बाद में सरकार में इस पर विचार करते हुए एक साल के लिए उम्र में छूट देने का एलान भी किया था लेकिन उसके बावजूद नाराज धीवाओं का गुसा शांत नहीं हुआ इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ किंद सरकार ने 14 जून को अगनीपत भड़ती योजना की गोशना की थी इस गोशना के बाद से पूरे देश में हिंसक परदेशन के साथ साथ सियासत भी जाड़ी है तो वहीं इस योजना के विरोध में हस्तिना पूर से विदान सवा चुनाव लड़ी ही कॉंग्रिस नेतरी और फिल्म अभी नेतरी अर्चना गौतम 24 जून को बुलंशेर पहुंची यहां अर्चना गौतम ने तूप में तपती सड़क पर नंगे पाउं उतरी और अगनीपत योजना के खिलाव जम कर विरोध प्रदेशन किया प्रदेशन के दोरान अर्चना गौतम हातों में रसी की बेडियां और गले में फंदा डाले हुए नजर आई आपको बतादे फिल्म अभी नेतरी और कौंगरेस नेता अर्चना गौतम 24 जून को सेना बढ़ती अगनीपत योजना और वियापक बेरोजगारी के विरोध में जिला कौंगरेस कमेटी और युत कौंगरेस कमेटी के साथ सड़क पर उतरी इस दोरान अगनीपत योजना वापस लोग के नारे लगाए बना दे इस दोरान कौंगरेस नेता और अभी नेतरी अर्चना गौतम ने कहा अगनीपत योजना देश और युवाओ के इत्में नहीं हैं इस योजना के तहट युवाओ को मात्र चार साल के लिए जौब देंगे चार साल के बाद के सपनों से खिलवार कर रही है चार साल के लिए युवाओ को आर्मी में भर्जी किया जा रहा है चार साल बाद वो क्या करेंगे कहा घर में मार्पीट करेंगे चोरी करेंगे डेकैटी डालेंगे क्योंकि उनके पास कमाने का कोई सादन नहीं बचा होगा हर्चना गौतम इस दोरान सवाल पूछते हुए कहा कि ऐसी कौन सी मा होगी जो अपने बेटे को गोली खाने के लिए चार साल के लिए आर्मी में भेजेगी इस दोरान उन्होंने कहा कि कई बड़े कॉर्परेट घराने और दिगज उद्योगपती जो इन युवाओ को चार साल बाद जौ में अंग्रीजी जरूरी होती है इसलिए मुझे लगता है कि बड़ी-बड़ी कंपनिया द्वारा जौप देने के किये गए वाले वादे खोकले साबित होंगे इसकाबर में फिलाल इतना ही बनरिया बनरिया हिंडिया हिंदी के साथ चीन सीमा में बढ़ते तनाओ के बीच भारती सेना को बड़ा हत्यार मिला है ये वो हत्यार है जो दुश्मन को दूर से देखकर नश्त नाबूद करने के लिए काफी है देखते ही देखते बड़े से बड़े टैंक को तबाह करने की छमता रहता है एक साथ कई मोर्चों पर लड़ सकता है ये वहन इतना कमफर्टेबल है कि कोई वी साइनिक इसको चला कर दुश्मन के छक के छुड़ा सकता है भारती सेना ने चीन से जुड़ी सीमा पर इन्फ फूचरिस्टिक इन्फेंट्री कॉमबैट वीकल यानि FICV को तैनात किया है जिसे मेकिन इंडिया प्रोजेक्ट के तैयार किया गया है ऐसे 1750 FICV सेना को मिलेंगे बतादें कि दुश्मन के टैंकों को नस्ट करने और सैनिकों को ले जाने के लिए भारतिय सेना को फूचर फूचरिस्टिक इन्फेंट्री कॉमबैट वीकल की मांगी थी भारतिय सेना चाहती थी कि पूर्वी लगताक जैसे इलाकों में वहन को तैनात किया जाए ताकि सीमा को सुरक्चित और दुश्मन को मूतोर जवाब दिया जा सके सेना के सूत्रों के मुंताविक सेना को हर साल 75-100 कॉमबैट मिलेंगे जिन्हें जरूरत के हिसाब से तैनात किया जाएगा दुश्मन के टैंक नस्ट करने वाला ये पहला वहन दियार्डियो और टाटा ने मिल कर तायार किया है लेह लगदाक जैसे दुर्गम इलाकों में भारतिय सेना को मजबूती प्रदान करने के लिए मेड इन इंडिया इंफ्रेंट्री कॉमबैट विकल को सेना के बेड़े में शामिल किया गया है शुक्रवार को लगदाक में फारवर्ड एरिया पोस्ट में तैनाथ नौर्दन आर्मी को ये कॉमबैट विकल मिला नौर्दन आर्मी कमांडर लेफ्रेंटन जनरल उपेंदर दिवेदी ने इस विकल को चलाया और बताया कि इस इलाके में ये विकल बहुत बेहतर तरीके से काम करेगा इसे यहाँ पर बहुत आसानी से चलाया जा सकता है उपेंदर दिवेदी ने बताया कि कोई भी इस वाहन को आसानी से चला सकता है जो भी इसे चलाएगा वो 1800 मीटर दूर दुश्मन को देख सकता है। इस वीकल में लगे हत्यारों को अंदर से ही बैट कर कंट्रूल किया जा सकता है। आपको बता दें कि Infantry Protected Mobility Vehicles के नाम की इन वहनों को इसी साल आपरेल में भारती सेनों को सौपा गया था। लेकिन पहाड़ी इलाकों जैसे लग्दाक छेतर में इसका परिशन चलात प्रशिचन में यह पास रहा इसलिए नौर्दन आर्मी को सौपा गया है। Infantry Protected Mobility Vehicle की खासियत की बात करें तो इस वहन में एंटी टैंक मिसाल भी है। RFI के अनुसार इस Combat Vehicle को भारत की उत्री सीमाओं यानि लद्दाक, मद्द और सिक्किम सेक्टर के ओपरेशन्स के लिए तैनात किया जाएगा। इन IPMP का इस्तमाल सैनिकों के तेजी से मुमेंट करने और टैंकों के खिलाफ किया जाता है। इन Combat Vehicles में आज से 10 सैनिक अपने हाथ्यारों के साथ तैनात रह सकते हैं। इसके अलावों मशीन गन और ATGM यानि NT टैंक गाइडिट विसाइल से भी लैस किया गया है। सीना से जुड़ी इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है One India Hindi के साथ। पडोसी मुल्क पाकिस्तान जो बम बारूत गोले खरीदने के लिए अपने खजाने के द्वार खोल दिया करता है। उसे अब चाय की चुस्की के भी वानदे होते जा रहे हैं। जी हाँ बिलकुल ठीक सुना आपने। वही प्याली भर चाय जिसे आप और हम सुड़क कर भूल जाया करते हैं। उसे सुड़कने से पहले अब पाकिस्तान की आवाम को दो बार सोचना पड़ेगा कि अगली प्याली नसीब होगी या नहीं। ऐसे में पाकिस्तान सरकार इसका भी हल ढूंडाई है। पाकिस्तान में ताजा ताजा बनी शहबाज शरीफ सरकार ने पाकिस्तान युनिवर्सटी को चाय का एक विकल्प सुझाया है। युनिवर्सटी को कहा गया है कि वो यहाँ पढ़ने वाले च्छात्रों को लसी और सत्तू पीने के लिए प्रोतसाहित करे। इसे वो चाय के विकल्प के तोर पर ले सकते हैं। अब आपके जहन में ये सवाल कौंध रहा होगा कि चाय के विकल्प को लेकर पाकिस्तानी सरकार ने ऐसा सुझाव दिया कियो और तमाम बड़े-बड़े मसलों को छोड़ चाय को लेकर विचार किया कियो ये सवाल आपके जहन में उठन किया जाता है ऐसे में पाकिस्तान के उच्छ शिक्षा आयोग ने अब चाय के आयात पर खर्च में कटोती पर विचार किया और उसके लिए एक नया तरीका भी सुझाया इस सिलसले में एक पाकिस्तानी अख़बार दन्यूज ने एक रिपोर्ट प्रकाशित की जिसमें बताय गया है कि शिक्षा निकाय ने कुलपतियों से लसी और सत्तु जैसे स्थानिय पे की खपत को बढ़ाने के लिए कहा है इसके साथ साथ लोगों से ये भी अपील की गई है कि वे चाय का कम से कम सेवन करें और अपनी दिंचर्या में बदलाव करते हुए चाय की तलब को कम करने की कोशिश करें पाकिस्तान पहले ही बहुत सी गैर जरूरी चीज़ों के आयात में कटोती कर चुका है जबकि सरकारी कर्मचारियों के खर्चों में भी कई तरह की बंदिशेल लगाई गई थी चाय के आयात में कटोती के साथ मुल्क में सत्तू और लसी के सेवन को अपनाने को लेकर पाकिस्तान उच्छ शिक्षा आयोग की दलील है कि ये ना केवल एक सेहत बंद विकल्प सावित होगा बलकि इससे रोजगार भी बढ़ेगा और तंगी से जूचते लोगों को आय का जरिया भी मिल जाएगा हलाकि इस फैसले को पाकिस्तान के लोग किस नजरिये से देखते हैं ये आने वाले दिनों में जाहिर हो जाएगा इस खबर में फिलाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रहेए वन इंडिया हिंदी के साथ अमेरिका में लंबे समय से ये बहस श्री हुई थी कि यहां गर्भपात या अबॉर्शन पर परतिमंध लगाया जाए या नहीं ये चर्चा उठ खड़े होने भर से कई संगठन सड़कों पर उतराये थे पिछले कुछ हफतों से इसे लेकर सड़कों पर जोरदार प्रदर्शन भी देखा जा रहा था लेकिन अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट ने इसे लेकर अब एक ऐसा फैसला सुना दिया है जिसने कई संगठनों को जोरदार जटका दिया है सुप्रीम कोर्ट ने डॉप्स वर्सस जैक्सन वाद में 6-3 की सहमती के आधार पर फैसला सुनाते हुए कहा कि अमेरिका में अबॉर्शन सम्वेधानिक अधिकार नहीं है कोर्ट ने ये फैसला सुनाते हुए साल 1973 के उस फैसले को पलट दिया जिसे रोव वर्सस वेड के नाम से जाना जाता है उस फैसले में कोर्ट ने गर्भपात के अधिकार को सम्वेधानिक अधिकार माना था अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से अब अमेरिकी राज्जियों के लिए फिर से गर्भपात पर पूर्ण परतिबंध लगाने का रास्ता साफ हो जाएगा इसे लेकर हुमेन राइट्स एक्टिविस्ट का कहना है कि इससे अमेरिकी महिलाओं की आजादी उनके खुद के फैसले लेने की स्वतंतरता और व्यक्तिकत स्वायत्तिता की रास्त्री समझ हमेशा हमेशा के लिए बदल जाएगी साल 1994 के बाद से अमेरिका ऐसा चौथा दिश बन गया है जिसने अबॉर्शन राइट्स को वापिस लिया है इस पर प्रतिबंद लगाने की विरोध में पिछले कुछ हफ्तों से अमेरिका की सड़कों पर लगतार प्रदर्शन देखे जा रहे थे अमेरिकी लोग इसे अपने अधिकारों का हरनन बता रहे हैं उनका मानना है कि उनके शरीर पर पूरी तरह से उनका ही अधिकार होना चाहिए गौरतलब है कि अमेरिका में गर्भपात का कानून करीब 50 साल पुराना था यहाँ दुनिया के दूसरे देशों की तरह गर्भपात को लेकर बंदिशे नहीं थी इसी वजह से वहाँ लोग अपनी बर्जी से अबॉर्शन करवाया करते थे लेकिन वो अब से मुम्किन नहीं हो पाएगा इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रहे हैं वन इंडिया हिंदी के साथ देश और दुनिया में कोरोना के बढ़ते मामलों ने एक बार फिर से डराना शुरू कर दिया है दुनिया के कई देशों में चोथी लहर चल लई है तो यह भारत में भी पिछले कुछ दिनों में लगातार कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हैं देश के कई राज्यों में कोरोना केसों में लगातारी जाफा हो रहा है जिसने स्वास्त मंत्रालय और राज्य सरकारों की चिंता पढ़ा रखी है देश में पिछले 24 गंटे में कोरोना की रफ्तार ने एक बार फिर से टेंसन बढ़ा दी है पिछले 24 गंटे में कोरोना के 15,000 से ज़्यादा नए मामले सामने आए देश में कोरोना की सूपर स्पीड के भी चेक्टिव केस की तादाद भी बढ़ती जा रही है कोरोना के नए मामलों में आई तेजी के साथी देश में अब एक्टिव केसों के संख्या कुल तकरीवन 92,000 तक पहुँच गई है देश में पिछले 24 गंटे में 15,940 नए मामले दर्ज किये गए महराश्ट में सबसे ज़्यादा 4,205 मामले मिले इसके बाद केरल में 3,981, दिल्ली में 1,447, तमिलनाडु में 1,369 और करनाटक में 816 नए मामले सामने आए देश में कुल नए मामलों में से 74,8% नए मामले इन 5 राज्यों में मिले है कोरोना के नए केस मिलने के बाद देश में अब मिले संक्रमीदों की संख्या 4,33,78,234 हो गई है देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना से 20 मरीजों की मौत भी होई है जिसमें कोरोना संक्रमर से मनने वालों की कुल संख्या बढ़कर 5,24,974 हो गई है उदर देश में कोरोना की रिकवरी रेट अब 80.85 फिजदी हो गई है पिछले 24 घंटे में कुल 12,425 मरीज ठीक भी हुए अब तक देश बर में कोरोना से ठीक होने वाले मरीजों की कुल संख्या बढ़कर 4,27,16,481 हो गई है कुरोना केसों में जिस तरह से लगातार ही जाफा होता जा रहा है विश्यशग्यों का मानना है कि कुरोना के बढ़ते मामले चौथी लहर की आहट भी हो सकते हैं महराष्ट केरल में सबसे ज़्यादा मामले है जिसको लेकर स्वास मंत्राले ने राज्यों को निर्देश पिजारी किया है और कुरोना रोक्थाम से संबंदे सभी संभव उपाय करने को कहा गया है इस ख़बर में फिलाल इतना ही अब डेट्स के लिए बने रही है One India हिंदी के साथ सरकारी कर्मचारियों के लिए जुलाई कई सौगात लेकर आ सकता है सरकार अपने कर्मचारियों तीन बड़े तोहफे देने के मूड में नजर आ रही है दरसल सरकार अपने करमचारियों के वेतन में बढ़ोतरी से लेकर बकाया राज़िक के भुक्तान पर विचार कर रही है सब कुछ ठीक रहा तो जुलाई माह में डिये में बढ़ोतरी के साथ ही बकाया डिये का भुक्तान भी किया जा सकता है इतना ही नहीं, PF पर ब्याज की रकम भी सरकारी कर्मचारियों के खाते में पहुँच सकती है खबरों की माने तो सरकार अपने कर्मचारियों के बकाया D.A. का भुगतान अगले महिने कर सकती है ये भुगतान लगभग 18 महिने से कोरोना के कारण लटका हुआ था अब ये कुल जमा एक बार में 2 लाग तक दिया जा सकता है इसके साथ ही सरकार करमचारियों के डिये में भी इजाफा करने की ओर कोई फैसला ले सकती है करमचारियों के डिये में 4-5 फीसिदी तक की बढ़ोतरी की जा सकती है फिलाल करमचारियों को 34 फीसदी की दर से डिये मिल रहा है अगर ये डिये बढ़ता है तो 50 लाग से जादा करमचारियों और 65 लाग पेंशनर्स को इसका सीधा फायदा मिलेगा इतना ही ने अगले महा सरकार अपने करमचारियों को भविशी निदी संगठन यानी EPFO के ब्याज का पैसा भी दे सकती है बता दें कि बड़ती महंगाई को देखते हुए सरकारी करमचारियों को राहत देने के लिए सरकार की और से ये कदम उठाए जा सकते हैं ये फैस्ट ले अगले महीने अमल में लाई जा सकते हैं तो फिलाल के लिए इस खबर में इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहिए One India हिंदी के साथ ओनलाइन पेमेंट जितना असान है उतना ही खतरनाक भी है क्योंकि अभी के दोर में साइबर क्राइम भी बढ़ गया है ऐसे में अगर आप ज्यादा तर ओनलाइन ट्रांजेक्शन करते हैं अगर आप कार्ड से पेमेंट करते हैं तो ये खबर आपके लिए है दरसल एक जुलाई से क्रेडिट डेविट कार्ड के नियम बदल जाएंगे आपके अउनलाइन पेमेंट को और अधिक सुरक्षित बनाने के लिए रिजरो बैंक ने पिछले साल ही कार्ड टोकनाइजेशन की शुरुआत की थी जिसे एक जुलाई से लागू किया जाएगा इसकी डेडलाइन पहले एक जनवरी 2022 थी जिसे बढ़ा करे एक जुलाई 2022 कर दिया गया था दरसल नहीं गाइडलाइन के मुताबिक कार्ड पेमेंट को और ज्यादा सुरक्षित बनाने के लिए अर्बयाईन के लिए करड और फार टोकन को अनिवाश कर दिया है इस नियम के बाद अब एक जुलाई को गरखों के पेमेंट और जादा सुरक्षित होंगे अर्बयाई के लिर्देश के मुताविक गरखों के डेविट या करेडिट कार्ट की डिटेल को encrypted token में बदलना होगा जिसकी मदद से payment की जा सकेगी यानि कि अब आपको 8 जुलाई से हर बार payment के समय अपने card की पूरी detail भरनी होगी अगर आपने card tokenization के लिए सहमती नहीं दी है तो उस payment से पहले अपने credit या debit card की पूरी detail भरनी होगी मैं अगर कोई ग्राह कार्ड tokenization के लिए सहमती देता है तो उसे सिर्फ CVV और OTP भरनी होगी और payment हो जाएगा यानि ये पूरी स्वतंतरताब ग्राह को पर होगी मर्चेंट के हाथों में कुछ नहीं होगा बिना अनुमती के वो आपके detail अपने server पर save नहीं कर सकते हैं इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है One India Hindi के साथ हर तरफ पानी ही पानी घर, सड़के, स्कूल और फसल सब जलमग ये हालात पुर्वोतर भारतिय राज्य असम का है जहां कई दिनों से हो रही बारिश के बाद हालात मुश्किल हो गए है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि असम के कई जिलों में बाड की वज़ा से भीशण तबाही मची हुई है हजारों लोगों का आशियाना पानी में टूप चुका है हालात ये हैं कि अपना घर बार छोड़ कर लोगों को शिवीरों में रहने को मजबूर होना पड़ रहा है तो बीते 24 घंटे के दौरान असम में बाड की वज़ा से दस लोगों की जान और चली गई जिसके बाद अब इस साल असम में बाड और भुसकलन से मरने वालों का आकड़ा 118 पर पहुँच गया है तो वहीं बेज़ुबान जानवर भी परेशान है सडके पानी में डूप गई हैं जिससे लोगों को एक जगा से दूसरी जगा जाने में समस्या हो रही है एक रिपोर्ट के मुताबिक बीते 24 घंटे के दौरान असम के 28 जिलों के 2510 गाओं के कुल 33,333 लोग बाड से प्रभावित हुए हैं जबकि बाड की वजह से लाखों हेक्टेर फसल शेत्र प्रभावित हुआ बाड ने 173 सडकों और 20 पुलों को भी शतिकरस्त कर दिया फिलाल रहत और बचाओं के लिए राज्य में सेना के साथ ही पुलिसबल, NDRF, SDRF, अगनी शमन और अपात कालीन कर्मियों के जवान समेत आपदा मित्र के वॉलंटियर्स लगातार मदद पहुँचा रही हैं राज्य में बाड की मौजूदा इस्थिती पर प्रधान मंत्री नरेंद्रु मोदी और राज्य के सीम हीमंत बिस्वा शर्मा लगातार बाड की स्थिती पर करीब से नजर बनाये हुए हैं गौरतलब है कि हर साल असम में बाड बुसकलन की घटनाएं सामने आते हैं और हजारों लोगों की जान चली जाती है यहां की सबसे बड़ी नदी ब्रह्म पुत्र है जिसकी साहयक नदियों में आपार जल भरा हुआ है जिसकी वजह से बाड जैसी आफत बारिश के सीजन में ज्याद आती है फिलाल इस खबर में तना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिया बने रहीए One India हिंदी के साथ पानी पानी असम, लाखों लोग हुए बेघर ये भयावे तस्वीर असम की है जहां बाड का कहर अब भी जारी है असम के नागाओं जिले में बाड की स्थिती अभी भी गंभीर है क्यूंकि जिले में पांश लाग से ज्यादा लोग अभी भी बाड से प्रभावित हैं अस्सी फीजदी से ज्यादा असम इस वक्त पानी में डूबा हुआ है बाड और लगतार बारिश के बीच असम को बड़े नुकसान का सामना करना पड़ रहा है कई सडके वह गई हैं, हजारों घर तभा हो गई हैं, कई पुल शतिग्रस्थ हो गई हैं, बाड और भुजकलन में कई लोगों की मौत हो गई है आख़ों की मुताबिक बाड भुजकलन में मरने वालों की संख्या 118 हो गई है वहीं बाड की वजह से कई स्कूल भी पानी में डूप चुके हैं जिसकी वजह से स्कूली बच्चों की पढ़ाई प्रभावित हो रही है ऐसे में असम के नागाओं में छात्र छात्राओं की पढ़ाई जारी रखने में मदद के लिए बाढ़ रहत शिवीरों में प्री स्कूल मॉडल इस्थापित किया गया है जहां बच्चों को ड्राइंग और सिंगिंग जैसी प्री स्कूली गतिविधियां कराई जा रही है असा में बहुत इधर बार हो रहा है तो हम लोगा जो आंगड़माडी चेंटर है वो सब बन है इसलिए प्री स्कूल नहीं कर सक रहा है तो इसलिए हमने रिलीम केम में ही मतलब एग मॉडल एड़ल से जैसा बना के बच्चों को प्री स्कूल का एक्टिविडिस करा रहे है जैसे आपको हम लोग मॉर्निंग में प्रेयर करते हैं फिर थोरा फीजिकल एक्सरसाइज करवाते हैं फिर उसके बाद हम लोगा जो प्री स्कूल एक्टिविडिस है उसके अंदर धर जैसे की गाना गाना थोरा कुछ पाजल मिलाना ड्रोइंग करना ऐसा वगेरा एक्टि पहले भीजित कर चुके हैं यह सेंडर असम में भारी बारिश और बार से भारी तबाही देखने को मिल रही है बार और भुसकलन की दोहरी मार लोग छेल रहे हैं बार के स्तिती में कुछ खास सुधार नहीं हुआ है रहत और बचाओ कार्रे के लिए सेना असम राइफल्स, अगनी शमन और अपात कालीन सेवाओं जिला प्रशाशन की मदद कर रहे हैं प्रभावित शेत्रों में लोगों की सुरक्षित निकासी में मदद कर रहे हैं इसके साथ ही बचाकर सुरक्षित इस्थानों पर लाए गए लोगों की भूप मिटाने के लिए अनाज भी दिया जा रहा है ताकि कोई भूग से ना मरे फिलाल इस खबर में तना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए वन इंडिया हिंदी के साथ दक्षण भारत के राजे केरल से पिछले महीने के अंत में शुरू हुआ मौनसून अब तक कई प्रिदेशों में पहुंच चुका है हाना कि राजे राज़दानी दिली समय देश के कई हिस्तों में लंबे समय से जारी मौनसून का बेसबरी से इंतिज़दार अब खतम होने वाला है दरसल मौनसून विवाग का अनुमान है कि 27 जून को मौनसून राज़दानी में दस्तक देगा उदर मौसर विवाग ने आज कई राज्यों में जहमाजम बारिश के आसार भी जताएं आपको बता दें पश्चिम बंगाल सिक्किम मिगाले आधी जैसे राज्यों में अगले पांस दिनों तक बारिश की संबावना जताई गई है आने वाले दिनों की बात की जाए तो आएमडी के मताबिक कल यारी 26 जून को भी मौसम समा नहीं बना रहेगा कहीं-कहीं बादर चाहे रहेंगे लेकिन गर्मी का एसास रहेगा 27 जून को दिल्ली के कुछ इलागों में गरज के साथ छीटा पड़ सकती है 28 जून से दिल्ली वासियों के लिए मौसम एक बाद फिर सुआना हो जाएगा दिन बर बादर चाहे रहेंगे और जिनली के अलग-अलग इलागों में बारिश देखने को मिलेगी इसके बाद 13 जून को भी ऐसा ही मौसम रहेगा और दिन बर रुक-रुक कर बारिश होती रहेगी बता दें 28 और 19 जून को दिल्ली में लगातार बारिश रहने के बाद 30 जून को भारी बारिश हो सकती है इसे लेकर मौसम विवाग की ओर से येलो लट जारी किया गया है 30 जून को दिन बर मौसम खराब बने रहने की संभावना ज़ताई गई है मौसम विवाग के मौताबिक 30 जून से मौसम की शुरुआत हो जाएगी और आगे भी मौसम यूही बना रहेगा आपको बता दें मत्य प्रदेश के वोपाल में आज आंदी और बारिश की संभावना है यहां का नियुनतम तापमान 23 जगरी सेल्सियस और अधिक्तम तापमान 38 जगरी सेल्सियस तक रहने की संभावना है इसके अलावा चंडीगर में आज बाद अच्छाए रहेंगे मौसर मिवाग के मताबिक यहां का नियुन तम तापमान 26 डिग्री सेल्सियस और अधिक तम तापमान 49 डिग्री सेल्सियस रहने वाला है आपको बता दें मौसर मिवाग ने बताया है कि अगले 5 दिनों तक बंगाल से किम अरुणाजर प्रदेश, असम, मेगाले, नागालेंड, मनीपूल, मिदोरम और तिर्पुरा में भारी बारिश होने वाली है इसके अलावा 27 जून से यूपी और उत्तरखण में बारिश की गतिविदियां में भड़ोत्री होने की संभावना है इसके अलावा आज कोकाड़ा, गोवा और तटिये करनाटक में भी बारिश जारी रहेगी मद्य महराज और दक्षिन गुजराज में भी आज बारिश हो सकती है मौसम विज्ञानी को ने बताया है कि बंगाल की खाड़ी से दूसरी बार मौसून सक्री होगा इसके बाद ये राजदानी समय तुस्तर प्रिदेश में बारिश होने की अच्छी संभावना है ये मौसून जूट के अंतिन दिनों में सक्री होने का अनुमान है मौसम विज्ञानी अलर्ट जारी करते हुए बताया है कि 60 किलोमेटर पती घंटे की रवतार से प्रिदेश के 10 जिलों में हवाय चलेंगी इसमें जौनपूर, प्रताबगड, सुल्तानपूर, माराजगन, सिद्दादनगर, बन्रामपूर, श्रवस्ती, बहराइच, लकिंपूर, खीरी और पीलीवी जिले शामिल है इस ख़बर में प्लारत नहीं बनदिया बनदिया हिंदी के साथ क्या कभी आपने सुना है कोई सड़क करोडों की लागत से बने और दो ही दिन में खराब हो जाए नहीं तो ये खबर ध्यान से देखिए क्योंकि यहां सरकार और सरकारी तंत्रों की ओर से दावों और वादों के बड़े-बड़े पुल बनाये जाते हैं उन्हीं वादों पर सड़के भी बनती हैं जो बारिश की एक मार भी नहीं जहल पाती दरसल प्रधान मंत्री मोदी के बेंगलोरो दोरे से पहले 23 करोड की लागत से तयार की गई सड़क एक बारिश भी नहीं जहल पाई है बेंगलूरू महानगरपालिया ने हाल ही में सड़क का निर्माड कराया था महानगरपालिया ने 3,26 किलोमेटर सड़क को बनाया जो कि बेंगलूरू युनिवर्सिटी केंपस का हिस्सा है प्रधानमत्री मोदी इसी सड़क से सोम वार को डॉक्टर भीम राव अमबेट कर स्कूल ओफ एकोनॉमिक्स पहुँचे थे कितनी शिद्दत और मेहनत से सड़क बनाई गई होगी जो राग की एक बारिस में ही बैठ गई सड़क के बीचो बीच गड़ा हो गया जहां सड़क शतिग्रस हुई वो विस्तुविद्याले केंपस के पास ही है सड़क पर गुजरने वाले लोग देखते हैं लेकिन देख के भी क्या करेंगे सरकारी तंत्र को कोशने के अलावा ये कोई पहली बार नहीं हुआ है जब रोड में इतना बड़ा गड़ा हो इससे पहले प्रधान मंत्री मोदी अप्रैल में जाने वाले थे तब भी सड़क बनाई गए थी लेकिन पीया मोदी का दौरा रद हो गया सड़क की हालत थोड़े दिनों में खस्ता हो गई और सड़क पर बीच बीच में गड़े हो गए मान अगर पालिका के इंजिनियर्स का कहना है कि पानी के लीक होने या फिर सीवेज पाइपलाइन के तूटने की बज़े से ये गड़ा हुआ प्रधान मंत्री मोधी के आने से पहले इसकी मरम्मत करवाई गई थी स्पेशल कमिशनर बीबी एंपी ने कहा कि प्रोटोकॉल की बज़े से मजदूरों ने इसे दिन राती करके सड़क को तयार किया था इस ख़बर में फिलाल इतना है अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंडी के साथ 36 गण की बिलासपूर पुलिस ने एक ऐसा कारणामा किया है जिसकी चर्चा दूर दूर तक है पुलिस ने तसकरों से बरामत हुए गाजे का ऐसा इस्तिमाल किया है कि जिस पर लोगों को भरोसा ही नहीं हो रहा लेकिन घटना ये सच है दरसल बिलासपूर पुलिस का दावा है कि 12 टंग गांजा से उसने 5 मेगवाट बिजली का उत्पादन किया है पुलिस ने इस कारनामे को अधिकारियों की मौजूद्गी में कैमरे के सामने किया है पूरा वागया 36 गढ़के नशा विरोधी अभियान के तहट की गई कारवाई का है जहां पुलिस ने अनोखे तरीके से शुकरवार को नशीले पदार्थों को नश्ट करते हुए इलाके के एक बायो मास प्लांट में करीब 12 टंग गांजा जलाया पूलिस का दावा है कि गांजे को जलाने के बाद लगबग 5 मेगावाट बिजली का उत्पादन हुआ दरसल बिलासपूर पूलिस के थानों में नशे से आजादी अभियान के तहट जब 12 टंग गांजे को पावर प्लांट की भट्टी में शुकरवार को डाल कर नश्ट किया गया जिससे करीब 5 मेगावाट बिजली का उत्पादन हुआ देश में नशीले पदार्त को जला कर बिजली उत्पादन का यह अनोखा मामला है नशे की सामागरी नश्टी करणग में गांजे के साथ नशीले कफ, सीरफ, इंजेक्शन और टैबलेट को भी चला कर नश्ट किया गया इसके अलावा उन पर गुल्डो जर भी चलाई गई पिलासपुल पुलिस रेंज आईजी रतललाल डांगी ने बताया कि 12-26 जूम तक नशे से आजादी पकवाडा मनाया जा रहा है इस दोरान सभी थाना छेत्रों में नशे का कारोबार करने वालों के खिलाफ कारोई के दोरान बड़ी मातरा में गांजा जब्त किया गया था नशीले पदार्थों को जब्त करने के लिए द्रग डिस्पोजल कमेटी बनाई गयी थी कमेटी ने नशे के सावान की सूची तैयार की और उसे पावर प्लांट में डिस्पोजल करने करने न लिया गया ताकि विज्वी बन घर उपियोग किया जा सके जानकारी के मुताबिक विलासपुर रेंज के सभी थानों में चप्ती में 553 प्रक्रणों में 12.667 गांजग बरामत किया गया 13 नक पौधा, 8,380 नक टैबलेट, 11,220 नक कप सीरप, 897 नक कैपसूल और 222 नक इंजेक्शन बरामत किये गये थे जिसे पावर प्लान की भट्टी में नश्ट कर दिया गया इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे वन इंडिया हिंदी के साथ नमश्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ मर्दुल चंदेल बिहार के मुगेर से एक ऐसा हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है, जिसे सुनकर सभी हैरान है दरसल हुआ ये कि शादी के मैच साथ दिन बाद एक नई नवेली दुलन अपने प्रेमी के संद फरार हो गई दरसल उसने अपने पती से कहा कि उसे मार्केट से कुछ समा लेना है जिसके लिए पती उसे मार्केट लेकर गया वहीं कुछ देर बाद उसका प्रेमी वहाँ आया और वो अपने प्रेमी का हाथ पकड़ कर एक स्कौर्पियो गारी में बैठ कर फरार हो गई जिसका CCTV फोटेज भी वायरल हो रहा है आईए दिखाते हैं आपको जे CCTV फोटेज बिहार के मुंगेर से एक ऐसा मामला सामने आया है जिसे सुनकर सब हैरान है यहां शादी के महल साथ दिन बाद एक नव विवायता अपने प्रेमी का हाथ पकड़ कर 9-11 हो गई हैरानी की बात यह रही कि पती के सामने ही यह पुरी घटनोई बेबस पती ने उनका फीचा करने की भी कोशिश की लेकिन तब तक दोनों मौके से फरार होने में काम्याब रहे इस मामले की तैकिकार में जुटी पुलिस ने नई नवेली दूलन और उसके प्रेमी को पकड़ दिया है आपको पताते हैं यह पूरा मामला कोटवाली थाना इलाके का है यहां पोदार कॉरानी के रहने वाले एक युवक की शादी नया राम नगर थाना छेत्र के नौवा गड़ी की रहने वाली एक युवक्ती से बीते 14 जून को ही थी शादी के बाद 4 दिन नवी वहता ससुराल में रही इसके बाद 18 जून को अपने माय के आगई 21 जून को वह वापस ससुराल आई और दूसरे दिन यानी 22 को प्रेमी के साथ फरार हो गई आपको बता दें दूलन ने पती से कहा था कि बजार चलिए मुझे चूड़ी और कुछ समान खरीदना है पती उसे लेकर बदार गया जानना वगायता अपने पती से बोली आप ही चूड़ी पसंद कीजिए जैसे ही पती चूड़ी पसंद करने लगा वैसे ही दूलन पीचे इंतजार कर रहे अपने गरिमी का हाथ पकड़ कर भाग गई पती ने पीछा भी किया लेकिन तब तक गाड़ी में बैट कर दोनों फरार हो गए वहीं अब पिड़िक उपनी मा और बहन के साथ इस मामले की शिकायत देने कोतवाली पहुंचा पुलिक्स को बताया गया कि हम लोग कोतवाली थाना इलाके के ही दीन दयाज चौक पर अंजली चूडी हाउस खरिदारी कर रहे थे तब ही मेरी पत्नी ने दूसरे यूगों का हाथ पकड़ लिया और सड़क पर खड़ी स्कॉर्प्यो कार में बैट कर चली गई वो शादी के जेवर भी साथ में ले गई है और कुछ डॉक्यूमेंट भी रख कर लाई थी जिने अपने साथ ले गई आपको बताता है इस संबन में दुलन की साथ ने कहा कि हमारा एक ही लड़का है बड़े दूनदाम से शादी की थी लेकिन बहु गलत निकल गई उसे अगर प्रेमी के साथ ही जाना था तो वो शादी ही नहीं करती हमारे परिवार के साथ उसके परिवार वालों ने दोका किया अब हमारे परिवार की बेज़जती हो रही है बता दें नया रामनगा थाना पुलिस ने सूचना की आदार पर दूलन और उसके प्रेमी को बरामत कर मुंगेर कोटवाली थाना पुलिस के सुपूर्द कर दिया है इस संबन में कोटवाली थाने में अपरण का मौमदा दर्च किया गया है लड़की का मेडीकल कराने के बाद अदालत में बयान दच कराए जाएंगे फिलाल प्रेमी को हिरासत में लेकर फूस्ताज की जा रही है फूस्ताज में प्रेमी ने बताया एक ती मैं पेशे से ड्राइवर हूँ और दूसरे की गाड़ी चलाता हूँ हमारे बीच पिछले छे साल से प्रिम प्रसंग चला था लेकिन लड़की के घरवाले मुझसे शादी कराने के लिए तयार नहीं थे जबरदस्ती इसकी शादी दूसरे लड़के से करा दी गई थी इस खबर अकलाल इतना ही बने लिया बने लिया हिंदी के साथ निमंतरन देने के बावजूद बरात में नहीं ले जाने पर एक यूवक ने अपने दूले दोस्ट पर मानसिक प्रतार्णा का आरोप लगाते हुए 50 लाक रुपे का मानहानी का नोटिस बेज दिया आपको बताते हैं हरिद्वार के अधिवक्ता अरोण बदोरिया ने बताया कि हरिद्वार के बहादराबाद के रहने वाले रवी नामक यूवक ने अन्ने लोगों के साथ साथ अपने दोस्ट चंदशेकर को विवा का नियोता दिया था और बराद में भी चलने के लिए कहा था लेकिन दूला रवी अपने दोस्ट को छोड़कर कतित रूप से समय से पहले ही बराद लेका चला गया और जब चंदशेकर समय पर बरात में जाने के लिए पहुंचा तो देखा कि वहाँ कोई नहीं था पता चले कि बरात तो जा चुकी थी अधिवक्ता ने बताया कि इस बात को चंदशेकर ने अपना अपमान समझ लिया और वो इसकदर मानसिक तराम में आ गया कि आत्माहत्या करने की सोचने लगा और दूले पर मानसिक ग्रूप से प्रताडित करने का आरोप लगाते हुए 50 लाग रुपे के मानहानी का कानूनी नोटिर बेज दिया चंदशेकर के वकील के मताबिक चंदशेकर ने जब अपने दोस्त रवी को फोन किया तो उसने कहा कि वो तो बरात लेकर निकल गए है और आप लोगों को अब बरात में आने की कोई जरूत नहीं है आप लोग अपने घर जाओ वकील बदोरिया का कहना है कि चंदशेकर भहुत ज़्यादा मांसिक तराम में आ गया था और वो इस अपमान को सैन नहीं कर पाया था उन्होंने बताया कि इस अपमान को लेकर नियाय दिलाने का भरोसा देकर उन्होंने चंदशेकर को आत्महत्या करने से रोका चंदशेकर ने अपने दोस्त दूले को फौन करके मानहाणी का नोटल भीजने की बात बताई मगर इसके बाद भी उसके दोस्त ने जब उसकी बात को गंभीरता से नहीं लिया तो उसदेन दूले को 50 अक रुपे का मानहाणी का कानूनी नोटिल भीजते हुए तीन दिन में सरवजनी क्रूप से माफी नहीं मांगने पर कानूनी कारवाई करने की चेतावी दिये इस ख़बर में फिलाल इतना ही बरेरिया वन इंडिया हिंदी के साथ तावड तोड टार्गेट किलिंग के मामलों के बाद कश्मीन में सबसे बड़ी चिंता का विशे है अमारनात यातरा इस महीदें शुरू होने जा रही इस यातरा की सकुषलता प्रशाशन और सैना के लिए एम सवाल इसके लिए बन वही है क्योंकि खुफिया जानकारी मिली है कि हाइबरिड आतंकी और पत्थरबाद दक्षणी कश्मीर की ओर फूच कर चुके हैं आपको बता दे यातरा का पहला जत्ता जम्मू से उन्ति जून को रवाना होना है शेहर की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए यातरा दे पहले करीब 5000 के करीब अत्रिक जवान जम्मू में तेनाद की गए है वहीं किसी भी इस्तिती में निपटने के लिए जम्मू में कोई रियक्शन टीम को भी तेनाद किया गया है बता दे खूफिया जनकारी के मताबिक इस साल होने वाली अमना त्यातर में पाकिस्तान बादा डालने के लिए हमला बोल सकता है जिसके लिए वो इस्तिकी बंप या मेग्रेटिक बंप का इस्तिमाल कर सकता है आपको बता दे हाली के दिनों में जम्मू कश्मीर पुलिस समयत सुरक्षा एजंसियों ने सीमा पार से ड्रोन के जरिये भीजे गए कई इस्तिकी बंप समयत मेग्रेटिक बंप को परामत किये है पुलिस ने अलट जारी करते हुए आम जंता से अपील की है कि गाड़ी चलाने से पहले एक बार पूदी गाड़ी को चेक कर ले बीते दिनों जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनो सिना ने सुरक्षा विवस्ता और अन्य तेयारियों की समिक्षा की है जानकारी के मताबिक अधिकारियों ने इस दोरान सिना को समग्र सुरक्षा इस्तिती से अवबद कराते हुए यात्रा से सम्मंदित अलग-अलग विवस्ताओं पर चर्चा भी की इस ख़बर में फिलाल इतना ही बनरिया बनरिया हिंदी के साथ शारुखान को बॉलिवूड का वाश्या यूही नहीं कहा जाता उन्होंने अपने करियर में जो मुकाम हासिल किया है उसके लिए उन्होंने खूब मेहनत की है आज उन्हें बॉलिवूड में काम करते हुए पूरे 30 साल हो गए है 25 जून 1992 आज ही के दिन शारुखान की पहली फिल्म दिवाना रिलीज हुई थी हलाकि इस फिल्म में में लीड रोल दिवंगत एक्टर रिशी कपूर का था लेकिन सबसे ज्यादा जिस एक्टर की चर्चा हुई वो थे डेबियो एक्टर शारुखान पहली फिल्म में ही उन्होंने लोगों को अपनी एक्टिंग से दिवाना बना कर उनके दिलों पर छाप छोड़ती थी टीवी से बॉलिबुड तक का सफर करने वाले शारुखान आज इंडस्टरी के टॉप एक्टर में शुमार है बाजीगर और डर जैसी ब्लोगबस्टर फिल्मों के साथ उन्होंने खुद को साबिक किया शारुखान ने बॉलिबुड में अपने तीस साल के सफर में कई उतार चड़ाओ देखे लेकिन हार नहीं मानी और महनत करते गए और आज वो लाखों लोगों के लिए एक इंस्पिरेशन बन गए है बॉलिबुड में अपने तीस साल कोरे होने के इस खास मौके पर शारुखान ने ट्वीट कर अपने फांस को शुक्री आदा किया किंखान का ये ट्वीट काफी भावो कर देने वाला है जो तेजी से वारल हो रहा है शारुखान ने अपने ट्वीट में लिखा कि काम कर रहा हूं और अभी देखा आपका ये धेड सारा प्यार जो आप 30 साल से मुझ पर लुटा रहे हैं अभी एहसास हुआ कि आपको एंटर्टेन करने की कोशिश करते हुए मैंने अपनी आधी से ज्यादा जिन्दगी निकाल दी है कल थोड़ा वक्त निकाल कर आप लोगों से बाद करूँगा इस प्यार के लिए शुक्रिया इसकी बहुत ज़रुद थी पतादे कि शारुखान ने थीएटर से अपने करियर की शुरुआद ही थी आज वो जिस मुकाम पर है उसे उन्होंने कड़ी मेहनत से हासिल किया है शारुखान जब थीएटर करते थे तब वो बहुत ही साधारण लुक में रहते थे इसके बाद दूरदर्शन पर आने वाले सीरियल, फौजी और सरकस से एंटर्टेन्मेंट इंडस्ट्री में कदम रखा और बिना रुके आगे बढ़ते रहे आज शारुखान वॉलिगुट के बाजचाहा किंग खान, किंग ओफ रोमांस जैसे नामों से मशूर है किंग खान ऐसे एक्टर हैं जिसने लोगों को सपने देखना सिखाया, प्यार करना सिखाया, जिन्दगी से लड़ना सिखाया और मेहनत करना सिखाया शारुखान 56 साल के हो गए है फिल्म प्रोजेक्ट की बात करें तो पठान, जवान, डंकी किंग, खान की अपकमिंग फिल्म में हैं इसके अलावा ब्रहमास्त्र, टाइगर 3, लाल सिंग चंठा और रोकेटरी, दननम्बी इफेक्ट में आपको उनका कैमियो रोल देखने को मिलेगा अब उनके फैंस बेसबरी से उनकी अपकमिंग फिल्मों का इंतिजार कर रहे हैं फिल्हाल इस खबर में तना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ बॉलिवूट के दबंग एक्टर सलमान खान 56 के हो गए हैं सुपरस्टार सलमान खान को इंडिस्ट्री में कई नामों से फुकारा जाता है इनमें जो सबसे ज्यादा पॉपुलर है वो है भाईजान सलमान को उनके फान से लेकर इंडिस्ट्री के उनके कई कलीक्स भाईजान कहे कर ही पुकारते हैं लेकिन बॉलिवूट एक्टरेस सारा अली खान ले जाने अन जाने में भाईजान को नराज कर दिया है भरी महफिल में सारा ने सलमान खान को कुछ ऐसा कह दिया कि भाई जान उनसे नराज हो गए हैं दरसल बीते दिनों अबुधाबी में आईफा अवोर्ड्स 2022 का आयोजन हुआ था जहां बॉलेवूर्ड के कई सितारे पहुचे थे अवोर्ड्स शो को टीवी पर आज रात 8 बजे दिखाया जाएगा इस बीच शो के कई प्रोमो वीडियोस सामने आ चुके हैं इन्ही में से एक वीडियो ऐसा है जो इस समय शोशल मीडिया पर खूब चर्चाओं में है वीडियो में देखा जा सकता है कि सारा बातों ही बातों में सल्मान खान को अंकल कह देती हैं जिसके बाद भाईजान को गुस्ता तो आता है लिकिन वो अपनी नराजगी जाहिर नहीं करते सल्मान इशारों ही इशारों में कहते हैं कि आपकी पिक्चर तो गई जिसके बाद सारा कहती हैं कि मेरी पिक्चर क्यों गई इस पर सलमान कहते हैं कि आपने सब के सामने मुझे अंकल बुलाया इसके बाद सारा कहती हैं कि आप ही ने तो कहा था कि सब के सामने अंकल बुलाओ इसे सुनने के बाद तो इवेंट में आए सभी सितारे अपनी हसी पर कंट्रोल नहीं कर पाते और सभी जोर-जोर से हसने लगते हैं वहीं सल्मान शांत खड़े हुजाते हैं वीडियो में देखा जा सकता है कि खुद सल्मान और सारा भी इस मज़ेदार इंसिडेंट को इंजुआय करने लगते हैं दोनों को फिर 1997 की फिल्म जुड़वा के गाने पर थिरकते हुए भी देखा जा सकता है वीडियो पर लोगों के अलग-अलग रियक्शन्स आ रहे हैं एक यूजर ने लिखा सारा ने सल्मान खान को गुस्सा दिला दिया है तो दूसरे ने कहा ये देखने के लिए और इंतिजार नहीं कर सकता कई लोग सारा के हूमर की तारिफ कर रहे हैं और उन्हें एंटर्टेनिंग बता रहे हैं शोशल मीडिया पर ये वीडियो खुब वारल हो रहा है तो वहीं वर्क फ्रेंट की बात करें तो सारा अली खान लुका छिपी 2 और गैस लाइट में नज़र आने वाले हैं तो वहीं सल्मान खान कभी ईद कभी दिवाली गौट फादर टाइगर 3 में नज़र आने वाले हैं फिलहाल इस खबर में तना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए One India हिंदी के साथ भारत और शिर्लंका की महिला टीम के बीच इस वक्त तीन मैचों की T20 सीरीज के लिए जा रही है मकाबले की बात करें तो पहला मैच भारती टीम ने जीता और इसके बाद दूसरे मकाबले में शनिवार को टीम इंडिया ने जबर्दस जीत हासिल करते हुए सिरीज में दो जीरो से भड़त बना ली है साथ ही सिरीज पर भी कबजा कर लिया है बात करें मकाबले की तो शिर्लंका की टीम पहले बलेवाजी करने उतरी शिर्लंका के लिए टीम की कप्तान और साथ ही ओपनिंग बलेवाजी ने शांदार बलेवाजी की और टीम के लिए 87 रन जोड़े दोना ही खिलाडी जिनमें विश्मी गुणारतने और कप्तान चामीरा अट्टा पट्टू रही जिन्होंने 87 रन जोड़े और साथ ही टीम को बहतर शुरुआ दिलाई इस जोड़ी को पूजा वस्त्राकार ने तोड़ा और टीम इंडिया को पहली सफलता थी इसके बाद लगाता श्रिलंका की टीम के बल्लेबाज एक के बाद एक आउट होते चले गए और कोई भी खिलाडी दोरे अंग तक नहीं पोच पाया भारती टीम के लिए सबसे जादा विगिट दिप्ती शर्मा ने चटकाई साथी रेनुका और राधा पूजा और हर्मन प्रीत हो भी एक एक विगिट बाद करें अगर भारती बल्ले बादे की तो 126 रनों के लक्षे का पीछा करने उत्री भारती टीम को स्मृती मंदाना ने शांदार शुरुआ दिलाई 34 गेंदों में 49 रन की पारी खेलते हुए टीम को जीत दिलाने में एहम भूमी का निबाई इसके लावा बात करें अगर टीम के अन्य खिलाडियों की तो कप्तान हर्मन प्रीत कौर ने शांदार 32 गेंदों में 31 रन की पारी खेलते हुए टीम को जीत दिलाई और वहें नोट आउट रही दिपती शर्मा के साथ अंत में साजेदारी की इसके लावा याश्तिका भाटिया के साथ भी हर्मन प्रीत कौर ने साजेदारी करते हुए टीम को 127 रन के स्कोर तक पहुचाया और पांच विकिट से जीत दिलाने में एहम भूमी का निबाई बता दें कि हर्मन प्रीत कौर ने टीट वंटी में मिताली राज के सबसे ज़्यादा रन बनाने के रिकौर्ड को भी तोड़ा और साथ ही उन्होंने शानदार बल्ले बाजी भी की अगर बात करें शिरलंका की गिन्द बाजी की तो टीम के लिए ओशाधी ने दो विकिट चटकाई साथे इनोका भी दो विकिट चटकाने में काम्याब रही बराल अब तीसरे मुकाबला खेला जाएगा देखने वाली बात होगी क्या कुछ होता है आपकी क्या राय है कमेंट करके जब बताएं वीडियो को लाइक करें शियर करें और वन इंडिया को सब्सक्राइब करें नमस्कार पैंगलूरू के एम चिन्नस्वामे स्टेडियम में खेले जा रहे रंजी ट्रॉफी फाइनल मुकाबले में मंध्यप्रदेश की टीम ने चौथे दिन 536 रंड बनाए तो वहीं चौथे दिन का खेल समाप्त होने तक मुंबई की टीम ने दो विकिट खोकर 113 रंड बना लिये हैं आपको पता दे कि बारिश की वजह से चौथे दिन का खेल एक घंटा देड से खत्म हुआ तीसरे दिन की बात करें तो मध्यप्रदेश की टीम ने तीसरे दिन का खेल समाप्त होने तक 3 विकिट के नुकसान पर 368 रं बनाए थे वहीं चौथे दिन टीम अपने ओवरनाइट स्कोर में 168 रं ही आगे जोड सकी लेकिन इस 168 रं की वजह से मध्यप्रदेश 536 रं तक पहुँच पाया और मुंबई के खिलाफ 162 रं की बड़त पाकर इस मुकाबले में रंजी ट्रॉफी जीतने का दावेदार बन गया है आपको बता दे कि मध्यप्रदेश के लिए इस मुकाबले में यश्दूबे, शुभम शर्मा और रजत पड़िदार ने शतके पारी के लिए इन तीनों ही बल्लेबाजों की शतक के वजह से मध्यप्रदेश इस मुकाबले में मजबूत हो गया है चोथे दिन की बात करें तो बल्लेबाजी करने उतरी मुंबई की टीम ने दूसरी पारी में कप्तान प्रत्वी शौ के साथ यशष्वी जैस्वाल के बजाए हार्दिक तोमर को बल्लेबाजी के लिए भेजा ताकि मुंबई की टीम जितने हो सके उतने रन और जोड़ कर इस मुखाबले में वापसी कर सके लेकिन अब ऐसा दिखाई दे रहा है कि पांच में दिन मध्य प्रदेश की टीम रंजी ट्रॉफी 2021-22 के सीजन को जीत कर एक नया कीरतिमान रचेगी इस वक्त मध्य प्रदेश की टीम रंजी ट्रॉफी से मातर एक कदम दूर नजर आ रही है मध्य प्रदेश के लिए इस मुखाबले में हरे खिलारी ने शांदार प्रदर्शन करके दिखाया है वहीं आप मुंबई की बात करें तो मुंबई की टीम इस मुखाबले में पीछे है और पांचवे दिन रंजी ट्रॉफी जीतने के लिए उन्हें किसी चमतकार की जरुरत है मुंबई के गेनबाज भी इस मुखाबले में धेर नजर आए जहां दूसरे और तीसरे दिन मुंबई के गेनबाज विकेट के लिए तरसे वही चौथे दिन शम्स मौलानी ने पंजा मार कर चौथे दिन मुंबई को वापसी कराई फिलहाल मुंबई की टीम इस मुखाबले में 49 रनों से पीछे है अगर पांचवे दिन मध्य प्रदेश की गिनबाज मुंबई के जल्दी विकेट निकाल लेते हैं तो फिर ये मुखाबला पूरी तरह से मध्य प्रदेश के गृफ्त में आ जाएगा इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लिया बने रही है वन इंडिया के साथ अगर आज के दिन के मैं बात करूं तो आज का दिन खासतोर पर फस्टाफ के दौरान आपको excessive mental stress हो सकता है कोई पुराना matter आपके सामने आ सकता है जो आपके तनाव को और बढ़ा कर जा सकता है इसलिए सोच के समझ कर matters को सारे positivity के साथ अध्यन करके आगे बढ़ने की जरूरत है रुके हुए काम आपके आगे बढ़ने शुरू होंगे अगर वो चीज किसी निवेश से संबंद रखती हुई आपके सामने आती है या आप काफी समय से निवेश करने की सोच रहे थे कुछ property matters में आगे बढ़ने की सोच रहे थे और चलते चलते कुछ ब्लॉके जा रहा था वहाँ पर किसी एक व्यक्ति विशेश की तरह से आपको आज के दिन बहुमूल राय मिल सकती है हैने का मतलब यह है कि first half के दौर on stress factors को में रखते हुए आज के दिन investment point of view उसे काफी अच्छा दिन साबित हो सकता है अगर tactfully बिताया जाए तो बात करते हैं विर्शव राशी वालों के लिए स्वास संबंदी चिंताएं विर्शव राशी वालों आपके लिए बढ़ सकती है आज के दिन आपका और आपके माता या माततुली किसी सदस्य का स्वास में या उसी सेंस में सामने वाला आपकी बात को समझे इसकी आपको पूरी कोशिश करनी चाहिए कारेशेत्र में पराक्रम की वृद्धी होगी मन आपका शानत रहेगा लेकिन कॉमिनिकेशन पॉइंट आपको आज के दिन पॉजिटिव होकर clarity के साथ बढ़ने की जरूरत ह करकर शिवालों आज के दिन के मैं बात करूँ तो आज के दिन positivity को embrace करिए समाने ता आपकी परिस्तिती चलेगी कुछ खास उतार चड़ाव चीजों में देखने को नहीं मिलेगा जैसे चल रहे हैं सिचुवेशन वैसे चलती रहेंगी लंबी समय से चल रहा पारिवारिक त संबंदित विदेश रहने इस्थान गमन से संबंदित या वहाँ पर सेट्लमेंट से संबंदित कोई न कोई अगर आप प्रयास कर रहे थे तो उसमें आज के दिन positive step आपको देखने को मिल सकता है बात करते हैं सिंग राशी वालों के लिए सिंग राशी वालों आज का दिन थोड़ा सा ओर जावान बनाने के अपने आपको कोशिश करिये चीज़ों को विवस्ति धंग से लेकर आगे बढ़िये और गराइस रही है डिस्रिप्लिन रही हाला कि फर्स्थाफ के दौरान थोड़ा सा आलस आपको सता सकता है कारेश श पाएंगे समझ भी पाएंगे gap identification के बाद आप उसमें महतरपूर कोई स्टेप भी ले पाएंगे साथी साथ आज के दिन स्वास संबंदी चिंताएं भी आपको सेकंड हाफ के दौरान सता सकती है खास तोर पे पेट संबंदी रोग से आपको साफधान रहने की जरूरत है ब stress factors को balance out करिये शब्दों का प्रयोग सोच के समझ के करिये खास तोर पे निजी संबंदों में क्योंकि यही आज के दिन से दरार डालने का काम कर सकते हैं साथी साथ निवेश करने से पहले सारे आयाम को सारे aspects को सोच के समझ के आगे बढ़ने में ही पूर्टा आपको देखन कर चलना है अपने आपको impulse पर आकर ना तो shopping करनी है ना ही कोई investment partner को आगे लेकर जाना है अगर आपको लगता है कि आपके उपर कहीं से pressure आ रहा है कुछ डील करने का कुछ चीजी खरीदने का तो आज के दिन आप उसको postpone कर सकते हैं unless and until आपने सारे तक्षियों को review कर लिया है तब आपका निवेश करना बनता है नहीं तो लंबे समय में यही किया हुआ निवेश आपको mental tension दे कर जा सकता है साथी साथ जोलों नौकरी चेंज करने के एक्षुक हैं अगर आप अपने प्रयासों में तेजी आज के दिन लाएंगे तो आपको 10-15 दिन के अंदर अंद को अपने आप से दूर रखे विवस्तित रहिए और इस रही डिस्प्रेंड रहे अपने लिए भी समय निकाल पाना उतना ही जरूरी है जितना की आज के दिन आप प्राथ्मिक्ताओं को बढ़ा प्राथ्मिक्ताओं के दाएरे को बढ़ाते हुए और ज्यादा चीजों मे उनती के लिए अवसर जो आप इतने दिनों से ढूंड रहते हैं आज के दिन आपको वो मिलते हुए नजर आएंगे कुल मिला के आज का दिन साधारन तरीके से एफेक्टिवली अगर आप मैनेज करने की कोशिश करें तो आपके लिए सिचुएशन दोर पॉसिटिव होते ह परिवार में चोटी मोटी बातों को लेकर बहस हो सकती है संतान अपक्ष से आज के दिन आपके चंताएं बढ़ सकती है इसलिए आज के दिन आपको वेवस्थित धंग से परिवार की सारी उत्तरदायत्मों की पूर्ती करते हुए कोई एक एफेक्टिव या ठोस निरने आ सकती और प्रिपेर कर सकती आगे आने वाली चुनोतियों के लिए तो कुल मिला कि आज के दिन कारेश्यतर से थोड़ा सा आपको समय लेकर अपने उपर काम करने की जरूरत है जिससे कि आप रेजुमिनेटर्ट फील कर पाएं बात करते हैं मकर राशी वालों के लिए मकर र चैलेंज आज के दिन खतम होता हुआ नजर आएगा या उसकी परिस्तितिया नुकूर होती हुए नजर आएंगी कोई दिशा निर्देश सूचना संकेत या कोई एक महतरपूर्ण परिस्तिति आपके लिए किसी व्यक्ति विशेश की तरफ से आ सकती है जो आपके पूर्ण डिसिजन लेते हैं तो आज के दिन टाइमिंग का आपको ख्याल रखते हुए कोई भी डिसिजन लेने की जरूरत है बात करते हैं कुमराज शिवालों के लिए कुमराज शिवालों आज का दिन मेहनत जादा करा सकता है टारिंग टैक्सिंग हो सकता है चिटड़ा हैंडल करने की कोशिश करिया क्योंकि पाइल अगर आपकी चीज़ें होंगी तो आपका तनाव या स्ट्रेस फैक्टर और अग्रिबेट होता हुए नजर आएगा जो लोग प्रोमोशन के एक शुक थे या प्रोमोशन की परिस्टितियां बन रही थी अब उनके लिए वो पर राशी वालों के लिए मन को शांत रखिए मीन राशी वालों पॉजिटिविटी को इंब्रेस करिए कॉंफिडेंस लेविल में जाफा करिए और आगे बढ़ते चलिए आप अपनी मंजिल के बहुत ही निकट है साथी साथ अगर आप किसी कॉंपिटिटिव आपके लिए आजाएगी साथी साथ कारिशेतर में नई स्ट्राटेजी का भी आप आज के दिन अबलोकन करते हुए उसको भी एग्जेक्यूशन मोड में ला सकते हैं कारिशेतर में विस्तार की परिस्थितियां बनी हुई है इसी के साथ मुझे आग्या दीजे मैं कल फिर आज़े रोंगे नमस्कार महराश्ट के सियासी संकट में एक जबरदस्त मोडा गया है सिपसेना से बागी हुए एकनाथ सिंदे ने बीजे पी के साथ मिलकर सरकार बनाने की कबायत सुरू कर दी है इंडिया टुडे की खबर के मुताबिक एकनाथ सिंदे सुक्रवार की रात गोहाटी से निकले थे उन्होंने बडोदरा में जाकर महराश्ट के पूर्व सियम और बीजे पी के दिगज नेता देवेंदर फटनवी से मुलकात की ऐसे भी दाबे हुए कि अमित साभी बडोदरा में मुझूद थे लेकिन इसकी किसी ने पुष्टी नहीं की है कि अमित साभी बैठक में थे या नहीं मेडिया रिपोर्ट के मुताबिक गोहाटी के होटल में बागियों के साथ रह रहे एकनाथ सिंदे प्राइवेट जेट से सुक्रवार की रात बडोदरा रवाना हुए थे एकनाथ सिंदे ने बडोदरा में फटनवीस से मुलकात की उनसे मुलकात के बाद सिंदे सनिवार की सुबद 6 बच कर 45 मिनट पर गुहाटी बापस लोट गए दूसरी तरफ देवेंदर फटनवीस को लेकर दावा है कि उन्हें शुक्रवार की रात साणे 10 बचे मुंबई एर्पोर्ट पर देखा गया था सिंदे से मुलकात के बाद वो भी मुंबई लोटा है ऐसे भी दावे हो रहे हैं कि सुक्रवार की रात अमित्सा बटोदरा के सरकिट हाउस में मुझूद थे बड़ी बात यह है कि सनिवार की सुब़ा ही पत्रकारों के सवालों के जबाब में सिप सेना सांसत संजे राउद ने देवेंद्र फटनवीश को महराष्ट के सियासी संकट से दूर रहने की सला दी थी मैं देवेंद्र जी को एक सला दूँगा वो भी राजनिते में बहुत सालों से माहिच खिला रही है महराष्ट में लगातार गहराते सियासी संकट के बीच सनिवार को मुंबई के सिप सेना भवन में कारकारणी की बैठक भी हुई इसमें छह परस्ता उपास किये गए जिसमें बागी बिधायकों को किसी भी सूरत में माफ नहीं करने का फैसला भी लिया गया बैठक में नहीं आने वाले एकनाच सिंदे सम्मेट 16 बागी बिधायकों को अयोग भोसित करने से जुड़ा नोटिस भी जारी किया गया जारी नोटिस में बागी बिधायकों को 27 जुन की शाम 5 बजे तक अनुपस्थित रहने पर लिखित जवाब देने को कहा गया है इन सब के विश सनीवार की साम ऐसी खबरे आई कि बडोदरा में देवेंदर फणनवीस और एगनाच सिंदे की मुलाकात हुई है इस कबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ महरास्ट में सियासी रार की बीच शियूसेना के बागी विधायक बाला साहब ठाकरे के नाम से एक नई सियासी पार्टी को जन दे सकते हैं बागी शियूसेना विधायकों के साथ असम के गुहाटी में ठेहरे एकनाच शिंदे नई पार्टी बना सकते हैं शियुसेना के बागी विधायक दीपक केसरकर ने इस बात के संकेती है एनाई के साथ बाचीत में उन्हें कहा कि हमारे पास 38 विधायकों का समर्थन है हम विधान सभा में एक नया दल गठित करेंगे जिसका नाम बाला साहब ठाकरे शियुसेना हुका यह खबर उद्धव ठाकरे के नित्रत वाली शियुसेना द्वारा विधान सभा सायोग ठहराये जाने के दबाओ के बीचाई है आपको बता दें कि एकनाज शिंदे की बगावत के बाद शियुसेना ने उन्हें मनाने की कोशिश की लेकिन बात नहीं बने जिसके बाद अब शियुसेना की कोशिश पाटी बचाने पर शिफ्ट हो चुकी है क्यूर्थ होते ही सरकार गिरने की पूरी संभावना नजर आ रही है पहीं पार्टी बचाने के लिए अब शुसेना बागियों के खिलाफ कारवाई की बात कर रही है इसके लिए डिप्टी स्पीकर से शिकायत की जा रही है और बागी विधायकों को नोटिस भेजने की तैयारी भी है सियम उद्धव ठाकरे पहले ही बागी विधायकों को अपनी तरफ से अल्टीमेटम दे चुके हैं जिसमें उन्होंने 24 घंटे के भीतर वापसी की बात कही थी है राजनितिका सहजता में अकेले पड़े उद्धव ठाकरे शियुसेना की राश्ट्री कार्यकार्णी की बैठक को संबोधित कर रही है जिसमें बागीयों को सपष्ट संदीश देने की कोशिश की जा रही है ताकि शियुसेना में अपना सियासी रुद्वा कायम रख सके क्योंकि राजनितिक हलकों से मिली जानकारी के अनुसार बताया जा रहा है कि भारी संख्या में शियुसेना सांसत भी बागी रुख अफ्तियार कर सकते हैं बताते चले कि शिंदे गुट ने नई पार्टी बनाने की बात तो की है हाला कि नियमों के हिसाब से पहले अलग गुट को मानेता मिलना जरूरी है उसके बाद पार्टी के नाम और मानेता के लिए चुनाव आयोग तक जाना होगा ये सब करने के बाद ही नई पार्टी का गठन किया जा सकता है तो फिलाल के लिए इस खबर में इतना है अब डेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ महराष्ट में जारी शिवसेना वर्सस शिवसेना की लडाई और गहरा गई है मान मनवल और मनोहार के बाद भी एकनात शिंदे अपने रुख पर अडे हुए है लेकिन इस बीच उन्हें महराष्ट विधान सभा से एक जोरदार जटका लगा है महराष्ट विधान सभा के डिप्टी स्पीकर नरहरी जिर्वाल ने उनके अर्मानों पर पानी फेरते हुए अविश्वास प्रस्ताव को खारिच कर दिया है लिहाजा यहाँ से मायूसी हाथ लगने के बाद शिंदे गुट ने फैसला किया है कि वो अब सुप्रीम कोर्ट का रुख करेंगे शिंदे की ओर से ये फैसला ऐसे वक्त पर लिया गया है जब डिप्टी स्पीकर ने 16 बागी विधायकों को नोटिस जारी किया है उनसे 26 जून तक जवाब बांगा गया है आपको बता दें कि शिंदे गुट के विधायक अभी भी गुवाहाटी के एक रिजॉर्ट में बने हुए हैं इस बीच महाराष्ट के सियासी गलियारों में एक चर्चार ने जोर पकड़ा है कि एकनाथ शिंदे शिवसेना पर आधिपत्य नहीं जमाएंगे बलके अपने गुट के विधायकों के साथ एक अलग दल का गठन करेंगे इस बीच उड़ते उड़ते एक खबर ये भी आई कि वे अपने दल के नाम में शिवसेना और बाल ठाकरे के नाम का भी इस्तिमाल करने वाले हैं चर्चा ऐसी थी जिससे उद्धव के नेत्रित्व वाली शिवसेना के भी कान खड़े हो गए लिहाजा उन्होंने अगाडी मारते हुए सीधे चुनाव आयों के दर्वाजे पर दस्तक देने की बात कह डाली उद्धव ठाकरी की ओर से इस बात को लेकर पुरजोर आपत्ती जताई गई है कि शिवसेना के नाम का इस्तिमाल नहीं कर सकता इसे लेकर उद्धव गुट ने कारेकारणी की एक बैठक भी बुलाई जिसमें इस बात को लेकर प्रस्ताव पास हुआ कि किसी भी समूह या गुट को शिवसेना या बाल ठाकरे के नाम का इस्तिमाल करने की अनुमती नहीं दी जाएगी कारेकारणी की इस बैठक में पहुँचे नेताओं ने उद्धव ठाकरे में अपनी आस्था दिखाई साथी बागी विधायकों को लेकर आगे का फैसला उद्धव ठाकरे पर छोड़ दिया इस दोरान उद्धव ठाकरे ने पार्टी के बागी विधायकों को लेकर कहा कि वे एक ऐसे बंपर बैठे हैं जो सुलग रहा है वहीं शिंदे पर व्यंग कसते हुए उन्होंने कहा कि एक नाथ शिंदे पहले नाथ थे अब दास हो चुके हैं आपको बता दें कि इस बीच एक ऐसी चर्चा ने जोर पकड़ा था कि शिंदे अपने दलकानाम शिवसेना बाला साहब ठाकरे रखने पर विचार कर रहे हैं जिसके बाद उद्धव ठाकरे के गुट ने इसे गंभीरता से लेते हुए इसके खिलाफ चुनाव आयोग जाने की बात कह डाली विरासत की सियासत को बचाने की जद्दो जहद और इस पर पनपे हालात अब उग्र होते दिखाई दे रहे हैं महारास्ट में कुछ जगहों पर शिवसेनकों को उग्र होते देखा गया है पूरे में धारा 144 लगाई गई है उधर शिंदेगुट में शामिल हुए विधायक तानाजी सावंद के आफिस में भी तोड़ फोड की गई है पूरे के शिवसेना प्रमुक का कहना है कि तोड़ फोड उनहीं के कारेकरताओं की ओर से की गई है चेतामनी भरे लहजे में उन्होंने कहा कि बागी विधायकों और गद्दारों को इसी तरह की कारवाई का सामना करना पड़ेगा इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रही है One India हिंदी के साथ महराष्ट में जारी सियासी महा संग्राम लगातार गहराता जा रहा है शनिवार को मुंबई के शिवसेना भवन में हुई राष्टिये कारकारणी की बैठत में च्छा परस्ताव पारित किये गए बड़ी बात ये रही कि बागी बिधायकों को किसी भी सूरत में माफ नहीं करने का फैसला लिया गया शिवसेना की राष्टिये कारकारणी की बैठत खत्म होने के बाद अनुपस्तित रहने वाले बिधायकों की चिंता जरूर बढ़ गई बैठत में नहीं आने वाले एकनाथ सिंदे समित 16 बागी बिधायकों को अयोग घोशित करने का नोटिस जारी कर दिया गया जारी नोटिस में बागी बिधायकों से 27 जुन की शाम 5 बजे तक अनुपस्तित रहने पर लिखित जवाब देने को कहा गया है कहने का मतलब है कि सियम उद्धव ठाक्रे ने बागी बिधायकों की खिलाब सबसे बड़ी चाल चल दी है 16 बागी बिधायकों को भेजे गए नोटिस में पूछा गया है कि आपकी सदस्ता क्योंन रद कर दी जाए एक दिल पहले सुक्रवार को ही सिबसेना ने 16 बागी बिधायकों की सदस्ता रद करने की अरजी डिप्टी स्पीकर को दी थी नोटिस में इस बात का भी जिक्र है कि अगर बागी बिधायक जवाब नहीं देते हैं तो ये मान लिया जाएगा कि उनके पास जबाब देने के लिए कुछ नहीं है इसके बाद कानून के तहप कारवाई की जाएगी सिबसेना की राष्टे कारकारनी की बैठक के बाद संजेर आउपने मीडिया को जानकारी भी उन्होंने बताया कि पाटी ने तै किया है कि जिसने भी गदारी की है उसे माफ नहीं किया जाएगा बागी बिधायकों की खिलाब कटोर कारवाई की जाएगी अगर कोई बैक्ती या पाटी राजनीतिक फाइदे के लिए बाल ठागने के नाम का इस्तमाल करता है तो उसके खिलाब भी कारवाई होगी इस लोगों ने चायो कितनी भी बड़ अबड़ा हो नेता हो मंत्री हो जिसने शिवसरा के साथ कटारी या बेहिमानी की है उनके उपर कटोर कटोर कारवाई करने के सरवादिकार हमने एक रिजुलोशन के नादे गुद्व ठाकरे साथ को दिये है और जल्दे है उसके उपर अमल हो यह इस रिजुलोशन में का है तुसरा रिजुलोशन नंबर सिक्स उसमें हमने का है बाला साथ ठाकरे का नाम अगर कोई अपने राजिने इतिक स्वार तिक लिए यूज करता है तो हमें मंदूर नहीं उसका उपर लिगल एक्शन लिया जाए अगर तो छोड़ कर गए है वो लोग शिवसना का नाम से रिक्मत मांगे अगर होड मांगते है तो आपने खूद के बाप के नाम पर मांगे शिवसना के बाप हमारे बाप बला साथ ठाके के नाम पर मत मांगने का आप अधिकार नहीं आप अपने बाप के नाम से होड मांग सके एक तरब सोलबादी विधायकों को नोटी चारी किया गया है। दूसरी तरब गुहाटी के रेडिसन ब्लू होटल में बैठक के बाद एकनाथ सिंदे ने 38 विधायकों की सुचित जारी की। इसके पहले एकनाथ सिंदे ने सिपसेना के 34 विधायकों की सुचित जारी की थी। आंख़ों के हिसाब से समझे तो महाराष्ट की उद्धव ठाकरे सरकार को अल्गमत में लाने के लिए एकनाथ सिंदे को 37 विधायकों की जरूरत है इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ महाराष्ट में शिव सेना वर्सल शिव सेना के बीच सियासी घमासान जारी है इसमें एक और है उद्धव ठाकरे वाली शिव सेना तो दूसरी और है एकनाथ शिंदे वाली शिव सेना दोनों के बीच तलवारें खीची नजरा रही है महरास्ट में जो जुबानी जंग अब तक मीडिया के कैमरों के सामने जारी था उसका टैंपरेचर अब और बढ़ गया है ठाडे में तो धारा 144 तक लगानी पड़ गई है एक और शिवसेना वरकर्स के एक धड़े में नाराजगी दिख रही है तो इस बीच शिवसेना के दूसरे धड़े मसलन एकनाथ शिंदे वाली शिवसेना में शिंदे समर्थक 38 विधायकों के परिवारों की सुरक्षा हटा ली गई है इस बात से एकनाथ शिंदे इस कदर खफा हुए हैं कि उन्होंने इसे लेकर CM उधव समेथ प्रदेश के ग्रह मंतरी और DJP को एक चिठे लिख डाली है जिसमें उन्होंने सरकार पर ये आरोप मढ़ दिया है कि 38 विधायकों के परिवारों की सुरक्षा का हटाया जाना दर असल दुर्भावना से लिया गया फैसला है उन्होंने सीधे सीधे चेतावनी भरे लहसे में ये तक कह डाला कि अगर विधायकों के परिवार जनों को कोई चोट पहुँचती है तो उसके लिए कोई और नहीं बलकि सीधे मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे संजेराउद आदित्य ठाकरे और शरद पवार ही जिम्मिदार होंगे मराठी में पाँच पन्नों में लिखी गई इस चिठी का मजमून कुछ यूँ है हम वर्तमान विधायक हैं तथा पे हमारे आवास पर और साथ ही हमारे परिवार के सदस्यों को प्रोटोकॉल के अनुसार प्रदान की गई सुरक्षा को प्रतिशोध के रूप में अवैध रूप से वापिस ले लिया गया है यह उल्लेक करने की आवश्यक्ता नहीं है यह भयावा है कदम हमारे संकल्प को तोड़ने का एक और प्रयास है और NCP और कॉंग्रेस के गुंडो वाली MVA सरकार की मांगो को पूरा करने के लिए हमारे हाथ जबरन मरोडने की कोशिश है शिंदे के इन आरोपों पर महराष्ट के ग्रह मंतरी दिलीप वलसे पाटिल ने ट्वीटर के जरिये जवाब दिया है उन्होंने शिंदे के आरोपों को सरा सर गलत बताया है अपने ट्वीट में ग्रह मंतरी दिलीप वलसे ने लिखा है ना तो मुख्यमंत्री और ना ही ग्रह विभाग ने राज्य में किसी विधाय की सुरक्षा हटाने के आदेश दिये हैं इस संबंध में लगाये गए आरोब पूरी तरह से गलत और भ्रामक हैं आपको बता दें कि एकनाथ शिंदे के ग्रह जिले ठाने में पुलिस ने निश्य धाग्या लगा दी है ऐसे में इस शेत्र में किसी भी प्रकार से हिंसा में प्रयोग किये जा सकने लायक अस्त्र शस्त्र आदी लाए या ले जाए नहीं जा सकेंगे साथ ही किसी भी तरह के भड़काऊ पोस्टर लगाने पर भी प्रतिबंध लगाया गया है पुलिस की ओर से इस तरह के कदम एहतियाती तोर पर उठाए गए हैं इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रही है One India हिंदी के साथ महराष्ट के महासंगराम में हरुस सियासी किरदार पर जुवानी हमले हो रहे हैं जिसने सिमसेना या उसके नेताओं को चुनोटी देने की कोशिश की एकनाथ सिंदे के बागी तेवर के चलते सिमसेना के लिए लगातार मुश्किले खड़ी हो रही है सिंदे कुट अपने 38 बिधायकों के साथ असम के एक होटल में टटा हुआ है दूसरी तरब सिमसेना सांसत संजे राउत ने एक बार फिर से कई मुद्धों पर बेवाक राय रखी मेडिया से बात करते हुए संजे राउत ने कहा कि सिमसेना राज और देश में बहुत बड़ी पाटी है इस पाटी को बनाने में बाला सहाब ठाकरे, उद्धर ठाकरे और सभी कारकरताओंने खून पसीना बहाया है सिमसेना पर कोई भी आसानी से टाका नहीं डाल सकता, केवल पैसे के दम पर कोई पाटी नहीं खरीच सकता है संजे राउत ने बागी विधायकों को बकरी बताते हुए मुंबई आने की चुनोती भी इसके साथ ही बीजेपी के दिगज नेता दिवेंद्र फट नवीज पर भी बड़ा हमला कर दिया पार्टी बहुत बड़ी है राज्य में और देश में इस पार्टी को बनाने में हमने खून पसीना बहाया है बाला साथ ठाकरी जी हो उद्दव ठाकरी जी हो सबी कारे करता हो तो ये पार्टी इतनी असानी से कोई हैजाक नहीं कर सकता सोज भी नहीं सकता ये पार्टी हमारे खून से बनी हुई पार्टी है शेकड़ों लोगों ने बलिदान दिया इस पार्टी के लिए सिप पैसा है किसे के पास और पैसे की बल पर कोई पार्टी खरीद नहीं सकता बखरी जैसे बेवेवेवे कर रहे है छोड़ दीजे ये बात अब यह भी मौका नहीं गया है कर भी रात को शरत पाउर साब और अजीद पाउर साब जैंद्राव पाटिल प्रफुल पटेल सब मातुस रिपे आई थे उनके सामने उनके मौदूदगी में वहां से दस हैमेले ने हम से बात कि उनके मौदूदगी में अरे क्या बोल रहा है कौन किसके साथ है आईए आप महराष्टा में फ्लोर आप दा हाउस पर किसमें कितना दम है वो पता चलेगा और मैं बहुत ही जिम्मेदारी से और कॉन्फिरेंटली बोल रहा हूं यह हवा की बात नहीं है संजे राउत कभी हवा में बात नहीं करता उद्दो ठाकरी जो चाहते हैं वो इमें बोलूँगा और हमारे पास क्या है कौन सी ताकत है मुझे मालूम है और जो बगावत पे उतराए है वो अपने विधाय की बचाए आप महाराष्टा से बाहर है भाई आप महाराष्टा में आकरे बात कर लिए किसी की सुरक्षा नहीं निकाली है इस जिम्मेदारी हमारी नहीं है लोगों का गुसा जरूर है अब तक गुसा जो है उसका विस्पोर्ट नहीं हो है लेकिन हो सकता है अभी मेरे पास सांगले के लोग आए हमारे पुछना चाहते हैं हम लोग क्या करे अगर लोग भढ़क गए तो आग लग जाएगी मैं आपको बताना चाहता हूँ लेकिन सबको बोला है सयम रखो मुझे विश्वास है जब विधायक मुंबई में आ जाएंगे तो हमारे पाले में आ जाएंगे मैं देवेंद्र जी को देवेंद्र जी को एक सला दूँगा वो भी राजनीते में बहुत सालों से माहिच खिला रही है आप इस जमेले में मत पड़िए फिर एक बार जो सुबह का हो गया था ना वो श्याम का हो जाएगा इस जमेले में मत पड़िए आप आप आपकी जो भी बच्ची कुची प्रतिष्टा है वो संभाल कर रखिए चुनाल में देखेंगे इस जमेले में आप मत पड़िए आप फज जाओगे नमस्कार मैं उकुल लिदिवेदी और आप देख रहे हैं वन इंडिया हिंदी स्यूसेना में वर्चस्चु की लडाई के चलते धाई साल में ही महाविकास अगाडी सरकार पर संकट के बादल चाय हुए है महाराश्च की राजनीती में हर रोज परिवर्तन हो रहा है पहली बार महाराश्च की गद्दी में बैठा स्यूसेनिक राजनीती में बगावत और राजनीतिक दाउपेज का शिकार हो गया है स्यूसेना में खीस्तान जारी है उद्धो की कुर्सी के साथ साथ उनकी पार्टी सियुसेना की कमान भी उनके हाथ से जाती हुई दिखाई दे रही है विधान सभा में सियुसेना का संख्या बल लगातार घट रहा है हालां कि इस बात के संकेत अम मिलने लगे हैं कि जल्दी महाराष्ट में भी ये मामला निपटने वाला नहीं है महाराष्ट की लड़ाई लंबी चलने वाली है इसके पीछे एक बड़ा कारण है बागी मंतरी एकनाथ सिंदे दिन बदिन ताकत्वर हो रहे हैं क्योंकि सिंदे सेना के पहले 33 विधायक थे जो गुरुवार को बढ़कर 38 हो गए। 9 विधायक निर्दली हैं, 2 विधायक प्रहार जन्शक्ति पार्टी के हैं। महराष्ट में सप्ता और स्युसेना के कबजे की लडाई स्पीकर तक पहुँच गई है। अब सभी की निगाह स्पीकर के कदम पर होगी। क्योंकि गुरुवार को स्पीकर ने महादिवक्ता के साथ बैट कर बाच्चित की है। ऐसे में फ्लोर्टेस्ट की संभावना भी बढ़ गई है। अब सवाल है कि अगर फ्लोर्टेस्ट हुआ तो क्या होगा। अब आपको बताते हमिए फ्लोर्टेस्ट होता क्या है। दरसल फ्लोर्टेस्ट में फैसला किया जाता है कि मौझूदा दल के पास सरकार में बने रहने या बनाने के लिए संख्याबल है या नहीं। इसमें राजपाल किसी तरह का हस्ता छेट तो नहीं करते, वहीं सुप्रीम कोट के एक आदेश में कहा गया है कि राजपाल को फ्लोर टेस्ट के आदेश देने के शक्ति से वंचित नहीं किया जा सकता। अगर राजिपाल को लगता है कि सरकार के पास सदन में संख्या बल कम है तूँ ओ चाहें तो फ्लोर्टेस्ट के लिए बुला सकते हैं अब आपको बताते हैं फ्लोर्टेस्ट लेता कौन है कानून के मुताबिक अगर विधानसभा सत्र चल रहा है तो विधानसभा अध्यक्ष फ्लोर्टेस्ट के लिए बुला सकते हैं लेकिन अगर सत्र नहीं चल रहा तो अनुच्छेद 163 के तहर राजपाल फ्लोर्टेस्ट के लिए बुला सकते हैं याद रहे महराष्ट में वी फ्लोर टेस्ट के लिए राजपाल ही बुला सकते हैं क्योंकि वहाँ पर विधान सबा का सत्र नहीं चल रहा है। अब अगर बात बहुमत साबित करने की आई तो महराष्ट की 288 विधायकों वाली विधान साबा में किसी भी राजनीतिक दल को अपना बहुमत साबित करने के लिए 144 विधायकों का समर्थन चाहिए होता है। मौजूदा सरकार की बात करें तो M.V.A. सरकार में स्यूसेना के पचपन, N.C.P. के तिरपन, कॉंग्रेस के 44 विधायक, इसके अलावा M.N.S., स्वाभिमानी पक्ष, राष्टिय समाज पक्ष के एक-एक विधायक और 6 विधायक निर्दलिये हैं जिनका समर्थन सरकार को म मिला हुआ है, वहीं B.J.P. के पास 106 विधायक हैं, जो महराष्टे में मुख विपक्षी पार्टी है, अब बात कर लेते हैं उस समीकरन की जो एकनाज सिंदे की बगावत के बाद पैदा हुआ है, एकनाज सिंदे के बागी होने के बाद कहा जा रहा है कि उद्धो सरकार अल्प मत में चल रही है, क्योंकि सिंदे का दावा है कि सियुसेना के 38 विधायक उनके साथ हैं, इसके अलावा 9 निर्दली, दो प्रहार जनसक्ती पार्टी के विधायकों का समर्तन सिंदे को मिला हुआ है, इसके साथ ही अगर B.J.P. साथ हाई, तो B.J.P. के एक सुच्छ है, अगर सरकार के साथ विधायकों की बात करें, तो 114 विधायक ऐसे हैं, जो सरकार के साथ हैं, जिनमें N.C.P. के तिरपन, सियुसेना के बचे हुए सत्र हैं, और कॉंग्रेस के 44 विधायक शामिल हैं, तो वही सरकार के खिलाफ या आंकड़ा ज्यादा बड़ा हैं, जहा कि इस सब के बीच संजय राउत का एक अपना अलागी रुख है, संजय राउत का दावा है कि विधान सभा में सियुसेना का संख्या बल घटा जरूर है, लेकिन शक्ति परिच्छन में बागे विधायकों का समर्थन M.V.A. के साथ होगा, राउत ने कहा है कि संख्या किसी भी वक्त बदल सकती है, उन्होंने दावा किया है कि मुंबई लोटने के बाद सभी विधायक जो बागी हैं वो पार्टी के प्रति, वफादारी की अस्री पर इच्छा देंगे, राउत ने पत्रकारों से बादचीत में स्वैकार कर लिया है कि बगावत के कारण विधान स सभा में पार्टी का संख्याबल कम हुआ है, उन्होंने कहा है कि बागी गुट ने परयाप्त संख्याबल होने का दावा किया है और लोगतंत्र संख्याबल पर ही चलता है, लेकिन नंबर किसी भी वक्त बदल सकते हैं, जब बागी विधायक लोटेंगे तो बाला साफ ठा आकरे और सियुसेना के प्रती उनकी वफादारी की परिक्षा भी होगी, यानि सबके अपने दावे हैं और सबकी अपनी आकरेबाजी हैं, इस सबके बीच जो पीछे चूट रहा है वो है महराश्ट, महराश्ट का विकास मराथी मानुस, जिसका विकास और उत्थान का दा आपको हमारी ये खबर कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं, फिलाल इस खबर में इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे वन इलिया हिंदी के साथ, नमस्कार दोनों तरफ मामला टेंशन वाला है, बेहिसाब बैठके जल रही है, बैठकों के बाद बयान भी सामने आ रही है, नई नई रडनीतियां बनाई जा रही है, लेकिन इस बीच सवाल है कि जो कई दवा उट रहा है, कि दो तिहाई शियुसेनिक विदायक बागी हो गए और दो ठाकरे को बनक तक नहीं लगी, इस सवाल को अब शियुसेना के संगी साथी भी उठाने लगी है, दरसल आज तक की एक रिपोर्ट के मुताबिक, एनसीपी नेताओं ने शियुसेना की टॉप लीडर्शिप पर ही सवाल खड़े कर दिये हैं, एनसीपी के नेताओं का कह अब शियुसेना के अंदर इतनी बड़ी बगावत हो गई और उनके नेताओं को इसकी भनक तक नहीं लगी, यह सब हैरान कर देने वाला घटना करम है, एनसीपी की बैठक में प्रमुखरूप से सवाल उठाते हुए कहा गया कि इतने बड़े स्तर पर बगावत हो गई, औ प्रमीनी स्तर पर कांद करने वाले कारेकरताओं के बीच आखिर क्या चल रहा है, कोई प्रतिक्रिया क्यों नहीं आ रही है, वहीं उद्धव ठाकरे ने इसका जवाब देते हुए कहा, कि एकनाज शिंदेई बीजेपी के साथ जाने की बात कर रही थे, जिसको मैंने मना कि इसके अलावा उन्होंने कहा कि कुछ बागी विठायक उनके संपर्क में है, वो उनसे SMS के जरिए बात कर रहे हैं, उम्मीद है कि वे मुंबई आएंगे तो फिर से संपर्क करेंगे और उनका साथ देंगे, इसके अलावा उद्धो ठाकरे ने जवाब देते हुए कहा, कि पार्टी कैडर को किसी भी प्रतिक्रिया के लिए मना किया गया था, लेकिन आने वाले समय में पार्टी कारेकरता चुप नहीं बैठेंगे, फिलाल के लिए इस खबर में इतना ही, अब डेट्स के लिए बने रहे है, वन इंडिया हिंदी के साथ महराष्ट में मचे सियासी घमासान के बीच केंद्रियों मंत्री और भारती रिपब्लिकन पार्टी के अध्याक्ष रामदास अठावले ने पूर्व सियम देवेंद्र फन्नविस से मुलाकात की, मुलाकात के बाद उन्होंने कहा कि शिवसेना में फैली अंदुरूनी कला में यहासे हमारा कोई लेना देना नहीं है, उद्धर ठागरे और एकना शिंदे अपनी बीच के विवात को खुद सुल जालेंगे, इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है, इसके साथ ही उन्होंने कहा कि बागी विधायकों को सुरक्षा देनी चाहिए और उनके घरों और तोड़ फोर नहीं होनी चाहिए जो विरोधी पक्ष निता भी है और माजी मुख्यमंत्री भी है उनके साथ मैंने बात की है और उन्हें पर पताया है कि मतलब जो शिव सेना में जो अंतरगत जगडा है उससे हमारा कोई संब्ध नहीं है और एकना सिंदेज और उद्लो ठाक भान सफ्सक्रेगी बीज में जो विवाद है वह जो नैनिफटा है हुशे हमारा कोई संब्धा नहीं है और हमें कबड़ाई वाच पर हम लोग है हमें कोई नहीं है और सरकार बनाने के संबंद में हमने अभी कोई सोचाता नहीं है जब आगे क्या होता है हम ना देखते हैं लेकिन यह जो माननी शरत पवार जी माननी अजीत पवार जी माननी उद्धो ठाकरे जी संजेर राउज जी जो बोल रहे हैं कि हम मेज़ोरटी दिखाएगे तो इतने मेले मतलब आपको सब्सक्राइब करने का कोई अधिकार स्पिकर को बिल्कुल नहीं है और अगर होता है तो यह अन्यकार बूमिक होगी महाराश्रा में इसी तरह का इल्लीगल काम नहीं चलना चाहिए और टू धर्ट मेज़ोरटी से एकना सिंदे के साथ यह मेले चले गए है तो उनको मतलब सिव जना के माननेता मिलनी चाहिए और इसी तरह की दादागरी करना अच्छी बात नहीं है जो तोड़पाट हो रही इसको रूपने के आवशकता है लेकिन पूलिस के सामने इसी तरह की तोड़पाट हो रही है ए बात बिलकुल नाजायश है और बहुत इक गंबिर बात है तो पूलिस ने ध्यान देने के आवशकता है उनके सभी MLA के घर को प्रोटक्शन देने के आवशकता है आईसी दादागिरी अगर करने कुशित होगी तो दादागिरी को दादागिरी से उतर दिया जा सकता है इन सब के बीज सीम उद्धव ठाकरे ने शुषेना राश्ट्री कारेकारणी समीती के बैठक बुलाई और आगे किरनीती पर चर्चा हुई बैठक में कई प्रस्ताओं पर म जरूरत नहीं है बैराल महराश्ट की सियासत में लगातार नया मोड आता जा रहा है बागी विधायकों और सीम उद्धों के बीच जंग लगातार बढ़ती जा रही है कई विधायक सीम उद्धों ठाकरे का खेमा छोड़ सिंदे गुट में शामिल हो गये हैं बावजूद इसके संजराउद सरकार पर कोई खत्रा नहीं होने की बात कह रहे हैं इस ख़बर में फिलाल इतनाई अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ महराष्ट में सियासी संकट जारी है शनिवार को शिप्षेना की कारकारेनी की बैठक हुई इसमें बागी बिधायकों के खिलाप कड़ी कारवाई का प्रस्ताव पास हुआ दूसरी तरफ सोला बागी बिधायकों को अयोग ठहराने से जुड़ा नोटिस भी जारी किया गया इन सब के बिच महराष्ट के सियासी महासंगराम पर AI MIM चीप असलदी नोवैसी ने भी बयान दिया है उन्होंने समचार एजनसी AI से बात की और कहा कि महाविकास अगाडी को इस मामले पर विचार करने दे हैं हम सामने आरे ड्रामा पर नजर रख रहे हैं यह बंदरों का डांस लग रहा है एक साखा से दूसरी साखा में खूदने वाले बंदरों की तरह काम कर रहे हैं यहां सुनिये महराष्ट संगट पर असदुदीन वैसी ने क्या कुछ कहा मुझे इस बारे में कुछ बोलना नहीं है वो महाविकास अगाडी जाने वो तैक करें वो उनका अंदोरुनी मामला है वो उस पर देखें वो फैसला करें हमको क्या करना है उसे हम बहुत बड़े हमारा रोल है और रहेगा मगर इस मसले में वो वो खुद देख लें क्या होगा नहीं मालों वो तैक करेंगे संजे राउत का जैसे बयाना है कि सिसनी के रोट पे आएंगे इस तो लेकर क्या देना है हरे तो रोट पे आएंगे तो आना चाहिए उनको या नहीं आना चाहिए वो फैसला करेंगे मैं कौन होता हूं मुझे मैसले कर रहा हूं मुझे से तालुक नहीं है वो तैक करेंगे वो जाने महाविकास अगारी जाने हम क्या करेंगे उसमें हमको क्या करना है उसमें मैं ज ने हम देख रहे हैं ना देख रहे हैं नजर रख रहे हैं हम देख रहे हैं कि वहाँ पर जो बंदरों का नाच हो रहा है एक जाड़ से दूसरे जाड़ को कूद रहा है कोई इस पेड़ से इस पेड़ पे आ रहा है देख रहे हैं तमाशा इखलाख का जलता हुआ घर देख देखा नहीं जाता मगर देख रहा हूँ महराश्ट में जारी सियासी महासंगराम के बीद सनीवार को भी जबरदस्त उतार चाहो दिखा शिफसेना ने कहा है कि वो बागियों के सामने जुकने वाली नहीं है दूसरी तरब Länder के बागियों के साथ असम में जम्मे एकनाथ सिंधे ने 38 बिदायकों का समर्थन पत्र जारी कर दिया सिंधे की तरब से जारी पत्र में 38 बिदायकों के हस्ताक्षर भी है दरसल महराष्ट में सियासी सहमात के जारी खेल के बीच हिंसा की खबरे भियानी शुरू हो गई है पूने में सिपसेना विधायक ताना जी सावंत के आफिस में पार्टी के कारकरताओं ने शनिवार को जम कर तोड़ फोड की इसके अलावा उनके दुकानों में भी तोड़ फोड की गई इस दोरान सिपसेनिक सावंत के खिलाप नारेवाजी भी करते दिखे उन्होंने ताना जी सावंत के आफिस और दुकानों की दिवारों पर गद्दार लिख दिया ताना जी सावंत भी एकनाथ सिंदे के साथ बुहाटी में है एक दिल पहले सुक्रवार को भी शिपसेना के कुरला से बागी विधायक मंगेस कुडालकर के आफिस में तोलपोड की गई थी इस हमले कारोप शिपसेना के कारकरताओं पर लगा था कुडालकर मुंबई ये कुरला से शिपसेना के विधायक है वो सुक्रवार को गुहाटी गए थे और एकनाथ सिंदे के गुट में शामिल हो गए थे इसके पहले सिमसेनको ने महराष्ट के नासिक में बागी नेता एकनाथ सिंदे के पोश्टर पर भी कालिक पोती थी पोश्टर पर अंडे भी फेके गए और सिंदे के बिरोद में जोरदार नारेवाजी भी की गई थी इन सब के बिच स्वनिवार को पूले में सिम सेना के बिदायक ताना जी सावंत के आफिस में पार्टी के कारकरताओं ने जम कर तोड़ फोड़ की एंडे उश्टर प्राइ हो जै जो जोर्च और स्वार्ट अंडेस्ते एंडेस्ते है एंडेस्ते है पॉह उत्र ऑनुफ Chapter 5 है में प्राइक parλ05 महाराष्ट में महा अगारी सरकार स्यूसेना की फूट से जूज रही है। पूरे मामले में लगतार वार पलटवार का खेल चल रहा। राजी की सियासत दिन बदिन गरमाती दिख रही है। इस बीच मौका पाकर निर्दली इसांसद नौनीत राणा ने उद्धो सरकार और संज राउत पर निशाना साधा है। नौनीत राणा ने वीडियो जारी करते हुए ग्रह मंत्री अमिश्टा से महाराष्ट में राष्ट पती सासन लगाने की मांग की है। सूशल मीडिया पर नौनीत राणा ने एक वीडियो शेर किया है जिसमें वो कहती हैं ये गुंड़ागर्दी बंद की जाए। महाराष्ट में उद्धो ठाकरे गुंड़ागर्दी पावर का गलत इस्तमाल सम्विधान को खत्म करने वाला नियम राज्य मिल्ले कराए हैं। उन्होंने कहा कि मेरी विंती है कि इनके परिवारों को सुरक्षा दी जाए। साथ ही महाराष्ट में रश्टपती शासन लागों किया जाए। उन्होंने कहा कि आप बताईए कि ये विधायक आखिर क्यों इनसे अलग होए हैं। उन्होंने क्रह्मंति अमिशा से हाथ जोड़कर विंती की है कि बाला साथ की विचारधारा पर चलने वाले इन विधायकों के परिवारों को सुरक्षा दी जाए। को सिक्यूर करना यह हम सब की जवाबदारियों और मैं हमिश्या जी से विनंति करूँगी कि उनके परिवार को सिक्यूरटी दी जाए उनको सिक्यूर किया जाए और हमारे महाराष्ट्र से उद्दव ठाकरे की गुंडे शाइद यह बंद की जाए क्योंकि बार बार यह मैं आपसे विनंति करूँगी जल चल्द यह परिवारों को सिक्यूर किया जाए और राष्ट्रपती शाषन यह महाराष्ट्र में लगाये जाए इतनी मैं आपसे जरूर विनंति करूँगी दरसल बागी विधायकों को लेकर शुसेना कारेकरताओं में पुस्ता देखने क इसी को लेकर अमरावती से निर्दली ए सांसर नौनीत राणा ने उद्धो ठाकरे पर हमला बोलते हुए फीडियो शेर किया पतादे कि शुसेना के नेता संचे राउत ने पुने में बागी विधायक ताना जी सावंत के दफ्तर में हुई तोड़ पोड को सही करार देते हुए कहा था ये केवल एक्शन का रियक्शन है उन्होंने कहा कि शुसेना की भासा में सभी विधायकों को जवाब दिया जाएगा और इसी वज़े से ये रियक्शन अबराज्य में हर जगे दिखेगा इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे ये वन इंडिया हिंदी के साथ महाराष्ट में शिव सिना दो फाड होने की कगार पर है उद्धव ठाकरे ने पहले मनाने की कोशिश की फिर पद छोड़ा फिर छोड़ा सरकारी आवास और तो और शिंदे का पार्टी में पद और कद बढ़ाने की भी पेशकश की लेकिन मजाल क्या कि एकनात शिंदे टस से मस हुए हो वे लगातार अपने रुख पर कायम बने हुए हैं उन्होंने जता दिया है कि मान मनवल के लिए अब बहुत देर हो चुकी है लिहाजा पार्टी का व यही बार संकेतों की भाषा में बीजेपी को घेर चुके हैं उस पर आरोप मढ़ चुके हैं और ऐसा होने के लिए सियासी शड्यंतर तक बता चुके हैं ऐसे में इसे तंजपूर्ण धंग से महरास्ट में ऑपरेशन लोटस भी कहा जा रहा है बीजेपी हाला की इसे लेकर शांत मुद्रा में बनी हुई है इसे शिवसेरा का आंतरिक मसला बता कर वो लगभग मौन बनी हुई है वो और बात है कि महरास्ट के राजनितिक संकट को लेकर विरोधी दल बीजेपी पर प्रहार कर रहे हैं इस बीच कनहिया कुमार ने भी बीजेपी को निशाने पर लि लूटस कहा जाना चाहिए करहिया कुमार की ओर से ऐसा बयान तब सामने आया है जब महरास्ट में पनपास सियासी संकट और गहरा गया है शिवसेना तूट के कगार पर है एक नात शिंदे अपने गुट को लेकर नामों पर विचार मिमर्श कर रहे हैं तो इस बीच महरास् प्रक्ता की संभावना को कम किया जा सके ठाड़े में पुलिस ने निशेधाग्या लगा दी है ऐसे में इस शेतर में किसी भी प्रकार से हिंसावे प्रयोग किये जा सकने लायक अस्तर शस्तर आदी लाने या ले जाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है साथ ही किसी भी तरह के भड़काऊं पोस्टर लगाने पर भी प्रतिबंध लगाया गया है पुलिस की ओर से इस तरह की कदम एहतियाती तोर पर उठाए गए हैं इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ महरास्ट में सियासी टकराओ जारी है शुसेना वर्सेज शुसेना के इस पूरे सियासी घड़ना करम के बीच रोजाना नई नई रणनीत देखने को मिल रही है दो पालों में बटे शुसेना फिलहाल अपना अस्तित तलाश रही है लेकिन इस बीच बॉलिवुट की चर्चित अभीने थे कंगना रनौत और उद्धव ठाकरे की बीच चली रार फिर से चर्चा में है दरसल कंगना रनौत का एक पुराना वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वारल हो रहा है इस वीडियो में कंगना रनौत कह रही है कि उद्धव ठाकरे का घमंड टूट जाएगा कंगना रनौत का यह वीडियो साल 2020 का है जब अभिनेतरी का ओफिस पर ब्यंसी ने कारवाई की थी और बुल्डोजर चला दिया था उन दिनों अभिनेतरी ने उद्धव ठाकरे को निशाना बनाते हुए कहा था कि उद्धव ठाकरे तुम्हें क्या लगता है कि तुमने मुझसे बदला लिया है आज मेरा घर टूटा है कल तुम्हारा घमंड टूटेगा इसके अलावा कगना रनावत का एक और वीडियो वायरल हो रहा है इसमें मैं कहती है कि जब भी कोई व्यक्ति औरत का अपमान करता है उसका पतल जरूर बोता है अज मेरा घर टूटा है कल तेरा घमंड टूटेगा यो वक्त का पहिया है याद रखना हमेशा एक जैसा नहीं रहता है आपको बता दें कि बीमसी ने साल 2020 में कंगरा रनावत के मुंबई स्थिल आफिस में जमकर तोड़ फोर की थी इसके बाद अभिनेत्री ने बीमसी के खिलाफ बॉंबे हाई कोड का दर्वाजा खट खटाया था और मुआबजे की मांग की थी इस मामले में कोड का फैसला भी कंगरा के हक में आया था कोड का कहना था कि BMC ने खराब नियत से यह कतम उठाय था और कंगना का दफ्तर गलत इरादे से तबहा किया क्या कोड ने कहा कि यह नागरिकों के अधिकार के भी विरुद्ध था अदालत के फैसले के बाद कंगना रनाओत ने ट्वीट किया था जब कोई व्यक्ती सरकार के खिलाफ खड़ा होता है और जीता है तो यह व्यक्ती की जीत नहीं बलकि लोगतर की जीत होती है यह पूरा मुद्धा उस वक्त काफी चर्चा में रहा था जो एक बार फिर वायनल को रहा है फिलाल के लिए इस ख़बर मेटता है अब डेट्स के लिए बने रहे है वर इंडिया हिंदी के साथ जम्बू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री और पीडीपी प्रमुख महभूबा मुप्ती ने आज केंदर की मोधी सरकार पर जमकर निशाना साधा उन्होंने कहा कि इस देश को जवाहरलाल नहरू, इंदरा गांधी, राजीब गांधी जैसे नेताओं के खून पसीने से बनाया गया था इसका अधार लोक्तंडर और धर्म निर्पेक्ष्टा था भाजपा इसके विप्रीच चल रही है मैंने अपने जीवन में इससे भ्रष्ट सरकार नहीं देखी है महभूबा मुफ्ती ने आगे कहा कि मैं युवाओं के अभिवावकों से अनरोध करती हूँ कि युवाओं को बंदुक उठाने से रोखें वो आपको मार कर धन प्राप्त करते हैं मैं उनसे बंदुक उठाना बंद करने का अनरोध करती हूँ मैं मॉल्वीस अनरोध करती हूँ कि पंडितों को हमारे संसाधन गोशित करें उन पर कई हमले हुए नहीं होने चाहिए थे आपको प्राप्ट यह रखंट शुट्रा थे लिडिस सब्सकर शुट्ट इस जो इसफंडमें टो यह च्ट्राइब कर दो कि एंडियर अवर बुक टीम कर दोर्प्त गोशित थे नहीं है इसके साथ ही महबुबा मुफ्ती ने शोपिया में हुए सूमो धमाके का भी जिक्र किया उन्होंने कहा कि सूमो में हुए धमाके में चालक शौकत एहमर शेख को गिरफतार कर लिया क्या और उसे हिरासत में ले लिया क्या मुंबई में सोशल एक्टिवेस्ट तीस्ता सीतलवार के आवास पर गुजरात ATS की टीम ने अचानक दबिश दी उन्हें गिरफतार किया गया और वहां से उन्हें सिधे सांता क्रूस थाने लिजाये गया जहां उनके अलावा दो पूर्व IPS अधिकारियों के खिलाफ FIR दर्श की गई है उन पर ये कारवाई एहमदाबाद सिटी की अपराद शाखा के इंस्पेक्टर दर्शन सिंग बरार की शिकायत पर की गई है तीस्ता सितलवाड और पूर्व IPS आर्वी श्रीकुमार और संजीव भट के खिलाफ ये कारवाई गुजराद दंगा मामले में जोटी जानकारी देने के आरोप में की गई है दर्श FIR के मुताबिक इस मामले में आरोपियों ने जाक्या जाफरी के जरीए कोर्ट में कई आचिकाय दी थी जबकि SIT समेट अन्य आयों को गलत जानकारिया दी थी आज तक एक रिपोर्ट के मुताबिक गिरफतार किये गए पूर्व IPS अधिकारी आर्बी श्रीकुमार को लेकर जोजानकारिया सामने आई हैं उसके मुताबिक गुजराद दंगा मामले में सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इस मामले में सीम की बैठक में शामिल होने के दाविदारों के बयान राजनीतिक तोर से संसरी पैदा करने वाले थे आपको बता दें कि इस संबंध में पूर्व IPS आर्मी श्रीकुमार के अलावा हेरेन पांडिया और संजीव भट ने SIT के सामने जो बयान दर्ज करवाए थे वे जूठे और निराधार साबित हुए थे बाद में जब इसकी जाच परक की गई तो मालूम पड़ा कि लौए और्डर की समिक्षा के लिए जो बैठक बुलाई गई थी उस बैठक में वे शामिल ही नहीं हुए थे वही 24 जून को गुजराद दंगा मामले में सुप्रीम कोर्ट ने SIT की रिपोर्ट के खिलाफ जाकिया जाफरी की ओर से दायर याचिका को रद कर दिया था इसे रद करते हुए कोर्ट ने टिपड़ी की थी कि इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि तीस्ता इस पूरे मामले में इसी वजह से घुसी रही क्योंकि जाकिया जाफरी इस मामले में असल पीडित है कोर्ट ने अपनी टिपड़ी में ये भी कहा था कि तीस्ता अपने हिसाब से इस मामले में मदद के बहाने इसे नियंत्रित कर रही थी और अपने हित को साधने की भी कोशिश कर रही थी इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बदे रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ सुप्रीम कोर्ट ने 2002 गुजरात दंगे के मामले में असाइटी की ओर से पीम नरेंद्र मोधी को दी गई क्लीन चीट बरकरार रखी है कोर्ट ने असाइटी के काम की तारीफ करते हुए कहा कि राज्य प्रिशासन के कुछ हधिकारियों की लापरवाही का मतलब ये नहीं राज्य प्रिशासन की ये साजिश थी मैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद ग्रे मंत्री अमिशा ने अनाई को दिये इंटर्विव में कहा कि पीम मोधी पिछले 18 सालों से भगवान शंकर की तरह विश्पान करते रहे लेकिन किसी से कभी भी कुछ नहीं कहा उन्होंने कहा कि मैंने प्रधान मंत्री मोधी को नजदीक से इस दर्द को जेलते हुए देखा है क्योंकि न्याईक प्रक्रिया चल रही थी तो सब कुछ सत्य होने के बावजूद भी हम कुछ नहीं बोले बहुत मजबूत मन का आदमी ही ये स्टेंड ले सकता है दिखे सबसे पहले क्लीन चीट नहीं है मैं इसके बारे में बात में बात करूंगा सुप्रिम कॉट ने पूरे आरोपों को खारीज किया है और आरोप क्यूं घड़े गए इसके बारे में भी सुप्रिम कॉट ने कहा है एक प्रकार से आप कह सकती हो कि सुप्रिम कॉट ने ये आरोब politically motivated है ये भी सिद्ध कर दिया है सुप्रीम कोट के judgment ने सिद्ध किया है जहां तक कैसा लगा का सवाल है 18-19 साल की लड़ाई देश का इतना बड़ा नेता एक सब्द बोले बगर सभी दुखों को भगवान संकर के विश्पान की तरह गले में उतार कर सहन करकर लड़ता रहा और आज जब अन्त में सत्य सोने की तरह बारा है चमकता हुआ बारा है तो आनन्द ही होगा मैंने बहुत नद्दीक से मोदी जी को इस दर्द को जिलते हुए दिखा है इस आरोपों को जिलते हुए दिखा है और सब कुछ सत्य होने के बावजूद भी क्योंकि नाईग प्रक्रिया चालू है हम कुछ नहीं बोलेंगे इस टेंड को कोई बहुत मजबूत मन का आदमी ही इस टेंड ली सकता है इसके साथ ही अमिश्या ने कहा कि मोदी और बीजेपी के खलाब करीब दो दर्शक से दुष प्रचार चले रहा था उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोड ने सभी आरोपों को खारिज कर दिया आप कह सकते हैं कि सुप्रीम कोड के फैसले ने ये सिद्ध कर दिया कि सभी आरोप राजनितिक रूप से प्रेडित थे 19 साल के बाद सुप्रीम कौट के खंडपिट ने आज जो जजमेंट दिया है उस जजमेंट से मोदी जी पर लगे हुए सारे घलत आरोप को खारीच कर दिया गया और ये भी कहा गया है कि कुछ लोगों ने उस आरोपो को पोलिटिकली मोटिवेटेड तरीके से लगाया था विस्टेड इंट्रेस था ना मैं बताता हूँ बाद में और तीसरा इस से भारतिय जनता पार्टी की सरकार पर जो धब्बा लगा था वो भी धुला है और मोटिजी जैसे वैस्विक नेता पर जो घलत आरोप लगाये थे मैं मानता हूँ कि लोग तंत्रन के अंदर मोटिजी ने संविधान का संद्मान कैसे हो सकता है इसका एक आदर्स उदाहन सभी राजनिती में काम करने वालो लोगों के सामने करा है मोटिजी की भी पुत्ताच हुई थे किसी ने धर्णा प्रदसन नहीं करा था देश भर से कारे करता आकर मोटिजी के समर्थन में स्वालिराडिटी के लिए खड़े नहीं हुए थे हम कानून को कॉपरेट की थे आपको बता दें कि जस्टिस ए एम खान विलकर दिनेश महश्वरी और सीटी रवी कुमार की बेंच ने 452 पन्नों में फैसला सुनाया सुनमाई के दोरान कोर्ट ने कहा कि जो छान बीन हुई उसमें ऐसा कोई तत्थ है नहीं जो बताया कि अल्प संख्यक समुदाय के खलाब हिंसा के लिए हाई लेवल पैर्ट साजिश रची गई थी इस ख़बर में फिलाल इतना ही अफडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ बिहार के रजदानी पतना में शनिवार को एक बार फिर से बिमान हाथ सटल गया पतना एरपोर्ट से उरान भरने के ठीक पहले गुहाटी जा रही स्पाइस जेट की फ्लाइट में तकनीकी खरावी आ गई जिसके बाद प्लेन को रनवे से बापस लोटा दिया गया रिपोर्ट्स के मुताबिक स्पाइस जेट का प्लेन पटना से गुहाटी के लिए टेक ओफ करने वाला था, टेक ओफ के दौरान ही वार्निंग लाइट जलने लगी, जिसके बाद टेक ओफ को कैंसिल कर दिया गया, इस फ्लाइट में करीब 50 यातरी सामिल थे, गरसव इस जेट की फ्लाइट के इंजन में बर्ड हिट हो गया था, इस कारण इंजन में आग लग गई थी, बात में पाइलेट ने सूझ बूच के साथ प्लेन को पटना एरपोर्ट पर लेंड करा दिया था, उस फ्लाइट में 185 पैसेंजर्स के अलावा क्रू मेंबर्स भी इंडिये की राष्टपती पत की उमिदबार द्रौपदी मुर्मून ने शुप्रवार को अपना नमांकन दाखिल कर दिया, इस मौके पर पियम नरेंद्र मोधी समित कई दिगजनेता मौजूद रहे, इंडिये की राष्टपती पत की उमिदबार के लिए बीजेपी लग अतार समर्थन जुटा रही है, इसी बिच द्रौपदी मुर्मून ने टीमसी प्रमुक और पश्चिम बंगाल की सीम ममता बनर्जी से समर्थन की अपील की, पिटी आई की रिपोर्ट के मुताबिक द्रौपदी मुर्मून ने पश्चिम बंगाल की सीम ममता बनर्जी से फ सम्ता बनर्जी के अलाबा कॉंग्रेस सध्यक्ट सोनिया गांधी, जारखंड के सियम हेमंत सोरेन और NCP चीप सरद पवार से भी बात की, उन्होंने तमाम बड़े दलों से समर्थन मांगा है, सभी ने द्रौपदी मुर्मु को राष्टपती चुनाओं के लिए सुबकाम ना दी, रिबोर्ट के मुताविक नामांकन दाखिल करने से पहले तमाम नेताओं को फोन किया गया था, दरसल विपक्ष ने यस्वंत सिना को राष्टपती पत का उमिदबार बनाया है, 27 जुन को दिल्ली में राष्टपती पत के उमिदबार यस्वंत सिना अपना नामांकन रिबोर्ट के मुताविक ममता बनर जी ने द्रौपदी मुर्मू से कहा कि पाटी तै करेगी कि क्या करना है, अगर सियासी समिकरन की बात करें तो ममता बनर जी का द्रौपदी मुर्मू को समर्थन देना संभव नहीं है, ऐसा इसलिए कि यस्वंत सिना राष्टपती पत के उमिदवार है, विपक्षी देलों ने यस्वंत सिना को अपना उमिदवार बनाया है, इसके पहले भी ममता बनर जी ने राष्टपती चुनाओ को लेकर दिल्ली में कई नेताओं के साथ बैठक की थी, उनकी कोशिश विपक्ष के उमिदवार के लिए समर्थन चुटाना अगर राष्टपती पत के चुनाओ की बात करें तो 18 जुलाई को मतदान होगा, यदि द्रौपदी मुर्मु को जीत मिलती है तो वो पहली आदिवासी और दूसरी महिला राष्टपती होंगी, मौजुदा राष्टपती रामनात कोविंद का कारेकाल 24 जुलाई को समाप् इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ राष्टपती चुनाब में एंडिया ने दुरपती मुर्मु को उमिदवार बनाया है बीज़पी की आदिवासी कार्ड ने विपक्षी दिलो को भी राष्टपती चुनाब में समर्तन के मुद्दे पर पसोपेश में डाल दिया है पुरिशा से आने वाली आदिवासी नेता द्रोपती मुर्मू ने बच्छी खेमे में स्टेन लगा दिये बतादे आज बीएसपी चीफ मायवती ने मुर्मू को राश्पती चुनाव में समर्थन देने का एलान किया है उन्होंने काए कि आदिवासी समाज बीएसपी के मुवमेंट का खास हिस्सा है इसलिए हमने द्रोपती मुर्मू को समर्थन देने का एलान किया है परत्मान समय में इसी कड़ी में राश्पती चुनाव में अपना फैंसला खुद लेने के लिए सर्थन देने का एलान किया है के पक्षवे नहीं और नाहीं इनके विपक्ष यूपिय के विरोध में कोई सोच कर लिया है बलकि अपनी पार्टी वे मुव्मेंट को विश्रेश ध्यान में रखकर ही एक आदिवाश्य समाज की योग्य वे करमठ महला को देश का राश्पती बनाने के लिए ये खास फैसला लिया है हलाके वे कितना फिरिली होकर वे बिना किसी दवाग के कारी कर पाएगी ये तो आगे चलकर समय ही बताएगा अंत में अब मैं अपने आदिवाश्य समाज की महला को देश का राश्पती बनाने के लिए अपने पार्टे का बोट देने का एलान करते हुए अपने बात यहीं समाग करती हूँ बहुजों समाज पार्टे की प्रमुप मायावती ने द्रौपती मुरू के समर्थन का एलान कर दिया है लखनों में बस्ता प्रमुप मायावती ने एलान किया कि हम नहें राश्पती जुना में एंडिय की उमीदवार द्रौपती मुरू का समर्थन करने का फैसला किया है ये भी साफ किया कि हमने ये फैदला अपनी पार्टी और आंदोलन को ध्यान में रखते हुए लिया है गौर्टलबै की बस्पा दलित मुव्मेंट में उपजी पार्टी है पार्टी का बेज वोट बैंक भी दलित है एंट ये कैंडिडेट द्रौपती मुर्मू आदिवासी समुधाय से आती हैं ऐसे मैं बस्पा भी इस परसो पेश में फसी थी की दरौपती मुर्मू का समर्टन करे या विपक्षी दलो के उमीदवार पूर केंद्रेमंतरी भ्यश्वन सिना का आपको बताते हैं दर्वपती मुर्में एंडिये के राश्पती पत्त की उमीदवार हैं वो इससे पहले जहरकंट की पहली महीला राज्य पाल ले चुकी है, सत्ताधारी एंडिये का उमीदवार होने के दाते उनकी जीत तैमानी जा रही है, ऐसा होने पर वो देश की पहली आदिवासी महिला राश्पति होंगी, बीएसपी का समटन मिलने से एंडिय की उमिद्वार को और मजबूती मिली है, इस ख़पर में फिलाल इतना ही बन लिया बन लिया हिंदी के साथ देश में राश्पति चुनाव को लेकर अब सियासत तेज हो गई है, वहीं विपक्षी पार्टी के बीच भी अब जुबानी जंग लगातार तीज होती जा रही है एंडिया ने आदिवासी समुदाय के मिला द्रौपती मुर्मु को अपना उमिद्वार बनाया, तो वहीं विपक्ष की ओर से यश्वन सिन्हा राश्पति पत के उमिद्वार है, बियस्पी सुप्रीमो मयावती ने पश्रिम मंगाल की सीयम ममता बनर्जी पर तंज कसा, उ भी बियस्पी को आमंतरित नहीं किया गया, ये उनके जातिवादी उदेशों को दर्शाता है, दरसल विपक्ष की ओर से राश्पति उमिद्वार को लेकर होई हाल फिलाल बैठकों में बियस्पी को नहीं बुलाया गया, जिसको लेकर मयावती नाराज है, बता दें कि वि बियस्पी सुप्रीमों मयावती ने बड़ा एलान करते हुए द्रौक्दी मूर्मू के समर्थन की बात कही, आगे मयावती ने कहा कि हमारी पार्टी ने आदिवासी समाज को अपने मूवमेंट का खास हिस्सा मानते हुए द्रौक्दी मूर्मू को राश्पति पद के अपडेट्स के लिए बने रही है, बन इंडिया हिंदी के साथ भारत में मांगाई ने आम जन जीवन को अस्त बेस्ट कर दिया है, हालात ऐसे हैं कि आम से लेकर खास जनता तक मांगाई से प्रभावित है, पेटरौल डीजल से लेकर LPG और खाने पीने के सामान भी महंगे हो गए हैं, दुनिया के कई दूसरे देशों में भी मांगाई न रिकॉर्ड तोड़ दिया है, इसी बिच AIMIM चीप असदुदिन ओवैसी ने देश में जारी महंगाई को लेकर PM नरेंदर मोदी पर निशाना साधा है, ओवैसी ने ट्वीट करके बढ़ती महंगाई पर मोदी सरकार पर जोरदार तंज कसा है, ओवैसी ने ट्वीट में लि देश बास्यों की सहन सकती भी नई उचाईयां छू रही है, अपने ट्वीट के साथ असदुदिन ओवैसी ने एक चार्ट भी सेर किया है, जिसमें उर्जा, कपड़े और खाने पीने से जुड़े सामानों की लिश्ट और उनके बढ़ते दामों का जिक्र है, बताते चले कि AIMIM चिप असदुदिन ओवैसी लगतार केंदर सरकार पर जुवानी हमले करते रहते हैं, इसके पहले ओवैसी ने अगनिपत स्कीम को लेकर भी मोधी सरकार पर निशाना साधा था, उन्होंने अगनिपत स्कीम को बापस लेने की मान की थी, अब ओवैसी ने मांगाई के म कुद्धे पर मोधी सरकार को घेरा है, इस ख़बर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ हिमाचल परदेश विधान सभाचुनाओ को लेकर आम आदमी पार्टी पूरी तरह से संजीदा दिखाई दे रही है, लिहाजा पार्टी के सयोजक अर्विंद के जिरिवाल एक बार फिर से हिमाचल दोरे पर पहुँचे हैं, उनके साथ पंजाब के मुख्यमंत्री भगव मान भी कुल्लू पहुँचे, भुंतर एरपोर्ट पर पार्टी कारे करताओं ने उनका ग्रेंड वेलकम किया, करीब 300 मीटर तक विरत यातरा पर भी सवार दिखाई दिये, इस दोरान सैकडों की संख्या में पार्टी कारे करताओं ने तिरंगा यातरा निकाली, यहाँ से केजरिवाल का रत धालपूर पहुचा, जहां उन्होंने परदेश सरकार पर स्वास्थ, शिक्षा और बिजली समेट कई मुर्भूत सुविधाओं के अभाव के मुद्दों पर जम कर प्रहार किया, पार्टी के सिध्धानतों का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि हम जंगा यात्रा निकालने के लिए कठ्थे हुए, आज आप यहां पे सारे कठ्थे हुए, इसके लिए मैं तहे दिल से आपका शुक्रियादा करना चाहता हूँ, जैसा भी मेरे छोटे भाई भगवन जी ने कहा, हमें राजनीती करनी नहीं आती, हमें पॉलिटिक्स करनी न आई कसम खाई थी कि इस देश से ब्रश्टाचार दूर करेंगे, और आज भी उसी रस्ते के ओपर चल रहे हैं, पहले दिल्ली में ब्रश्टाचार खतम किया, अब पंजाब के अंदर सिलसला चालू हो गया, आपने कभी सुना था, कोई मुख्यमंत्री अपनी कैमिरेट के मिनिस्टर को खुदी पकड़ के और जेल में डाल दे, कभी सुना था आपने, अभी मान साब ने थोड़े दिन पहले इनके बास एक कोई रेकॉर्डिंग रेके गया, उस रेकॉर्डिंग को इन्होंने सुना, उसमें पता चला कि इनका जो हेल्थ मिनिस्टर था, वो इन्होंने असा नहीं किया, इन्होंने अपनी पूलिस बुनाई और उसको पूलिस के आतों कर दिए, आज वो जेल में बैठा इनका हेल्थ मिनिस्टर जिरो टालरेंस भ्रषकाचारियों को छोड़ेंगे नी हमारे वाला करेगा उसको भी नी छोड़ेंगे उनके वाला करेगा उसको भी नी छोड़ेंगे इस खबर में फिर हाली तरही बाकि अप्डेट्स के लिए बने रहे रहेे One India हिंदी के साथ सेना में भर्ती की नई इसकीम अगनिपत को लेकर मचे घमासान में जहां सड़कों पर उनमाद में युवा उपद्रव और हिंसा पर आमादा दिखे तो तमाम विपक्षी दल इसे लेकर बेहत आग बबूला नजराये थे एक के बाद एक केंदर सरकार की इस नई भर्ती सकीम को लेकर जुबारी प्रहार किये जा रहे थे जिस पर सरकार तो कुछ फेर बदल के साथ अपने रुख पर कायम रही अलबकता इस पर अब सियासत दानों के अलावा सम्वधानिक पदपर आसीन मेगाले के राजजपाल सत्तिपाल मलिक ने एक गर्मा गर्म बयान दे डाला है NDTV की एक रिपोर्ट के मुदाविक उन्हें भी सेरा में भरती किये नई स्कीम नहीं भाई है लिहाजा उन्होंने भी तमाम विरोधी दलों के सुर में सुर मिलाते हुए इस स्कीम को वापिस लेने की अपील की है इसलिए कर अपने एक बयान में उन्होंने कहा मैं प्रधानमंत्री मोदी से हाथ जोड़ कर अपील करता हूँ कि इस योजना को वापिस ले ये योजना बताती है कि सरकार और गावों के बीच दूरी बढ़ रही है मैं युवाओं से भी आगरह करता हूँ कि प्रदर्शन करते वक्त हिंसा ना करें सेरा में भरती की इस रही स्कीम पर नाराजगी जाहिर करते हुए मेखाले कि राज़िपाल सत्यपाल मलिक ने तंज कसते हुए कहा कि जो मुख्यमंत्री ये वादे कर रहे हैं कि वो नौकरियां देंगे उनका ही भरोसा नहीं है कि वो दोबारा मुख्य मंत्री बनेंगे या नहीं वहीं उन्होंने कहा कि सेना के अधिकारी जो सरकार का बचाव कर रहे हैं वो भी गलत है राज्यपाल मलिक ने कहा कि वर्दी और नियायले की ही इज़त बची है लिहाजा वर्दी वाले जन्रल को भी टीवी पर लाना सरासर गलत है उन्होंने कहा कि उन्हें पद की लालसा नहीं है लेकिन वो बोलना बंद नहीं करेंगे अपने बयान में वे आगे कहते हैं कि उन्हें कहा जाए तो वे राज्यपाल का भी पद छोड़ने को तयार है आपको बता दें कि सेना में भरती की इस नई स्कीम अगरीपत को लेकर कई राज्यों में जबरदस्थ विरोध देखने को बिला था अगर परदर्शनों के दोरान रेलवे की संपत्तियों को भी भारी नुकसान पहुचाया गया था हाला कि बाद में सरकार में इस पर विचार करते हुए एक साल के लिए उम्र में छूट देने का एलान भी किया था लेकिन उसके बावजूद नाराज धीवाओं का गुसा शांक नहीं हुआ इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ किंद सरकार ने 14 जून को अगनी पर भड़ती योजना की थी इस खोशना के बाद से पूरे देश में इंसक परदेशन के साथ साथ सियासत भी जाड़ी है तो वहीं इस योजना के विरोध में हस्तीना पूर्स विदान सब चुनाव लड़ी ही कॉंग्रिस ने 3 और फिल्म अभी ने 3 अर्चना गौतम 24 जून को बुलंशेर पहुंची यहां अर्चना गौतम ने 2 में तप्ती सड़क पर नंगे पाउं उतरी और अगनी पत योजना के खिलाब जम कर विरोध प्रदेशन किया प्रदेशन के दोरान अर्चना गौतम हातों में रसी की बेडियां और गले में फंदा डाले हुए नजर आई आपको बता देख फिल्म अभी ने 3 और कौंगरेस नेता अर्चना गौतम 24 जून को सेहना बढ़ती अगनी पत योजना और वियापक बेरोजगारी के विरोध में जिला कौंगरेस कमेटी और युथ कौंगरेस कमेटी के साथ सड़क परूतरी इस दोरान अगनी पत योजन के लिए जौब देंगे चार साल के बाद युवाओ को बीजेपी का चौकीदार बना दिया जाएगा या फिर उनसे पकोड़े तलवाये जाएंगे जानकारी के मताबिक इतना ही नहीं अर्चना गौतम ने कहा कि मोदी सरकार युवाओ के सपनों से खिलवार कर रही है चार साल के लिए युवाओ को आर्मी में वर्जी किया जा रहा है चार साल बात वो क्या करेंगे कहा घर में मार्पीट करेंगे चोरी करेंगे डेकैटी डालेंगे क्योंकि उनके पास कमाने का कोई सादन नहीं बचा होगा अर्चना गौतम ने इस दोरान सवाल पूछते हुए क कि ऐसी कौन सी मा होगी जो अपने बेटे को गोली खाने के लिए चार साल के लिए आर्मी में भेजेगी इस दोरान उनने कहा कि कई बड़े कॉर्परेट घराने और दिगज उद्योपती जो इन युवाओ को चार साल बात जौब देने का आजवादा कर रहे हैं वो चार सा इन्हें जोब नहीं देंगे क्योंकि आर्मी में जाने वाले युवा हिंदी मीडियम से पड़ाई करके जाते हैं उनकी अंग्रेजी अच्छी नहीं होती है जबकि बड़ी-बड़ी कंपनियों में अंग्रेजी जरूरी होती है इसलिए मुझे लगता है कि बड़ी- खोकले साबित होंगे खाबर में फिलाल इतना ही बनरिया बन इंडिया हिंदी के साथ चीन सीमा में बढ़ते तनाओ के बीच भारती सेना को बड़ा हत्यार मिला है ये वो हत्यार है जो दुश्मन को दूर से देखकर नश्त नाबूद करने के लिए काफी है देखते ही देखते बड़े से बड़े टैंक को तबाह करने की छमता रखता है एक साथ कई मोर्चों पर लड़ सकता है ये वहन इतना कमफर्टेबल है कि कोई भी साइनिक इसको चला कर दुश्मन के छक के छुडा सकता है भारती सेना ने चीन से जुड़ी सीमा पर इंफरेंटी कॉमबैक्ट वहन तैनाओ किया है जिसे शुक्रुआर को लगदाफ में फारवर्ड बोस्ट ए जिसे मेकिन इंडिया प्रोजेक्ट रिकता है तैयार किया गया है ऐसे 1750 FICV सेना को मिलेंगे बता दें कि दुश्मन के टैंकों को नस्ट करने और सैनिकों को ले जाने के लिए भारतिय सेना को फ्यूटरेस्टिक इंफरेंट्री कॉमबैक्ट वीकल की बहत जरूरत थी इस सेना के सूत्रों के मुलताविक सेना को हर साल 75-100 कॉमबैक्ट मिलेंगे जिने जरूरत के हिसाब से तैनाग किया जाएगा दुश्मन के टैंक नस्ट करने वाला ये पहला वहन दियार्डियो और टाटा ने मिल कर तायार किया है ले लगदाक जैसे दुर्गम इलाकों में भ नॉर्दन आर्मी कमांडर लेटरिनेंट जेनरल उपेंदर दिवेदी ने इस वीकल को चलाया और बताया कि इस इलाके में ये वीकल बहुत बहुत बेहतर तरीके से काम करेगा इसे यहाँ पर बहुत आसानी से चलाये जा सकता है उपेंदर दिवेदी ने बताया कि कोई भी इस वाहन को आसानी से चला सकता है जो भी इसे चलाएगा वो अठारे सो मीटर दूर दुश्मन को देख सकता है इस वीगल में लगे हत्यारों को अंदर से ही बैठ कर कंट्रूल किया जा सकता है आपको बता दें कि Infantry Protected Mobility Vigals के नाम की इन वाहनों को इसी साल आपरेल में भारती सेनों को सौपा गया था लेकिन पहाड़ी इलाकों जैसे लग्दाक छेतर में इसका परिशन चला था प्रसुच्छन में यह पास रहा इसलिए नौर्दन आर्मी को सौपा गया है Infantry Protected Mobility Vigals की खासियत की बात करें तो इस वाहन में एंटी टैंक मिसाल भी है RFI के अनुसार इस Combat Vehicle को भारत के उत्री सीमाओं यानि लद्दाक, मद्द और सिक्किम सेक्टर के ओपरेशन्स के लिए तैनात किया जाएगा इन IPMP का इस्तमाल सैनिकों के तेजी से मुमेंट करने और टैंकों के खिलाफ किया जाता है इन Combat Vehicles में आज से 10 सैनिक अपने हाथ्यारों के साथ तैनात रह सकते हैं इसके अलाओ मशीन गन और ATGM यानि NT Tank Guided Visile से भी लैस किया गया है सीना से जुड़ी इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है One India Hindi के साथ पडोसी मुल्क पाकिस्तान जो बम बारूत गोले खरीदने के लिए अपने खजाने के द्वार खोल दिया करता है उसे अब चाय की चुस्की के भी वान्दे होते जा रहे हैं जी हाँ बिलकुल ठीक सुना आपने वही प्याली भर चाय जिसे आप और हम सुड़क कर भूल जाया करते हैं उसे सुड़कने से पहले अब पाकिस्तान की आवाम को दो बार सोचना पड़ेगा कि अगली प्याली नसीब होगी या नहीं ऐसे में पाकिस्तान सरकार इसका भी हल ढुण लाई है पाकिस्तान में ताजा ताजा बनी शहबाज शरीफ सरकार ने पाकिस्तान युनिवर्सटी को चाय का एक विकल्प सुझाया है युनिवर्सटी को कहा गया है कि वो यहाँ पढ़ने वाले च्छात्रों को लसी और सत्तू पीने के लिए प्रोत साहित करे इसे वो चाय के विकल्प के तौर पर ले सकते हैं अब आपके जहन में ये सवाल कौन रहा होगा कि चाय के विकल्प को लेकर पाकिस्तानी सरकार ने ऐसा सुझाव दिया कियो और तमाम बड़े-बड़े मसलों को छोड़ चाय को लेकर विचार किया कियो ये सवाल आपके जहन में उठना भी चाहिए दरसल पाकिस्तान इन दिनों बुरे आर्थिक दौर से गुजर रहा है ऐसे में बाहर से आयात होने वाली चीजों पर होने वाले खर्च में कटाउती की जा रही है पाकिस्तान में बड़ी मात्रा में चाय का भी आयात किया जाता है ऐसे में पाकिस्तान के उच्छ शिक्षा आयोग ने अब चाय के आयात पर खर्च में कटोती पर विचार किया और उसके लिए एक नया तरीका भी सुझाया इस सिलसले में एक पाकिस्तानी अखबार दन्यूज ने एक रिपोर्ट प्रकाशित की जिसमें बताया गया है कि शिक्षा निकाये ने कुलपतियों से लस्सी और सत्तु जैसे स्थानिय पे की खपत को बढ़ाने के लिए कहा है इसके साथ साथ लोगों से ये भी अपील की गई है कि वे चाय का कम से कम सिवन करें और अपनी दिंचर्या में बदलाव करते हुए चाय की तलब को कम करने की कोशिश करें पाकिस्तान पहले ही बहुत से गैर जरूरी चीज़ों के आयात में कटोती कर चुका है जबकि सरकारी कर्मचारियों के खर्चों में भी कई तरह की बंदिशे लगाई गई थी चाय के आयात में कटोती के साथ मुल्क में सब्तू और लसी के सेवन को अपनाने को लेकर पाकिस्तान उच्छ शिक्षा आयोग की दलील है कि ये ना केवल एक सेहत बंद विकल्प सावित होगा बलकि इससे रोजगार भी बढ़ेगा और तंगी से जूचते लोगों को आये का जरिया भी मिल जाएगा हलाकि इस फैसले को पाकिस्तान के लोग किस नजरिये से देखते हैं ये आने वाले दिनों में जाहिर हो जाएगा इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रहिए One India हिंदी के साथ अमेरिका में लंबे समय से ये बहस श्री हुई थी कि यहां गर्भपात या अबॉर्शन पर परतिबंध लगाया जाए या नहीं ये चर्चा उठ खड़े होने भर से कई संगठन सड़कों पर उतराये थे पिछले कुछ हफतों से इसे लेकर सड़कों पर जोरदार प्रदर्शन भी देखा जा रहा था लेकिन अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट ने इसे लेकर अब एक ऐसा फैसला सुना दिया है जिसने कई संगठनों को जोरदार जटका दिया है सुप्रीम कोर्ट ने डॉप्स ब्रस जैक्सन वाद में 6.3 की सहमती के आधार पर फैसला सुनाते हुए कहा कि अमेरिका में अबॉर्शन सम्वेधानिक अधिकार नहीं है कोर्ट ने ये फैसला सुनाते हुए साल 1973 के उस फैसले को पलट दिया जिसे रो वर्सेस वेड के नाम से जाना जाता है उस फैसले में कोर्ट ने गर्भपात के अधिकार को समवेधानिक अधिकार माना था अमेरीकी सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से अब अमेरीकी राज्जियों के लिए फिर से गर्भपात पर पूर्ण परतिबंध लगाने का रास्ता साफ हो जाएगा इसे लिकर human rights activist का कहना है कि इससे अमेरिकी महिलाओं की आजादी उनके खुद के फैसले लेने की स्वतंतरता और व्यक्तिकत स्वायत्तिता की रास्ट्री समझ हमेशा हमेशा के लिए बदल जाएगी साल 1994 के बाद से अमेरिका ऐसा चोथा दिश बन गया है जिसने abortion rights को वापिस लिया है इस पर प्रतिबंद लगाने की विरोध में पिछले कुछ हफ्तों से अमेरिका की सड़कों पर लगतार प्रदर्शन देखे जा रहे थे अमेरिकी लोग इसे अपने अधिकारों का हरनन बता रहे हैं उनका मानना है कि उनके शरीर पर पूरी तरह से उनका ही अधिकार होना चाहिए गौरतलब है कि अमेरिका में गर्भपात का कानून करीब 50 साल पुरारा था यहां दुनिया के दूसरे देशों की तरह गर्भपात को लेकर बंदिशे नहीं थी इसी वज़े से वहां लोग अपनी बर्जी से अबॉर्शन करवाया करते थे लेकिन वो अब से मुम्किन नहीं हो पाएगा इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रहे हैं वन इंडिया हिंदी के साथ देश और दुनिया में कोरोना के बढ़ते मामलों ने एक बार फिर से डराना शुरू कर दिया है दुनिया के कई देशों में चौथी लहर चल लई है तो यह अब भारत में भी पिछले कुछ दिनों में लगातार कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे है देश के कई राज्यों में कोरोना केसों में लगातारी जाफा हो रहा है जिसने स्वास्त मंत्रालय और राज्य सरकारों की चिंता पढ़ा रखी है देश में पिछले 24 गंटे में कोरोना की रफ्तार ने एक बार फिर से टेंसन बढ़ा दी है पिछले 24 गंटे में कोरोना के 15,000 से ज़्यादा नए मामले सामने आए देश में कोरोना की सूपर स्पीड के भी चेक्टिव केस की तादाद भी बढ़ती जा रही है कोरोना के नए मामलों में आई तेजी के साथी देश में अब एक्टिव केसों के संख्या कुल तकरीबन 22,000 तक पहुँच गई आए देश में पिछले 24 गंटे में 15,940 नए मामले दर्ज किये गए महराश्ट में सबसे ज़्यादा 4,205 मामले मिले इसके बाद केरल में 3,981, दिल्ली में 1,447, तमिलनाडु में 1,369 और करनाटक में 816 नए मामले सामने आए देश में कुल नए मामलों में से 74,8% नए मामले इन 5 राज्यों में मिले है कोरोना के नए केस मिलने के बाद देश में अब मिले संक्रमिदो की संख्या 4,33,78,234 हो गई है देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना से 20 मरीजों की मौत भी होई है पिछले 24 घंटे में कुल 12,425 मरीज ठीक भी हुए अब तक देश बर में कोरोना से ठीक होने वाले मरीजों की कुल संख्या बढ़कर 4,27,16,482 हो गई है कोरोना केसों में जिस तरह से लगातार ही जाफा होता जा रहा है विश्रेशग्यों का मानना है कि कोरोना के बढ़ते मामले चौथी लहर की आहट भी हो सकते है महराष्ट केरल में सबसे जादा मामले है जिसको लेकर स्वास्त मंतराले ने राज्यों को निर्देश भी जारी किया है और कुरोना रोगथाम से संबंदिश सभी संभव उपाय करने को कहा गया है इस ख़वर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है बन इंडिया है इंदी के साथ सरकारी करमचारियों के लिए जुलाई कई सौगात लेकर आ सकता है सरकार अपने करमचारियों तीन बड़े तोहफे देने के मूड में नजर आ रही है दरसल सरकार अपने करमचारियों के वेतन में बढ़ोतरी से लेकर बकाया राश्य के भुकतान पर विचार कर रही है प्लानिंग की जा रही है सब कुछ ठीक रहा तो जुलाई महा में डिये में बढ़ोतरी के साथ भी बकाया डिये का भुकतान भी किया जा सकता है इतना ही नहीं, PF पर ब्याज की रकम भी सरकारी करमचारियों के खाते में पहुँच सकती है खबरों की माने तो सरकार अपने करमचारियों के बकाया DA का भुकतान अगले महीने कर सकती है ये भुकतान लगभग 18 महीने से कोरोना के कारण लटका हुआ था अब ये कुल जमा एक बार में 2 लाग तक दिया जा सकता है इसके साथ ही सरकार करमचारियों के DA में भी इजाफा करने की ओर कोई फैसला ले सकती है करमचारियों के DA में 4-5 फीसिदी तक की बढ़ोतरी की जा सकती है फिलाल कर्मचारियों को 34 फीसदी की दर से डिये मिल रहा है अगर ये डिये बढ़ता है तो 50 लाग से जादा कर्मचारियों और 65 लाग पेंशनर्स को इसका सीधा फायदा मिलेगा इतना ही ने अगले महा सरकार अपने कर्मचारियों को भविशी निदी संगधन यानी EPFO के ब्याज का पैसा भी दे सकती है बता दें कि बड़ती महंगाई को देखते हुए सरकारी कर्मचारियों को राहत देने के लिए सरकार की और से ये कदम उठाए जा सकते हैं ये फैस्ट ले अगले महीने अमल में लाई जा सकते हैं तो फिलाल के लिए इस खबर में इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ ओनलाइन पेमेंट जितना असान है उतना ही खतरनाक भी है क्योंकि अभी के दोर में साइबर क्राइम भी बढ़ गया है ऐसे में अगर आप ज्यादा तर ओनलाइन ट्रांजेक्शन करते हैं अगर आप कार्ड से पेमेंट करते हैं तो ये खबर आपके लिए है दरसल एक जुलाई से क्रेडिट डेविट कार्ड के नियम बदल जाएंगे आपके ओनलाइन पेमेंट को और अधिक सुरक्षित बनाने के लिए रिजरो बैंक ने पिछले साल ही कार्ड टोकनाईजेशन की शुरुआत की थी जिसे एक जुलाई से लागू किया जाएगा इसकी डेडलाइन पहले एक जनवरी 2022 थी जिसे बढ़ा करे एक जुलाई 2022 कर दिया गया था दरसल नहीं गाइडलाइन के मुताबिक कार्ड पेमेंट को और ज्यादा सुरक्षित बनाने के लिए मर्चेंट को अपने सर्वर पर ग्राहकों के कार्ड के डेटा को स्टोर नहीं करने की हिदाद दी थी जिसके बाद ऑनलाइन मर्चेंट अपने कस्टमर के डेविट और क्रेडिट कार्ड की डीटेल या उनका डेटा स्टोर नहीं कर सकते हैं RBI ने मर्चेंट के लिए card on file token को अनिवारी कर दिया है। इस नियम के बाद अब एक जुलाई को ग्राहकों के payment और ज्यादा सुरक्षित होंगे। RBI के लिर्देश के मुदाविक ग्राहकों के debit या credit card की detail को encrypted token में बदलना होगा। जिसकी मदद से payment की जा सकेगी। यानि कि अब आपको एक जुलाई से हर बार payment के समय अपने card की पूरी detail भरनी होगी। अगर आपने card tokenization के लिए सहमती नहीं दी है तो उस payment से पहले अपने credit या debit card की पूरी detail भरनी होगी। मैं अगर कोई ग्राहक card tokenization के लिए सहमती देता है तो उसे सिर्फ CVV और OTP भरनी होगी और payment हो जाएगा। यानि ये पूरी स्वतंतरताब ग्राहकों पर होगी। मर्चेंट के हाथों में कुछ नहीं होगा। बिना नुमती के वो आपकी detail अपने server पर save नहीं कर सकते हैं। इस ख़वर में फिलाल इतनाई updates के लिए बने रही है One India Hindi के साथ। हर तरफ पानी ही पानी, घर, सड़के, स्कूल और फसल, सब जलमग। यह हालात पुर्वोतर भारतिय राज्य असम का है। जहां कई दिनों से हो रही बारिश के बाद हालात मुश्किल हो गए है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि असम के कई जिलों में बाड की वज़ा से भिशन तबाही मची हुई है। हजारों लोगों का आशियाना पानी में डूप चुका है। हालात यह हैं कि अपना घर बार छोड़ कर लोगों को शिवीरों में रहने को मजबूर होना पड़ रहा है। तो बीते 24 घंटे के दोरान असम में बाड की वज़ा से दस लोगों की जान और चली गई। जिससे लोगों को एक जगह से दूसरी जगह जाने में समस्या हो रही है। एक रिपोर्ट के मुताबिक बीते 24 घंटे के दोरान असम के 28 जिलों के 2510 गाओं के कुल 33,333 लोग बाड से प्रभावित हुए हैं। जबकि बाड की वज़ा से लाखों हेक्टेर फसल शेत्र प्रभावित हुआ। बाड ने 173 सडकों और 20 पुलों को भी शतिकरस्ट कर दिया। फिलाल रहत और बचाओ के लिए राज्जे में सेना के साथ ही पुलिसबल, NDRF, SDRF, अगनी शमन और अपात कालीन कर्मियों के जवान समेत आपदा मित्र के वॉलन्टियर्स लगातार मदद पहुचा रहे हैं। राज्जे में बाड की मौजूदा इस्तिती पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और राज्जे के सीम हीमंत बिस्वा शर्मा लगातार बाड की स्तिती पर करीब से नजर बनाये हुए हैं। फिलाल इस खबर में तना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रही ये One India हिंदी के साथ पानी पानी असम लाखो लोग हुए बेघर ये भयावे तस्वीर असम की है जहां बाड का कहर अब भी जारी है असम के नागाओं जिले में बाड के स्थिती अभी भी गंभीर है क्यूंकि जिले में पांच लाख से ज्यादा लोग अभी भी बाड से प्रभावित है अस्सी फीजदी से ज्यादा असम इस वक्त पानी में डूबा हुआ है बाड और लगतार बारिश के बीच असम को बड़े नुकसान का सामना करना पड़ रहा है कई सडके वह गई हैं, हजारों घर तभा हो गई हैं, कई पुल शतिग्रस्थ हो गई हैं बाड और भुजकलन में कई लोगों की मौत हो गई है आखडों की मुताबिक बाड भुजकलन में मरने वालों की संख्या 118 हो गई है वहीं बाड की वजह से कई स्कूल भी पानी में डूप चुके हैं जिसकी वजह से स्कूली बच्चों की पढ़ाई प्रभावित हो रही है ऐसे में असम के नागाओं में छात्र छात्राओं की पढ़ाई जारी रखने में मदद के लिए बाड रहत शिवीरों में प्रिस्कूल मौडल स्थापित किया गया है जहां बच्चों को ड्राइंग और सिंगिंग जैसी प्रिस्कूली गतिविधियां कराई जा रही है आसा में बहुत इधर बार हो रहा है तो हम लोगा जो आंगड़माडी सेंटर है वो सब बन है इसलिए प्रिस्कूल नहीं कर सक रहा है फिर उसके बाद हम लोगा जो प्रिस्कूल अक्टिविटीस है उसके अंदर धर जैसे की गाना-गाना थोड़ा कुछ पाजल मिलाना, ड्रोइओं करना ऐसा वगेरा एक्टिविटीस हम लोगा जो प्रिस्कूल का डेली रूट साले analyzing का जैसा है भारी तबाही देखने को मिल रही है बाड और भुसकलन की दोहरी माल लोग छेल रहे हैं बाड के स्तिती में कुछ खास सुधार नहीं हुआ है रहत और बचाओकार्य के लिए सेना असम राइफल्स एंडी आरेफ एसडी आरेफ भारतिय सेना नागरिक सुरक्षा अर्ध सैनि प्रभावित शेत्रों में लोगों की सुरक्षित निकासी में मदद कर रहे हैं इसके साथ ही बचाकर सुरक्षित इस्थानों पर लाए गए लोगों की भूप मिटाने के लिए अनाज भी दिया जा रहा है ताकि कोई भूप से न मरे फिलाल इस खबर में तना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिया बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ दख्षन भारत के राज्य केरल से पिछले महीने के अंत में शुरू हुआ मौन्सून अब तक कई प्रदेशों में पहुंच चुका है हmatली राज्य राजधानी दिली समय देश के कई हिस्तों में लंबे समय से जारी मौन्सून का बेसबरी से इंतिज़दार अब खतम होने वाला है दरसल मौसम विवाग का अनुमान है कि 27 जून को मौन्सून राजधानी में दस्तक देगा उदर मौसम विवाग ने आज कई राज्यों में जहमाजम बारिश के आसार भी जताए है आपको बता दें पश्यमंगाल, सिक्किम, मिगाले, आजी जैसे राज्यों में अगले 5 दिनों तक बारिश की संबावना जटाई गई है मालमों कि कीरल करनाटक यासे दक्षन भारत के राज्यों में बीते कई दिनों से लगातार बारिश हो रही है वहीं उत्तरभारत के लोग मौसुन का इंतिजार कर रहे है आने वाले दिनों की बात की जाए तो आएमडी के मताबिक कल यारी 26 जून को भी मौसम समा नहीं बना रहेगा कहीं-कहीं बादर चाहे रहेंगे लेकिन गर्मी का एहसास रहेगा 27 जून को दिल्ली के कुछ इलागों में गर्ज के साथ छीटा पड़ सकती है 28 जून से दिल्ली वाचियों के लिए मौसम एक बाद फिर तो आना हो जाएगा दिन बर बादर चाहे रहेंगे और दिल्ली के अलग-अलग इलागों में बारिश देखने को मिलेगी इसके बाद 28 जून को भी ऐसा ही मौसम रहेगा और दिन बर रुक-रुक कर बारिश होती रहेगी बताते हैं 28 जून को दिल्ली में लगातार बारिश रहने के बाद 30 जून को भारी बारिश हो सकती है इसे लेकर मौसम विवाग की ओर से येलो लट जारी किया गया है 30 जून को दिन बर मौसम खराब बने रहने की संबावना जताई गई है मौसम विवाग के मुताबिक 30 जून से मौसून की शुरुआत हो जाएगी और आगे भी मौसम यूही बना रहेगा आपको बता दें मत्यक्ते के वोपाल मेरा आज आंदी और बारिश की संबावना है मौसम विवाग के मताबिक 30 डिगरी सेल्सिय और अदिक्तम तापमान 49 डिगरी सेल्सिय रहने वाला है आपको बता दे मौतमिवाग ने बताया है कि अगले पांस दिनों तक बंगाल से किम अरुणाजर प्रदेश, असम, मेगाले, नागालेंट, मनीपूल, मिदोरम और तिरपुरा में भारी बारिश होने वाली है इसके अलावा 27 जून से यूपी और उत्रखण में बारिश की गतिविदियां में भड़ोत्री होने की संभावना है इसके अलावा आज कोकाड़ा, गोवा और तटिये करनाटक में भी बारिश जारी रहेगी मद्य महराज और दक्षिन गुजराज में भी आज बारिश हो सकती है मौसम विज्ञानी को ने बताया है कि बंगाल की खाड़ी से दूसरी बार मौनसून सक्री होगा इसके बाद ये राजदानी समयत उत्रखण में बारिश होने की अच्छी संभावना है ये मौसून जूट के अंतिन दिनों में सक्री होने का अनुमान है मौसम विवाग ने अलट जारी करते हुए बताया है कि 60 किलोमेटर पती घंटे की रवतार से प्रिदेश के 10 जिलों में हवाय चलेंगी इसमें जौनपूर, प्रताबगड, सुल्तानपूर, माराजगन, सिद्दादनगर, बर्लामपूर, श्रवस्ती, बहराइच, लकिनपूर, खीरी और पीलीवीट जिले शामिल है इस ख़बर उतलार इतना ही बनरिया बनिया हिंदी के साथ क्या कभी आपने सुना है? कोई सडक करोडों की लागत से बने और दो ही दिन में खराब हो जाए नहीं, तो ये खबर ध्यान से देखिए क्योंकि यहां सरकार और सरकारी तंत्रों की और से दावों और वादों के बड़े-बड़े पुल बनाये जाते हैं उन्हीं वादों पर सडके भी बनती हैं, जो बारिश की एक मार भी नहीं जहल पाती दरसल प्रधान मंत्री मोदी के बैंगलूरू दोरे से पहले 23 करोड की लागत से तयार की गई सडक, एक बारिश भी नहीं जहल पाई है बैंगलूरू महानगर पालिया ने हाल ही में सडक का निर्माड कराया था महानगर पालिया ने 396 किलोमेटर सडक को बनाया, जो कि बैंगलूरू युनिवर्सिटी केंपस का हिस्सा है प्रधानमत्री मोदी इसी सडक से सोमवार को डॉक्टर भीम राव अमबेट कर स्कूल ओफ एकोनोमिक्स पहुँचे थे कितनी शिद्दत और मेहनत से सडक बनाई गई होगी, जो रात की एक बारिश में ही बैठ गई सडक के बीचों बीच गढ़्धा हो गया, जहां सडक शतिग्रस हुई वो विस्तुविद्याले केंपस के पास ही है सडक पर गुजरने वाले लोग देखते हैं, लेकिन देख के भी क्या करेंगे, सरकारी तंत को कोसने के अलावा ये कोई पहली बार नहीं हुआ है, जब रोड में इतना बड़ा गढ़्धा हो गया हो इससे पहले प्रधान मंत्री मोदी अप्रैल में जाने वाले थे, तब भी सडक बनाई गई थी लेकिन पिया मोदी का दोरा रद हो गया, सडक की हालत थोड़े ही दिनों में खस्ता हो गई, और सडक पर बीच बीच में गड़े हो गए मानगर पालिका के इंजिनियर्स का कहना है कि पानी के लीक होने या फिर सीवेज पाइपलाइन के टूटने की बज़े से यह गठा हुआ प्रधान मंत्री मोदी के आने से पहले इसकी मरम्मत करवाई गई थी स्पेशल कमिशनर बीबी एंपी ने कहा कि प्रोटोकॉल की बज़े से मजदूरों ने इसे दिन राती करके सड़क को तयार किया था इस ख़बर में फिलाल इतना ही, अब डेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ 36गर की बिलासपुर पुलिस ने एक ऐसा कारनामा किया है, जिसकी चर्चा दूर दूर तक है पुलिस ने तसकरों से बरामत हुए गांजे का ऐसा इस्तिमाल किया है कि जिस पर लोगों को भरोसा ही नहीं हो रहा लेकिन घटना ये सच है दरसल बिलासपुर पुलिस का दावा है कि 12 टंग गांजा से उसने 5 मेगवाट बिजली का उत्पादन किया है पुलिस ने इस कारनामे को अधिकारियों की मौजूद्गी में कैमरे के सामने किया है पूरा वागया 36 गढ़के नशा विरोधी अभियान के तहट की गई कारवाई का है जहां पुलिस ने अनोखे तरीके से शुकरवार को नशीले पदार्थों को नश्ट करते हुए इलाके के एक बायो मास प्लांट में करीब 12 टंग गांजा जलाया पूलिस का दावा है कि गांजे को जलाने के बाद लगबग 5 मेगावाट बिजली का उत्पादन हुआ दरसल बिलासपूर पूलिस के थानों में नशे से आजादी अभियान के तहट जब 12 टंग गांजे को पावर प्लांट की भट्टी में शुकरवार को डालकर नश्ट किया गया जिससे करीब 5 मेगावाट बिजली का उत्पादन हुआ देश में नशीले पदार्त को जलाकर बिजले उत्पादन का यह अनोखा मामला है नशे की सामागरी नश्टी करणग में गांजे के साथ नशीले कफ, सीरप, इंजेक्सन और टैबलेट को भी चलाकर नश्ट किया गया इसके अलावा उन पर गुल्डोजर भी चलाई गई बिलासपुल पुलिस रेंज आईजी रतललान डांगी ने बताये कि 12-26 जूम तक नशे से आजादी पकवाड़ा बनाया जा रहा है इस दोरान सभी थाना छेत्रों में नशे का कारोबार करने वालों के खिलाफ कारोवाई के दोरान बड़ी मात्रा में गांजा जब्त किया गया था नशीले पदार्थों को जब्त करने के लिए द्रग डिस्पोजल कमेटी बनाई गयी थी कमेटी ने नशे के सावान की सूची तैयार की और उसे पावर प्लांट में डिस्पोजल करने कंडे न लिया गया ताकि विजली बन कर उपियोग किया जा सके जानकारी के मुताबिक बिलासपुर रेंज के सभी थानों में चप्ती में पान सु तिरपन प्रक्रणों में बारा दसमलों साथ छे साथ गांजय बरामत किया गया 13 नक पौधा, 8,380 नक पैबलेट, 11,220 नक कप सीरफ, 897 नक कैप्सूल और 222 नक इंजिक्शन बरामत किये गये थे जिसे पावर प्लान की भट्टी में नश्ट कर दिया गया इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे वन इंडिया हिंदी के साथ नमश्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ मर्दुल चंदेल बिहार के मुगेर से एक ऐसा हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है जिसे सुनकर सभी हैराने दरसल हुआ ये कि शादी के मेच साथ दिन बाद एक नई नवेली दुलन अपने प्रेमी के संग फरार हो गई दरसल उसने अपने पती से कहा कि उसे मार्केट से कुछ समान लेना है जिसके लिए पती उसे मार्केट लेकर गया वहीं कुछ देर बाद उसका प्रेमी वहाँ आया और वो अपने प्रेमी का हाथ पकड़ कर एक स्कॉर्पियो गाड़ी में बैट कर फरार हो गई जिसका CCTV फोटेज भी वायरल हो रहा है आईए दिखाते हैं आपको जे CCTV फोटेज बिहार के मुगेर से एक ऐसा मामला सामने आया है जिसे सुनकर सब हैरान है यहां शादी के महल साथ दिन बाद एक नव विवायता अपने प्रेमी का हाथ पकड़ कर 9-11 हो गई हैरानी की बात यह रही कि पती के सामने ही ये पुरी घटन हुई बेबसपती ने उनका पीचा करने की भी कोशिश की लेकिन तक तक दोनों मौके से फरार होने में काम्याब रहे इस मामले की तैकिकाद में जुटी पुलिस ने नई नवेली दूलन और उसके प्रेमी को पकड़ दिया है आपको बताते हैं ये पूरा मामला कोटवाली थाना इलाके का है यहां पोदार कॉलानी के रहने वाले एक युगक की शादी नया राम नगर थाना छेत्र के नौवा गड़ी की रहने वाली एक युखती से बीते 14 जून को ही थी शादी के बाद चार दिन नवी वायता ससुराल में रही इसके बाद 18 जून को अपने माय के आगई 21 जून को वो वापस ससुराल आई और दूसर दिन यानी 22 को प्रेमी के साथ फरार हो गई आपको बता दे हैं दूलन ने पती से कहा था कि बजार चलिए मुझे चूड़ी और कुछ सामान खरीदना है पती उसे लेकर बजार गया जाना वो गया था अपने पती से बोली आप ही चूड़ी पसंद कीजिए जैसे ही पती चूड़ी पसंद करने लगा वैसे ही दूलन पीचे इंतजार कर रहे अपने पिरमी का हाथ पकड़ कर भाग गई पती ने पीचा भी किया लेकिन तब तक गाड़ी में बैट कर दौनों फरार हो गए वहीं अब पिड़िक अपनी मा और बहन के साथ इस मामले की शिकायत देने कोतवाली पहुंचा पुलिस को बताया गया कि हम लोग कोतवाली थाना इलाके के ही सीन दयाज चौक पर अंजली चूड़ी हाउस खरिदारी कर रहे थे भी मेरी पत्नी ने दूसरे यूग का हाथ पकड़ लिया और सड़क पर खड़ी स्कॉर्प्यो कार में पैट कर चली गई वो शादी के जेवर भी साथ में ले गई है और कुछ डॉक्यूमेंट भी रख कर लाई थी जिनने अपने साथ ले गई आपको पता दाएं इस संबन में दूलन की साथ ने कहा की हमारा एक ही लड़का है बड़े दून दाम से शादी की थी लेकिन बहु गलत निकल गई उसे अगर प्रेमी के साथ ही जाना था तो वो शादी ही नहीं करती हमारे परिवार के साथ उसके परिवार वालों ने दोका किया अब हमारे परिवार की बेज़जती हो रही है बता दें नया रामनगा थाना पुलिस ने सूचना के आदार पर दूलन और उसके प्रेमी को बरामत कर मुंगेर कोतवाली थाना पुलिस के सुपुर्द कर दिया है इस संबन में कोतवाली थाने में अपरण का मौमदा दर्च किया गया है लड़की का medical कराने के बाद अधालत में बयान दज़ कराई जाएंगे फिलाल प्रेमी को हिरासत में लेकर फुस्टाज की जा रही है फुस्टाज में प्रेमी ने बताया एक ती मैं पेशे से ड्रैवर हूं और दूसरे की गाड़ी चलाता हूं हमारे बीच पिछले 6 साल से प्रिम प्रसंग चला था लेकिन लड़की के घरवाले मुझसे शादी कराने के लिए तयार नहीं थे जबरदस्ती इसकी शादी दूसरे लड़की से करा दी गई थी इस खबर अखलाल इतना ही बने लिया बने लिया हिंदी के साथ निमंतरन देने के बावजूद बरात में नहीं ले जाने पर एक यूवक ने अपने धूले दोस्त पर मानसिक प्रताडना का आरोप लगाते हुए 50 लाक रुपे का मानहानी का नोटित बीच दिया आपको बताते हैं हरिद दौर के अधिवक्ता अरोण बदोरिया ने बताया कि हरिद दौर के बहादराबाद के रहने वाले रवी नामक यूवक ने अन्ने लोगों के साथ साथ अपने दोस्त चंदशेकर को व्यवा का नियोता दिया था और बरात में भी चलने के लिए कहा था लेकिन दूला रवी अपने दोस्त को छोड़कर कतित रूप से समय से पहले ही बरात लेकर चला गया और जब चंदशेकर समय पर बरात में जाने के लिए पहुचा तो देखा कि वहाँ कोई नहीं था पता चला कि बरात तो जा चुकी थी अधिवक्ता ने बताया कि इस बात को चंदशेकर ने अपना अपमान समझ लिया और वो इसकदर मानसिक तराम में आ गया कि आत्माहत्या करने की सोचने लगा और दूले पर मानसिक रूप से प्रताडित करने का आरोप लगाते हुए 50 लाग रुपे के मानहानी का कानूनी नोटिस बेज दिया चंदशेकर के वकील के मताबिक चंदशेकर ने जब अपने दोस रवी को फोन किया तो उसने कहा कि वो तो बरात लेकर निकल गए है और आप लोगों को अब बरात में आने की कोई जरूत नहीं है आप लोग अपने घर जाओ वकील बदौरिया का कहना है कि चंदशेकर भहुत ज़्यादा मानसिक तराम में आ गया था और वो इस अपमान को सैंड नहीं कर पाया था उन्होंने बताया कि इस अपमान को लेकर नियाय दिलाने का भरोसा देकर उन्होंने चंदशेकर को आत्मात्या करने से रोका चंदशेकर ने अपने दोस्त दूले को फोन करके मानहानी का नोटिल बेजने की बात बताई माफी नहीं मांगने पर कानूनी कारवाई करने की चेतावनी दिये इस ख़बर में फिलाल इतना ही बने रिया वन इंडिया हिंदी के साथ तावड़तोर टार्गेट किलिंग के मामलों के बाद कश्मीन में सबसे बड़ी चिंदा का विशे है अमारनात यातरा इस मईदे शुरू होने जा रही इस यातरा की सकुषलता प्रशाशन और सैना के लिए एम सवाल कि लिए बन गई है क्योंकि खुफिया जानकारी मिली है कि हाइबिर्ड आतनकी और पत्थरबाद दक्षणी कश्मीर की ओर पूच कर चुके हैं आपको बता दे यातरा का पहला जत्ता जम्मू से उन्ति जून को रवाना होना है शेहर की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए यातरा से पहले करीब 5000 के करीब अध्रिक जवान जम्मू में तेनाद की गए हैं वहीं किसी भी इस्तिती में निपटने के लिए जम्मू में कोई रियक्शन टीम को भी तेनाद किया गया है बता दे खूफिया जनकारी के मताबिक इस साल होने वाली अमाना तेयातर में पाकिस्तान बादा डालने के लिए हमरा बोल सकता है जिसके लिए वो इस्टिकी बंप या मेगरेटिक बंप का इस्तिमाल कर सकता है आपको पता दे हाली के दिनों में जम्मू कश्मीर पुलिस समयत सुरक्चा एजंसियों ने सीमा पार से ड्रोन के जरिये बेजे गए पुलिस ने अलट जारी करते हुए आम जंता से अपील किये कि गाड़ी चलाने से पहले एक बार पूरी गाड़ी को चेक कर लें बीते दिनों जंबो कश्मीर के उपराज पाल मनो सिना ने सुरक्षा विवस्ता और अन्य तेयारियों की समिक्षा की है जानकारी के मताबिक अधिकारियों ने इस दोरान सिना को समग्र सुरक्षा इस्तिती से अवगत कराते हुए यात्रा से सम्मंदित अलग-अलग विवस्ताओं पर चर्चा भी की इस ख़बर में फिलाल इतना ही बनरिया बनरिया हिंदी के साथ शारुखान को बॉलिवूड का वाश्या यूही नहीं कहा जाता उन्होंने अपने करियर में जो मुकाम हासिल किया है उसके लिए उन्होंने खूब मेहनत की है आज उन्हें बॉलिवूड में काम करते हुए पूरे 30 साल हो गए है 25 जून 1992 आज ही के दिन शारुखान की पहली फिल्म दिवाना रिलीज हुई थी हलाकि इस फिल्म में में लीड रोल दिवंगत एक्टर रिशी कपूर का था लेकिन सबसे ज्यादा जिस एक्टर की चर्चा हुई वो थे डेब्यो एक्टर शारुखान पहली फिल्म में ही उन्होंने लोगों को अपनी एक्टिंग से दिवाना बना कर उनके दिलों पर छाप छूर दी थी टीवी से बॉलिबुड तक का सफर करने वाले शारुखान आज इंडस्टरी के टॉप एक्टर में शुमार है बाजीगर और डर जैसी ब्लॉगबस्टर फिल्मों के साथ उन्होंने खुद को साबित किया शारुखान ने बॉलिबुड में अपने 30 साल के सफर में कई उतार चड़ाओ देखे लेकिन हार नहीं मानी और महनत करते गए और आज वो लाखों लोगों के लिए एक इंस्पिरेशन बन गए है बॉलिबुड में अपने 30 साल कोरे होने के इस खास मौके पर शारुखान ने ट्वीट कर अपने फ्रांस को शुकरी आदा किया किन खान का ये ट्वीट काफी भावो कर देने वाला है जो तेजी से वाइरल हो रहा है शारुखान ने अपने ट्वीट में लिखा कि काम कर रहा हूँ और अभी देखा आपका ये धेर सारा प्यार जो आप 30 साल से मुझ पर लुटा रहे है अभी एहसास हुआ कि आपको एंटर्टेन करने की कोशिश करते हुए मैंने अपनी आधी से ज़्यादा जिन्दगी निकाल दी है कल थोड़ा वक्त निकाल कर आप लोगों से बाद करूँगा इस प्यार के लिए शुक्रिया इसकी बहुत ज़रुद थी पतादे कि शारुखान ने थीटर से अपने करियर की शुरुआद की थी आज वो जिस मुकाम पर है उसे उन्होंने कड़ी मेहनत से हासिल किया है शारुखान जब थीएटर करते थे तब वो बहुत ही साधारण लुक में रहते थे इसके बाद दूरदर्शन पर आने वाले सीरियल फौजी और सरकस से एंटर्टेन्मेंट इंडस्टरी में कदम रखा और बीना रोके आगे बढ़ते रहे आज शारुखान वाले बुट के बाज़ जहां किंग खान किंग ओफ रोमांस जैसे नामों से मशूर है किंग खान ऐसे एक्टर हैं जिसने लोगों को सपने देखना सिखाया, प्यार करना सिखाया, जिंदगी से लड़ना सिखाया और महनत करना सिखाया शारुखान 56 साल के हो गए है फिल्म प्रोजेक्ट की बात करें तो पठान, जवान, डंकी किंग, खान की अपकमिंग फिल्म में हैं इसके अलावा ब्रहमास्त्र, टाइगर 3, लाल सिंग चड़ा और रोकेटरी, दननम्बी इफेक्ट में आपको उनका कैमियो रोल देखने को मिलेगा अब उनके फैंस बेसबरी से उनकी अपकमिंग फिल्मों का इंतिजार कर रहे हैं फिल्हाल इस खबर में तना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ बॉलिवूट के दबंग एक्टर सलमान खान 56 के हो गए हैं सुपरस्टार सलमान खान को इंडिस्ट्री में कई नामों से फुकारा जाता है इनमें जो सबसे ज्यादा पॉपुलर है वो है भाईजान सलमान को उनके फान से लेकर इंडिस्ट्री के उनके कई कलीक्स भाईजान कहे कर ही पुकारते हैं लेकिन बॉलिवूट एक्टरेस सारा अली खान ले जाने अंजाने में भाईजान को नराज कर दिया है भरी महफिल में सारा ने सलमान खान को कुछ ऐसा कह दिया कि भाई जान उनसे नराज हो गए है दरसल बीते दिनों अबुधाबी में आईफा अवोर्ड्स 2022 का आयोजन हुआ था जहां बॉलेबुट के कई सितारे पहुचे थे अवोर्ड्स शो को टीवी पर आज रात आट बजे दिखाया जाएगा इस बीच शो के कई प्रोमो वीडियोज सामने आ चुके है इन्ही में से एक वीडियो ऐसा है जो इस समय शोशल मीडिया पर खूब चर्चाओं में है वीडियो में देखा जा सकता है कि सारा बातों ही बातों में सल्मान खान को अंकल कह देती है जिसके बाद भाईजान को गुस्ता तो आता है लेकिन वो अपनी नराजगी जाहिर नहीं करते सल्मान इशारों ही इशारों में कहते हैं कि आपकी पिक्चर तो गई जिसके बाद सारा कहती हैं कि मेरी पिक्चर क्यों गई इस पर सलमान कहते हैं कि आपने सब के सामने मुझे अंकल बुलाया इसके बाद सारा कहती हैं कि आप ही ने तो कहा था कि सब के सामने अंकल बुलाओ इसे सुनने के बाद तो इवेंट में आए सभी सितारे अपनी हसी पर कंट्रोल नहीं कर पाते और सभी जोर-जोर से हसने लगते हैं वहीं सल्मान शांत खड़े हुजाते हैं वीडियो में देखा जा सकता है कि खुद सल्मान और सारा भी इस मज़ेदार इंसिडेंट को इंजुआए करने लगते हैं दोनों को फिर 1997 की फिल्म जुड़वा के गाने पर थिरकते हुए भी देखा जा सकता है वीडियो पर लोगों के अलग-अलग रियक्शन्स आ रहे हैं एक यूजर ने लिखा सारा ने सल्मान खान को गुसा दिला दिया है तो दूसरे ने कहा ये देखने के लिए और इंतिजार नहीं कर सकता कई लोग सारा के हूमर की तारिफ कर रहे हैं और उन्हें एंटर्टेनिंग बता रहे हैं शोशल मीडिया पर ये वीडियो खुब वारल हो रहा है तो वहीं वर्क फ्रेंट की बात करें तो सारा अली खान, लुका छिपी 2 और गैस लाइट में नज़र आने वाले हैं तो वहीं सल्मान खान कभी ईद कभी दिवाली, गौट फादर, टाइगर 3 में नज़र आने वाले हैं फिलहाल इस खबर में तना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे हैं वन इंडिया हिंदी के साथ भारत और श्रिलंगा की महिला टीम के बीच इस वक्त तीन मैचों की टी 20 सीरीज के लिए जा रही है मकाबले की बात करें तो पहला मैच भारती टीम ने जीता और इसके बाद दूसरे मकाबले में शनिवार को टीम इंडिया ने जवर्दस जीत हासिल करते हुए सिरीज में दो जीरो से भड़त बना ली है साथ ही सिरीज पर विकप जा कर लिया है बात करें मकाबले की तो श्रिलंगा की टीम पहले बलेवाजी करने उतरी श्रिलंगा के लिए टीम की कप्तान और साथ ही ओपनिंग बलेवाज ने शांदार बलेवाजी की और टीम के लिए 87 रन जोड़े दोनों ही खिलाडी जिनमें विश्मी गुणारतने और कप्तान चामीरा अट्टा पट्टू रही जिन्होंने 87 रन जोड़े और साथ ही टीम को बहतर शुरुआ दिलाए इस जोड़ी को पूजा वस्तरकार ने तोड़ा और टीम इंडिया को पहली सफलता थी इसके बाद लगाता श्रिलंका की टीम के बल्लेबाज एक के बाद एक आउट होते चले गए और कोई भी खिलाडी दोरे अंग तक नहीं पहुच पाया भारती टीम के लिए सबसे ज़्यादा विकिट दिप्ती शर्मा ने चटकाई साथी रेनुका और राधा पूजा और हर्मन प्रीत को भी एक एक विकित बाद करें अगर भारती बल्ले बाजे की तो 126 रनों के लक्षे का पीछा करने उत्री भारती टीम को स्मृती मंदाना ने शांदार शुरुआ दिलाई 34 गेंदों में 49 रन की पारी खेलते हुए टीम को जीत दिलाने में एहम भूमिका निबाई इसके लावा बात करें अगर टीम के अन्ने खिलाडियों की तो कप्तान हर्मन प्रीत कौर ने शांदार 32 गेंदों में 31 रन की पारी खेलते हुए टीम को जीत दिलाई और वहें नोट आउट रही बता दें कि हर्मन प्रीत कौर ने T20 में मिताली राज के सबसे ज़्यादा रन बनाने के रिकौर्ड को भी तोड़ा और साथ ही उन्होंने शांदार बल्ले बाजी भी की अगर बात करें श्रिलंका की गेंद बाजी की तो टीम के लिए ओशादी ने दो विकेट चटकाई साथे इनोका भी दो विकेट चटकाने में काम्याब रही बराल अब तीसरे मुकाबला खेला जाएगा देखने वाली बात होगी क्या कुछ होता है आपकी क्या राय है क्रमेंट करके ज़र बताएं वीडियो को लाइक करें शियर करें और वन इंडियो को सब्सक्राइब करें नमस्कार पैंगलूरू के एम चिननस्वामे स्टेडियम में खेले जा रहे रंजी ट्रॉफी फाइनल मुखाबले में मंध्य प्रदेश की टीम ने चौथे दिन 536 रं बनाए तो वहीं चौथे दिन का खेल समाप्त होने तक मुंबई की टीम ने दो विकिट खोकर 113 रं बना लिये हैं आपको पता दे कि बारिश की वजह से चौथे दिन का खेल एक घंटा देड से खत्म हुआ तीसरे दिन की बात करे तो मध्य प्रदेश की टीम ने तीसरे दिन का खेल समाप्त होने तक 3 विकिट के नुकसान पर 368 रं बनाए थे वहीं चौथे दिन टीम अपने ओवरनाइट स्कोर में 168 रं ही आगे जोड सकी लेकिन इस 168 रं की वजह से मध्य प्रदेश 536 रं तक पहुँच पाया और मुंबई के खिलाफ 162 रं की बड़त पाकर इस मुकाबले में रंजी ट्रॉफी जीतने का दावेदार बन गया है आपको बता दे कि मध्य प्रदेश के लिए इस मुकाबले में यश्दूबे, शुभम शर्मा और रजत पड़िदार ने शतके पारी के लिए इन तीनों ही बल्लेबाजों की शतक के वजह से मध्य प्रदेश इस मुकाबले में मजबूत हो गया है चौथे दिन की बात करें तो बल्लेबाजी करने उतरी मुंबई की टीम ने दूसरी पारी में कप्तान प्रत्वी शौ के साथ यश्ष्वी जैसवाल के बजाए हार्दिक तोमर को बल्लेबाजी के लिए भेजा ताकि मुंबई की टीम जितने हो सके उतने रन और जोड़ कर इस मुखाबले में वापसी कर सके लेकिन अब ऐसा दिखाई दे रहा है कि पांच में दिन मध्य प्रदेश की टीम रंजी ट्रॉफी 2021 की सीजन को जीत कर एक नया कीरतिमान रचेगी इस वक्त मध्य प्रदेश की टीम रंजी ट्रॉफी से मातर एक कदम दूर नजर आ रही है मध्य प्रदेश के लिए इस मुखाबले में हर एक खिलारी ने शांदार प्रदर्शन करके दिखाया है वहीं आप मुंबई की बात करें तो मुंबई की टीम इस मुखाबले में पीछे है और पांचवे दिन रंजी ट्रॉफी जीतने के लिए उन्हें किसी चमतकार की जरूरत है मुंबई की गेंदबाज भी इस मुखाबले में धेर नजर आए जहां दूसरे और तीसरे दिन मुंबई की गेंदबाज विकेट के लिए तरसे वहीं चौथे दिन शम्स मौलानी ने पंजा मार कर चौथे दिन मुंबई को वापसी कराई फिलहाल मुंबई की टीम इस मुखाबले में 49 रनों से पीछे है अगर पांचवे दिन मध्य प्रदेश की गिन बाज मुंबई के जल्दी विकेट निकाल लेते हैं तो फिर ये मुखाबला पूरी तरह से मध्य प्रदेश के गृफ्त में आ जाएगा इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रही है वन इंडिया के साथ अगर आज के दिन के मैं बात करूं तो आज का दिन खासतोर पर फरस्टाफ के दौरान आपको excessive mental stress हो सकता है कोई पुराना matter आपके सामने आ सकता है जो आपके तनाव को और बढ़ा कर जा सकता है इसलिए सोच के समझ कर matters को सारे positivity के साथ अध्यन करके आगे बढ़ने की जरूरत है रुके उड़े काम आपके आगे बढ़ने शुरू होंगे अगर वो चीज किसी निवेश से सम्मन्द रखती हुई आपके सामने आती है या आप काफी समय से निवेश करने की सोच रहे थे कुछ property matters में आगे बढ़ने की सोच रहे थे और चलते चलते कुछ ब्लॉके जा रहा था वहाँ पर किसी एक व्यक्ति विशेश की तरह से आपको आज के दिन बहुमूल राए मिल सकती है करने का मतलब ये है कि first half के दौरन stress factors को रखते हुए आज के दिन investment point of view से काफी अच्छा दिन साबित हो सकता है अगर tactfully बिताया जाए तो बात करते हैं विशेशी वालों के लिए स्वास संबंदी चिंताएं विय्शेव राशी वालों आपके लिए बढ़ सकती है आज के दिन आपका और आपके माता या माता तुलिक किसी सदस्से का स्वास्त आपको चिंता दे सकता है तो वहाँ पर आपको बैलंस बनाए रखने की जरूरत है साथी साथ आज के दिन आपको अपने आपको तनावरहित होने के साथ साथ अपने lifestyle improvement techniques पर भी काम करने की जरूरत है आज के दिन आपको अपने लिए थोड़ासा निकालना चाहिए जहां पर आप आकलन कर सकें कि क्या situation किस तरह से चल रही है उसमें किस तरह का interventions, किस तरह का मुल्यांकन करके कौन से step आप अपनी आत्मिक शान्ती के लिए ले सकते हैं क्योंकि अगर आप आत्म चिंतन आज के दिन करेंगे तो आप पाएंगे कि आपने काफी दुनों से अपने स्वास्त को या mental health को इग्नॉर करके आप चल रहे थी कारेशेत्र में communication को clarity के साथ लेकर आगे बढ़ना है, शब्दों का प्रयोग और जिस सेंस में आप बात कह रहे हैं उसी प्रस्पेक्टिव में या उसी सेंस में सामने वाला आपकी बात को समझे, इसकी आपको पूरी कोशिश करनी चाहिए कारेशेत्र में पराकरम की वृद्धी होगी, मन आपका शानत रहेगा, लेकिन communication point of view से आपको आज के दिन positive होकर clarity के साथ बढ़ने की जरूरत है बात करते हैं करक राशी वालो के लिए, करक राशी वालो आज के दिन के मैं बात करूँ तो आज के दिन positivity को embrace करिये, समानेता आपकी परिस्थिती चलेगी, कुछ खास उतार चड़ाव चीजों में देखने को नहीं मिलेगा, जैसे चल रही है, situations वैसे चलती रहेंगी, अगर वो व्यक्ति हो सकता है, विदेश यात्रा से संबंदित, विदेश रहने इस्थान गमन से संबंदित, या वहाँ पर सेट्लमेंट से संबंदित, कोई ना कोई अगर आप प्रयास कर रहे थे, तो उसमें आज के दिन positive step आपको देखने को मिल सकता है, बात करते हैं सिं महत्रपूर्ण तत्यों को इग्नोर भी कर सकते हैं, तो आज के दिन attentiveness जितनी आप attentive बन के चलेंगे, उतना आपके लिए alertness आपके लिए positivity लेकर आएगी, साथी साथ discipline approach लेकर चलेंगे, तो आपके कारेशेत्र में चल रही अनिमिताओं को आप आकलन भी कर पाएंगे, समझ दान रहने की जरूरत है, बात करने राशी वालों के लिए, परिस्तितियां कने राशी वालों आपके लिए बिल्कुल ठीक चल रही है, अनुचित जो आपकी भाशा बीच बीच में हो जाती है, जहां पर आप stress आउट हो जाते हैं, और परिवार पे stress निकाल देते हैं, उस के समझ के आगे बढ़ने में ही पूर्टा आपको देखने को मिलेगी, गुलमिला के आज का दिन अगर टैक्टफुली बिताया जाए, तो काफी ज़दा लाबदा एक सिद्ध हो सकता है, बात करते हैं तुला राशी वालों के लिए, तुला राशी वालों आज के दिन के मै कुछ चीजे खरीदने का तो आज के दिन आप उसको पोस्पोर्ण कर सकते हैं, अगर आप अपने प्रयासों में तेजी आज के दिन लाएंगे तो आपको 10-15 दिन के अंदर अंदर शुबता या शुब संकेट चीजों में देखने को मिलेगी, चले बात करते हैं प्रयाम को अपने फेवर में लेकर आगे बढ़ने की जरूरत है, नकरात्मक उर्जा को अपने आप से दूर रखे, विवस्तित रहे, और आप सोचना चाहें, तो परिस्तितियां आपके लिए नुकूल बन नहीं रहेंगी, मन आपका शांत रहेगा, विचार धाराएं प् स्वास्ति के प्रती थोड़ा सा संविधन शील रहे, कारेश शेतर में उनती के लिए, अवसर जो आप इतने दिनों से ढूंड रहे थे, आज के दिन आपको वो मिलते हुए नजर आएंगे, कुल मिला के आज का दिन साधारन तरीके से एफेक्टिवली अगर आप मैनेज कर सकती है, परिवारों में छोटी मोटी बातों को लेकर बहस हो सकती है, संतान अपक्ष से आज के दिन आपके चंताएं बढ़ सकती है, इसलिए आज के दिन आपको वेवस्थित धंग से परिवार की सारी उत्तरदायत्मों की पूर्ती करते हुए, कोई एक एफेक्टिव पिरने आज के दिन लेने की जरूरत है, साथी साथ अगर आप ट्रावलिंग में इंट्रिस्टेड हैं या आपकी कोई लॉंग टरम ट्रावल या कारिशेतर से संबंदित ट्रावल इंडिकेटेड है, तो वह आपके स्ट्रेस फाक्टर्स को बैलन्स करती हुई जा सकती, आ आगे आने वाली चुनोतियों के लिए, तो कुल मिला कि आज के दिन कारिशेतर से थोड़ा सा आपको समय लेकर अपने उपर काम करने की जरूरत है, जिससे कि आप रेजुमिनेटर फील कर पाएं, बात करते हैं मकर राशी वालों के लिए, मकर राशी वालों अगर आज के आज का दिन के मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए नए उर्जा का एक प्रतीक बनमाना जा सकता है, संबंदों में पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी, कोई परिवारिक स्तर पे अगर आपका कोई तनाव या चुनोतिया आग के लिए आ रही होगी रिष्टों म में वो भी अब चैलेंज आज के दिन खतम होता हुआ नजर आएगा या उसकी परिस्तितिया नुकूर होती हुए नजर आएंगी, कोई दिशा, निर्देश, सूचना, संकेत या कोई एक महतरपूर्ण परिस्तिति आपके लिए किसी व्यक्ति विशेश की तरफ से आ सकती ह जो आपके रिष्टों में कोई एक अच्छी पॉजिटिविटी लेकर परिस्तिति बन सकती है, साथी साथ लंबे समय से चल रहा पारिवालिक चनाओ, साजा होता हुआ नजर आएगा, लेकिन आपको सोच के समझ के आगे बढ़ने की जरूरत है, महतरपूर्ण ये है कि टाइमिंग का आपको ख्याल रखते हुए कोई भी डिसिजन लेने की जरूरत है, बात करते हैं कुमराज शिवालों के लिए, कुमराज शिवालों आज का दिन महनत जादा करा सकता है, टाइरिंग टैक्सिंग हो सकता है, चिटड़ापन भी बढ़ सकता है, खान पान अनिय करिया, क्योंकि पाइल अगर आपकी चीज़ें होंगी, तो आपका तनाव या स्ट्रेस फाक्टर और एग्रिबेट होता हुए नजर आएगा, जो लोग प्रोमोशन के एक्षुक थे या प्रोमोशन की परिस्तितियां बन रही थी, अब उनके लिए वो परिस्तितियां बात करते हैं मीन राशी वालों के लिए, मन को शान्त रखिए मीन राशी वालों, पॉजिटिविटी को इंब्रेस करिए, और आगे बढ़ते चलिए, आप अपनी मंजिल के बहुत ही निकट है, साथी साथ अगर आप किसी कॉंपिटिटिव एग्जामिनेशन की तयारी कर हैं, मल्टिपल इंकम रिसॉसिस को और आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, सब तरह से आपके लिए पॉजिटिविटी इंडिकेटेड है, द्रण निश्रे और संकल्प करी आगे बढ़ते चलिए, आप अपने आपको उर्जावान बनाईए, परिस्टितियों को अपन में ला सकते हैं, कारिशेतर में बिस्तार की परिस्टितियां बनी हुई है, इसी के साथ मुझे आग्या दीजे, मैं कल फिर आज़े रोंगे, नमस्कार महराष्ट के सियासी संकट में एक जबरदस्त मोडा गया है, सिपसेना से बागी हुए एकनाथ सिंदे ने बीजे पी के साथ मिलकर सरकार बनाने की कबायत शुरू कर दी है इंडिया टुडे की खबर के मुताबिक एकनाथ सिंदे सुक्रवार की रात गोहाटी से निकले थे, उन्होंने बडोदरा में जाकर महराष्ट के पूर्व सियम और बीजे पी के दिगज नेता देवेंद्र फटनवी से मुलकात की ऐसे भी दाबे हुए कि अमिद साभी बडोदरा में मुझूद थे, लेकिन इसकी किसी ने पुष्टी नहीं की है कि अमिद साभी बैठक में थे या नहीं मेडिया रिपोर्ट के मुताबिक गुहाटी के होटल में बागियों के साथ रह रहे एकनाथ सिंदे, प्राइवेट जेट से सुक्रवार की रात बडोदरा रवाना हुए थे एकनाथ सिंदे ने बडोदरा में फटनवीज से मुलकात की उनसे मुलकात के बाद सिंदे सनिवार की सुबद 6 बज कर 45 मिनट पर गुहाटी बापस लोट गए दूसरी तरब देवेंदर फटनवीज को लेकर दावा है कि उन्हें शुक्रवार की रात साणे 10 बजे मुंबई एर्पोर्ट पर देखा गया था सिंदे से मुलकात के बाद वो भी मुंबई लोटा है ऐसे भी दावे हो रहे हैं कि सुक्रवार की रात अमित्सा बटोदरा के सरकीट हाउस में मुझूद थे बड़ी बात यह है कि सनिवार की सुब़ा ही पतरकारों के सवालों के जबाब में सिब सेना सांसत संजे राउद ने देवेंद्र फटनवीज को महराष्ट के सियासी संकट से दूर रहने की सला दी थी मैं देवेंद्र जी को एक सला दूँगा वो भी राजनिते में बहुत सालों से माहिच खिला रही है महराष्ट में लगातार गहराते सियासी संकट के बीच सनिवार को मुंबई के सिब सेना भवन में तारकारणी की बैठक भी हुई इसमें च्छ परस्ता उपास किये गए जिसमें बागी बिधायकों को किसी भी सूरत में माफ नहीं करने का फैसला भी लिया गया बैठक में नहीं आने वाले एकनाच सिंदे समेट 16 बागी बिधायकों को अयोग भोसित करने से जुड़ा नोटिस भी जारी किया गया जारी नोटिस में बागी बिधायकों को 27 जुन की शाम 5 बजे तक अनुपस्थित रहने पर लिखित जवाब देने को कहा गया है इन सब के भी सनीवार की साम ऐसी खबरे आई कि बडोदरा में देवेंदर फण नवीस और एगनाच सिंदे की मुलकात हुई है इस कबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहिए One India हिंदी के साथ महरास्ट में सियासी रार की बीच शियूसेना के बागी विधायक बाला साहब ठाकरे के नाम से एक नई सियासी पार्टी को जन दे सकते हैं बागी शियूसेना विधायकों के साथ असम के गुहाटी में ठहरे एकनाच सिंदे नई पार्टी बना सकते हैं शियूसेना के बागी विधायक दीपक केसरकर ने इस बात के संकेती हैं एनाई के साथ बाचीत में उन्होंने कहा कि हमारे पास 38 विधायकों का समर्थन है हम विधान सभा में एक नया दल गठित करेंगे जिसका नाम बाला साहब ठाकरे शियुसेना हुकार या एक खबर उद्धव ठाकरे के नित्रत वाली शियुसेना द्वारा विधान सभा सायोग ठहराये जाने के दबाओ के बीच आई है आपको बता दें कि एकनाज शिंदे की बगावत के बाद शियुसेना ने उन्हें मनाने की कोशिश की लेकिन बात नहीं बनी इसके बाद अब शियुसेना की कोशिश पार्टी बचाने पर शिफ्ट हो चुकी है क्योंकि फ्लोर टे विधायकों को नोटिस भेजने की पैयारी भी है। विधायकों को नोटिस भेजने की पैयारी भी है। महराष्ट में जारी शिवसेना वर्सच शिवसेना की लडाई और गहरा गई है। मानमनवल और मनोहार के बाद भी एकनात शिंदे अपने रुख पर अड़े हुए हैं। लेकिन इस बीच उन्हें महराष्ट विधान सभा से एक जोरदार जटका लगा है। महराष्ट विधान सभा के डिप्टी स्पीकर नरहरी जिर्वाल ने उनके अर्मारों पर पानी फेरते हुए अविश्वास प्रस्ताव को खारिच कर दिया है। लिहाजा यहाँ से मायूसी हाथ लगने के बाद शिंदे गुट ने फैसला किया है कि वो अब सुप्रीम कोर्ट का रुख करेंगे। शिंदे की ओर से ये फैसला ऐसे वक्त पर रिया गया है जब डिप्टी स्पीकर ने 16 बागी विधायकों को नोटिस जारी किया है। उनसे 26 जून तक जवाब बांगा गया है। आपको बता दें कि शिंदे गुट के विधायक अभी भी गुवाहाटी के एक रिजॉर्ट में बने हुए हैं। इस बीच महाराष्ट के सियासी गलियारों में एक चर्चार ने जोर पकड़ा है कि एकनाथ शिंदे शिवसेना पर आधिपत्य नहीं जमाएंगे बलके अपने गुट के विधायकों के साथ एक अलग दल का गठन करेंगे। इस बीच उड़ते उड़ते एक खबर ये भी आई कि वे अपने दल के नाम में शिवसेना और बाल ठाकरे के नाम का भी इस्तिमाल करने वाले हैं। इसे लेकर उड़ते गुट ने कारेकारणी की एक बैठक भी बुलाई जिसमें इस बात को लेकर प्रस्ताव पास हुआ कि किसी भी समुह या गुट को शिवसेना या बाल ठाकरे के नाम का इस्तिमाल करने की अनुमती नहीं दी जाएगी। कारेकारणी की इस बैठक में पहुँचे नेताओं ने उद्धव ठाकरे में अपनी आस्था दिखाई साथी बागी विधायकों को लेकर आगे का फैसला उद्धव ठाकरे पर छोड़ दिया। इस दोरान उद्धव ठाकरे ने पार्टी के बागी विधायकों को लेकर कहा कि वे एक ऐसे बंपर बैठे हैं जो सुलग रहा है। असत की सियासत को बचाने की जद्धो जिहद और इस पर पनपे हालात अब उग्र होते दिखाई दे रहे हैं। महाराष्ट में कुछ जगहों पर शिवसेनकों को उग्र होते देखा गया है। पूड़े में धारा 144 लगाई गई है। उधर शिद्धेगुट में शामिल हुए विधायक तानाजी सावंद के आफिस में भी तोड़ फोड की गई है। पूड़े के शिवसेना प्रमुक का कहना है कि तोड़ फोड उनहीं के कारेकरताओं की ओर से की गई है। चेतावनी भरे लहजे में उन्होंने कहा कि बागी विधायकों और गद्धारों को इसी तरह की कारवाई का सामना करना पड़ेगा। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए बने रही है। वन इंडिया हिंदी के साथ। महराष्ट में जारी सियासी महा संग्राम लगातार गहराता जा रहा है। की चिंता जरूर बढ़ गई। बैठत में नहीं आने वाले एकनाथ सिंदे समेत 16 बागी विधायकों को अयोग घोशित करने का नोटिस जारी कर दिया गया। जारी नोटिस में बागी विधायकों से 27 जून की शाम 5 बजे तक अनुपस्तित राने पर लिखित जवाब देने को कहा गया है। एक दिल पहले सुक्रवार को ही सिपसेना ने 16 बागी विधायकों की सदस्ता रद करने की अरजी डिप्टी स्पीकर को दी थी। नोटिस में इस बागी विधायक जवाब नहीं देते हैं तो ये मान लिया जाएगा कि उनके पास जवाब देने के लिए कुछ नहीं है। इसके बाद कानून के तहट कारवाई की जाएगी। शिबसेना की राष्ट्य कारकारणी की बैठक के बाद संजयर राउत ने मीडिया को जानकारी गी। उन्होंने बताया कि पार्टी ने तै किया है कि जिसने भी गदारी की है उसे माफ नहीं किया जाएगा। बादी विधायकों की खिलाब कठोर कारवाई की जाएगी। अगर कोई बैक्ती या पार्टी राजनीतिक फाइदे के लिए बाल ठाकने के नाम का इस्तमाल करता है तो उसके खिलाब भी कारवाई होगी। इस लोगों ने खायों कितनी भी बड़ अबड़ा हो नेता हो मंत्री हो जुस ने शिवसरा के साथ गदारी या बेहमानी की है उनके उपर कठोर कठोर कारवाई करने के सरवादिकार हमने एक रिजुलोशन के नादे उद्दो ठाकरे साब को दिये है और जल्दे उसके उप खाकरे का नाम अगर कोई अपने राजी ने इतिक स्वार तिक लिए यूज़ करता है तो हमें मंदूर नहीं उसका उपर लिगल एक्षिन लिया जाए अगर जो छोड़ कर गए है वो लोग शिवसना का नाम से धिक्मत मांगे और अगर होट मांगते है तो आपने खूद के ब आपके नाम पर मांगे शिवसना के बाफ हमारे बाफ उद्दल ठकी के नाम पर मत मांगने का आपको अधिकार नहीं आप अपने बाफ के नाम से होट मांग सकते हैं एक तरब सोलाबादी विधायकों को नोटिस जारी किया गया है दूसरी तरब गुहाटी के रेडिसन ब्लू होटल में बैठक के बाद एकनाज सिंदे ने 38 विधायकों की सुचीज जारी की इसके पहले एकनाज सिंदे ने सिपसेना के 34 विधायकों की सुचीज जारी की थी आंख़ों के हिसाब से समझे तो महाराष्ट की उद्धो ठाकरे सरकार को अल्गमत में लाने के लिए एकनाथ सिंदे को 37 विधायकों की जरूरत है इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही वन इंडिया हिंदी के साथ महाराष्ट में शिव सेना वर्सल शिव सेना के बीच सियासी घमासान जारी है इसमें एक और है उद्धव ठाकरे वाली शिव सेना तो दूसरी और है एकनाथ शिंदे वाली शिव सेना दोनों के बीच तलवारें खिची नजरा रही है महाराष्ट में जो जुबानी जंग अब तक मीडिया के कैमरों के सामने जारी था उसका टैंपरेचर अब और बढ़ गया है ठाडे में तो धारा 144 तक लगानी पड़ गई है एक और शिव सेना वर्कर्स के एक धड़े में नाराजगी दिख रही है तो इस बीच शिव सेना के दूसरे धड़े मसलन एक नाथ शिंदे वाली शिव सेना में शिंदे समर्थक 38 विधायकों के परिवारों की सुरक्षा हटा ली गई है इस बात से एक नाथ शिंदे इस कदर खफा हुए है कि उन्होंने इसे लेकर CM उधव समेथ प्रदेश के ग्रह मंतरी और DJP को एक चिठे लिख डाली है जिसमें उन्होंने सरकार पर ये आरोप मढ़ दिया है कि 38 विधायकों के परिवारों की सुरक्षा का हटाया जाना दर असल दुर्भावना से लिया गया फैसला है उन्होंने सीधे सीधे चेतावनी भरे लहजे में ये तक कह डाला कि अगर विधायकों के परिवार जनों को कोई चोट पहुचती है तो उसके लिए कोई और नहीं बलकि सीधे मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे संजेराउत आदित्य ठाकरे और शरद पवार ही जिम्मिदार होंगे मराठी में पाँच पन्नों में लिखी गई इस चिठी का मजमून कुछ यूँ है हम वर्तमान विधायक हैं तथा पी हमारे आवास पर और साथ हमारे परिवार के सदस्यों को प्रोटोकॉल के अनुसार प्रदान की गई सुरक्षा को प्रतिशोध के रूप में अवैध रूप से वापिस ले लिया गया है यह उल्लेक करने की आवशक्ता नहीं है यह भयावा है कदम हमारे संकल्प को तोड़ने का एक और प्रयास है और NCP और कॉंग्रेस के गुंडो वाली MVA सरकार की मांगो को पूरा करने के लिए हमारे हाथ जबरन मरोणने की कोशिश है शिंदे के इन आरोपों पर महराष्ट के ग्रह मंतरी दिलीप वलसे पाटिल ने ट्वीटर के जरिये जवाब दिया है उन्होंने शिंदे के आरोपों को सरा सर गलत बताया है अपने ट्वीट में ग्रह मंतरी दिलीप वलसे ने लिखा है ना तो मुख्य मंतरी और ना ही ग्रह विभाग ने राजी में किसी विधाय की सुरक्षा हटाने के आदेश दिये हैं इस संबंद में लगाय गए आरोप पूरी तरह से गलत और भ्रामक हैं आपको बता दें कि एकनाथ शिंदे के ग्रह जिले ठाने में पुलिस ने निशे धाग्या लगा दी है ऐसे में इस शेत्र में किसी भी प्रकार से हिंसा में प्रयोग किये जा सकने लायक अस्तर शस्तर आदी लाए या ले जाए नहीं जा सकेंगे साथ ही किसी भी तरह के भढ़काऊ पोस्टर लगाने पर भी प्रतिबंध लगाया गया है पुलिस की ओर से इस तरह के कदम एहतियाती तोर पर उठाए गए हैं इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रही है One India हिंदी के साथ महराश्ट के महा संग्राम में हरुष सियासी किरदार पर जुवानी हमले हो रहे हैं जिसने सिबसेना या उसके नेताओं को चुनावती देने की कोशिश की एकनाथ सिंदे के बागी तेवर के चलते सिबसेना के लिए लगातार मुश्किले खड़ी हो रही है सिंदे कुट अपने 38 पिधायकों के साथ असम के एक होटल में टटा हुआ है दूसरी तरब सिबसेना सांसत संजे राउत ने एक बार फिर से कई मुद्दों पर बेवाक राय रखी मेडिया से बात करते हुए संजे राउत ने कहा कि सिबसेना राज और देश में बहुत बड़ी पाटी है इस पाटी को बनाने में बाला सहाब ठाकरे, उद्धर ठाकरे और सभी कारकरताओंने खून पसीना बहाया है सिबसेना पर कोई भी आसानी से टाका नहीं डाल सकता केवल पैसे के दम पर कोई पाटी नहीं खरीच सकता है संजे राउत ने बागी विधायकों को बकरी बताते हुए मुंबई आने की चुनोती भी इसके साथ ही बीजेपी के दिगज नेता दिवेंद्र फटनवीस पर भी बड़ा हमला कर दिया इस पार्टी बहुत बड़ी है राज्य में और देश में इस पार्टी को बनाने में हमने खुन पसीना बहाया है बाला साथ ठाकरी जी हो उद्दव ठाकरी जी हो सबी कारे करता हो तो ये पार्टी इतनी असानी से कोई हैजाक नहीं कर सकता सोज भी नहीं सकता ये पार्टी हमारे खुन से बनी हुई पार्टी है शेकुडों लोगों ने बलिदान दिया इस पार्टी के लिए शिब पैसा है किसे के पास और पैसे की बल पर कोई पार्टी खरिद नहीं सकता बहकरी जैसे बेबेबेबे कर रहे है, छोड़ दीजे सामने उनके मौजूदगी में वहां से दस हमेले ने आम से बात कि है उनके मौजूदगी में और क्या बोल रहा है कौन किसके साथ है आईए आप महराश्टा ने फ्लोर आप दा हाउस पर इसमें कितना दम है वो पता चलेगा और मैं बहुत ही जिम्मेदारी से और आते हैं वो इमें बोलूँगा और हमारे पास क्या है कौन सी ताकत है मुझे मालूम है और जो बगावत पे उतराए है वो अपने विधाय की बचाए आप महाराश्टा से बाहर है भाई आप महाराश्टा में आकर बात कर लिए किसी की सुरक्षा नहीं निकाली है इस जिम् लोग क्या करें अगर लोग भड़क गए तो आग लग जाएगी मैं आपको बता ना चाहता हूं लेकिन सबको बोला है सयम रखो मुझे विश्वास है जब विधायक मुंबई में आ जाएंगे तो हमारे पाले में आ जाए मैं देवेंद्र जी को देवेंद्र जी को एक सला दूंगा वो भी राजनीते में बहुत सालों से माहिच खिला रही है आप फिर जमेले में मत पड़िए फिर एक बार जो सुबह का हो गया था ना वो श्याम का हो जाएगा इस जमेले में मत पड़िए आप आपकी जो भी बची कुची प्रतिष्टा है वो संबाल कर रखिए चुनार में देखेंगे इस जमेले में आप मत पड़िए आप फ़च जाओगे नमस्कार मैं हो कुल दिवेदी और आप देख रहे हैं बन इंडिया हिंदी शियुसेना में वर्चस्णु की लडाई कें चलते धाई साल में ही महाविकास अगारी सरकार पर संकट के बाद लिछाए हुए है महराश की राजनीति में हर रोज परिवर्तन हो रहा है पहली बार महाराष्ट की गद्धी में बैठा सियुसेनिक राजनीती में बगावत और राजनीतिक दौवपेच का शिकार हो गया है। सियुसेना में खीशतान जारी है, उद्धो की कुर्सी के साथ साथ उनकी पार्टी सियुसेना की कमान भी उनके हाथ से जाती हुई दिखाई दे रही है। विधान सभा में सियुसेना का संख्या बल लगातार घट रहा है। हालां कि इस बात के संकेत अम मिलने लगे हैं कि जल्दी महराष्ट में ये मामला निपटने वाला नहीं है। महराष्ट की लडाई लंबी चलने वाली है। इसके पीछे एक बड़ा कारण है। बागी मंत्री एक नाथ सिंदे दिन बदिन ताकतवर हो रहे हैं। क्योंकि सिंदे सेना के पहले 33 विधायक थे जो गुरुवार को बढ़कर 38 हो गए। 9 विधायक निर्दली हैं, 2 विधायक प्रहार जन्सक्ति पार्टी के हैं। महराष्ट में सब्ता और सियुसेना के कबजे की लडाई स्पीकर तक पहुँच गई है। अब सभी की निगाह स्पीकर के कदम पर होगी। क्योंकि गुरुवार को स्पीकर ने महादिवक्ता के साथ बैट कर बात्चित की है। ऐसे में फ्लोर्टेस्ट की संभावना भी बढ़ गई है। अब सवाल है कि अगर फ्लोर्टेस्ट हुआ तो क्या होगा। अब आपको बताते हैं ये फ्लोर्टेस्ट होता क्या है। पताते हैं फ्लोर्टेस्ट लेता कौन है? कानून के मुताबिक अगर विधानसभा सत्र चल रहा है तो विधानसभा अध्यक्ष फ्लोर्टेस्ट के लिए बुला सकते हैं। अनीतिक दल को अपना बहुमत साबित करने के लिए 144 विधायकों का समर्थन चाहिए होता है। एक नाथ सिंदे की बगावत के बाद पैदा हुआ है। एक नाथ सिंदे के बागी होने के बाद कहा जा रहा है कि उद्धो सरकार अल्प मत में चल रही है। क्योंकि सिंदे का दावा है कि सिंदे के 38 विधायक उनके साथ है। इसके अलावा नौ निर्दली दो प्रहार जनसक्ती पार्टी के विधायकों का समर्थन सिंदे को मिला हुआ है। इसके साथ ही अगर बीजेपी साथ हाई तो बीजेपी के एक 66 विधायकों के साथ सबसे बड़ी पार्टी सिंदे के साथ होगी। ऐसे में आसानी से बहुमत साबित किया जा सकता है क्योंकि 38 सिंदे और 106 बीजेपी कुल मिलाकर 144 यानि बीजेपी और सिंदे की लोट्री लग सकती है। अगर सरकार के साथ बिधायकों की बात करें तो 114 बिधायक ऐसे हैं जो सरकार के साथ हैं जिनमें नसीपी के तिरपन, सियुसेना के बचे हुए 17 और कॉंग्रेस के 44 बिधायक शामिल हैं तो वहीं सरकार के खिलाफ या आंकड़ा ज़्यादा बड़ा हैं जहां 164 कुल अपना अलागी रुख हैं संजय राउत का दावा है कि विधान सभा में सियुसेना का संख्याबल घटा जरूर है लेकिन शक्ति परिक्षण में बागी विधायकों का समर्थन MVA के साथ होगा राउत ने कहा है कि संख्या किसी भी वक्त बदल सकती हैं उन्होंने दावा किय या है कि मुंबई लोटने के बाद सभी विधायक जो बागी हैं वो पार्टी के प्रति वफदारी की असली परिच्छा देंगे राउत ने पत्रकारों से बादचीत में स्वैकार कर लिया है कि बगावत के कारण विधान सभा में पार्टी का संख्याबल कम हुआ है उन्हो वफदारी की परिच्छा भी होगी यानि सबके अपने दावे हैं और सबकी अपनी आख्रेबाजी है इस सबके बीच जो पीछे चूट रहा है वो है महराश्ट महराश्ट का विकास मराथी मानुस जिसका विकास और उत्थान का दावा इन नेताओं ने किया था जो अब सत पर कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं फिलाल इस खबर में इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ नमस्कार महराश्ट में चल रहा सियासी शेहमात का खेल अपने आखरी पड़ाओ पर पहुँच गया है शिंदे को नए नाम के साथ पार्टी बनाने की बात कर रहा है तो शिवसेना नेता संजय राउत अपताकत दिखाने पर उतारू है दोनों तरफ मामला टेंशन वाला है बेहिसाब बैठके जल रही है बैठकों के बाद बयान भी सामने आ रही है नई नई रड़नीतियां बनाई जा रही है लेकिन इस बीच सवाल है कि जो कई दवा उट रहा है कि दो तिहाई शियुसेनिक विदायक बागी हो गए और उदो ठाकरे को भनक तक नहीं लगी इस सवाल को अब शियुसेना के संगी साथी भी उठाने लगी है दरसल आज तक की एक रिपोर्ट के मुताबिक एनसीपी नेताओं ने शियुसेना की टॉप लीडर्शिप पर ही सवाल खड़े कर दिये हैं एनसीपी के नेताओं का कहना था कि शियुसेना के अंदर इतनी बड़ी बगावत हो गई और उनके नेताओं को इसकी भनक तक नहीं लगी यह सब हैरान कर देने वाला घटना करम है NCP की बैठक में प्रमुखरूप से सवाल उठाते हुए कहा गया कि इतने बड़े स्तर पर बगावत हो गई और पार्टी नेतरत तो इस सब से बेखबर कैसे रह गया जो नेता सीम हाउस की बैठक में शामिल हुए थे वो अगले ही रोज बागी होकर महरास्टर से बाहर कैसे चले गए इसके साथ ही सवाल किया गया कि जमीनी स्तर पर कांद करने वाले कारेकरताओं के बीच आखिर क्या चल रहा है कोई प्रतिक्रिया क्यों नहीं आ रही है वहीं उद्धव ठाकरे ने इसका जवाब देते हुए कहा कि एकनाज शिंदेई बीजेपी के साथ जाने की बात कर रही थे जिसको मैंने मना किया था इसके अलावा उन्होंने कहा कि कुछ बागी विठायक उनके संपर्क में है वो उनसे SMS के जरिये बात कर रही है उम्मीद है कि वे मुंबई आएंगे तो फिर से संपर्क करेंगे और उनका साथ देंगे इसके अलावा उद्धव ठाकरे ने जवाब देते हुए कहा कि पार्टी कैडर को किसी भी प्रतिक्रिया के लिए मना किया गया था लेकिन आने वाले समय में पार्टी कारेकरता चुप नहीं बैठेंगे फिलाल के लिए इस खबर में इतना ही अब डेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ महराष्ट में मचे सियासी घमासान के बीच केंद्रियों मंत्री और भारती रिपब्लिकन पार्टी के अध्याक्ष रामदास अठावले ने पूर्व सियम देवेंद्र फन्नविस से मुलाकात की मुलाकात के बाद उन्होंने कहा कि शिवसेना में फैली अंद्रूनी कला से हमारा कोई लेना देना नहीं है उद्धर ठागरे और एकना शिंदे अपने बीच के विवात को खुद सुल जा लेंगे इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है इसके साथ ही उन्होंने कहा कि बागी विधायकों को सुरक्षा देनी चाहिए और उनके घरों और दफ्तरों पर तोड़ फोर नहीं होनी चाहिए सोचाथ नहीं है और अगे यहां देखते है लेकिन एक जो माननी चरत पवार जी माननी अजित पवार जी माननी उद्व ठाकले जी जी जो बोल रही है करने का कोई अधिकार को बिल्कुल नहीं है और आइसा अगर होता है तो यह अन्याकारक भुमिका होगी महाराश्रा में इसी तरह का इल्लीगल काम नहीं चलना चाहिए और टू धर्ट मेज़ोर डी से एकना सिंदे के साथ यह में चले गए है तो उनको मतलब सिव चना के माननेता मिलनी चाहिए और इसी तरह की दादागेरी करना अच्री बात नहीं है जो तोड़पाट हो रही है इसको रूपने के आवशकता है लेकिन पूलिस के सामने इसी तरह के तोड़पाट हो रही है इसी दादागेरी बिलकुल नहीं चलेगी और दादागेरी अगर करने कुशित होगी तो दादागेरी को दादागेरी से उत्तर दिया जा सकता है इन सब के बीज सीयम उद्धव ठाकरे ने शुषेना राश्ट्री कारेकारणी समीती के बैठक बुलाई और आगे किरनीती पर चर्चा हुई बैठक में कई प्रस्ताओं पर मुहल लगी और मीडिया से बादचीत में संजे राउत ने कहा कि शुषेना के आगे फैसले खुद उद्धव ठाकरे लेंगे इसके साथी उन्होंने एकना शिंदे पर तंज कसा और कहा कि अगर बोट मांगना है या फिर पार्टी बनानी है तो अपने पिता के नाम पर करें बाला साहब का नाम लेने की जरूरत नहीं है बैराल महराष्ट की सियासत में लगातार नया मोड आता जा रहा है बागी विधायकों और सियम उद्धो के बीच जंग लगातार बढ़ती जा रही है कई विधायक सियम उद्धो ठाकरे का खेमा छोड़ सिंदे गुट में शामिल हो गये हैं बाजोद इसके संजराउद सरकार पर कोई खत्रा नहीं होने की बात कह रहे हैं इस ख़वर में फिलाल इतनाई अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ महराष्ट में सियासी संकट जारी है शनिवार को शिप्षेना की कारकारनी की बैठक हुई जारी किया गया इन सब के बिच महराष्ट के सियासी महासंगराम पर AI MIM चीप असदुदीन ओवैसी ने भी बयान दिया है उन्होंने समचार एजनसी AI से बात की और कहा कि महाविकास अगाड़ी को इस मामले पर विचार करने दे हम सामने आ रहे ड्रामा पर नजर रख रहे हैं यह बंद्रों का डांस लग रहा है एक साखा से दूसरी साखा में खूदने वाले बंद्रों की तरह काम कर रहे हैं यह महासुनिय महराष्ट संकट पर असदुदीन वैसी ने क्या कुछ कहा मुझे इस बारे में कुछ बोलना नहीं है वो महाविकास अगाड़ी जाने वो तैक करें वो उनका अंदोरुनी मामला है वो उस पर देखें वो फैसला करें हमको क्या करना है उसे उसकी सियासत में आप यहां बिल्कुल हैं हम बहुत बड़े हमारा रोल है और रहेगा मगर इस मसले में वो वो खुद देख लें क्या होगा नहीं मालम वो तैक करेंगे संजे राउत का जैसे बयाना है कि सिसनी के रोट पे आएंगे इस इसको लेकर कहते हैं हरे रोट पे रहें गे तो आना चायिये उनको यही नहीं आना चाहिए हम अखन कर रहें भवो फेसरी और ने-नी वो फशले करेंगे मैं को否्त हूं मुझे मैं इस ले करें रहा रहा हूं मुझे मैं से तालूक रहूं है आए though महाविकास अगाडी जाने हम क्या करेंगे उसमें हमको क्या करता है उसमें मैं जा कि उसमें खामखा अपना हाथम आप राजनितिक के साथ भी है अरे यह हैं वह चोटे पुलिटीशन हैं बड़े नहीं एतने हम ले समय कि हृएं हम देख रहें नजर Rख रहें हम देख हैं वहां पर जो बंदरों का नाच हो रहा है एक जाड़ से दूसरे जाड़ of कूज रहा है कोई इस पीड़ से इस पेड़ पे आ रहा है देख रहे हैं तमाशा इखलाक का जलता वड़ गर देख महराश्ट में जारी सियासी महा संगराम के बीद सनीवार को भी जबरदस्ट उतार चाहो दिखा शिपसेना ने कहा है कि वो बागियों के सामने जुकने वाली नहीं है दूसरी तरब शिपसेना के बागी बिदायकों के साथ असम में जम्मे एकनाथ सिंदे ने 38 बिदायकों का समर्थन पत्र जारी कर दिया शिंदे की तरब से जारी पत्र में 38 विदायकों के हस्ताथ छर भी हैं दरसल महराश्ट में सियासी सह मात के जारी खेल के बीच हिंसा की खबरे भियानी शुरू हो गई है पूने में सिबसेना विदायक ताना जी सावंत के आपिस में पार्टी के कारकरता उन्हें शनिवार को जम कर तोड़ फोड की इसके अलावा उनके दुकानों में भी तोड़ फोड की गई इस दोरान सिबसेनिक सावंत के खिलब नारेवाजी भी करते दिखे उन्होंने ताना जी सावंत के आपिस और दुकानों की दिवारों पर गदढन लिख दिया ताना जी सावंत भी एकनात सिंदे के साथ गुहाटी में है एक दिल पहले सुक्रवार को भी शिबसेना के कुरला से बागी विधायक मंगेस कुडालकर के ओफिस में तोलपोड की गई थी इस हमले कारोप शिबसेना के कारकरताओं पर लगा था कुडालकर मुंबई ये कुरला से शिबसेना के विधायक है वो सुक्रवार को गुहाटी गए थे और एकनाथ सिंदे के गुट में शामिल हो गए थे इसके पहले सिमसेनको ने महराष्ट के नासिक में बागी नेता एकनाथ सिंदे के पोश्टर पर भी कालिक पोती थी पोश्टर पर अंडे भी फेके गए और सिंदे के बिरोद में जोरदार नारेवाजी भी की गई थी इन सब के बिच सनिवार को पूले में सिब सेना के बिदायक ताना जी सावंत के आफिस में पार्टी के कारकरताओं ने जम कर तोड़ फोड़ की अफिर ऑरा क्वार्टी कि अथ्जार्स करिचू अपिरो प्राटी कर दोड़ के बिचितागे एन्धाओं गिरोछ œ коं के अ करुनी है यहले जिए ऑ instructors और सावंत भी ।ूबर डहले सत है खोड़ के ख तोड़ कि एज हुने में आपोवो एन्धार्स नह थेखिज़ महाराष्ट में महा अगारी सरकार स्यूसेना की फूट से जूज रही है पूरे मामले में लगतार वार पलटवार का खेल चल रहा राजी की सियासत दिन बदिन गरमाती दिख रही इस बीच मौका पाकर निर्दली इसांसद नौनीत राणा ने उद्धो सरकार और संज राउद पर निशाना साधा है नौनीत राणा ने वीडियो जारी करते हुए ग्रह मंत्री अमिश्टास से महाराष्ट में राष्ट पती सासन लगाने की मांगी है सोशल मीडिया पर नौनीत राणा ने एक वीडियो शेर किया है जिसमें वो कहती है ये गुंड़ागर्दी बंद की जाए महाराष्टे में उद्धो ठाकरे गुंड़ागर्दी पावर का गलत इस्तमाल समिधान को खत्म करने वाला नियम राज्य मिल्ले कराए है उन्होंने कहा कि मेरी विंती है कि इनके परिवारों को सुरक्षा दी जाए साथ ही महाराष्ट में रष्टपती शासन लागों किया जाए उन्होंने कहा कि आप बताईए कि ये विधायक आखिर क्यों इनसे अलग होए है उन्होंने ग्रह्मंती अमिशा से हाद जोड़कर विंती की है कि बाला साहब की विचारधारा पर चलने वाले उन विधायकों के परिवारों को सुरक्षा दी जाए मैं अमिज शाजी से विनंती करूंगी चितने भी विदायक जो बाड़ा साहब के विचारधारों पे लेकर हिंदुत वादी विचारधारों को लेकर उद्दव ठाकरे को छोड़कर अपनी विचारधारों से जुड़कर वो अलग अपनी निरने ले रहे हैं उनके परिवार क को सिक्योर करना यह हम सब की जवाबदारिया और मैं अमिश्या जी से विनंति करूंगी कि उनके परिवार को सिक्योरटी दी जाए उनको सिक्योर किया जाए और हमारे महाराष्ट्र से उद्धव ठाकरे की गुंडे शाई यह बंद की जाए क्योंकि बार बार यह धाई नंति करूंगी जड़ से जड़ यह परिवारों को सिक्योर किया जाए और राष्ट्रपती शाषन यह महाराष्ट्र में लगाये जाए इतनी में आपसे जरूर भी नंति करूंगी दरसल बागी विधायकों को लेकर शुसेना कारेकरताओं में कुस्सा देखने को मिल रहा ह इसी के चलते पुणे में शुसेना के बागी विधायक ताना जी सावंद के दफ्तर में शुसेना कारेकरताओं ने तोड़ पोड़ की है इस दोरान कारेकरताओं ने उद्धो ठाकरे के समर्तन में नारेवा जीवी की इसी को लेकर अमरावती से निर्दली एसांसर नौनीत राणा ने उद्धो ठाकरे पर हमला बोलते हुए फीडियो शेर किया पतादे कि शुसेना के नेता संजे राउत ने पुने में बागी विधायक ताना जी सावंत के दफ्तर में हुई तोड़ पोड़ को सही करार देते हुए कहा था कि ये केवल एक्शन का रियक्शन है उन्होंने कहा कि शुसेना की भासा में सभी विधायकों को जवाब दिया जाएगा और इसी वज़े से ये रियक्शन अबराज्य में हर जगे दिखेगा इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे ये वन इंडिया हिंदी के साथ महारास्ट में शिव सिना दो फाड होने की कगार पर है उद्धव ठाकरे ने पहले मनाने की कोशिश की फिर पद छोड़ा फिर छोड़ा सरकारी आवास और तो और शिंदे का पार्टी में पद और कद बढ़ाने की भी पेशकश की लेकिन मजाल क्या कि एकनात शिंदे टस से मस हुए हों वे लगातार अपने रुख पर कायम बने हुए हैं उन्होंने जता दिया है कि मान मनवल के लिए अब बहुत देर हो चुकी है लिहाजा पार्टी का विभाजन तह है इस बात से शिवसेना में खुद उधव और उनके वफादार सहयोगी आहत है पार्टी में इस तरह के बिखराव को लेकर संजेराउत कई बार संकेतों की भाशा में बीजेपी को घेर चुके हैं उस पर आरोप मढ़ चुके हैं और ऐसा होने के लिए सियासी शड्यंतर तक बता चुके हैं ऐसे में इसे तंजपूर्ड ढंग से महरास्ट में ऑपरेशन लोटस भी कहा जा रहा है बीजेपी हाला की इसे लेकर शांत मुद्रा में बनी हुई है इसे शिवसेरा का आंतरिक मसला बता कर वो लगभग मौन बनी हुई है वो और बात है कि महरास्ट के राजनितिक संकट को लेकर विरोधी दल बीजेपी पर प्रहार कर रहे हैं इस बीच कनहिया कुमार ने भी बीजेपी को निशाने पर लिया है इसे लेकर उन्होंने एक ट्वीट करते हुए बीजेपी पर तंज कसा है अपने ट्वीट में कनहिया कुमार लिखते हैं कि इसे ओपरेशन लोटस नहीं बलकि ओपरेशन लूटस कहा जाना चाहिए कनहिया कुमार की ओर से ऐसा बयान तब सामने आया है जब महाराष्ट में पनपास सियासी संकट और गहरा गया है शिवसेना तूट के कगार पर है एकनात शिंदे अपने गुट को लेकर नामों पर विचार मिमर्श कर रहे हैं तो इस बीच महाराष्ट के कुछ जिलों में तनाव बढ़ता दिखाई दे रहा है शिंदे के ग्रहजिले ठाणे में धारा 144 लगानी पड़ी है ताकि किसी तरह की अराजकता की संभावना को कम किया जा सके ठाणे में पुलिस ने निशेधाग्या लगा दी है ऐसे में इस शेतर में किसी भी प्रकार से हिंसावे प्रयोग किये जा सकने लायक अस्तर शस्तर आदी लाने या ले जाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है साथ ही किसी भी तरह के भड़काऊ पोस्टर लगाने पर भी प्रतिबंध लगाया गया है पुलिस की ओर से इस तरह के कदम एहतियाती तौर पर उठाए गए हैं इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रही है One India हिंदी के साथ महरास्ट में सियासी टकराओ जारी है शुसेना वर्सेज शुसेना के इस पूरे सियासी घटना करम के बीच रोजाना नई नई रणनीत देखने को मिल रही है दो पालों में बटे शुसेना फिलहाल अपना अस्तित्व तलाश रही है लेकिन इस बीच बॉलिवुट की चर्चित अभीने थे कंगना रनौत और उध्व ठाकरे के बीच चली रार फिर से चर्चा में है दरसल कंगना रनौत का एक पुराना वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वारल हो रहा है इस वीडियो में कंगना रनौत कह रही है कि उध्व ठाकरे का घमंड टूट चाएका कंगना रनौत का यह वीडियो साल 2020 का है जब अभिनेत्री का ओफिस पर बियंसी ने कारवाई की थी और बुल्डोजर चला दिया था उन दिनों अभिनेत्री ने उध्व ठाकरे को निशाना बनाते हुए कहा था कि उध्व ठाकरे तुम्हें क्या लगता है कि तुमने मुझसे बदला लिया है आज मेरा घर टूटा है कल तुम्हारा घमन टूटेगा इसके अलावा कगना रनाओत का एक और वीडियो बारल हो रहा है जिसमें मैं कहती है कि जब भी कोई व्यक्ती औरत का अपमान करता है उसका पतल जरूर होता है उध्व ठाकरे है याद रखना हमेशा एक जैसा नहीं रहता है आपको बता दें कि बीमसी ने साल 2020 में कंगना रनाओत के मुंबई स्थिल ऑफिस में जमकर तोड़ फोर की थी इसके बाद अभी नेत्री ने बीमसी के खिलाफ बॉंबे हाई कोड का दर्वाजा खट-खटाया था और मुआबजे की मांग की थी इस मामले में कोड का फैसला भी कंगना के हक में आया था कोड का कहना था कि बीमसी ने खराब नियत से यह कतम उठाय था और कंगना का दफ्तर गलत इरादे से तबह किया क्या कोड ने कहा कि यह नागरिकों के अधिकार के भी विरुद्ध था अदालत के फैसले के बाद कंगना रनावत ने ट्वीट किया था जब कोई व्यक्ती सरकार के खिलाफ खड़ा होता है और जीतता है तो यह व्यक्ती की जीत नहीं बलकी लोगतर्द की जीत नहीं है यह पूरा मुद्धा उस वक्त काफी चर्चा में रहा था जो एक बार फिर वायनल को रहा है फिलाल के लिए इस ख़बर में इतता ही अब डेट्स के लिए बने रहे है वर इंडिया हिंदी के साथ जम्बू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंतरी और पीडीपी प्रमुख महभूबा मुफ्ती ने आज केंदर की मोधी सरकार पर जमकर निशाना साथा उन्होंने कहा कि इस देश को जवाहरलाल नहरू, इंदरा गांधी, राजीब गांधी जैसे नेताओं के खून पसीने से बनाया गया था इसका अधार लोक्तंडर और धर्म निर्पेक्ष्टा था भाजपा इसके विपरीच चल रही है मैंने अपने जीवन में इससे भ्रष्ट सरकार नहीं देखी है महभूबा मुफ्ती ने आगे कहा कि मैं युवाओं के अभिवावकों से अनरोध करती हूँ कि युवाओं को बंदुक उठाने से रोखें वो आपको मार कर धन प्राप्त करते हैं मैं उनसे बंदुक उठाना बंद करने का रोध करती हूँ मैं मॉल्वी सन रोध करती हूँ कि पंडितों को हमारे संसाधन गोशित करें उन पर कई हमले हुए नहीं होने चाहिए थे चाहिए लागंदी गूले लिडाओ को जो इसका हृँ अजग मैंदा करते के लिए्या अजगाद आपको इसकाना बास्तना मेंन उप्रते हूँ इसके साथ ही महबुबा मुफ्ती ने शोपिया में हुए सूमो धमाके का भी जिक्र किया उन्होंने कहा कि सूमो में हुए धमाके में चालक शौकत एहमर शेह को गिरफतार कर लिया किया और उसे हिरासत में ले लिया क्या दस दिनों के बाद वे कहते हैं कि वह को पुवाड़ा में एक मठुभेड में मारा गया था लेकिन वह हिरासत से वहां तक आखिर कैसे पहुचा तो फिलाल के लिए इस खबर में इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहिए One India हिंदी के साथ मुंबई में सोशल एक्टिवेस्ट तीस्ता सीतलवार के आवास पर गुजरात ATS की टीम ने अचानक दबिश दी उन्हें गिरफतार किया गया और वहां से उन्हें सिधे सांता क्रूस थाने लिजाया गया जहां उनके अलावा दो पूर्व IPS अधिकारियों के खिलाफ FIR दर्श की गई है उन पर ये कारवाई एहमदबाद सिटी की अपराद शाखा के इंस्पेक्टर दर्शन सिंग बरार की शिकायत पर की गई है तीस्ता सितलवाड और पूर्व IPS आर्वी श्रीकुमार और संजीव भट के खिलाफ ये कारवाई गुजरात दंगा मामले में जोटी जानकारी देने के आरोप में की गई है दर्श FIR के मुताबिक इस मामले में आरोपियों ने जाक्या जाफरी के जरीए कोर्ट में कई आचिकाय दी थी जबकि SIT समेट अन्य आयों को गलत जानकारिया दी थी आज तक की एक रिपोर्ट के मुताबिक गिरफतार किये गए पूर्व IPS अधिकारी आर्बी श्रीकुमार को लेकर जोजानकारिया सामने आई हैं उसके मुताबिक गुजरात दंगा मामले में सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इस मामले में सीम की बैठक में शामिल होने के दावेदारों के बयान राजनीतिक तोर से संसरी पैदा करने वाले थे आपको बता दें कि इस संबंध में पूर्व IPS आर्मी श्रीकुमार के अलावा हेरेन पांडिया और संजीव भट ने SIT के सामने जो बयान दर्ज करवाए थे वे जूठे और निराधार साबित हुए थे बाद में जब इसकी जाच परख की गई तो मालूम पड़ा कि लॉए और की समिक्षा के लिए जो बैठक बुलाई गई थी उस बैठक में वे शामिल ही नहीं हुए थे वही 24 जून को गुजराद दंगा मामले में सुप्रीम कोर्ट ने SIT की रिपोर्ट के खिलाफ जाकिया जाफरी की ओर से दायर याचिका को रद्ध कर दिया था इसे रद्ध करते हुए कोर्ट ने टिपड़ी की थी कि इस मामले में तीस्ता सीतलवार को लेकर और च्छानबीन किये जाने की जरूरत है इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि तीस्ता इस पूरे मामले में इसी वजह से घुसी रही क्योंकि जाकिया जाफरी इस मामले में असल पीडित हैं कोर्ट ने अपने टिपड़ी में ये भी कहा था कि तीस्ता अपने हिसाब से इस मामले में मदद के बहाने इसे नियंतरित कर रही थी और अपने हित को साधने की भी कोशिश कर रही थी इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बदे रहिए One India हिंदी के साथ सुप्रीम कोट ने 2002 गुजरात दंगे के मामले में असाइटी की ओर से पीम नरेंद्र मोदी को दी गई क्लीन चीट बरकरार रखी है कोट ने असाइटी के काम की तारीफ करते हुए कहा कि राज्य प्रिशासन के कुछ हधिकारियों की लापरवाही का मतलब ये नहीं राज्य प्रिशासन की ये साजिश थी मैं सुप्रीम कोट के फैतले के बाद ग्रे मंत्री अमिश्या ने अनाई को दिये इंटर्विव में कहा कि पीम मोदी पिछले 18 सालों से भगवान शंकर की तरह विश्पान करते रहे लेकिन किसी से कभी भी कुछ नहीं कहा उन्होंने कहा कि मैंने प्रधान मंत्री मोदी को नजदीक से इस दर्द को जेलते हुए देखा है क्योंकि न्याईक क्रक्रिया चल रही थी तो सब कुछ सत्य होने के बावजूद भी हम कुछ नहीं बोले बहुत मजबूत मन का आदमी ही ये स्टेंड ले सकता है दिखे सबसे पहले क्लीन चीट नहीं है मैं इसके बारे में बात में बात करूंगा सुप्रिम कोट ने पूरे आरोपों को खारीज किया है और आरोप क्यूं घड़े गए इसके बारे में भी सुप्रिम कोट ने का है एक प्रकार से आप कह सकती हो कि सुप्रिम कौट ने आरोब पोलिटिकली मोटिवेटेड है ये भी सिद्ध कर दिया है सुप्रिम कौट के जजमेंट ने सिद्ध किया है जहां तक कैसा लगा का सवाल है 18-19 साल की लड़ाई देश का इतना बड़ा नेता एक सब्द बोले बगर सभी दुखों को बगवान संकर के विश्पान की तरह गलब में उतार कर सहन करकर लड़ता रहा और आज जब अन्त में सत्य सोने की तरह बारा है चमकता हुआ बारा है तो आनन्दी होगा मैंने बहुत नद्दीक से मोदी जी को इस दर्द को जिलते हुए दिखा है इस आरोपो को जिलते हुए दिखा है और सब कुछ सत्य होने के बावजूद भी क्यूंकि नयाएक प्रक्रिया चालू है हम कुछ नहीं बोलेंगे इस टेंड को कोई बहुत मजबूत मन का आदमी ही इस टेंड ले सकता है इसके साथ ही हमिश शाह ने कहा कि मोदी और बीजेपी के खलाब करीब दो दशक से दुश प्रचार चले रहा था उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोट ने सभी आरोपों को खारिज कर दिया आप कह सकते हैं कि सुप्रीम कोट के फैसले ने ये सिद्ध कर दिया कि सभी आरोप राजनितिक रूप से प्रेडित थे उन्नीस साल के बाद सुप्रीम कोट के खंड़पिट ने आज जो जज्जमेंट दिया है उस जज्जमेंट से मोदी जी पर लगे हुए सारे घलत आरोप को खारीच कर दिया गया और ये भी कहा गया है कि कुछ लोगों ने उस आरोपो को पोलिटिकली मोटिवेटेड तरीके से लगाया था विस्टेड इंट्रेस था कौन थे वो आपके हिसाब से ना मैं बताता हूँ बाद में और तीसरा इस से भारतिय जनता पार्टी की सरकार पर जो धब्बा लगा था वो भी धुला है और मोदी जी जैसे वैस्विक नेता पर जो घलत आरोप लगाये थे मैं मानता हूँ कि लोग तंत्रन के अंदर मोदी जी ने सम्विधान का सन्मान कैसे हो सकता है इसका एक आदर्स उदाहन सभी राजनिती में काम करने वालो लोगों के सामने करा है मोदी जी की भी पुत्ताच हुई थे किसी ने धर्णा प्रदसन नहीं करा था देश भर से कारे करता आकर मोदी जी के समर्थन में सॉलिराडिटी के लिए खड़े नहीं हुए थे हम कानून को कॉपरेट की थे आपको बता दें कि जस्टिस ए एम खान विलकर दिनेश महश्वरी और सीटी रवी कुमार की बेंच ने 452 पन्नों में फैसला सुना सुनमाई के दौरान कोर्ट ने कहा बिहार के राजदानी पतना में शनिवार को एक बार फिर से बिमान हाथ सटल गया पतना एरपोर्ट से उलान भरने के ठीक पहले गुहाटी जा रही स्पाइस जेट की फ्लाइट में तकनीकी खरावी आ गई जिसके बाद प्लेन को रनवे से बापस लोटा दिया गया दरसल पतना से गुहाटी जारी स्पाइस जेट की फ्लाइट SG-3724 में खरावी आ गई उलान भरने के ठीक पहले बिमान में खरावी के बाद प्लाइट को रनवे से हटा दिया गया सारे यातियों को उतारा गया और जांत शुरू की गई रिपोर्ट्स के मुताविक स्पाइस जेट का प्लेन पतना से गुहाटी के लिए टेक आफ करने वाला था टेक आफ के दोरान ही वार्निंग लाइट जलने लगी जिसके बाद टेक आफ को कैंसिल कर दिया गया इस फ्लाइट में करीब पचास यातरी सामिल थे गरसव स्पाइस जेट की फ्लाइट SG-3724 अमरित्सर से पतना आती है इसके बाद फ्लाइट को पतना से गुहाटी बेजा जाता है शनिवार कूरान भरने से ठीक पहले स्पाइस जेट की फ्लाइट में खरावी की सिकायत मिली थी बताते चले कि कुछ दिनों पहले भी पतना से नई दिल्ली जारी स्पाइस जेट की फ्लाइट के इंजन में बर्ड हिट हो गया था इस कारण इंजन में आग लग गई थी बात में पाइलेट ने सूज बूच के साथ प्लेन को पतना एरपोर्ट पर लेंड करा दिया था उस फ्लाइट में 185 पैसेंजर्स के अलावा क्रू मेंबर्स भी मौजूद थे इस ख़बर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ एंडिये की राष्टपती पत के उमिदबार्ट द्रौब्दी मुर्मू ने शुक्रवार को अपना नमांकन दाखिल कर दिया इस मौके पर पियम नरेंदर मोधी समित कई दिगजनेता मौजूद रहे एंडिये की राष्टपती पत के उमिदबार के लिए बीजे पी लगातार समर्थन जुटा रही है इसी बिच द्रौब्दी मुर्मू ने टीमसी प्रमुक और पश्चिम बंगाल की सीम ममता बनर्जी से समर्थन की अपील की पीटी आई की रिपोर्ट के मुताबिक द्रौब्दी मुर्मू ने पश्चिम बंगाल की सीम ममता बनर्जी से फोन पर बात चीत की इस दोरान उन्होंने ममता बनर्जी से समर्थन देने की अपील की रिबोर्ट के मुताबिक ममता बनर्जी ने NDA की राष्टपती पत की उमिद्वार द्रौपदी मुर्मू को शुबकाम नाए दी लेकिन राष्टपती चुनाओं में उनने समर्थन देने पर कुछ नहीं कहा NDA की उमिदवार द्रौपदी मुर्मू ने ममता बनर जी के अलाबा कॉंग्रेस सद्यक्ष सोनिया गांधी जारखंड के सियम हेमंत सोरेन और NCP चीप सरद पवार से भी बात की उन्होंने तमाम बड़े दलों से समर्थन मांगा है सभी ने द्रौपदी मुर्मू को राष्टपती चुनाओं के लिए सुबकाम नाये दी रिबोर्ट के मुताबिक नमांकन दाखिल करने से पहले तमाम नेताओं को फोन किया गया था दरसल विपक्ष ने यस्वंत सिना को राष्टपती पत का उमिदबार बनाया है 27 जुनको दिल्ली में राष्टपती पत के उमिदबार यस्वंत सिना अपना नमांकन दाखिल करेंगे रिपोर्ट के मुताबिक ममता बनर्जी ने द्रौपदी मुर्मू से कहा कि पाटी तै करेगी कि क्या करना है अगर सियासी समीकरन की बात करें तो ममता बनर्जी का द्रौपदी मुर्मू को समर्थन देना संभव नहीं है ऐसा इसलिए कि यस्वंत सिना राष्टपती पत के उमिदवार है विपक्षी देलों ने यस्वंत सिना को अपना उमिदवार बनाया है इसके पहले भी ममता बनर्जी ने राष्टपती चुनाओ को लेकर दिल्ली में कई नेताओं के साथ बैठक की थी उनकी कोशिश विपक्ष के उमिदवार के लिए समर्थन चुटाना था अगर राष्टपती पत के चुनाओ की बात करें तो 18 जुलाई को मतदान होगा यदि द्रौकदी मुर्मु को जीत मिलती है तो वो पहली आदिवासी और दूसरी महिला राष्टपती होंगी मौजूदा राष्टपती रामनात कोविंद का कारेकाल 24 जुलाई को समाप्थ हो रहा है इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहिए One India हिंदी के साथ राष्पती चुनाओ में एंडिये ने दौकदी मुर्मु को उमिदवार बनाया है बीजेपी की आदिवासी कार्ड ने विपक्षी दिलो को भी राष्पती चुनाओ में समर्थन के मुद्दे पर पस्तो पेश में डाल दिया है उडिसा से आने वाली आदिवासी नेता दौकदी मुर्मु ने विपक्षी खेमे में स्टेन लगा दिये बता दे आज बीजेपी चीफ मायवती ने मुर्मु को राष्पती चुनाओ में समर्थन देने का एलान किया है उन्होंने का है कि आदिवासी समाज बीजेपी के मुद्द का खास हिस्सा है इसलिए हमने दौकदी मुर्मु को समर्थन देने का एलान किया है पर्तमान समय में इसी कड़ी में राष्टपती चुनाव में अपना फैसला खुद लेने के लिए सर्तंत्र आजाद है जिसके तहती हमारी पार्टी ने आदिवासी समाज को अपनी मुवमेंट का खास हिस्सा मानते हुए द्रोपती मुर्मियों को राष्टपती पद के लिए अपना समर्थन देने का फैसला लिया है और हमने यती महत्रपुण फैसला बीजेपी वे इनके अंडिये के पक्षवे नहीं और ना ही इनके विपक्ष यूपिये के विरोध में कोई सोच कर लिया है बलकि अपनी पार्टी वे मुव्मेंट को विशेज ध्यान में रखकर ही एक आदिवाची समाज की योग्ये वे करमठ महला को देश का राष्टपती बनाने के लिए ये खास फैसला लिया है हलाके वे कितना फिरिली होकर वे बिना किसी दवाग के कारी कर पाएगी ये तो आगे चलकर समय ही बताएगा अंत में अब मैं अपने आदिवाची समाज की महला को देश का राष्टपती बनाने के लिए अपने पार्टे का बोट देने का एलान करते हुए अपने बात यहीं समाग करती हूँ बहुजों समाज पार्टी की प्रमुप मायवती ने द्रौपती मुरू के समर्थन का एलान कर दिया है लखनों में बस्ता प्रमुप मायवती ने एलान किया कि हमने राष्पती जुना में एंडिय की उमीदवार द्रौपती मुरू का समर्थन करने का फैसला किया है मायवती ने NDA candidate के समर्थन को लेकर उठाए जा सकने वाले सवालों का जवाब भी दिया उन्होंने का कि हमने ये फैसला ना तो बीजेपी या NDA के पक्ष में ना ही विपक्ष के विरोध में लिया है मायवती ने ये भी साफ किया कि हमने ये फैसला अपनी पार्टी और आंदोलन को ध्यान में रखते हुए लिया है गौर्टलबै की बसपा दलित मुव्मेंट में उपजी पार्टी है पार्टी का बेज वोट बैंक भी दलित है एंडिये केंडिडेट द्रौपती मुर्मू आदिवासी समुदाय से आती है ऐसे मैं बसपा भी इस पर सोपेश में फसीती की द्रौपती मुर्मू का समर्तन करे या विपक्षी दलो के उमीदवार पूर केंद्रे मंतरी यश्वन सिना का आपको बताने हैं द्रौपती मुर्में एंडिये की राश्पती पत की उमीदवार है वो इससे पहले जहरकंट की पहली महिला राज्येपाल ले चुकी है सत्ताधारी एंडियेट का उमीदवार होने के दाते उनकी जीत तैमानी जा रही है ऐसा होने पर वो देश की पहली आदिवासी महीला राश्पति होंगी बीएसपी का समर्टन मिलने से एंडिय क्यों मिद्वार को और मजबूती मिली है इस ख़पर में फिलाल इतना ही बनलिया बनलिया हिंदी के साथ देश में राश्पति चुनाव को लेकर अब सियासत तेज हो गई है वहीं विपक्षी पार्टी के बीच वेब जुबानी जंग लगातार तीज होती जा रही है एंडिया ने आदिवासी समुदाय के मिला द्रौपती मुर्मु को अपना उमिद्वार बनाया तो वहीं विपक्ष की ओर से यश्वन सिना राश्पति पत के उमिद्वार है बीस्पी सुप्रीमो मायावती ने पश्रिम मंगाल की सीयम ममता बनर्जी पर तंज कसा उन्होंने कहा कि ममता बनर्जी ने राश्पति चुनाव के लिए एक विपक्ष उमिद्वार का चैन करने के लिए 15 जून को एक बैठक बुलाई थी जिसमें केवल चैनित पार्टियों को आमंतरीत किया जब शरत पवार ने 21 जून को एक बैठक बुलाई तो भी BSP को आमंतरीत नहीं किया गया ये उनके जातिवादी उदेशों को दर्शाता है दरसल विपक्ष की ओर से राश्पति उमिद्वार को लेकर होई हाल फिलाल बैठकों में BSP को नहीं बुलाई गया जिसको लेकर मयावती नाराज है बता दें कि विपक्ष की ओर से 21 जून को राश्पति चुनाव को लेकर एक बैठक बुलाई गयी थी ये बैठक ममता वनेर जी ने बुलाई थी जिसमें विपक्ष की तमाम बड़ी पार्टियां शामिल हुई लेकिन इस बैठक में ना तो मयावती को बुलाया गया और नहीं उनसे यश्वन सिन्हा को उमिद्वार बनाये जाने से पहले चर्चक ही गई जिसको लेकर अब उन्होंने विपक्षित दलोबन निशाना साधा है ब्यस्पी सुप्रीमो मयावती ने बड़ा एलान करते हुए द्रौप्दी मुर्मू के समर्थन की बात कही आगे मयावती ने कहा कि हमारी पार्टी ने आदिवासी समाज को अपने मूवमेंट का खास हिस्सा मानते हुए द्रॉक्ति मुर्मुक राश्टपती पद के लिए अपना समर्थन देने का फैसला लिया है इसके साथ ही मायवती ने ये भी साप किया कि हमने ये फैसला NDA के पक्ष में या UKA के विरोध में नहीं लिया बलकि अपनी पार्टी के मुव्मेंट को ध्यान में रखते हुए एक आदिवासी महिला को देश की राश्टपती बनाने के लिए ये फैसला लिया गया इस खपर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहिए One India हिंदी के साथ भारत में महांगाई ने आम जन जीवन को अस्त बेस्ट कर दिया है हालात ऐसे हैं कि आम से लेकर खास जनता तक महांगाई से प्रभावित है पेटरॉल डीजल से लेकर LPG और खाने पीने के सामान भी महंगे हो गए है दुनिया के कई दूसरे देशों में भी महांगाई ने रिकॉर्ड तोड़ दिया है इसी बिच AIMIM चीप असदुदीन ओवैसी ने देश में जारी महांगाई को लेकर PM नरेंदर मोदी पर निशाना साधा है ओवैसी ने टूइट करके बढ़ती महांगाई पर मोदी सरकार पर जोरदार तंज कसा है ओवैसी ने टूइट में लिखा ये सस्बी प्रधान मंतरी स्री नरेंदर मोदी जी के नेतरित्म में महांगाई नई उचाईया छू रही है ये हमारा सौभाग है कि हमें ऐसे परधान सेवक मिले है मोदी जी लगता है कि आप कहीं और बीजी है टेंसन मत लीजिए आपके आठ साल के राज की बदौलत देश बास्यों की सहन सकती भी नई उचाईया छू रही है अपने ट्विट के साथ असदुदी नवैसी ने एक चाट भी सेयर किया है जिसमें उर्जा, कपड़े और खाने पीने से जुड़े सामानों की लिश्ट और उनके बढ़ते दामों का जिक्र है बताते चले कि AIMIM चीप असदुदीन ओवैसी लगतार केंदर सरकार पर जुवानी हमले करते रहते हैं इसके पहले ओवैसी ने अगनिपत स्कीम को लेकर भी मोदी सरकार पर निशाना साधा था उन्होंने अगनिपत स्कीम को बापस लेने की मान की थी अब वैसी ने मांगाई के मुद्धे पर मोदी सरकार को घेरा है इस ख़बर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है One India हिंदी के साथ हिमाचल परदेश विधान सभाचुनाओ को लेकर आम आदमी पार्टी पूरी तरह से संजीदा दिखाई दे रही है लिहाजा पार्टी के सयोजक अर्विंद के जिरिवाल एक बार फिर से हिमाचल दोरे पर पहुँचे है उनके साथ पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान भी कुल्लू पहुँचे भुंतर एरपोर्ट पर पार्टी कारी करताओं ने उनका ग्रेंड वेलकम किया करीब 300 मीटर तक विरत यातरा पर भी सवार दिखाई दिये इस दोरान सैकडों की संख्या में पार्टी कारी करताओं ने तिरंगा यातरा निकाली यहां से केजरिवाल का रत धालपूर पहुँचा जहां उन्होंने प्रदेश सरकार पर स्वास्थ, शिक्षा और बिजली समेत कई मुर्भूत सुविधाओं के अभाव के मुद्धों पर जम कर प्रहार किया पार्टी के सिध्धानतों का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि हम राजनीती नहीं जानते और नहीं हिमाचल में राजनीती करने आये हैं उन्होंने कहा कि पार्टी का मकसद सिर्फ और सिर्फ काम करना और भरष्टाचार को मिटाना है आप आज इतनी धूप में हमारे साथ तिरंगा यात्रा निकालने के लिए कठ्थे हुए आज आप यहाँ पे सारे कठ्थे हुए इसके लिए मैं तहे दिल से आपका शुक्रियादा करना चाहता हूँ जैसा भी मेरे छोटे भाई भगवन जी ने कहा हमें राजनीती करनी नहीं आती हमें पॉलिटिक्स करनी नहीं आती हम यहाँ पॉलिटिक्स करने भी नहीं आए अन्ना अंदोलन से शुरू हुआ था हमारा सिलसला अन्ना अंदोलन के बाद हमने पार्टी बनाई कसम खाई थी कि इस देश से ब्रश्टाचार दूर करेंगे और आज भी उसी रस्ते के ओपर चल रहे है पहले दिल्ली में ब्रश्टाचार खतम किया अब पंजाब के अंदर सिलसला चालू हो गया आपने कभी सुना था कोई मुख्यमंत्री अपनी कैबिरेट के मिनिस्टर को खुदी पकड़ के और जेल में डाल दे कमी सुना था आपने अभी मान साब ने थोड़े दिन पहले इनके बास एक कोई रेकॉर्डिंग रेके गया उस रेकॉर्डिंग को इन्होंने सुना उसमें पता चला कि इनका जो हेल्थ मिनिस्टर था वो गड़वड कर रहा था विपक्ष वालों को नहीं पता था अभी मीडिया वालों को भी नहीं पता था ये चाहते तो दबा देते ये चाहते तो हेल्थ मिनिस्टर को बुला के बोलते कि कि थोड़ों मेरा हिस्सा कहा है इन्होंने असा नहीं किया इन्होंने अपनी पुलिस बिलाई और उसको पुलिस के आतों कर दिया जेल में बैठा इनका है इस देश में आम आदमी पार्टी कर सकती है के वल और कोई नहीं कर सकता जीरो टॉलरेंस भ्रशकाचारियों को हमारे वाला करेगा उसको भी नी छोड़ेंगे उनके वाला करेगा उसको भी नी छोड़ेंगे इस खबर में फिलहाली तरही बाकि अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ सेना में भरती की नई इसकीम अगरीपत को लेकर मचे घमासान में जहां सडकों पर उनमाद में युवा उपद्रव और हिंसा पर आमादा दिखे तो तमाम विपक्षी दल इसे लेकर बेहत आग बबूला नजराये थे एक के बाद एक केंदर सरकार की इस नई भरती सकीम को लेकर जुबारी प्रहार किये जा रहे थे जिस पर सरकार तो कुछ फेर बदल के साथ अपने रुख पर कायम रही अलबक्ता इस पर अब सियासत दानों के अलावा सम्वधानिक पदपर आसीन मेगाले के राजजपाल सत्तिपाल मलिक ने एक गर्मा गर्म बयान दे डाला है NDTV की एक रिपोर्ट के मुदाविक उन्हें भी सेरा में भरती किये नई स्कीम नहीं भाई है लिहाजा उन्होंने भी तमाम विरोधी दलों के सुर में सुर मिलाते हुए इस स्कीम को वापिस लेने की अपील की है इसलिए कर अपने एक बयान में उन्होंने कहा मैं प्रधानमंत्री मोदी से हाथ जोड़ कर अपील करता हूँ कि इस योजना को वापिस ले ये योजना बताती है कि सरकार और गावों के बीच दूरी बढ़ रही है मैं युवाओं से भी आगरह करता हूँ कि प्रदर्शन करते वक्त हिंसा ना करें सेरा में भर्ति की इस रई स्कीम पर नाराजगी जाहिर करते हुए में एक हाले कि राज़पाल सत्यपाल मलिक ने तंजकस्ते हुए कहा कि जो मुख्यमंत्री ये वादे कर रहे हैं कि वो नौकरिया देंगे उनका ही भरोसा नहीं है कि वो दोबारा मुख्य मंत्री बनेंगे या नहीं वहीं उन्होंने कहा कि सेना के अधिकारी जो सरकार का बचाव कर रहे हैं वो भी गलत है राजिपाल मलिक ने कहा कि वर्दी और नियायले की ही इज़त बची है लिहाजा वर्दी वाले जनरल को भी टीवी पर लाना सरासर गलत है उन्होंने कहा कि उन्हें पद की लालसा नहीं है लेकिन वो बोलना बंद नहीं करेंगे अपने बयान में वे आगे कहते हैं कि उन्हें कहा जाए तो वे राजिपाल का भी पद छोड़ने को तयार हैं आपको बता दें कि सेरा में भरती की इस नई स्कीम अग्रिपत को लेकर कई राजियों में जबरदस्त विरोध देखने को बिला था उगर परदर्शनों के दोरान रेलवे की संपत्तियों को भी भारी नुकसान पहुचाया गया था हाला की बाद में सरकार में इस पर विचार करते हुए एक साल के लिए उम्र में छूट देने का एलान भी किया था लेकिन उसके बावजूद नाराज धीवाओं का गुसा शांत नहीं हुआ इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ किंद सरकार ने 14 जून को अगनीपत भड़ती योजना की गोशना की थी इस गोशना के बाद से पूरे देश में हिंसक परदेशन के साथ साथ सियासत भी जारी है तो वहीं इस योजना के विरोध में हस्तिना पूर्स से विदान सब चुनाब लड़ी हीं कॉंग्रिस नेतरी और फिल्म अभी नेतरी अर्चना गौतम 24 जून को बुलंचेर पहुंची यहां अर्चना गौतम ने तूप में तपती सड़क पर नंगे पाउं उतरी और अगनीपत योजना के खिलाब चम कर विरोध प्रदेशन किया प्रदेशन के दोरान अर्चना गौतम हातों में रसी की बेडियां और गले में फंदा डाले हुए नजर आई आपको बता देख फिल्म अभी नेतरी और कौंगरेस नेता अर्चना गौतम 24 जून को सहना बढ़ती अगनीपत योजना और वियापक बेरोजगारी के विरोध में जिला कौंगरेस कमेटी और युथ कौंगरेस कमेटी के साथ सड़क परूतरी इस दोरान अगनीपत योज चार साल के लिए जौब देंगे चार साल के बाद युवाओ को बीजेपी का चौकीडार बना दिया जाएगा या फिर उनसे पकोड़े तलवाये जाएंगे जानकारी के मताबिक इतना ही नहीं अर्चना गौतम ने कहा कि मोधी सरकार युवाओ के सपनों से खिलवार कर रह ही है चार साल के लिए युवाओ को आर्मी में वर्जी किया जा रहा है चार साल बाद वो क्या करेंगे कहा घर में मार्पीट करेंगे चोरी करेंगे डेकैटी डालेंगे क्योंकि उनके पास कमाने का कोई सादन नहीं बचा होगा अर्चना गौतम ने इस दोरान सवाल युवाओ को चार साल बाद जॉब देने का आज वादा कर रहे हैं वो चार साल बाद इन्हें जॉब नहीं देंगे क्योंकि आर्मी में जाने वाले युवाओ हिंदी मीडियम्स पड़ाई करके जाते हैं उनकी अंग्रेजी अच्छी नहीं होती है जबकि बड़ी-बड़ चीन सीमा में बढ़ते तनाओ के बीच भारतिय सेना को बड़ा हथियार मिला है ये वो हथियार है जो दुश्मन को दूर से देखकर नश्त नाबूद करने के लिए काफी है देखते ही देखते बड़े से बड़े टैंक को तबाह करने की छमता रखता है एक साथ कई मोर्च कोई भी साइनिक इसको चला कर दुश्मन के छक के छुडा सकता है भारतिय सेना ने चीन से जुड़ी सीमा पर इंफ्रेंट्री कॉमबैक्ट वहां तैनाओ किया है जिसे शुक्रुआर को लगदाफ में फारवर्ड पोस्ट एरिया में तैनाओ नॉर्धन आर्मी कमांडर ल इसी पर चीन से चल रही तनातनी के बीच भारतिय सेना ने फ्यूचरिस्टिक इंफ्रेंट्री कॉमबैक्ट विकल यानि FICV को तैनाओ किया है जिसे मेकिन इंडिया प्रोजेक्ट करता है तैयार किया गया है ऐसे 1750 FICV सेना को मिलेंगे बता दें कि दुश्मन के टैंकों क नस्ट करने और सैनिकों को ले जाने के लिए भारतिय सेना को फ्यूचरिस्टिक इंफ्रेंट्री कॉमबैक्ट विकल की बहुत जरूरत थी इसके लिए सेना ने फ्यूचरिस्टिक इंफ्रेंट्री कॉमबैक्ट विकल की मांग की थी भारतिय सेना चाहती थी कि पूर्वी लग्ताक जैसे इलाकों में वहन को तैनात किया जाए ताकि सीमा को सुरक्चित और दुश्मन को मूतोर जवाब दिया जा सके सेना के सूत्रों के मुंताविक सेना को हर साल 75-100 पॉम्बैट मिलेंगे जिन्हें जरूरत के हिसाब से तैनात किया जाएगा दुश्मन के टैंक नस्ट करने वाला ये पहला वहन दियाडियो और टाटा ने मिल कर तायार किया है लेह लग्ताक जैसे दुर्गम इलाकों में भारतिय सेना को मजबूती प्रदान करने के लिए मेड इन इंडिया इंफ्रेंट्री कॉमबैक्ट विकल को सेना के बेड़े में शामिल किया गया है शुक्रवार को लग्दाक में फारवर्ड एरिया पोस्ट में तैनात नॉर्दन आर्मी को ये कॉमबैक्ट विकल मिला Northern Army Commander Lieutenant General उपेंदर दिवेदी ने इस वीकल को चलाया और बताया कि इस इलाके में ये वीकल बहुत बहुत बहुतर तरीके से काम करेगा इसे यहाँ पर बहुत आसानी से चलाये जा सकता है उपेंदर दिवेदी ने बताया कि कोई भी इस वाहन को आसानी से चला सकता है जो भी इसे चलायेगा वो अठारे सो मीटर दूर दुश्मन को देख सकता है इस वीकल में लगे हत्यारों को अंदर से ही बैट कर कंट्रूल किया जा सकता है आपको बता दें कि Infantry Protected Mobility Vehicles के नाम की इन वाहनों को इसी साल आपरेल में भारती सेनों को सौपा गया था लेकिन पहाड़ी इलाकों जैसे लग्दाक छेतर में इसका परिश्चन चला था प्रिश्चन में यह पास रहा इसलिए नौर्दान आर्मी को सौपा गया है Infantry Protected Mobility Vehicle की खासियत की बात करें तो इस वाहन में एंटी टैंक मिसाल भी है RFI के अनुसार इस Combat Vehicle को भारत की उत्री सीमाओं यानि लद्दाक, मद और सिक्किम सेक्टर के ओपरेशन्स के लिए तैनात किया जाएगा इन IPMP का इस्तमाल सैनिकों के तेजी से मुमेंट करने और टैंकों के खिलाफ किया जाता है इन Combat Vehicles में 8-10 सैनिक अपने हाथ्यारों के साथ तैनात रह सकते हैं इसके अलाओ मशीन गन और ATGM यानि Anti-Tank Guided Visile से भी लैस किया गया है सीने से जुड़ी इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है One India Hindi के साथ पडोसी मुल्क पाकिस्तान जो बम बारूत गोले खरीदने के लिए अपने खजाने के द्वार खोल दिया करता है उसे अब चाय की चुस्की के भी वानदे होते जा रहे हैं जी हाँ बिल्कुल ठीक सुना आपने वही प्याली भर चाय जिसे आप और हम सुड़क कर भूल जाया करते हैं उसे सुड़कने से पहले अब पाकिस्तान की आवाम को दो बार सोचना पड़ेगा कि अगली प्याली नसीब होगी या नहीं ऐसे में पाकिस्तान सरकार इसका भी हल ढूंडाई है पाकिस्तान में ताजा ताजा बनी शहबाज शरीफ सरकार ने पाकिस्तान युनिवर्सिटी को चाय का एक विकल्ब सुझाया है यूनिवर्सटी को कहा गया है कि वो यहाँ पढ़ने वाले च्छात्रों को लसी और सत्तू पीने के लिए प्रोत्साहित करे इसे वो चाय के विकल्ब के तौर पर ले सकते हैं अब आपके जहन में ये सवाल कौन्द रहा होगा कि चाय के विकल्ब को लेकर पाकिस्तानी सरकार ने ऐसा सुझाव दिया कियो और तमाम बड़े-बड़े मसलों को छोड़ चाय को लेकर विचार किया कियो ये सवाल आपके जहन में उठना भी चाहिए दरसर पाकिस्तान इन दिनों बुरे आर्थिक दौर से गुजर रहा है ऐसे में बाहर से आयात होने वाली चीजों पर होने वाले खर्च में कटोती की जा रही है पाकिस्तान में बड़ी मात्रा में चाय का भी आयात किया जाता है ऐसे में पाकिस्तान के उच्छ शिक्षा आयोग ने अब चाय के आयार पर खर्च में कटोती पर विचार किया और उसके लिए एक नया तरीका भी सुझाया इस सिलसले में एक पाकिस्तानी अखबार दन्यूज ने एक रिपोर्ट परकाशित की जिसमें बताया गया है कि शिक्षा निकाय ने कुल पतियों से लसी और सत्तु जैसे स्थानिय पे की खपत को बढ़ाने के लिए कहा है इसके साथ साथ लोगों से ये भी अपील की गई है कि वे चाय का कम से कम सिवन करें और अपनी दिंचर्या में बदलाव करते हुए चाय की तलब को कम करने की कोशिश करें पाकिस्तान पहले ही बहुत से गयर जरूरी चीजों के आयात में कटोती कर चुका है जबकि सरकारी कर्मचारियों के खर्चों में भी कई तरह की बंदिशे लगाई गई थी चाय के आयात में कटोती के साथ मुल्क में सब्तू और लसी के सेवन को अपनाने को लेकर पाकिस्तान उच्छे शिक्षा आयोग की दलील है कि ये ना केवल एक सेहत बंद विकल्प साबित होगा बलकि इससे रोजगार भी बढ़ेगा और तंगी से जूचते लोगों को आये का जरिया भी मिल जाएगा हलाकि इस फैसले को पाकिस्तान के लोग किस नजरिये से देखते हैं ये आने वाले दिनों में जाहिर हो जाएगा इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रहेए One India हिंदी के साथ अमेरिका में लंबे समय से ये बहस च्छी हुई थी कि यहां गर्भपात या अबॉर्शन पर परतिबंध लगाया जाए या नहीं ये चर्चा उठ खड़े होने भर से कई संगठन सड़कों पर उतराये थे पिछले कुछ हफतों से इसे लेकर सड़कों पर जोरदार प्रदर्शन भी देखा जा रहा था लेकिन अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट ने इसे लेकर अब एक ऐसा फैसला सुना दिया है जिसने कई संगठनों को जोरदार जटका दिया है सुप्रीम कोर्ट ने डॉब्स वर्सस जैक्सन वाद में 6-3 की सहमती के आधार पर फैसला सुनाते हुए कहा कि अमेरिका में अबॉर्शन सम्वेधानिक अधिकार नहीं है कोट ने ये फैसला सुनाते हुए साल 1973 के उस फैसले को पलट दिया जिसे रो वर्सेज वेड के नाम से जाना जाता है उस फैसले में कोर्ट ने गर्भपात के अधिकार को समवेधानिक अधिकार माना था अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से अब अमेरिकी राज्यों के लिए फिर से गर्भपात पर पूर्ण पर्तिबंध लगाने का रास्ता साफ हो जाएगा इसे लिकर human rights activist का कहना है कि इससे अमेरिकी महिलाओं की आजादी उनके खुद के फैसले लेने की स्वतंतरता और व्यक्तिकत स्वायत्तिता की रास्ट्री समझ हमेशा हमेशा के लिए बदल जाएगी साल 1994 के बाद से अमेरिका ऐसा चोथा दिश बन गया है जिसने abortion rights को वापिस लिया है इस पर प्रतिबंद लगाने की विरोध में पिछले कुछ हफ्तों से अमेरिका की सड़कों पर लगतार प्रदर्शन देखे जा रहे थे अमेरिकी लोग इसे अपने अधिकारों का हरनन बता रहे हैं उनका मानना है कि उनके शरीर पर पूरी तरह से उनका ही अधिकार होना चाहिए गौरतलब है कि अमेरिका में गर्भपात का कारून करीब 50 साल पुरारा था यहाँ दुनिया के दूसरे देशों की तरह गर्भपात को लेकर बंदिशे नहीं थी इसी वजह से वहाँ लोग अपनी बर्जी से अबॉर्शन करवाया करते थे लेकिन वो अब से मुम्किन नहीं हो पाएगा इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रहे हैं वन इंडिया हिंदी के साथ देश और दुनिया में कोरोना के बढ़ते मामलों ने एक बार फिट से डराना शुरू कर दिया है दुनिया के कई देशों में चौथी लहर चल लई है तो यह अब भारत में भी पिछले कुछ दिनों में लगातार कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हैं देश के कई राज्यों में कोरोना केसों में लगातारी जाफा हो रहा है जिसने स्वास्त मंत्रालय और राज्य सरकारों के चिंता बढ़ा रखी है देश में पिछले 24 गंटे में कोरोना की रफ्तार ने एक बार फिर से टेंसर बढ़ा दी है पिछले 24 गंटे में कोरोना के 15,000 से ज़्यादा नए मामले सामने आए देश में कोरोना की सूपर स्पीड के भी चेक्टिव केस की तादाद भी बढ़ती जा रही है कोरोना के नए मामलों में आई तेजी के साथी देश में अब एक्टिव केसों के संख्या कुल तकरीबन 22,000 तक पहुँच गई आए देश में पिछले 24 गंटे में 15,940 नए मामले दर्ज किये गए महराश्ट में सबसे ज़्यादा 4,205 मामले मिले इसके बाद केरल में 3,981, दिल्ली में 1,447, तमिलनाडू में 1,369 और करनाटक में 816 नए मामले सामने आए देश में कुल नए मामलों में से 74,08% नए मामले इन 5 राज्यों में मिले है कोरोना के नए केस मिलने के बाद देश में अब मिले संक्रमीदों की संख्या 4,33,78,234 हो गई है देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना से 20 मरीजों की मौत भी होई है जिसमें कोरोना संक्रमर से मनने वालों की कुल संख्या बढ़कर 5,24,974 हो गई है उधर देश में कुरोना की रिकवरी रेट अब 80.58% हो गई है पिछले 24 घंटे में कुल 12,425 मरीज ठीक भी हुए अब तक देश बर में कुरोना से ठीक होने वाले मरीजों की कुल संख्या बढ़कर 4,27,6,480 हो गई है कुरोना केसों में जिस तरह से लगातार ही जाफा होता जा रहा है विश्यशग्यों का मानना है कि कुरोना के बढ़ते मामले चौथी लहर की आहट भी हो सकते हैं महराष्ट केरल में सबसे जादा मामले है जिसको लेकर स्वास्त मंत्राले ने राज्यों को निर्देश पी जारी किया है और कुरोना रोक्थाम से संबंदे सभी संभव उपाय करने को कहा गया है इस ख़बर में फिलाल इतना ही अब डेट्स के लिए बने रही है बन इंडिया है इंडिके साथ सरकारी करमचारियों के लिए जुलाई कई सोगात लेकर आ सकता है सरकार अपने करमचारियों तीन बड़े तोहफे देने के मूड में नजर आ रही है दरसल सरकार अपने करमचारियों के वेतन में बढ़ोत्री से लेकर बकाया राशिके भुकतान पर विचार कर रही है प्लानिंग की जा रही है सब कुछ ठीक रहा तो जुलाई माह में दिये में बढ़ोत्री के साथ ही बखाया डिये का भुकतान भी किया जा सकता है इतना ही नहीं, PF पर ब्याज की रकम भी सरकारी करमचारियों के खाते में पहुँच सकती है खबरों की माने तो सरकार अपने करमचारियों के बकाया D.A. का भुकतान अगले महिने कर सकती है ये भुकतान लगभग 18 महिने से कोरोना के कारण लटका हुआ था अब ये कुल जमा एक बार में 2 लाग तक दिया जा सकता है इसके साथ ही सरकार करमचारियों के डिये में भी इजाफा करने की ओर कोई फैसला ले सकती है करमचारियों के डिये में 4-5 फीसिदी तक की बढ़ोतरी की जा सकती है फिलाल कर्मचारियों को 34 फीसदी की दर से डिये मिल रहा है अगर ये डिये बढ़ता है तो 50 लाग से ज़ादा कर्मचारियों और 65 लाग पेंशनर्स को इसका सीधा फायदा मिलेगा इतना ही ने अगले महा सरकार अपने कर्मचारियों को भविश निदी संगधन यानी EPFO के ब्याज का पैसा भी दे सकती है बता दें कि बड़ती महंगाई को देखते हुए सरकारी कर्मचारियों को राहत देने के लिए सरकार की और से ये कदम उठाए जा सकते हैं ये फैस्ट ले अगले महीने अमल में लाई जा सकते हैं तो फिलाल के लिए इस खबर में इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ ओनलाइन पेमेंट जितना असान है उतना ही खतरनाक भी है क्योंकि अभी के दोर में साइबर क्राइम भी बढ़ गया है ऐसे में अगर आप ज्यादा तर ओनलाइन ट्रांजेक्शन करते हैं अगर आप कार्ड से पेमेंट करते हैं तो ये खबर आपके लिए है दरसल एक जुलाई से क्रेडिट डेविट कार्ड के नियम बदल जाएंगे आपके ओनलाइन पेमेंट को और अधिक सुरक्षित बनाने के लिए रिजरो बैंक ने पिछले साल ही कार्ड टोकनाईजेशन की शुरुआत की थी जिसे एक जुलाई से लागू किया जाएगा इसकी डेडलाइन पहले एक जनवरी 2022 थी जिसे बढ़ा करे एक जुलाई 2022 कर दिया गया था दरसल नहीं गाइडलाइन के मुताबिक कार्ड पेमेंट को और ज्यादा सुरक्षित बनाने के लिए मर्चेंट को अपने सर्वर पर ग्राहकों के कार्ड के डेटा को इस्टोर नहीं करने की हिदार दी थी जिसके बाद ऑनलाइन मर्चेंट अपने कस्टमर के डेविट और क्रेडिट कार्ड की डीटेल या उनका डेटा इस्टोर नहीं कर सकते है RBI ने मर्चेंट के लिए card on file token को अनिवारिक कर दिया है इस नियम के बाद अब एक जुलाई को ग्राहकों के payment और ज्यादा सुरक्षित होंगे RBI के लिर्देश के मताविक ग्राहकों के debit या credit card की detail को encrypted token में बदलना होगा जिसकी मदद से payment की जा सकेगी यानि कि अब आपको 8 जुलाई से हर बार payment के समय अपने card की पूरी detail भरनी होगी अगर आपने card tokenization के लिए सहमती नहीं दी है तो उस payment से पहले अपने credit या debit card की पूरी detail भरनी होगी वही अगर कोई ग्राहक card tokenization के लिए सहमती देता है तो उसे सिर्फ CVV और OTP भनी होगी और payment हो जाएगा यानि ये पूरी स्वतंतरताब ग्राहकों पर होगी मर्चंट के हाथों में कुछ नहीं होगा बिना अनुमती के वो आपके detail अपने server पर save नहीं कर सकते इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है One India हिंदी के साथ हर तरफ पानी ही पानी घर, सडके, स्कूल और फसल सब जलमग ये हालात पुर्वोतर भारतिय राज्य असम का है जहां कई दिनों से हो रही बारिश के बाद हालात मुश्किल हो गए है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि असम के कई जिलों में बाड की वज़ा से भिशन तबाही मची हुई है हजारों लोगों का आशियाना पानी में टूप चुका है हालात ये हैं कि अपना घर बार छोड़ कर लोगों को शिवीरों में रहने को मजबूर होना पड़ रहा है तो वहीं बेज़ुबान जानवर भी परेशान है सडके पानी में डूप गई हैं जिससे लोगों को एक जगा से दूसरी जगा जाने में समस्या हो रही है एक रिपोर्ट के मुताबिक बीते 24 घंटे के दौरान असम के 28 जिलों के 2510 गाओं के कुल 33,333 लोग बार से प्रभावित हुए हैं जबकि बार की वज़ा से लाखों हेक्टेर फसल शेत्र प्रभावित हुआ बार ने 173 सड़कों और 20 पुलों को भी शतिकरस्ट कर दिया फिलाल रहत और बचाओं के लिए राज्य में सेना के साथ ही पुलिसबल, NDRF, SDRF, अगनी शमन और अपात कालीन कर्मियों के जवान समेत आपदा मित्र के वॉलन्टियर्स लगातार मदद पहुँचा रहे हैं राज्य में बाड की मौजूदा इस्थिती पर प्रधान मंत्री नरेंद्रो मोदी और राज्य के सीम हीमंत बिस्वा शर्मा लगातार बाड की स्थिती पर करीब से नजर बनाये हुए हैं कौर तलब है कि हर साल असम में बाड बुसकलन की घटनाएं सामने आती हैं और हजारों लोगों की जान चली जाती है यहां की सबसे बड़ी नदी ब्रह्म पुत्र है जिसकी साहयक नदियों में आपार जल भरा हुआ है जिसकी बज़ा से बाड जैसी आफत बारिश के सीजन में जियादा आती है फिलाल इस खबर में तना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहीए One India हिंदी के साथ पानी पानी असम लाखों लोग हुए बेघर यह भयावे तस्वीर असम की है जहां बाड का कहर अब भी जारी है असम के नागाओं जिले में बाड के स्थिती अभी भी गंभीर है क्यूंकि जिले में 5 लाक से ज्यादा लोग अभी भी बाड से प्रभावित है 80 फीजदी से ज्यादा असम इस वक्त पानी में डूबा हुआ है बाड और लगतार बारिश के बीच असम को बड़े नुकसान का सामना करना पड़ रहा है कई सडके वह गई हैं, हजारों घर तभा हो गई हैं, कई पुल शतिग्रस्थ हो गई हैं बाड और भुजकलन में कई लोगों की मौत हो गई है आखडों की मताबिक बाड भुजकलन में मरने वालों की संख्या 118 हो गई है वहीं बाड की वजह से कई स्कूल भी पानी में डूब चुके हैं जिसकी वजह से स्कूली बच्चों की पढ़ाई प्रभावित हो रही है ऐसे में असम के नागाओं में छाटर-छात्राओं की पढ़ाई जारी रखने में मदद के लिए बाड रहत शिवीरों में प्रिस्कूल मौडल इस्थापित किया गया है जहां बच्चों को ड्राइंग और सिंगिंग जैसी प्री स्कूली गतिविधियां कराई जा रही है असम में भारी बारिश और बार से भारी तबाही देखने को मिल रही है बार और भुसकलन की दोहरी माल लोग छेल रही है बार के स्तिती में कुछ खास सुधार नहीं हुआ है रहत और बचाओ कार्य के लिए सेना, असम राइफल्स, एंडी आरेफ, एसडी आरेफ, भारतिय सेना, नागरिक सुरक्षा, अर्ध सैनिक बल, भारतिय वायु सेना, जिला प्रशासन के साथ, अगनी शमन और अपात कालीन सेवाओं, जिला प्रशाशन की मदद कर रहे हैं अनाज भी दिया जा रहा है, ताकि कोई भूग से न मरे। फिलाल इस खबर में तना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिया बने रहे है, वन इंडिया हिंदी के साथ दक्षण भारत के राजे केरल से पिछले महीने के अंत में शुरू हुआ मौनसून अब तक कई प्रदेशों में पहुंच चुका है हानकी राजचे राजधानी दिल्ली समय देश के कई हिस्तों में लंबे समय से जारी मौनसून का बेसबरी से इनतिज़ार अब खतम होने वाला है रचल मौसम विवाग का अनुमान है कि 27 जून को मौन्सून राजधानी में दस्तक देगा उधर मौसम विवाग ने आज कई राज्यों में जहमाजम बारिश के आसार भी जताए है आपको बता दें पश्यमंगाल, सिक्किम, मिगाले, आजी जैसे राज्यों में अगले 5 दिनों तक बारिश की संबावना जटाई गई है मालमों कि कीरल करनाटक जैसे दक्षन भारत के राज्यों में बीते कई दिनों से लगातार बारिश हो रही है वहीं उत्तरभारत के लोग मौसुन का इंतिजार कर रहे है आने वाले दिनों की बात की जाए तो IMD के मताबिक कल यारी 26 जून को भी मौसम समा नहीं बना रहेगा कहीं-कहीं बादर चाहे रहेंगे लेकिन गर्मी का एहसास रहेगा 27 जून को दिली के कुछ इलागों में गर्ज के साथ छीटा पड़ सकती है 28 जून से दिली वाचियों के लिए मौसम एक बाद फिर तो आना हो जाएगा दिन बर बादर चाहे रहेंगे और दिली के अलग-अलग इलागों में बारिश देखने को मिलेगी इसके बाद 29 जून को भी ऐसा ही मौसम रहेगा और दिन बर रुक-रुक कर बारिश होती रहेगी बताते हैं 28 जून को दिली में लगातार बारिश रहने के बाद 30 जून को भारी बारिश हो सकती है इसे लेकर मौसम विवाग की ओर से येलो लट जारी किया गया है 30 जून को दिन बर मौसम खराब बने रहने की सम्भावना जताई गई है मौसम विवाग के मुताबिक 30 जून से मौसून की शुरुआत हो जाएगी और आगे भी मौसम यूही बना रहेगा आपको बता दें मदे पिदेश के बोपाल में आज आन्दी और बारश की सम्भावना है यहां का नियुन तम तापमान 23 डिगरी सेल्सियस और अधिक्तम तापमान 38 डिगरी सेल्सियस तक रहने की सम्भावना है इसके अलावा चंडीगर में आज बाद अच्छाहे रहेंगे मौसर मिवाग के मताबिक यहां का नियुन तम तापमान 26 डिग्री सेल्सियस और अधिक तम तापमान 49 डिग्री सेल्सियस रहने वाला है आपको बता दें मौसर मिवाग ने बताया है कि अगले 5 दिनों तक बंगाल से किम अरुणाजर प्रदेश, असम, मेगाले, नागालेंट, मणीपूल, मिदोरम और तिरपूरा में भारी बारिश होने वाली है इसके अलावा 27 जून से यूपी और उत्रखण में बारिश की गतिविदियां में भड़ोत्री होने की संभावना है इसके अलावा आज कोकाड़ा, गोवा और तटिये करनाटक में भी बारिश जारी रहेगी मद्य महराज और दक्षिन गुजराज में भी आज बारिश हो सकती है मौसम विज्ञानी को ने बताया है कि बंगाल की खाड़ी से दूसरी बार मौनसून सक्री होगा इसके बाद ही राजदानी समयत उत्रखण में बारिश होने की अच्छी संभावना है ये मौसून जूट के अंतिन दिनों में सक्री होने का अनुमान है मौसम विवाग ने अलट जारी करते हुए बताया है कि 60 किलोमेटर पती घंटे की रफतार से प्रिदेश के 10 जिलों में हवाय चलेंगी इसमें जौनपूर, प्रताबगड, सुल्तानपूर, माराजगन, सिद्दादनगर, बर्लामपूर, श्रवस्ती, बहराइच, लकिनपूर, खीरी और पीलीवीट जिले शामिल है इस ख़बर उतलार इतना ही बनरिया बन लिया हिंदी के साथ क्या कभी आपने सुना है? कोई सडक करोडों की लागत से बने और दो ही दिन में खराब हो जाए नहीं, तो ये खबर ध्यान से देखिए क्योंकि यहाँ सरकार और सरकारी तंत्रों की और से दाओं और वादों के बड़े-बड़े पुल बनाये जाते हैं उन्हीं वादों पर सडके भी बनती हैं, जो बारिश की एक मार भी नहीं जहल पाती दरसल प्रधान मंत्री मोदी के बैंगलोरू दोरे से पहले 23 करोड की लागत से तयार की गई सडक, एक बारिश भी नहीं जहल पाई है बैंगलोरू महानगर पालिया ने हाल ही में सडक का निर्माण कराया था, महानगर पालिया ने 396 किलोमेटर सडक को बनाया, जो कि बैंगलोरू युनिवर्सिटी केमपस का हिस्सा है प्रधानमत्री मोदी इसी सडक से सोमवार को डॉक्टर भीम राव अमबेट कर स्कूल ओफ एकोनॉमिक्स पहुचे थे कितनी शिद्दत और मेहनद से सडक बनाई गई होगी, जो राग की एक बारिश में ही बैठ गई सडक के बीचों बीच गढ़ा हो गया, जहां सडक शतिग्रस हुई, वो विस्तुविद्याले केमपस के पास ही है सडक पर गुजरने वाले लोग देखते हैं, लेकिन देख के भी क्या करेंगे, सरकारी तंत्र को कोशने के अलावा ये कोई पहली बार नहीं हुआ है, जब रोड में इतना बड़ा गढ़ा हो गया हो, इससे पहले प्रधान मंत्री मोदी अप्रैल में जाने वाले थे, तब भी सडक बनाई गई थी लेकिन पियम मोदी का दोरा रद हो गया, सडक की हालत थोड़े ही दिनों में खस्ता हो गई, और सडक पर बीच बीच में गढ़े हो गए मान अगर पालिका के इंजिनियर्स का कहना है कि पानी के लीक होने या फिर सीवेज पाइपलाइन के तूटने की बज़े से यह गठा हुआ, प्रधान मंत्री मोदी के आने से पहले इसकी मरम्मत करवाई गई थी स्पेशल कमिशनर बीबी एंपी ने कहा कि प्रोटोकॉल की बज़े से मजदूरों ने इसे दिन राती करके सड़क को तयार किया था इस ख़बर में फिलाल इतना ही, अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ 36 गण की बिलासपूर पुलिस ने एक ऐसा कारनामा किया है जिसकी चर्चा दूर दूर तक है पुलिस ने तसकरों से बरामत हुए गांजे का ऐसा इस्तिमाल किया है कि जिस पर लोगों को भरोसा ही नहीं हो रहा लेकिन घटना ये सच है दरसल बिलासपूर पुलिस का दावा है कि 12 टंग गांजा से उसने 5 मेगवाट बिजली का उतपादन किया है पुलिस ने इस कारनामे को अधिकारियों की मौजूद्गी में कैमरे के सामने किया है पूरा वागया 36 गढ़के नशा विरोधी अभियान के तहत की गई कारवाई का है जहां पुलिस ने अनोखे तरीके से शुक्रवार को नशीले पदार्थों को नश्ट करते हुए इलाके के एक बायो मास प्लांट में करीब 12 टंग गांजा जलाया पूलिस का दावा है कि गांजे को जलाने के बाद लगबग 5 मेगावाट बिजली का उतपादन हुआ दरसल बिलासपूर पूलिस के थानों में नशे से आजादी अभियान के तहत जब 12 टंग गांजे को पावर प्लांट की भट्टी में शुकरवार को डालकर नश्ट किया गया जिससे करीब 5 मेगावाट बिजली का उतपादन हुआ देश में नशीले पदार्त को जलाकर बिजली उतपादन का यह अनोखा मामला है नशे की सामागरी नश्टी करणग में गांजे के साथ नशीले कफ, सीरप, इंजेक्सन और टैबलेट को भी चलाकर नश्ट किया गया इसके अलावा उन पर गुल्डोजर भी चलाई गई पिलासपुल पुलिस रेंज आईजी रतललान डांगी ने बताये कि 12-26 जून तक नशे से आजादी पकवाडा बनाया जा रहा है इस दोरान सभी थाना छेतों में नशे का कारोबार करने वालों के खिलाफ कारोई के दोरान बड़ी मात्रा में गांजा जब्त किया गया था नशीले पदार्थों को जब्त करने के लिए द्रग डिस्पोजल कमेटी बनाई गयी थी कमेटी ने नशे के सावान की सूची तैयार की और उसे पावर प्लांट में डिस्पोजल करने कंडे न लिया गया ताकि विजली बन कर उपियोग किया जा सके जानकारी के मुताबिक बिलासपुर रेंज के सभी थानों में चप्ती में पान सु तिरपन प्रक्रणों में बारा दसमलो साथ छे साथ गांजग बरामत किया गया 13 नक पौधा, 8,380 नक टैबलेट, 11,220 नक कप सीरफ, 897 नक कैपसूल और 222 नक इंजेक्शन बरामत किये गये थे जिसे पावर प्लांट की भट्टी में नश्ट कर दिया गया इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे वन इंडिया हिंदी के साथ नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ मर्दुल चन्देल बिहार के मुगेर से एक ऐसा हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है जिसे सुनकर सभी हैरान है दरसल हुआ ये कि शादी के मैच 7 दिन बाद एक नई नवेली दुलन अपने प्रेमी के संग फरार हो गई दरसल उसने अपने पती से कहा कि उसे मार्किट से कुछ समान लेना है जिसके लिए पती उसे मार्किट लेकर गया वहीं कुछ देर बाद उसका प्रेमी वहां आया और वो अपने प्रेमी का हाथ पकड़ कर एक स्कॉर्पियो गाड़ी में बैट कर फरार हो गई जिसका CCTV फोटेज भी वायरल हो रहा है आईए दिखाते हैं आप मुझे CCTV फोटेज बिहार के मुझेर से एक ऐसा मामला सामने आया है जिसे सुनकर सब हैरान है यहां शादी के महल साथ दिन बाद एक नव विवायता अपने प्रेमी का हाथ पकड़ कर 9-11 हो गई हैरानी की बात यह रही कि पती के सामने ही ये पुरी घटन हुई बेबसपती ने उनका पीचा करने की भी कोशिश की लेकिन तक तक दोनों मौके से फरार होने में काम्याब रहे इस मामले की तैकिकार में जुटी पुलिस ने नई नवेली दुलन और उसके प्रेमी को पकड़ जिया है आपको बताते हैं ये पूरा मामला कोटवाली थाना इलाके का है यहां पोदार कॉलानी के रहने वाले एक युगक की शादी नया राम नगर थाना छेत्र के नौवा गड़ी की रहने वाली एक युखती से बीते 14 जून को ही थी शादी के बाद चार दिन नवी वाहता ससुराल में रही इसके बाद 18 जून को अपने माय के आगई 21 जून को वो वापस ससुराल आई और दूसर दिन यानी 22 को प्रेमी के साथ फरार हो गई आपको बता दे हैं दूलन ने पती से कहा था कि बजार चलिए मुझे चूड़ी और कुछ सामान खरीदना है पती उसे लेकर बजार गया जानाव गया था अपने पती से बोली आप ही चूड़ी पसंद कीजिए जैसे ही पती चूड़ी पसंद करने लगा वैसे ही दूलन पीचे इंतजार कर रहे अपने पिरमी का हाथ पकड़ कर भाग गई पती ने पीचा भी किया लेकिन तब तक गाड़ी में बैट कर दौनों फरार हो गए वहीं अब पिड़िक अपनी मा और बहन के साथ इस मामले की शिकायत देने कोतवाली पहुंचा पुलिस को बताया गया कि हम लोग कोतवाली थाना इलाके के ही दीन दयाल चौक पर अंजली चूड़ी हाउस खरिदारी कर रहे थे भी मेरी पतनी ने दूसरे यूग का हाथ पकड़ लिया और सड़क पर खड़ी स्कॉर्प्यो कार में पैट कर चली गई वो शादी के जेवर भी साथ में ले गई है और कुछ डॉक्यूमेंट भी रख कर लाई थी जिनने अपने साथ ले गई आपको बता दे हैं इस संबन में दूलन की साथ ने कहा कि हमारा एक ही लड़का है बड़े दून दाम से शादी की थी लेकिन बहु गलत निकल गई उसे अगर प्रेमी के साथ ही जाना था तो वो शादी ही नहीं करती हमारे परिवार के साथ उसके परिवार वालों ने दोका किया अब हमारे परिवार की बेजजती हो रही है बता दे हैं, नया रामनगा थाना पुलिस ने सूचना के आदार पर दूनन और उसके प्रेमी को बरामत कर लड़की का मेडिकल कराने के बाद अदालत में बयान दर्च करा जाएंगे फिलाल प्रेमी को हिरासप में लेकर पुस्टाच की जा रही है फुस्ताज में प्रेमी ने बताया एक थी मैं पेशे से ड्रैवर हूँ और दूसरे की गाड़ी चलाता हूँ हमारे बीच पिछले 6 साल से प्रेमी प्रसंग चलाता लेकिन लड़की के घरवाले मुझसे शादी कराने के लिए तयार नहीं थे जबरदस्ती इसकी शादी दूसरे लड़के से करा दी गई थी इस खबर अकलाल इतना ही बने लिया बने लिया हिंदी के साथ निमंतरन देने के बावजूद बरात में नहीं ले जाने पर एक यूवक ने अपने धूले दोस्त पर मानसिक प्रताणना का आरोप लगाते हुए 50 लाख रुपे का मानहानी का नोटित बीज दिया आपको बताते हैं हरिद्वार के अधिवक्ता अरोन बदोरिया ने बताया कि हरिद्वार के बहादराबाद के रहने वाले रवी नामक यूवक्त ने अन्य लोगों के साथ साथ अपने दोस्त चंदशेकर को विवा का नियोता दिया था और बरात में भी चलने के लिए कहा था लेकिन दूला रवी अपने दोस्त को छोड़कर कतित रूप से समय से पहले ही बरात लेकर चला गया और जब चंदशेकर समय पर बरात में जाने के लिए पहुचा तो देखा कि वहाँ कोई नहीं था पता चले कि बरात तो जा चुकी थ अधिवक्ता ने बताया कि इस बात को चंदशेकर ने अपना अपमान समझ लिया और वो इसकदर मानसिक तराम में आ गया कि आत्माहत्या करने की सोचने लगा और दूले पर मानसिक रूप से प्रताडित करने का आरोप लगाते हुए 50 लाग रुपे के मानहानी का कानूनी नोटिस बेज दिया चंदशेकर के वकील के मताबिक चंदशेकर ने जब अपने दोस्त रवी को फोन किया तो उसने कहा कि वो तो बरात लेकर निकल गए है और आप लोगों को अब बरात में आने की कोई जरूत नहीं है आप लोग अपने घर जाओ वकील बदौरिया का कहन यह आए कि चंदशेकर बहुत ज्याधा मासिक तरां में आ गया था और वो इस अपमान को सैंड नहीं कर पाया था उन्होंने बताय कि इस अपमान को लेकर न्याय दिलाने का भरोसा देकर उन्होंने चंदशेकर को आत्मात्या करने से रोका चंदशेकर ने अपने दोस्त दूले को फोन करके मानहानी का नोटिल बेजने की बात बताई मगर इसके बात भी उसके दोस्त ने जब उसकी बात को गंबीरता से नहीं लिया तो उसने दूले को 50 लाक रुपे का मानहानी का कानूनी नोटिल बेजते हुए तीन दिन में सरवजनी कुरूप से माफी नहीं मांगने पर कानूनी कारवाई करने की चेतावनी दिये इस ख़बर में इफिलाल इतना ही बने रिया वन इंडिया हिंदी के साथ तावड तोड टार्गेट किलिंग के मामलों के बाद कश्मीन में सबसे बड़ी चिंता का विशे है अमारनात यात्रा इस महीदें शुरू होने जा रही इस यात्रा की सकुषलता प्रशाशन और सैना के लिए एम सवाल इसके लिए बन वही है क्योंकि खुफिया जानकारी मिली है कि हाइबरिड आतंकी और पत्थरबाद दक्षणी कश्मीर की ओर पूच कर चुके हैं आपको बता दे यात्रा का पहला जत्ता जम्मू से उन्ति चून को रवाना होना है शेहर की सुरक्षा को ध्यान में लगते हुए यात्रा से पहले करीब 5000 के करीब अत्रिक जवान जम्मू में तेनाद की गए है वहीं किसी भी इस्तिती में निपटने के लिए जम्मू में कोई रियक्शन टीम को भी तेनाद किया गया है बता दे हुफिया जनकारी के मताबिक इस साल होने वाली अमनात यातर में पाकिस्तान बादा डालने के लिए हमरा बोल सकता है जिसके लिए वह इस्तिकी बंप या मेगरेटिक बंप का इस्तमाल कर सकता है आपको पता दे हाली के दिनों में जम्मू कश्मीर पुलिस समयद सुरक्षा एजंसियों ने सीमा पार से ड्रोन के जरिये बेजे गए कई इस्तिकी बंप समयद मेगरेटिक बंप को परामत किये हैं पुलिस ने अलट जारी करते हुए आम जंता से अपील की है कि गाड़ी चलाने से पहले एक बार फूरी गाड़ी को चेक कर लें बीते दिनों जम्मू कश्मीर के उपराज्य पाल मनो सिना ने सुरक्षा विवस्ता और अन्य तेयारियों की समिक्षा की है जानकारी के मताबिक अधिकारियों ने इस दोरान सिना को समग्र सुरक्षा इस्तिती से अवबत कराते हुए यात्रा से सम्मंदित अलग-अलग विवस्ताओं पर चर्चा भी की इस ख़बर में फिलाल इतना ही बनरिया बनरिया हिंदी के साथ शारुखान को बॉलिबुड का वाश्या यूही नहीं कहा जाता उन्होंने अपने करियर में जो मुकाम हासिल किया है उसके लिए उन्होंने खूब मेहनत की है आज उन्हें बॉलिबुड में काम करते हुए पूरे 30 साल हो गए है 25 जून 1992 आज ही के दिन शारुखान की पहली फिल्म दिवाना रिलीज हुई थी हलाकि इस फिल्म में में लीड रोल दिवंगत एक्टर रिशी कपूर का था लेकिन सबसे ज्यादा जिस एक्टर की चर्चा हुई वो थे डेब्यो एक्टर शारुखान पहली फिल्म में ही उन्होंने लोगों को अपनी एक्टिंग से दिवाना बना कर उनके दिलों पर छाप छोड़ती थी टीवी से बॉलिबुड तक का सफर करने वाले शारुखान आज इंडस्टरी के टॉप एक्टर में शुमार है बाजीगर और डर जैसी ब्लोगबस्टर फिल्मों के साथ उन्होंने खुद को साबित किया शारुखान ने बॉलिबुड में अपने 30 साल के सफर में कई उतार चड़ाओ देखे लेकिन हार नहीं मानी और मेहनत करते गए और आज वो लाखों लोगों के लिए एक इंस्पिरेशन बन गए है बॉलिबुड में अपने 30 साल कुरे होने के इस खास मौके पर शारुखान ने ट्वीट कर अपने फ्रांस को शुक्री आदा किया किन खान का ये ट्वीट काफी भावो कर देने वाला है जो तेजी से वाइरल हो रहा है शारुखान ने अपने ट्वीट में लिखा कि काम कर रहा हूँ और अभी देखा आपका ये धेर सारा प्यार जो आप 30 साल से मुझ पर लुटा रहे हैं अभी एहसास हुआ कि आपको एंटर्टेन करने की कोशिश करते हुए मैंने अपनी आधी से ज़्यादा जिन्दगी निकाल दी है कल थोड़ा वक्त निकाल कर आप लोगों से बात करूँगा इस प्यार के लिए शुक्रिया इसके बहुत जरुरत थी पतादे कि शारुखान ने थिएटर से अपने करियर के शुरुआत की थी आज वो जिस मुकाम पर है उसे उन्होंने कड़ी मेहनत से हासिल किया है शारुखान जब थिएटर करते थे तब वो बहुत ही साधारण लुक में रहते थे इसके बाद दूरदर्शन पर आने वाले सीरियल फौजी और सरकस से एंटर्टेन्मेंट इंडस्टरी में कदम रखा और बिना रोके आगे बढ़ते रहे आज शारुखान बॉलिबूट के बाद चहां किंग खान किंग ओफ रोमांस जैसे नामों से मशूर है किंग खान ऐसे एक्टर हैं जिसने लोगों को सपने देखना सिखाया, प्यार करना सिखाया, जिन्दगी से लड़ना सिखाया और मेहनत करना सिखाया शारुखान 56 साल के हो गए है फिल्म प्रोजेक्ट की बात करें तो पठान, जवान, डंकी किंग, खान की अपकमिंग फिल्म में हैं इसके अलावा ब्रहमास्त्र, टाइगर थ्री, लाल सिंग चढधा और रोकेटरी, दननम्बी इफेक्ट में आपको उनका कैमियो रोल देखने को मिलेगा अब उनके फैंस बेसबरी से उनकी अपकमिंग फिल्मों का इंतिजार कर रहे हैं फिल्हाल इस खबर में तना ही, देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहे हैं वन इंडिया हिंदी के साथ बॉलिवूट के दबंग एक्टर सलमान खान 56 के हो गए हैं सुपरस्टार सलमान खान को इंडुस्ट्री में कई नामों से फुकारा जाता है इनमें जो सबसे ज्यादा पॉपुलर है वो है भाईजान सलमान को उनके फान से लेकर इंडुस्ट्री के उनके कई कलीक्स भाईजान कहे कर ही पुकारते हैं लेकिन वॉलिवूट एक्टरेस सारा अली खान ले जाने अन जाने में भाईजान को नराज कर दिया है भरी महफिल में सारा ने सलमान खान को कुछ ऐसा कह दिया कि भाई जान उनसे नराज हो गए हैं दरसल बीते दिनों अबुधाबी में आईफा अवोर्ड्स 2022 का आयोजन हुआ था जहां बॉलेबुट के कई सितारे पहुचे थे अवोर्ड्स शो को टीवी पर आज रात आज बजे दिखाया जाएगा इस बीच शो के कई प्रोमो वीडियोज सामने आ चुके हैं इन्हीं में से एक वीडियो ऐसा है जो इस समय शोशल मीडिया पर खूब चर्चाओं में है वीडियो में देखा जा सकता है कि सारा बातों ही बातों में सलमान खान को अंकल कह देती हैं जिसके बाद भाईजान को गुस्ता तो आता है लेकिन वो अपनी नराजगी जाहिर नहीं करते सल्मान इशारों ही इशारों में कहते हैं कि आपकी पिक्चर तो गई जिसके बाद सारा कहती हैं कि मेरी पिक्चर क्यों गई इस पर सल्मान कहते हैं कि आपने सब के सामने मुझे अंकल बुलाया इसके बाद सारा कहती हैं कि आप ही ने तो कहा था कि सब के सामने अंकल भुलाओ इसे सुनने के बाद तो इवेंट में आए सभी सितारे अपनी हसी पर कंट्रोल नहीं कर पाते और सभी जोर-जोर से हसने लगते हैं वहीं सलमान शांत खड़े हुजाते हैं वीडियो में देखा जा सकता है कि खुद सलमान और सारा भी इस मज़ेदार इंसिडेंट को इंजुआए करने लगते हैं दोनों को फिर 1997 की फिल्म जुड़वा के गाने पर थिरकते हुए भी देखा जा सकता है वीडियो पर लोगों के अलग-अलग रियक्शन्स आ रहे हैं एक यूजर ने लिखा सारा ने सलमान खान को गुसा दिला दिया है तो दूसरे ने कहा ये देखने के लिए और इंतिजार नहीं कर सकता कई लोग सारा के हूमर की तारिफ कर रहे हैं और उन्हें एंटर्टेनिंग बता रहे हैं शोशल मीडिया पर ये वीडियो खुब वारल हो रहा है तो वहीं वर्कफरंड की बात करें तो सारा अली खान लुकाचिपी 2 और गैसलाइट में नजर आने वाले हैं तो महीं सल्मान खान कभी एद कभी दिवाली गौट फादर टाइगर 3 में नजर आने वाले हैं फिलहाल इस खबर में तना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे हैं वन इंडिया हिंदी के साथ भारत और श्रिलंगा की महीला टीम के बीच इस वक्त तीन मैचों की T20 सीरीज के लिए जा रही है मकाबले की बात करें तो पहला मैच भारती टीम ने जीता और इसके बाद दूसरे मकाबले में शनिवार को टीम इंडिया ने जवर्दस जीत हासिल करते हुए सिरीज में दो जीरो से भड़त बना ली है साथ ही सिरीज पर भी कबजा कर लिया है बात करें मकाबले की तो श्रिलंगा की टीम पहले बलेवाजी करने उतरी शिलंगा के लिए टीम की कप्तान और साथ ही ओपनिंग बलेवाज ने शांदार बलेवाजी की और टीम के लिए 87 रन जोड़े दोनों ही खिलाडी जिनमें विश्मी गुणारतने और कप्तान चामीरा अट्टा पट्टू रही जिन्होंने 87 रन जोड़े और साथ ही टीम को बहतर शुरुआ दिलाए इस जोड़ी को पूजा वस्तरकार ने तोड़ा और टीम इंडिया को पहली सफलता थी इसके बार लगाता शिल्लंका के टीम के बले बाज एक के बाद एक आउट होते चले गए और कोई भी खिलाडी दोरे अंग तक नहीं पोच पाया भारती टीम के लिए सबसे ज़्यादा विकिट दिप्ती शर्मा ने चटकाई साथी रेनुका और राधा पूजा और हर्मन प्रीत को भी एक एक विकिट मिला बात करें अगर भारती बले बाजे की तो 126 रनों के लक्षे का पीछा करने उत्री भारती टीम को स्मृती मंदाना ने शांदार शुरुआ दिलाई 34 गेंदों में 49 रन की पारी खेलते हुए टीम को जीत दिलाने में एहम भूमिका निबाई इसके लावा बात करें अगर टीम की अन्य खिलाडियों की तो कप्तान हर्मन प्रीत कौर ने शांदार 32 गेंदों में 31 रन की पारी खेलते हुए टीम को जीत दिलाई और वह नोट आउट रही दिपती शर्मा के साथ अंत में साजेदारी की इसके लावा याशितिका भाटिया के साथ भी हर्मन प्रीत कौर ने साजेदारी करते हुए टीम को 127 रनों के स्कोर तक पहुचाया और 5 विकेट से जीत दिलाने में एहम भूमिका निबाई बता दें कि हर्मन प्रीत कौर ने टी 20 में मिताली राज के सबसे ज़्यादा रन बनाने के रिकौर्ड को भी तोड़ा और साथ ही उन्होंने शानदार बल्ले बाजी वी की अगर बात करें शिरलंका की गेंद बाजी की तो टीम के लिए ओशाधी ने दो विकेट चटकाए साथ ही इनो का भी दो विकेट चटकाने में काम्याब रही बराल अब तीसरे मुकाबला खेला जाएगा देखने वाली बात होगी क्या कुछ होता है आपकी क्या राय है क्रमेंट करके ज़र बताएं वीडियो को लाइक करें शियर करें और वन इंडियो को सब्सक्राइब करें नमस्कार पैंगलूरू के एम चिन्नस्वामे स्टेडियम में खेले जा रहे रंजी ट्रॉफी फाइनल मुकाबले में मंध्यप्रदेश की टीम ने चौथे दिन 536 रं बनाए तो वहीं चौथे दिन का खेल समाप्त होने तक मुंबई की टीम ने दो विकिट खोकर 113 रं बना लिये हैं आपको पता दे कि बारिश की वजह से चौथे दिन का खेल एक घंटा देड से खत्म हुआ तीसरे दिन की बात करें तो मध्यप्रदेश की टीम ने तीसरे दिन का खेल समाप्त होने तक 3 विकिट के नुकसान पर 368 रं बनाए थे वहीं चौथे दिन टीम अपने ओवरनाइट स्कोर में 168 रं ही आगे जोड सकी लेकिन इस 168 रं की वजह से मध्यप्रदेश 536 रं तक पहुँच पाया और मुंबई के खिलाफ 162 रं की बड़त पाकर इस मुकाबले में रंजी ट्रॉफी जीतने का दावेदार बन गया है आपको बता दे कि मध्यप्रदेश के लिए इस मुकाबले में यश्दूबे, शुभम शर्मा और रजत पड़िदार ने शतके पारी के लिए इन तीनों ही बल्लेबाजों की शतक के वजह से मध्यप्रदेश इस मुकाबले में मजबूत हो गया है चौथे दिन की बात करें तो बल्लेबाजी करने उतरी मुंबई की टीम ने दूसरी पारी में कप्तान प्रत्वी शौ के साथ यश्ष्वी जैस्वाल की बजाए हार्दिक तोमर को बल्लेबाजी के लिए भेजा ताकि मुंबई की टीम जितने हो सके उतने रन और जोड कर इस मुकाबले में वापसी कर सके लेकिन अब ऐसा दिखाई दे रहा है कि पांच में दिन मध्यप्रदेश की टीम रंजी ट्रॉफी 2021 के सीजन को जीत कर एक नया कीरतिमान रचेगी इस वक्त मध्यप्रदेश की टीम रंजी ट्रॉफी से मातर एक कदम दूर नजर आ रही है मध्यप्रदेश के लिए इस मुकाबले में हरे खिलारी ने शांदार प्रदर्शन करके दिखाया है वहीं आप मुंबई की बात करें तो मुंबई की टीम इस मुखाबले में पीछे है और पांचवे दिन रंजी ट्रोफी जीतने के लिए उन्हें किसी चमतकार की जरुरत है मुंबई के गेनबाज भी इस मुखाबले में धेर नजर आए जहां दूसरे और तीसरे दिन मुंबई के गेनबाज विकेट के लिए तर्चे वही चौथे दिन शम्स मौलानी ने पंजा मार कर चौथे दिन मुंबई को वापसी कर आई फिलहाल मुंबई की टीम इस मुखाबले में 49 रनों से पीछे है अगर पांचवे दिन मध्य प्रदेश की गिनबाज मुंबई के जल्दी विकेट निकाल लेते हैं तो फिर ये मुखाबला पूरी तरह से मध्य प्रदेश की गृफ्त में आ जाएगा इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लिया बने रही है वन इंडिया के साथ अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन खासत्वार पे फरस्टाफ के दौरान आपको excessive mental stress हो सकता है कोई पुराना matter आपके सामने आ सकता है जो आपके तनाव को और बढ़ा कर जा सकता है इसलिए सोच के समझ कर matters को सारे positivity के साथ अध्यन करके आगे बढ़ने की जरूरत है रुके हुए काम आपके आगे बढ़ने शुरू होंगे अगर वो चीज किसी निवेश से सम्मंद रखती हुई आपके सामने आती है या आप काफी समय से निवेश करने की सोच रहे थे कुछ property matters में आगे बढ़ने की सोच रहे थे और चलते चलते कुछ ब्लॉके जा रहा था वहाँ पर किसी एक व्यक्ति विशेश की तरह से आपको आज के दिन बहुमूल राय मिल सकती है आज के दिन investment point of view से काफी अच्छा दिन साबित हो सकता है अगर tactfully बिताया जाए तो बात करते हैं विर्शव राशी वालों के लिए स्वास संबंदी चिंताएं विर्शव राशी वालों आपके लिए बढ़ सकती है आज के दिन आपका और आपके माता या माततुलिक किसी सदस्य का स्वास्त आपको चिंता दे सकता है तो वहाँ पर आपको balance बनाए रखने की जरूरत है साथ ही साथ आज के दिन आपको अपने आपको तनाव रहित होने के साथ साथ अपने lifestyle improvement techniques पर भी काम करने की जरूरत है आज के दिन आपको अपने लिए थोड़ा सा निकालना चाहिए जहां पर आप आखलन कर सकें कि क्या situation किस तरह से चल रही है उसमें किस तरह का interventions किस तरह का मुल्यांकन करके कौन सा step आप अपनी आत्मिक शांती के लिए ले सकते हैं क्योंकि अगर आप आपने चिंतन आज के दिन करेंगे तो आप पाएंगे कि आपने काफी दुनों से अपने स्वास्त को या mental health को इग्नॉर करके आप चल रहे थे कामकाज के संदर्म में मिथुन राशी वालों आज के दिन आपको ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है लंबे समय से चल रहा तनाव कारिशेतर के संदर्म में आपको आज के दिन कोई ना कोई नुकसान पहुँचा कर जा सकता है इसलिए कारिशेत्र में कॉम्मिनिकेशन को क्लारिटी के साथ लेकर आगे बढ़ना है शब्दों का प्रयोग और जिस सेंस में आप बात कहा रहे हैं उसी प्रस्पेक्टिव में या उसी सेंस में सामने वाला आपकी बात को समझे इसकी आपको पूरी कोशिश करने चाहिए कारिशेत्र में पराकरम की वृद्धी होगी मन आपका शानत रहेगा लेकिन कॉमिनिकेशन पॉइंट अव्यू से आपको आज के दिन पॉजिटिव होकर क्लारटी के साथ बढ़ने की जरूरत है बात करते हैं करकराशी वालो के लिए करकराशी वालो आज के दिन के मैं बात करूँ तो आज के दिन पॉजिटिविटी को इंब्रेस करिये समाने तापकी परिस्थिती चलेगी कुछ खास उतार चड़ाव चीजों में देखने को नहीं मिलेगा, जैसे चल रही है, situations वैसे चलती रहेंगी, लंबी समय से चल रहा है, पारिवारिक तनाव साजा होता हुआ नजर आएगा, कुछ नई दिशा निर्देश सूचना संकेत आपको किसी मैत्रपूर्ण व्यक्ति विशेष से मिल सकते हैं, जो कारशेतर के संदर्व में आपकी उननती के लिए कोई ना कोई स्टेप लिया जा सकता है, या कारगर वो व्यक्ति हो सकता है, विदेश यात्रा से संबंदित, विदेश रहने इस्थान गमन से संबंदित, या वहाँ पर सेटल्मेंट से सब्सक्ति धंग से लेकर आगे बढ़िये, अगराइस रही है, डिस्प्लिन रही है, हाला कि फर्स्टाफ के दौरान थोड़ा असा आलस आपको सता सकता है, कारेशेतर में कुछ चीज़ों को महत्रपुन तथियों को इग्नॉर भी कर सकते हैं, तो आज के दिन के बाद आप उसमें महत्रपुन कोई स्टप भी ले पाएंगे, साथी साथ आज के दिन स्वास संबंदी चिंताएं भी आपको सेकंड हाफ के दौरान सता सकती है, खास तोर पे पेट संबंदी रोग से आपको साफधान रहने की जरूरत है, बात कर दें कनेराशी वालों के जरूरत है, स्ट्रेस फैक्टर्स को बैलंस आउट करिए, शब्दों का प्रयोग सोच के समझ के करिए, खास तोर पे निजी संबंदों में, क्योंकि यही आज के दिन से दरार डालने का काम कर सकते हैं, साथी साथ निवेश करने से पहले, सारे आयाम को सारे आसपेक्ट्स क सोच के समझ के आगे बढ़ने में ही पूर्टा आपको देखने को मिलेगी, कुल मिला के आज का दिन अगर टैक्ट्फुली बिताया जाए, तो काफी ज़्यादा लाबदा एक सिद्ध हो सकता है, बात करते हैं तुला राशी वालों के लिए, तुला राशी वालों आज के दिन की मैं बात करूं, तो आज का दिन जल्दबाजी में निवेश करने से बचा कर चलना है अपने आपको, इंपल्स पर आकर ना आक तो शॉपिंग करनी है, ना ही कोई इंवेस्मेंट पार्टन को आगे लेकर जाना है, अगर आपको लगता है कि आपके उपर कहीं से प्र टेंशन दे कर जा सकता है, अगर आप अपने प्रयासों में तेजी आज के दिन लाएंगे तो आपको 10-15 दिन के अंदर अंदर शुबता या शुब संकेत चीजों में देखने को मिलेगी, चले बात करते हैं व्रिश्चिक राशी बालों के लिए, व्रिश्चिक राशी बा आज के दिन आप प्राथमिक्ताओं के दाएरे को बढ़ाते हुए और ज्यादा चीजों में भी फोकस अपना बना रहे हैं, कारिशेत्र के एक्स्पैंशन के बारे में अगर आप सोचना चाहें तो परिस्तितियां आपके लिए नुकुल बन नहीं रहेंगी, मन आपका शा अधारन तरीके से एफेक्टिवली अगर आप मैनेज करने की कोशिश करें, तो आपके लिए सिचुएशन जवार पॉजिटिव होते हुए नजर आएंगी, बात करते हैं धनुराशी वालों के लिए, कारिशेत्र में धनुराशी वालों आज का दिन आपके लिए काफी चंताइं आपको सता सकती है, खास तोर पे परिवार पक्ष से आपको कुछ नकुछ नेगेटिविटी देखने को मिल सकती है, परिवार में चोटी मोटी बातों को लेकर बहस हो सकती है, संतान पक्ष से आज के दिन आपके चंताइं बढ़ सकती है, इसलिए आज के दिन आप कारेशेतर से संबंदी ट्रावल इंडिकेटेड है तो वो आपके stress factors को balance करती हुई जा सकती आपको rejuvenate करती हुई जा सकती और prepare कर सकती आगे आने वाली चुनोतियों के लिए तो कुल मिला कि आज के दिन कारेशेतर से थोड़ा सा आपको समय लेकर अपने उपर काम करने की जरूरत है जिसे कि आप rejuvenator feel कर पाएं बात करते हैं मकर राच्छी वालों के लिए मकर राच्छी वालों अगर आज के दिन के मैं बात करूँ तो आज का दिन आपके लिए नई उर्जा का एक प्रतीक बनमाना जा सकता है संबंधों में पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी परिस्थिती आपके लिए किसी व्यक्ति विशेश की तरफ से आ सकती है जो आपके रिष्टों में कोई अच्छी पॉजिटिविटी लेकर परिस्थिती बन सकती है साथी साथ लंबे समय से चल रहा पारिवाल एक चनाव साजा होता हुआ नजर आएगा लेकिन आपको सोच के समझ के आगे बढ़ने की जरूरत है महतरपूर्ण ये है कि आप साई समय पर किस तरह का महतरपूर्ण डिसिजन लेते हैं तो आज के दिन टाइमिंग का आपको ख्याल रखते हुए कोई भी डिसिजन लेने की जरूरत है बात करते हैं कुमराशी बालों के लिए कुमराशी रखिए साथी साथ काम का बोज बढ़ सकता है अपने आपको रिलाक्स रखने की कोशिश करिए प्रियोरिटी वाइज चीजों को हैंडल करने की कोशिश करिए क्योंकि पाइल अगर आपकी चीजे होंगी तो आपका तनाव या स्ट्रेस फैक्टर और एक्डिवेट होता विदेश सेट्लमेंट की परिस्तिती तेज तरीके से आगे बढ़ते हुई नजर आएगी खास तोर पर अगर डॉक्यमेंटरी प्रसीजर में डिले हो रहा था तो बात करते हैं मीन राशी वालों के लिए मन को शांत रखिए मीन राशी वालों पॉजिटिविटी को इंब् द्रण निश्रे और संकल्प करी आगे बढ़ते चलिए आप अपने आपको उर्जावान बनाएए परिस्टितियों को अपने फेवर में लाएए साथ ही साथ आज के दिन दृष्टी कोन को आज के दिन आपको और प्रबल बनाना है अपने चीजों को देखने के नजरिये क महराश्ट के सियासी संकट में एक जवर्दस्त मोडा गया है सिपसेना से बागी हुए एकनाथ सिंदे ने बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बनाने की कबायत शुरू कर दी है इंडिया टूडे की खबर के मुताबिक एकनाथ सिंदे सुक्रवार की रात गोहाटी से निकले थे उन्होंने बडोदरा में जाकर महराश्ट के पूर्व सियम और बीजेपी के दिगज नेता देवेंद्र फटनवी से मुलकात की ऐसे भी दाबे हुए कि अमित साभी बडोदरा में मौझूद थे लेकिन इसकी किसी ने पुष्टी नहीं की है कि अमित साभी बैठक में थे या नहीं मेडिया रिपोर्ट के मुताबिक गुहाटी के होटल में बागियों के साथ रह रहे एकनाथ सिंदे प्राइवेट जेट से सुक्रवार की रात बडोदरा रवाना हुए थे एकनाथ सिंदे ने बडोदरा में फटनवीस से मुलकात की उनसे मुलकात के बाद सिंदे सनिवार की सुबा 6 बज कर 45 मिनट पर गुहाटी बापस लोट गए दूसरी तरफ देवेंदर फटनवीस को लेकर दावा है कि उन्हें सुक्रवार की रात साड़े 10 बजे मुंबई एरपोर्ट पर देखा गया था सिंदे से मुलकात के बाद वो भी मुंबई लोट आए ऐसे भी दावे हो रहे हैं कि सुक्रवार की रात अमिद सा बटोदरा के सरकिट हाउस में मुझूद थे बड़ी बात यह है कि सनिवार की सुबा ही पत्रकारों के सवालों के जबाब में सिब सेना सांसत संजे राउद ने देवेंद्र फटनवीश को महराष्ट के सियासी संकट से दूर रहने की सला दी थी मैं देवेंद्र जी को एक सला दूंगा वो भी राजनीते में बहुत सालों से माहिच खिलारी है महराष्ट में लगातार गहराते सियासी संकट के बीच सनिवार को मुंबई के सिब सेना भवन में कारकारणी की बैठक भी हुई इसमें च्छा परस्ता उपास किये गए जिसमें बागी बिधायकों को किसी भी सूरत में माफ नहीं करने का फैसला भी लिया गया बैठक में नहीं आने वाले एकनाच सिंदे समेट 16 बागी बिधायकों को अयोग भोसित करने से जुड़ा नोटिस भी जारी किया गया जारी नोटिस में बागी बिधायकों को 27 जुन की शाम 5 बजे तक अनुपस्थित रहने पर लिखित जवाब देने को कहा गया है इन सब के भी सनीवार की साम ऐसी खबरे आई कि बडोदरा में देवेंदर फण नवीस और एगनाच सिंदे की मुलकात हुई है इस कबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ महरास्ट में सियासी रार की बीच शियुसेना के बागी विधायक बाला साहब ठाकरे के नाम से एक नई सियासी पार्टी को जन दे सकते हैं बागी शियुसेना विधायकों के साथ असम के गुहाटी में ठेहरे एकनाच शिंदे नई पार्टी बना सकते हैं शियुसेना के बागी विधायक दीपक केसर करने इस बात के संकेती हैं एनाई के साथ बाचीत में उन्होंने कहा कि हमारे पास 38 विधायकों का समर्थन है हम विधान सभा में एक नया दल गठित करेंगे इसका नाम बाला साहब ठाकरे शियुसेना हुका यह खबर उद्धव ठाकरे के नित्रतो वाली शियुसेना द्वारा विधान सभा सायोग ठहर क्लाने पर शिफ्ट हो चुकी है क्योंकि फलोर टेस्ट होते ही सरकार गिरने की पूरी संभावना नजर आ रही है वहीं पार्टी बचाने के लिए अब शियुसेना भागियों के किलाफ कारवाई की बात कर रही है इसके लिए डिप्टी स्पीकर से शिकायत की जा रही है औ अकेले पड़े उद्धो ठाकरे शियुसेना की राश्ट्रे कार्यकारणी की बैठक को संबोधित कर रही है जिसमें बागियों को सपष्ट संदेश देने की कोशिश की जा रही है ताकि शियुसेना में अपना सियासी रुद्वा कायम रख सकें क्योंकि राजनितिक हलकों से मिली जानकारी के अनुसार बताया जा रहा है कि भारी संख्या में शियुसेना सांसद भी बागी रुख अक्तियार कर सकते हैं बताते चले कि शिंदे गुट ने नई पार्टी बनाने की बात तो की है हाला कि नियमों के हिसाब से पहले अलग गु ये वन इंडिया हिंदी के साथ लेकिन इस बीच उन्हें महाराष्ट विधान सभा से एक जोरदार जटका लगा है महाराष्ट विधान सभा के डिप्टी स्पीकर नरहरी जिरवाल ने उनके अर्मानों पर पानी फेरते हुए अविश्वास प्रस्ताव को खारिच कर दिया है लिहाजा यहाँ से मायूसी ह लगने के बाद शिंदे गुट ने फैसला किया है कि वो अब सुप्रीम कोर्ट का रुख करेंगे शिंदे की ओर से ये फैसला ऐसे वक्त पर रिया गया है जब डिप्टी स्पीकर ने 16 बागी विधायकों को नोटिस जारी किया है उनसे 26 जून तक जवाब बांगा गया है आपको बता दें कि शिंदे गुट के विधायक अभी भी गुवाहाटी के एक रिजॉर्ट में बने हुए हैं इस बीच महाराष्ट के सियासी गलियारों में एक चर्चार ने जोर पकड़ा है कि एकनात शिंदे शिवसेना पर आधिपत्य नहीं जमाएंगे बलके अपने ग जिससे उद्धव के नेत्रित्व वाली शिवसेना के भी कान खड़े हो गए लिहाजा उन्होंने अगाडी मारते हुए सीधे चुनाव आयों के दर्वाजे पर दस्तक देने की बात कह डाली उद्धव ठाकरी की ओर से इस बात को लेकर पुर जोर आपत्ती जताई गई है क कि शिंदे गुट बाला सहब और शिवसेना के नाम का इस्तिमाल नहीं कर सकता इसे लिकर उद्धव गुट ने कारेकारनी की एक बैठक भी बुलाई जिसमें इस बात को लेकर प्रस्ताव पास हुआ कि किसी भी समूह या गुट को शिवसेना या बाल ठाकरे के नाम का इस् उद्धव ठाकरे पर छोड़ दिया इस तोरान उद्धव ठाकरे ने पार्टी के बागी विधायकों को लेकर कहा कि वे एक ऐसे बंपर बैठे हैं जो सुलग रहा है वहीं शिंदे पर व्यंक गस्ते हुए उन्होंने कहा कि एक नात शिंदे पहले नात थे अब दास हो चु इसके खिलाफ चुनाव आयोग जाने की बात कह डाली विरासत की सियासत को बचाने की जद्धो जहद और इस पर पनपे हालात अब उग्र होते दिखाई दे रहे हैं महाराष्ट में कुछ जगहों पर शिवसेनकों को उग्र होते देखा गया है पूरे में धारा 144 लगाई उधर शिंदेगुट में शामिल हुए विधायक तानाजी सावंद के ऑफिस में भी तोड़ फोड की गई है पूरे की शिवसेना प्रमुक का कहना है कि तोड़ फोड उनहीं के कारेकरताओं की ओर से की गई है चेतामनी भरे लहजे में उन्होंने कहा कि बागी विधायकों और गद्दारों को इसी तरह की कारवाई का सामना करना पड़ेगा इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ महराष्ट में जारी सियासी महा संग्राम लगातार गहराता जा रहा है शनीवार को मुंबई के शिप्षेना भवन में हुई राष्टिये कारकारणी की बैठत में च्छव परस्ताव पारिक किये गए बड़ी बात ये रही कि बागी बिधायकों को किसी भी सूरत में माफ नहीं करने का फैसला लिया गया शिप्षेना की राष्टिये कारकारणी की बैठत खत्म होने के बाद अनुपस्तित रहने वाले बिधायकों की चिंता जरूर बढ़ गई बैठत में नहीं आने वाले एकनाच सिंदे समेथ 16 बागी बिधायकों को अयोग घोशित करने का नोटिस जारी कर दिया गया जारी नोटिस में बागी बिधायकों से 27 जून की शाम 5 बजे तक अनुपस्तित रहने पर लिखित जवाब देने को कहा गया है कहने का मतलब है कि सियम उद्धव ठाकरे ने बागी बिधायकों के खिलाब सबसे बड़ी चाल चल दी है 16 बागी बिधायकों को भेजे गए नोटिस में पूछा गया है कि आपकी सदस्ता क्योंन रद कर दी जाए एक दिल पहले सुक्रवार को ही सिबसेना ने 16 बागी बिधायकों की सदस्ता रद करने की अरजी डिप्टी स्पीकर को दी थी नोटिस में इस बात का भी जिक्र है कि अगर बागी बिधायक जवाब नहीं देते हैं तो ये मान लिया जाएगा कि उनके पास जबाब देने के लिए कुछ नहीं है इसके बाद कानून के तहट कारवाई की जाएगी सिबसेना की राष्टे कारकारणी की बैठक के बाद संजेर आउपने मीडिया को जानकारी गी उन्होंने बताया कि पार्टी ने तै किया है कि जिसने भी गदारी की है उसे माफ नहीं किया जाएगा बागी बिधायकों की खिलाब काठोर कारवाई की जाएगी अगर कोई बैक्ती या पार्टी राजनीतिक फाइदे के लिए बाल ठकने के नाम का इस्तमाल करता है तो उसके खिलाब भी कारवाई होगी जिस लोगों ने कायों कितनी भी बड़े अबड़ा हो नेता हो मंत्री हो जुसने शिवसरा के साथ गतारी या भेमानी की है उनके उपर कठोर कठोर कारवाई करने के सर्वाधिकार हमने एक विजलोशन के नावादे पुढ़ ठकने हुद्द्धो इसके ऊपर अमल हो अगर अगर कोई अनदे चुछना-सी नाम काया दो हमें मंजूर नहीं उसका उपर लिगल आक्शन लिया जाए अगर जो छोड़ कर गए है वो लोग शिवसना का नाम से धिक्मत मांगे और अगर होट मांगते है तो आपने खूद के बाप के नाम पर मांगे एक तरफ 16 बागी विधायकों को नोटी चारी किया गया है दूसरी तरफ गुहाटी के रेडिसन बुलू होटल में बैठक के बाद एकनाच सिंदे ने 38 विधायकों की सुचीत जारी की थी आंखडों के हिसाब से समझे तो महाराश्ट की उद्धव ठाकरे सरकार को अल्वमत में लाने के लिए एकनाच सिंदे को 37 विधायकों की जरूरत है इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ महाराश्ट में शिव सेना वर्सस शिव सेना के बीच सियासी घमासान जारी है इसमें एक और है उद्धव ठाकरे वाली शिव सेना तो दूसरी और है एकनाच शिंदे वाली शिव सेना दोनों के बीच तलवारें खीची नजरा रही है महाराश्ट में जो जुबानी जंग अब तक मीडिया के कैमरों के सामने जारी था उसका टैंपरेचर अब और बढ़ गया है ठाडे में तो धाना 144 तक लगानी पड़ गई है एक और शिव सेना वरकर्स के एक धड़े में नाराजगी दिख रही है तो इस बीच शिव सेना के दूसरे धड़े मसलन एकनाच शिंदे वाली शिव सेना में शिंदे समर्थक 38 विधायकों के परिवारों की सुरक्षा हटा ली गई है इस बात से एकनात्शिंदे इस कदर खफा हुए हैं कि उन्होंने इसे लेकर CM उधव समेथ प्रदेश के ग्रह मंतरी और DJP को एक चिठे लिख डाली है जिसमें उन्होंने सरकार पर ये आरोप मढ़ दिया है कि 38 विधायकों के परिवारों की सुरक्षा का हटाया जाना दर असल दुर्भावना से लिया गया फैसला है उन्होंने सीधे सीधे चेतावनी भरे लहजे में ये तक कह डाला कि अगर विधायकों के परिवार जनों को कोई चोट पहुचती है तो उसके लिए कोई और नहीं बलकि सीधे मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, संजेराउत, आदित्य ठाकरे और शरद पवार ही जिम्मिदा को प्रोटोकॉल के अनुसार प्रदान की गई सुरक्षा को प्रतिशोध के रूप में अवैध रूप से वापिस ले लिया गया है यह उल्लेक करने की आवश्यक्ता नहीं है यह भयावाह कदम हमारे संकल्प को तोड़ने का एक और प्रयास है और NCP और कॉंग्रेस के गु यह जवाब दिया है उन्होंने शिन्दे के आरोपों को सरासर गलत बताया है अपने ट्वीट में ग्रह मंत्री दिलीप वलसे ने लिखा है ना तो मुख्यमंत्री और ना ही ग्रह विभाग ने राज्य में किसी विधाय की सुरक्षा हटाने के आदेश दिये हैं इस किये जा सकने लायक अस्तर शस्तर आदी लाए या ले जाए नहीं जा सकेंगे साथ ही किसी भी तरह के भड़काव पोस्टर लगाने पर भी प्रतिबंध लगाया गया है पुलिस की और से इस तरह के कदम एहतियाती तोर पर उठाये गए हैं इस खबर में फिलहाल इतरा ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रही है वर इंडिया हिंदी के साथ महराष्ट के महा संग्राम में हरुष सियासी किरदार पर जुबानी हमले हो रहे हैं जिसने सिमसेना या उसके नेताओं को चुनोती देने की कोशिश की एकनाथ सिंदे के बागी तेवर के चलते सिमसेना के लिए लगातार मुश्किले खड़ी हो रही है सिंदे कुट अपने 38 पिधायकों के साथ असम के एक होटल में टटा हुआ है दूसरी तरब सिमसेना सांसत संजे राउत ने एक बार फिर से कई मुद्धों पर बेवाक राय रखी मेडिया से बात करते हुए संजे राउत ने कहा कि सिमसेना राज और देश में बहुत बड़ी पाटी है इस पार्टी को बनाने में बाला सहाब ठाकरे, उद्धर ठाकरे और सभी कारकरताओंने खून पसीना बहाया है सिमसेना पर कोई भी आसानी से टाका नहीं डाल सकता केवल पैसे के दम पर कोई पार्टी नहीं खरीच सकता है संजे राउत ने बागी बिधायकों को बकरी बताते हुए मुंबई आने के चुनोती भी इसके साथ ही बीजेपी के दिगज नेता दिवेंद्र फटनवीस पर भी बड़ा हमला कर दिया पार्टी बहुत बड़ी है राज्य में और देश में इस पार्टी को बनाने में हमने खुन पसीना बहाया है बाला साथ ठाकरी जी हो उद्दव ठाकरी जी हो सबी कारे करता हो तो ये पार्टी इतनी असानी से कोई हैजाक नहीं कर सकता सोज भी नहीं सकता यह पार्टी हमारे खुन से बनी हुई पार्टी है शेकडों लोगों ने बलिदान दिया इस पार्टी के लिए सिप पैसा है किसे के पास और पैसे की बल पर कोई पार्टी खरिद नहीं सकता बखरी जैसे बेवे बेवे कर रहे है छोड़ दीजे ये बात अब भी मौका नहीं गया है कल भी रात को शरत पार साब और अजित पार साब जैंद्राव पाटिल प्रफुल पटेल सब मातुस रिपे आई थे उनके सामने उनके मौदूदगी में वहां से दस हैमिले ने आम से बात कि उनके मौदूदगी में अरे क्या बोल रहा है कौन किसके साथ है आईए आप महाराष्टाय में फ्लोर आप दा हाउस पर इसमें कितना दम है वो पता चलेगा और मैं बहुत ही जिम्मेदारी से और कॉन्फिरेंटली बोल रहा हूँ यह हवा की बात नहीं है संजे राउत कभी हवा में बात नहीं करता उद्दो ठाकरी जो चाहते है और हमारे पास क्या है कौन सी ताकत है मुझे मालूम है और जो बगावत पर उतराए है वो अपने विधाय की बचाए आप महाराष्टा से बाहर है भाई आप महाराष्टा में आकरे बात कर लिए किसी की सुरक्षा नहीं निकाली है यह जिम्मेदारी हमारी नहीं है लोगों का गुसा जरूर है अब तक गुसा जो है उसका विस्पोट नहीं हो है लेकिन हो सकता है अभी मेरे पास सांगले के लोग आए हमारे पुछना चाहते हैं हम लोग क्या करे अगर लोग भढ़क गए तो आग लग जाएगी मैं आपको बताना चाहता हूँ लेकिन सब को बोला है सायम रखो मुझे विश्वास है जब विधायक मॉंबई में आ जाएंगे तो हमारे पाले में आ जाएंगे मैं देवेंद्र जी को एक सला दूँगा वो भी राजनिते में बहुत सालों से माहिच खिला रही है आप इस जबेले में मत पड़िए फिर एक बार जो सुभा का हो गया था ना वो श्याम का हो जाएगा इस हमेले में मत पड़िए आप आप आपकी जो भी बच्ची कुची प्रतिष्टा है वो संभाल कर रखिए चुनाव में देखेंगे इस हमेले में आप मत पड़िए आप फच जाओगे नमस्कार मैं हो कुल लिदिवेदी और आप देख रहे हैं वन इंडिया हिंदी स्यूसेना में वर्चसु की लडाई के चलते धाई साल में ही महाविकास अगाडी सरकार पर संकट के बादल चाय हुए है महाराश की राजिनीती में हर रोज परिवर्तन हो रहा है पहली बार महाराश की गदि में बेठा स्यूसेनिक राजनीती में बगावद और राजनीती क दौपेज का शिकार हो गया है स्यूसेना में खीस्तान जारी है उद्धो की कुर्सी के साथ साथ उनकी पार्टी सिवसेना की कमान भी उनके हाथ से जाती हुई दिखाई दे रही है विधान सभा में सिवसेना का संख्या दल लगातार घट रहा है हालां कि इस बात के संकेत अम मिलने लगे हैं कि जल्द ही महाराष्ट में ये मामला निपटने वाला नहीं है महाराष्ट के लडाई लंबी चलने वाली है इसके पीछे एक बड़ा कारण है बागी मंत्री एक नाथ सिंदे दिन बदिन थाकतवर हो रहे हैं क्योंकि सिंदे सेना के पहले 33 विधायक थे जो गुरुवार को बढ़कर 38 हो गए 9 विधायक निर्दली हैं, 2 विधायक प्रहार जन्शक्ति पार्टी के हैं महराष्ट में सप्ता और स्युसेना के कबजे की लडाई स्पीकर तक पहुँच गई अब सभी की निगाह स्पीकर के कदम पर होगी क्योंकि गुरुवार को स्पीकर ने महादिवक्ता के साथ बैट कर बात्चीत की है ऐसे में फ्लोर्टेस्ट की संभावना भी बढ़ गई है अब सवाल है कि अगर फ्लोर्टेस्ट हुआ तो क्या होगा? अब आपको बताते हैं यह फ्लोर्टेस्ट होता क्या है? दरसल फ्लोर्टेस्ट में फैसला किया जाता है कि मौदूदा दल के पास सरकार में बने रहने या बनाने के लिए संख्या बल है या नहीं इसमें राजपाल किसी तरह का हंस्ता छेथ तो नहीं करते वही सुप्रीम कॉट के एक आदेश में कहा गया है कि राजिपाल को flow test के आदेश देने की शक्ति से वंचित नहीं किया जा सकता अगर राजिपाल को लगता है कि सरकार के पास सदन में संख्या बल कम है तो वो चाहें तो flow test के लिए बुला सकते हैं अब आपको बताते हैं flow test लेता कौन है कानून के मुताबिक अगर विधान सभा सत्र चल रहा है तो विधान सभा अध्यक्ष flow test के लिए बुला सकते हैं लेकिन अगर सत्र नहीं चल रहा तो अनुच्छेद 163 के तहर राजपाल flow test के लिए बुला सकते हैं याद रहे महराष्ट में अभी flow test के लिए राजपाल ही बुला सकते हैं क्योंकि वहाँ पर विधान सभा का सत्र नहीं चल रहा है अब अगर बात बहुमत साबित करने की आई तो महराष्ट की 288 विधायकों वाली विधान सभा में किसी भी राजनीतिक दल को अपना बहुमत साबित करने के लिए 144 विधायकों का समर्थन चाहिए होता है मौजूदा सरकार की बात करें तो M.V.A. सरकार में स्यूसेना के पचपन, N.C.P. के तिरपन, कॉंग्रेस के 44 विधायक इसके अलावा M.N.S., स्वाभिमानी पक्ष, राष्टी समाज पक्ष के एक-एक विधायक और 6 विधायक निर्दली हैं जिनका समर्थन सरकार को मिला हुआ है वहीं B.J.P. के पास 106 विधायक है जो महराष्टे में मुख विपक्षी पार्टी है अब बात कर लेते हैं उस समीकरण की जो एकनाच सिंदे की बगावत के बाद पैदा हुआ है एकनाच सिंदे के बागी होने के बाद कहा जा रहा है कि उद्धो सरकार अल्प मत में चल रही है क्योंकि सिंदे का दावा है कि सियूसेना के 38 विधायक उनके साथ है इसके अलावा 9 निर्डली दो प्रहार जनसकती पार्टी के विधायवकों का समर्थन सिंदे को मिला हुआ है इसके साथ ही अगर बीजेपी साथ हाई तो बीजेपी के एक 606 विधायकों के साथ सबसे बड़ी पार्टी सिंदे के साथ होगी ऐसे में आसानी से बहुमत साबित किया जा सकता है क्योंकि 38 सिंदे और 106 BJP कुल मिलाकर 144 यानि BJP और सिंदे की लोटरी लग सकती है अगर सरकार के साथ विधायकों की बात करें तो 114 विधायक ऐसे हैं जो सरकार के साथ है जिनमें न्सीपी के तिरपन, सिंदे के बचे हुए 17 है और कॉंग्रेस के 44 विधायक शामिल है तो वहीं सरकार के खिलाफ या आंकड़ा ज़्यादा बड़ा है जहां 164 कुल विधायक हो रहे हैं जो सरकार के खिलाफ खड़े हुए जिनमें बीजेपी के 106 हैं बागी शिंदे के 38 अन्न 20 विधायकों को सरकार के खिलाफ खड़ा हुआ देखा जा सकता है हला कि इस सब के बीच संजयराउत का एक अपना अलागी रुख है संजयराउत का दावा है कि विधान सभा में स्यूसेना का संख्याबल घटा जरूर है लेकिन शक्ति परिक्षण में बागी विधायकों का समर्थन MVA के साथ होगा राउत ने कहा है कि संख्या किसी भी वक्त बदल सकती है उन्होंने दावा किया है कि मुंबई लोटने के बाद सभी विधायक जो बागी हैं वो पार्टी के प्रति वफदारी की अस्री परिच्छा देंगे राउत ने पत्रकारों से बादचीत में स्वयकार कर लिया है कि बगावत के कारण विधान सभा में पार्टी का संख्या बल कम हुआ है उन्होंने कहा है कि बागी गुट ने परयाप्त संख्या बल होने का दावा किया है और लोगतंत्र संख्या बल पर ही चलता है लेकिन नंबर किसी भी वक्त बदल सकते हैं जब बागी विधायक लोटेंगे तो बाला साफ ठाकरे और सियुसेना के प्रति उनकी वफादारी की परिक्षा भी होगे यानि सबके अपने दावे हैं और सबकी अपनी आख्रे बाजी है इस सबके बीच जो पीछे छूट रहा है वो है महराष्ट महराष्ट का विकास मराथी मानुस जिसका विकास और उत्थान का दावा इन नेताओं ने किया था जो अब सत्ता की कुर्सी के लिए खींस्तान करते नजर आ रहें उमीद है अपने वर्चस्ट की लड़ाई के बीच जल्द ही वो जनता का खयाल लाएंगे और जनमानस के कारियों में फिर से रूची लेंगे आपको हमारी ये खबर कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं फिलाल इस खबर में इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहें वन इंडिया हिंदी के साथ नमस्कार महरास्ट्र में चल रहा सियासी शेहमात का खेल अपने आखरी पड़ाओ पर पहुँच गया है शिंदे को नए नाम के साथ पार्टी बनाने की बात कर रहा है तो शिवसेना नेता संजय राउत अपताकत दिखाने पर उतारू है दोनों तरफ मामला टेंशन वाला है बेहिसाब बैठके चल रही है बैठकों के बाद बयान भी सामने आ रही है नई नई रड़नीतियां बनाई जा रही है लेकिन इस बीच सवाल है कि जो कई दवा उट रहा है कि दो तिहाई शियुसेनिक विदायक बागी हो गए और उदो ठाकरे को भनक तक नहीं लगी इस सवाल को अब शियुसेना के संगी साथी भी उठाने लगी है दरसल आज तक की एक रिपोर्ट के मुताबिक एनसीपी नेताओं ने शियुसेना की टॉप लीडर्शिप पर ही सवाल खड़े कर दिये हैं एनसीपी के नेताओं का कहना था कि शियुसेना के अंदर इतनी बड़ी बगावत हो गई और उनके नेताओं को इसकी भनक तक नहीं लगी यह सब हैरान कर देने वाला घटना करम है NCP की बैठक में प्रमुखरूप से सवाल उठाते हुए कहा गया कि इतने बड़े स्तर पर बगावत हो गई और पार्टी नेतरत तो इस सब से बेखबर कैसे रह गया जो नेता सीम हाउस की बैठक में शामिल हुए थे वो अगले ही रोज बागी होकर महरास्टर से बाहर कैसे चले गए इसके साथ ही सवाल किया गया कि जमीनी स्तर पर कांद करने वाले कारेकरताओं के बीच आखिर क्या चल रहा है कोई प्रतिक्रिया क्यों नहीं आ रही है वहीं उद्धव ठाकरे ने इसका जवाब देते हुए कहा कि एकनाज शिंदेई बीजेपी के साथ जाने की बात कर रही थे जिसको मैंने मना किया था इसके अलावा उन्होंने कहा कि कुछ बागी विठायक उनके संपर्क में है वो उनसे SMS के जरिये बात कर रही है उम्मीद है कि वे मुंबई आएंगे तो फिर से संपर्क करेंगे और उनका साथ देंगे इसके अलावा उद्धव ठाकरे ने जवाब देते हुए कहा कि पार्टी कैडर को किसी भी प्रतिक्रिया के लिए मना किया गया था लेकिन आने वाले समय में पार्टी कारेकरता चुप नहीं बैठेंगे फिलाल के लिए इस खबर में इतना ही अब डेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ महराष्ट में मचे सियासी घमासान के बीच केंद्रियों मंत्री और भारती रिपब्लिकन पार्टी के अध्याक्ष रामदास अठावले ने पूर्व सियम देवेंद्र फर्णविस से मुलाकात की मुलाकात के बाद उन्होंने कहा कि शिवसेना में फैली अंद्रूनी कला से हमारा कोई लेना देना नहीं है उद्धर ठागरे और एकना शिंदे अपने बीच के विवात को खुद सुल जा लेंगे इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है इसके साथ ही उन्होंने कहा कि बागी विधायकों को सुरक्षा देनी चाहिए और उनके घरों और दफ्तरों पर तोड़ फोर नहीं होनी चाहिए सबस्क्राइब देखते हैके इतने मेले मतलब आपको फोड़ पर चले गए है सब्सक्राइब करने का कोई अधिकार को बिल्कुल नहीं है और अगर होता है तो यह अन्याकारग भुमिका होगी महाराश्रा में इसी तरह का इल्लीगल काम नहीं चलना चाहिए और टू धर्ट मेज़ोर डी से एकना सिंदे के साथ यह में चले गए है तो उनको मतलब सिव चना के माननेता मिलनी चाहिए और इसी तरह की दादागेरी करना अच्छी बात नहीं है जो तोड़पाट हो रही है इसको रूपने की आवशकता है लेकिन पूलिस के सामने इसी तरह की तोड़पाट हो रही है ए बात बिल्कुल नाजायश है और बहुत गंबिर बात है तो पूलिस ने ध्यान देने क्या हो शकता है उनके सभी MLA के घर को प्रोटेक्शन देने क्या हो शकता है आइसी दादागेरी बिल्कुल नहीं चलेगी और दादागेरी अगर करनी कुशित होगी तो दादागेरी को दादागेरी से उत्तर दिया जा सकता है इन सब के बीज सियम उद्धव ठाकरे ने शुषेना राश्ट्री कारेकारणी समीती के बैठक बुलाई और आगे की रणनीती पर चर्चा हुई बैठक में कई प्रस्ताओं पर मुहल लगी और मीडिया से बाचीत में संजे राउत ने कहा कि शुषेना के आगे फैसले खुद उद्धव ठाकरे लेंगे इसके साथी उन्होंने एकना शिंदे पर तंज कसा और कहा कि अगर बोट मांगना है या फिर पार्टी बनानी है तो अपने पिता के नाम पर करे बाला साहब का नाम लेने की जरूरत नहीं है बैराल महराष्ट की सियासत में लगातार नया मोड आता जा रहा है बागी विधायकों और सियम उद्धो के बीच जंग लगातार बढ़ती जा रही है कई विधायक सियम उद्धो ठाकरे का खेमा छोड़ सिंदे गुट में शामिल हो गये हैं बाजोद इसके संजराउद सरकार पर कोई खत्रा नहीं होने की बात कह रहे हैं इस ख़बर में फिलाल इतनाई अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ महराष्ट में सियासी संकट जारी है शनिवार को शिप्षेना की कारकारेनी की बैठक हुई इसमें बागी विधायकों के खिलाब कड़ी कारवाई का प्रस्ताव पास हुआ दूसरी तरफ सोला बागी विधायकों को अयोग ठहराने से जुड़ा नोटिस भी जारी किया गया इन सब के बिच महराष्ट के सियासी महासंगराम पर AI MIM चीप असलदी नोवैसी ने भी बयान दिया है उन्होंने समचार एजनसी AI से बात की और कहा कि महाविकास अगाड़ी को इस मामले पर विचार करने दे हम सामने आ रहे ड्रामा पर नजर रख रहे हैं यह बंद्रों का डांस लग रहा है एक साखा से दूसरी साखा में खूदने वाले बंद्रों की तरह काम कर रहे हैं यह सुनिय महराश्ट संकट पर असदुदील वैसी ने क्या कुछ कहा मुझे इस बारे में कुछ बोलना नहीं है वो महाविकास अगाड़ी जाने वो तैक करें वो उनका अंदोरुनी मामला है वो उस पर देखें वो फैसला करें हमको क्या करना है उसे उसकी सियासत में आप यहां बिल्कुल हैं हम बहुत बड़े हमारा रोल है और रहेगा मगर इस मसले में वो वो खुद देख लें क्या होगा नहीं मालों वो तैक करेंगे संजे राउथ का जैसे बयाना है कि सियसानी की रोट पर आएंगे इस इसको लेकर की लिए और रोट पर आएंगे तो आना चाहिए उनको लो 실ॉन का रहा हैических सिस्ट्व करें नि निए वो फैसला करें गए मे उनको कोन होता हूं मुझे मैशले करा मुझे ऐसी अरे ने ने अभी तो हम छोटे मोटे पॉलिटीशन हैं बड़े नहीं है इतने हम देख रहे हैं ना देख रहे हैं नजर रख रहे हैं हम देख रहे हैं कि वहाँ पर जो बंदरों का नाच हो रहा है एक जाड़ से दूसरे जाड़ को कूद रहा है कोई इस पेड़ से इस महराष्ट में जारी सियासी महा संगराम के बीच सनीवार को भी जबरदस्ट उतार चाहो दिखा शिपसेना ने कहा है कि वो बागियों के सामने जुकने वाली नहीं है दूसरी तरब शिपसेना के बागी बिधायकों के साथ असम में जम्मे एकनाथ सिंदे ने 38 बिधायकों का समर्थन पत्र जारी कर दिया शिंदे की तरब से जारी पत्र में 38 पिदायकों के हस्ताथ चर भी हैं दरसल महराश्ट में सियासी सह मात के जारी खेल के बीच हिंसा की खबरे भियानी शुरू हो गई है पूने में सिपसेना विधायक ताना जी सावंद के आपिस में पार्टी के कारकरताओं ने शनिवार को जम कर तोड़ फोड़ की इसके अलावा उनके दुकानों में भी तोड़ फोड़ की गई इस दोरान सिपसेनिक सावंद के खिलब नारेवाजी भी करते दिखे उन्होंने ताना जी सावंद के ऑफिस और दुकानों की दिवारों पर गदार लिख दिया ताना जी सावंद भी एकनात सिंदे के साथ गुहाटी में है एक दिल पहले सुक्रवार को भी शिबसेना के कुरला से बागी विधायक मंगेस कुडालकर के ओफिस में तोलपोड की गई थी इस हमले कारोप शिबसेना के कारकरताओं पर लगा था कुडालकर मुंबई के कुरला से शिबसेना के विधायक है वो सुक्रवार को गुहाटी गए थे और एकनाथ सिंदे के गुट में शामिल हो गए थे इसके पहले सिमसेनको ने महराष्ट के नासिक में बागी नेता एकनाथ सिंदे के पोश्टर पर भी कालिक पोती थी पोश्टर पर अंडे भी फेके गए और सिंदे के बिरोद में जोरदार नारेवाजी भी की गई थी इन सब के बिच सनिवार को पूले में सिब सेना के बिदायक ताना जी सावंत के आफिस में पार्टी के कारकरताओं ने जम कर तोड़ फोड़ की अ되는 पिसा कार्टी अ कि तो तो पूले में पूलें से की कार्टी में पार्टी महाराष्ट में महा अगारी सरकार स्यूसेना की फूट से जूज रही है पूरे मामले में लगतार वार पलट वार का खेल चल रहा राजी की सियासत दिन बदिन गरमाती दिख रही है इस बीच मौका पाकर निर्दली हिसांसद नौनीत राना ने उद्धो सरकार और संज रावत पर निशाना साधा है नौनीत राना ने वीडियो जारी करते हुए ग्रहमंत्री अमिश्ता से महाराष्ट में राष्ट पती सासन लगाने की मांग की है सूशल मीडिया पर नौनीत राना ने एक वीडियो शेर किया है जिसमें वो कहती है ये गुंडगर्दी बंद की जाए महाराष्ट में उद्धो ठाकरे गुंडगर्दी पावर का गलत इस्तमाल सम्विधान को खत्म करने वाला नियम राज्य मिल्ले कराए है उन्होंने कहा कि मेरी विंती है कि इनके परिवारों को सुरक्षा दी जाए साथ ही महाराष्ट में रश्टपती शासन लागों किया जाए उन्होंने कहा कि आप बताईए कि ये विधायक आखिर क्यों इनसे अलग होए है उन्होंने ग्रहमंति अमिश शा से हाथ जोड़ कर विंती की है कि बाला साथ की विचारधारा पर चलने वाले इन विधायकों के परिवारों को सुरक्षा दी जाए मैं अमीज शाजी से विनंती करूंगी चितने भी विदायक जो बाड़ा साहब के विचारधारों पे लेकर हिंदुत वादी विचारधारों को लेकर उद्दव ठाकरे को छोड़कर अपनी विचारधारों से जुड़कर वो अलग अपनी निरने ले रहे हैं उनके परिवार क को सिक्योर करना यह हम सब की जवाबदारिया ओर मैं अमिज शारी से विनंती करूंगे कि उनके परिवार को सिक्यॉर new दी जाए उनको सिक्यॉर किया जाए और हमारे महारास्ट्ण से उद्दव ठाकरे की गूंडे शाई कि Peru 32 में हमने मेरे हमारे महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे की गुंडा गर्दी और पावर का दुरूपियों और सभीदान को खतम करने वाला नियम इन्होंने महाराष्ट्र में लाया है ये 20 सालों में मैं आपसे विननती करूंगी जल्चे जल्द ये परिवारों को सिक्योर किया ज ये महाराष्ट्र में लगाये जाए इतनी में आपसे जरूर भी नंती करूंगी दरसल बागी विधायकों को लेकर शुसेना कारेकरताओं में पुस्सा देखने को मिल रहा है इसी के चलते पुरे में शुसेना के बागी विधायक ताना जी सावंध के दफ्तर में शुसेना कारेकरताओं ने तोड़ पोड़ की है इस दौरान कारेकरताओं ने उद्धो ठाकरे के समर्तन में नारेबा जीवी की इसी को लेकर अमरावती से निर्दली ए सांसर नौनीत राणा ने उद्धो ठाकरे पर हमला बोलते हुए फीडियो शेर किया पतादे कि इस उसेना के नेता संजे राउत ने पुणे में बागी विधायक ताना जी सावंत के दफ्तर में हुई तोड़ पोड़ को सही करार देते हुए कहा था कि ये केवल एक्शन का रियक्शन है उन्होंने कहा कि शेर उसेना की भासा में सभी विधायकों को जवाब दिया जाएगा और इसी वज़े से ये रियक्शन अबराज्य में हर जगए दिखेगा इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे ये वन इंडिया हिंदी के साथ महाराष्ट में शिव सेना दो फाड होने की कगार पर है उद्धव ठाकरे ने पहले मनाने की कोशिश की फिर पद छोड़ा फिर छोड़ा सरकारी आवास और तो और शिंदे का पार्टी में पद और कद बढ़ाने की भी पेशकश की लेकिन मजाल क्या कि एकनात शिंदे टस से मस हुए हों वे लगातार अपने रुख पर कायम बने हुए हैं उन्होंने जता दिया है कि मान मनवल के लिए अब बहुत देर हो चुकी है लिहाजा पार्टी का विभाजन तह है इस बात से शिवसेना में खुद उधव और उनके वफादार सहयोगी आहत है पार्टी में इस तरह के बिखराव को लेकर संजराउत कई बार संकेतों की भाशा में बीजेपी को घेर चुके हैं उस पर आरोप मढ़ चुके हैं और ऐसा होने के लिए सियासी शड्यंतर तक बता चुके हैं ऐसे में इसे तंजपूर्ड ढंग से महरास्ट में ऑपरेशन लोटस भी कहा जा रहा है बीजेपी हाला की इसे लेकर शांत मुद्रा में बनी हुई है इसे शिवसेरा का आंतरिक मसला बता कर वो लगभग मौन बनी हुई है वो और बात है कि महरास्ट के राजनितिक संकट को लेकर विरोधी दल बीजेपी पर प्रहार कर रहे हैं इस बीच कनहिया कुमार ने भी बीजेपी को निशाने पर लिया है इसे लेकर उन्होंने एक टुइट करते हुए बीजेपी पर तंज कसा है अपने ट्वीट में कनहिया कुमार लिखते हैं कि इसे औपरेशन लोटस नहीं बलकि औपरेशन लोटस कहा जाना चाहिए कनहिया कुमार की और से एसा बयान तब सामने आया है जब महाराष्ट में पनपास सियासी संकट और गहरा गया है शिवसेना तूट के कगार पर है एकनात शिंदे अपने गुट को लेकर नामों पर विचार मिमर्श कर रहे हैं तो इस बीच महाराष्ट के कुछ जिलों में तनाव बढ़ता दिखाई दे रहा है शिंदे के ग्रहजिले ठाणे में धारा 144 लगानी पड़ी है ताकि किसी तरह की अराजकता की संभावना को कम किया जा सके ठाणे में पुलिस ने निशेधाग्या लगा दी है ऐसे में इस शेतर में किसी भी प्रकार से हिंसावे प्रयोग किये जा सकने लायक अस्तर शस्तर आदी लाने या ले जाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है साथ ही किसी भी तरह के भड़काऊ पोस्टर लगाने पर भी प्रतिबंध लगाया गया है पुलिस की ओर से इस तरह के कदम एहतियाती तौर पर उठाए गए हैं इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रहे हैं वन इंडिया हिंदी के साथ महरास्ट में सियासी टकराओ जारी है शूसेना वर्सेज शूसेना के इस पूरे सियासी घड़ना करम के बीच रोजाना नई नई रणनीत देखने को मिल रही है दो पालों में बटे शूसेना फिलहाल अपना अस्तित तलाश रही है लेकिन इस बीच बॉलिवुट की चर्चित अभीनेते कंगना रनौत और उद्धव ठाकरे की बीच चली रार फिर से चर्चा में है दरसल कंगना रनौत का एक पुराना वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वारल हो रहा है इस वीडियो में कंगना रनौत कह रही है कि उद्धव ठाकरे का घमंड टूट जाएगा कंगना रनौत का यह वीडियो साल 2020 का है जब अभिनेतरी का ओफिस पर बींसी ने कारवाई की थी और बुल्डोजर चला दिया था उन दिनों अभिनेतरी ने उद्धव ठाकरे को निशाना बनाते हुए कहा था कि उद्धव ठाकरे तुम्हें क्या लगता है कि तुमने मुझसे बदला लिया है आज मेरा घर टूटा है कल तुम्हारा घमंड टूटेगा इसके अलावा कंगना रनाउत का एक और वीडियो वायरल हो रहा है इसमें मैं कहती है कि जब भी कोई व्यक्ती औरत का अपमान करता है उसका पतल जरूर बोता है उद्व ठाकरे तुझे क्या लगता है कि तुने फिल्म माफिया के साथ मिलके मेरा घर तोड़के मुझसे बहुत बड़ा बदला लिया है आज मेरा घर टूटा है कल तेरा घमंड टूटेगा यो वक्त का पहिया है याद रखना हमेशा एक जैसा नहीं रहता है आपको बता दें कि बीमसी ने साल 2020 में कंगना रनौत के मुंबई स्थित आफिस में जमकर तोड़ फोर की थी इसके बाद अभी नेत्री ने बीमसी के खिलाफ बॉंबे हाई कोड का दरवाजा खटखटाया था और मुआवजे की मांग की थी इस मामले में कोड का फैसला भ अधालत के फैसले के बाद कंगना रनौत ने ट्वीट किया था जब कोई व्यक्ती सरकार के खिलाफ खड़ा होता है और जीतता है तो यह व्यक्ती की जीत नहीं बलकि लोक्तर की जीत नहीं है ये पूरा मुद्धा उस वक्त काफी चर्चा में रहा था जो एक बार फिर वा जम्बू कश्मीर की पूर मुख्यमंत्री और पीडीपी प्रमुख महबूबा मुफ्ती ने आज केंदर की मोधी सरकार पर जमकर निशाना साधा उन्हों ने कहा कि इस देश को जवाहरलाल नहरू, इंदरा गांधी, राजीब गांधी जैसे नेताओं के खून पसीने से ब वो आपको मार कर धन प्राप्त करते हैं, मैं उनसे बंदुक उठाना बंद करने का रोध करती हूँ, मैं मॉल्वी सन रोध करती हूँ कि पंडितों को हमारे संसाधन गोशित करें, उन पर कई हमले हुए नहीं होने चाहिए थे बढेव और चाहिपए हूँ आखि बाश्बाश्ट आ जानि आपको में वाजब कर गूए नहीं हुए टूंट स्टम आझाभी बढश्टा में विसक घू बाश्टाव थेन्ट में दो आखिए नियों नहीं प्रोड़ साथ अप्साइश्टा नहीं नहीं हूँ पस्या है घ इसके साथ ही महभूबा मुफ्ती ने शोपिया में हुए सूमो धमाके का भी जिक्र किया उन्होंने कहा कि सूमो में हुए धमाके में चालक शौकत एहमर शेख को गिरफतार कर लिया क्या और उसे हिरासत में ले लिया क्या तो फिलाल के लिए इस खबर में इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहिए One India हिंदी के साथ मुंबई में सोशल एक्टिवेस्ट तीस्ता सीतलवार के आवास पर गुजरात ATS की टीम ने अचानक दबिश दी उन्हें गिरफतार किया गया और वहां से उन्हें सिधे सांता क्रूस थाने लिजाये गया जहां उनके अलावा दो पूर्व IPS अधिकारियों के खिलाफ FIR दर्श की गई है उन पर ये कारवाई एहमदाबाद सिटी की अपराद शाखा के इंस्पेक्टर दर्शन सिंग बरार की शिकायत पर की गई है तीस्ता सितलवाड और पूर्व IPS आर्वी श्रीकुमार और संजीव भट के खिलाफ ये कारवाई गुजराद दंगा मामले में जोटी जानकारी देने के आरोप में की गई है दर्श FIR के मताबिक इस मामले में आरोपियों ने जाक्या जाफरी के जरीए कोर्ट में कई आचिकाय दी थी जबकि SIT समेट अन्य आयों को गलत जानकारिया दी थी आज तक की एक रिपोर्ट के मताबिक गिरफतार किये गए पूर्व IPS अधिकारी आर्बी श्रीकुमार को लेकर जोजानकारिया सामने आई हैं उसके मताबिक गुजराद दंगा मामले में सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इस मामले में सीम की बैठक में शामिल होने के दावितारों के बयान राजनीतिक तोर से संसरी पैदा करने वाले थे आपको बता दें कि इस संबंध में पूर्व IPS आर्मी श्रीकुमार के अलावा हेरेन पांडिया और संजीव भट ने SIT के सामने जो बयान दर्ज करवाए थे वे जूठे और निराधार साबित हुए थे बाद में जब इसकी जाच परख की गई तो मालूम पड़ा कि लॉए और की समिक्षा के लिए जो बैठक बुलाए गई थी उस बैठक में वे शामिल ही नहीं हुए थे वही 24 जून को गुजरात दंगा मामले में सुप्रीम कोर्ट ने SIT की रिपोर्ट के खिलाफ जाकिया जाफरी की ओर से दायर याचिका को रद कर दिया था इसे रद करते हुए कोर्ट ने टिपड़ी की थी कि इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि तीस्ता इस पूरे मामले में इसी वजह से घुशी रही क्योंकि जाकिया जाफरी इस मामले में असल पीडित है कोर्ट ने अपनी टिपड़ी में ये भी कहा था कि तीस्ता अपने हिसाब से इस मामले में मदद के बहाने इसे नियंतरित कर रही थी और अपने हिद को साधने की भी कोशिश कर रही थी इस खबर में फिलहाल इतना ही सुप्रीम कोर्ट ने 2002 गुजरात दंगे के मामले में असाइटी की ओर से पीम नरेंद्र मोदी को दी गई क्लीन चीट बरकरार रखी है कोर्ट ने असाइटी के काम की तारीफ करते हुए कहा कि राज़ प्रिशासन के कुछ हधिकारियों की लापरवाही का मतलब ये नहीं राज़ प्रिशासन की ये साजिश थी मैं सुप्रीम कोर्ट के फैतले के बाद ग्रे मंत्री अमिशा ने अनाई को दिये इंटर्विव में कहा कि पीम मोदी पिछले 18 सालों से भगवान शंकर की तरह विश्पान करते रहे लेकिन किसी से कभी भी कुछ नहीं कहा उन्होंने कहा कि मैंने प्रधान मंत्री मोदी को नज़्दीक से इस दर्द को जेलते हुए देखा है क्योंकि न्याईक क्रक्रिया चल रही थी तो सब कुछ सत्य होने के बावजूद भी हम कुछ नहीं बोले बहुत मजबूत मन का आदमी ही ये स्टेंड ले सकता है दिखे सबसे पहले क्लीन चीट नहीं है मैं इसके बारे में बात में बात करूंगा सुप्रिम कॉट ने पूरे आरोपों को खारीज किया है और आरोप क्यूं घड़े गए इसके बारे में भी सुप्रीम कौट ने कहा है एक प्रकार से आप कह सकती हो कि सुप्रूम कौट ने आरोब पोलिटिकली मोटिवेटेड है ये भी सिद्ध कर दिया है सुप्रीम कौट के जजमेंट ने सिद्ध किया है जहां तक कैसा लगा का सवाल है 18-19 साल की लड़ाई देश का इतना बड़ा नेता एक सब्द बोले बगर सभी दुखों को भगवान संकर के विश्पान की तरह गले में उतार कर सहन करकर लड़ता रहा और आज जब अन्त में सत्य सोने की तरह बारा है चमकता हुआ बारा है तो आनन्द ही होगा मैंने बहुत नद्दीक से मोदी जी को इस दर्द को जिलते हुए दिखा है इस आरोपों को जिलते हुए दिखा है और सब कुछ सत्य होने के बावजूद भी क्योंकि नाएक प्रक्रिया चालू है हम कुछ नहीं बोलेंगे इस टेंड को कोई बहुत मजबूत मन का आदमी ही इस टेंड ले सकता है इसके साथ ही अमिर्शा ने कहा कि मोदी और बीजेपी के खलाब करीब दो दर्शक से दुश प्रचार चले रहा था उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोट ने सभी आरोपों को खारिज कर दिया आप कह सकते हैं कि सुप्रीम कोट के फैसले ने ये सिद्ध कर दिया कि सभी आरोप राजनितिक रूप से प्रेडित थे उन्नीस साल के बाद सुप्रीम कोट के खंड़पिट ने आज जो जज्जमेंट दिया है उस जज्जमेंट से मोदी जी पर लगे हुए सारे घलत आरोप को खारीच कर दिया गया है और ये भी कहा गया है कि कुछ लोगों ने उस आरोपों को पोलिटिकली मोटिवेटेड तरीके से लगाया था विस्टेड इंट्रेस था तौन थे वो आपके हिसाब से ना मैं बताता हूँ बाद में और तीसरा इस से भारतिय जनता पार्टी की सरकार पर जो धब्बा लगा था वो भी धुला है और मोटिजी जैसे वैस्विक नेता पर जो घलत आरोप लगाये थे मैं मानता हूँ कि लोग तंत्रन के अंदर मोटिजी ने संभिधान का संद्मान कैसे हो सकता है इसका एक आदर्स उदाहन सभी राजनिती में काम करने वालों लोगों के सामने करा है मोटिजी की भी पुत्ताच हुई थे किसी ने धर्णा प्रदसन नहीं करा था देश भर से कारे करता आकर मोटिजी के समर्थन में सॉलिरालिटी के लिए खड़े नहीं हुए थे हम कानून को कॉपरेट की थे आपको बता दें कि जश्टिस ए एम खान विलकर दिनेश महश्वरी और सीटी रवी कुमार की बेंच ने 452 पन्नों में फैसला सुनाया सुनमाई के दोरान कोट ने कहा कि जो छान बीन हुई उसमें ऐसा कोई तत्थ है नहीं जो बताया कि अल्प संख्यक समुदा के खलाब हिंसा के लिए हाई लेवल पर साजिश रची गई थी इस खबर में फिलाल इतना ही अफडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ बिहार के राजदानी पतना में शनिवार को एक बार फिर से बिमान हाथ सटल गया पतना एरपोर्ट से उरान भरने के ठीक पहले गुहाटी जा रही स्पाइस जेट की फ्लाइट में तकनीकी खरावी आ गई जिसके बाद प्लेन को रनवे से बापस लोटा दिया गया रिपोर्ट्स के मुताबिक स्पाइस जेट का प्लेन पटना से गुहाटी के लिए टेक ओफ करने वाला था, टेक ओफ के दौरान ही वार्निंग लाइट जलने लगी, जिसके बाद टेक ओफ को कैंसिल कर दिया गया, इस फ्लाइट में करीक 50 यातरी सामिल थे, गरसब स्पाइ इसनों पहले भी पटना से नई दिल्ली जारी स्पाइस जेट की फ्लाइट के इंजन में बर्ड हिट हो गया था, इस कारण इंजन में आग लग गई थी, बात में पाइलेट ने सूज बूच के साथ प्लेन को पटना एरपोर्ट पर लेंड करा दिया था, उस फ्लाइट मे 185 पैसेंजर्स के अलावा कुरू मेंबर्स भी मौजूद थे, इस कावर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ NDA की राष्टपती पत के उमिदबार द्रापदी मुर्मू ने शुक्रवार को अपना नमांकन दाखिल कर दिया इस मौके पर PM नरेंद्र मोधी समित कई दिगजनेता मौजूद रहे NDA की राष्टपती पत की उमिदबार के लिए BJP लगातार समर्थन चुटा रही है इसी बिच द्रापदी मुर्मू ने TMC प्रमुक और पश्चिम बंगाल की CM ममता बनर्जी से समर्थन की अपील की PTI की रिपोर्ट के मुताबिक द्रापदी मुर्मू ने पश्चिम बंगाल की CM ममता बनर्जी से फोन पर बात चीत की इस दोरान उन्होंने ममता बनर्जी से समर्थन देने की अपील की रिबोर्ट के मुताबिक मम्ता बनर जी ने NDA की राष्टपती पत की उमिद्वार द्रौपदी मुर्मू को शुब काम नाए दी, लेकिन राष्टपती चुनाओ में उनने समर्थन देने पर कुछ नहीं कहा NDA की उमिदवार द्रौपदी मुर्मू ने ममता बनर्जी के अलाबा कॉंग्रेस सद्यक्ट सोनिया गांधी, जारखंड के सियम हेमंत सोरेन और NCP चीप सरद पवार से भी बात की उन्होंने तमाम बड़े दलों से समर्थन मांगा है सभी ने द्रौपदी मुर्मू को राष्टपती चुनाओं के लिए सुबकामनाय दी रिबोर्ट के मुताविक नमांकन दाखिल करने से पहले तमाम नेताओं को फोन किया गया था दरसल विपक्ष ने यस्वंत सिना को राष्टपती पत का उमिदबार बनाया है 27 जुन को दिल्ली में राष्टपती पत के उमिदबार यस्वंत सिना अपना नमांकन दाखिल करेंगे रिबोर्ट के मुताविक मम्ता बनर जी ने द्रौपदी मुर्मू से कहा कि पाटी तै करेगी कि क्या करना है अगर सियासी समिकरन की बात करें तो मम्ता बनर जी का द्रौपदी मुर्मू को समर्थन देना संभव नहीं है ऐसा इसलिए कि यस्वंत सिना राष्टपती पत के उमिदबार है बिपक्ची दलो ने यस्वंत सिना को अपना उमिदबार बनाया है इसके पहले भी मम्ता बनर जी ने राष्टपती चुनाओ को लेकर दिल्ली में कई नेताओं के साथ बैठक की थी उनकी कोशिश बिपक्च के उमिदबार के लिए समर्थन चुटाना था अगर राष्टपती पत के चुनाओ की बात करें तो 18 जुलाई को मतदान होगा यदि द्रौकदी मुर्मु को जीत मिलती है तो वो पहली आदिवासी और दूसरी महिला राष्टपती होंगी मौजूदा राष्टपती रामनात कोविंद का कारेकाल 24 जुलाई को समाप्त हो रहा है इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ राष्टपती चुनाब में एंडिया ने दुरौपती मूर्मू को उमीदवार बनाया है बीजेटी की आदिवासी कार्ड ने विपक्ची दिलो को भी राष्टपती चुनाब में समर्थन के मुद्दे पर पसुपेश में डाल दिया है पुरिशा से आने वाली आदिवासी नेता दुरौपती मूर्मू ने बच्ची खेमे में सेंड लगा दिया है बता दे आज बीजेटी चीफ मायवती ने मूर्मू को राष्टपती चुनाब में समर्थन देने का एलान किया है उन्होंने का है कि आदिवासी समाज BSP के मूर्मेंट का खास हिस्सा है इसलिए हमने दुरौपती मूर्मू को समर्थन देने का एलान किया है परत्मान समय में इसी कड़ी में राष्टपती चुनाब में अपना फैसला खुद लेने के लिए सर्तंत्र आजाद है जिसके तहती हमारी पार्टी ने आदिवासी समाज को अपनी मूर्मेंट का खास हिस्सा मानते हुए द्रोपती मुर्मियू को राष्टपती पद के लिए अपना समर्थन देने का फैसला लिया है और हमने यती महत्रपुन फैसला बीजेपी वे इनके अंडिये के पक्षवे नहीं और ना ही इनके विपक्ष यूपिये के विरोध में कोई सोच कर लिया है बलकि अपनी पार्टी वे मुव्मेंट को विशेज ध्यान में रखकर ही एक आदिवाची समाज की योग्य वे करमठ महला को देश का राष्टपती बनाने के लिए ये खास फैसला लिया है हलाके वे कितना फिरिली होकर वे बिना किसी दवाग के कारे कर पाएगी ये तो आगे चलकर समय ही बताएगा अंत में अब मैं अपने आदिवाची समाज की महला को देश का राष्टपती बनाने के लिए अपनी पार्टे का बोट देने का एलान करते हुए अपनी बात यहीं समाग करती हूँ मैं ये ये फैसला ना तो बीजे पी या ए एनडिये के पक्ष में नही विपक्ष के विरोध में लिया है मायवती ने ये भी साफ किया कि हमने ये फैतला अपनी पार्टी और आंदलन को ध्यान में रखते हुए लिया है गौर्टलब है कि बसपा दलित मुव्मेंट में उपजी पार्टी है पार्टी का बेज वोट बैंक पी दलित है एंदीय केंडिडेट दरावपती मुर्मु आधिवासी समुदाय से आती है ऐसे मैं बसपा भी इस पर सोपेश में फसीती की दरावपती मुर्मु का समर्तन करे या विपक्षी दलों के उमीदवार पूर्ट केंद्रेमंत्री यश्वन सिना का आपको बताते हैं द्रौपती मुल में एंडिया की राश्पती पत की उमीद्वार है वो इससे पहले जहरकंट की पहली महीला राज्येपार ले चुकी है। सत्ताधारी एंडिया का उमीद्वार होने के दाते उनकी जीत तैमानी जा रही है। ऐसा होने पर वो देश की पहली आदिवासी महीला राश्पती होंगी बीएसपी का समर्टन मिलने से एंडिया की उमीद्वार को और मजबूती मिली है। इस ख़पर में फिलाल इतना ही बनलिया बनलिया हिंदी के साथ। देश में राश्पती चुनाव को लेकर अब सियासत तेज हो गई है। एक विपक्षी उमिद्वार का चैन करने के लिए 15 जून को एक बैठक बुलाई थी। जिसमें केवल चैनित पार्टियों को आमंतरीत किया। जब शरत पवार ने 21 जून को एक बैठक बुलाई तो भी बीएसपी को आमंतरीत नहीं किया गया। ये उनके जातिवादि उद्देशों को दर्शाता है। ब्यसपी सुप्रीमों मैयावती ने बड़ा एलान करते हुए द्रॉक्ती मुर्मू के समर्थन की बात कही। आगे मायवती ने कहा कि हमारी पार्टी ने आदिवासी समाज को अपने मूवमेंट का खास हिस्सा मानते हुए द्रौकति मुर्मू को राश्टपती पद के लिए अपना समर्थन देने का फैसला लिया है। इसके साथ ही मायवती ने ये भी साप किया, कि हमने ये फैसला एंडिये के पक्ष में या यूपिये के विरोध में नहीं लिया, बलकि अपनी पार्टी के मुवमेंट को ध्यान में रखते हुए एक आदिवासी महिला को देश की राश्पती बनाने के लिए ये फैसला लिया इस खपर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है बन इंडियाज हिंदी के साथ भारत में मांगाई ने आम जन जीवन को अस्त बेस्ट कर दिया है हालात ऐसे हैं कि आम से लेकर खास जनता तक मांगाई से प्रभावित है पेटरॉल डीजल से लेकर LPG और खाने पीने के सामान भी महंगे हो गए हैं दुनिया के कई दूसरे देशों में भी मांगाई ने रिकॉर्ड तोड़ दिया है इसी बिच AIMIM चीप असदुदीन ओवैसी ने देश में जारी महंगाई को लेकर PM नरेंदर मोदी पर निशाना साधा है ओवैसी ने ट्विट करके बढ़ती महंगाई पर मोदी सरकार पर जोरदार तंज कसा है ओवैसी ने ट्विट में लिखा ये सजबी परदान मंतरी सिरी नरेंदर मोदी जी के नेदरित्म में महंगाई नई उचाईया छू रही है ये हमारा सौभाग है कि हमें ऐसे परदान सेवक मिले हैं मोदी जी लगता है कि आप कहीं और बीजी है टेंसन मत लीजिए आपके आठ साल के राज की बदोलत देश बास्यों की सहन सक्ती भी नई उचाईया छू रही है अपने ट्विट के साथ असदुदीन ओवैसी ने एक चाट भी सेर किया है जिसमें उर्जा, कपड़े और खाने पीने से जुड़े सामानों की लिश्ट और उनके बढ़ते दामों का जिक्र है बताते चले कि AIMIM चिप असदुदीन ओवैसी लगतार केंदर सरकार पर जुवानी हमले करते रहते हैं इसके पहले ओवैसी ने अगनिपत स्कीम को लेकर भी मोदी सरकार पर निशाना साथा था उन्होंने अगनिपत स्कीम को बापस लेने की मांग की थी अब ओवैसी ने मांगाई के मुद्दे पर मोदी सरकार को गेरा है इस ख़बर में फिलहाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ हिमाचल प्रदेश विधान सभाद चुनाओ को लेकर आम आदमी पार्टी पूरी तरह से संजीदा दिखाई दे रही है लिहाजा पार्टी के सयोजक अर्विंद केजरिवाल एक बार फिर से हिमाचल दोरे पर पहुँचे है उनके साथ पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान भी कुल्लू पहुँचे भुंतर एयरपोर्ट पर पार्टी कारेकरताओं ने उनका ग्रेंड वेलकम किया करीब 300 मीटर तक विरत यातरा पर भी सवार दिखाई दिये इस दोरान सैकडों की संख्या में पार्टी कारेकरताओं ने तिरंगा यातरा निकाली यहाँ से केजरिवाल का रत धालपूर पहुँचा जहां उन्होंने प्रदेश सरकार पर स्वास्थ, शिक्षा और बिजली समेत कई मूर्भूत सुविधाओं के अभाव के मुद्धों पर जम कर प्रहार किया पार्टी के सिधानतों का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि हम राजनीती नहीं जानते और नहीं हिमाचल में राजनीती करने आये हैं उन्होंने कहा कि पार्टी का मक्सद सिर्फ और सिर्फ काम करना और भरष्टाचार को मिटाना है आप आज इतनी धूप में हमारे साथ तिरंगा यात्रा निकालने के लिए कठे हुए आज आप यहाँ पे सारे कठे हुए इसके लिए मैं तहे दिल से आपका शुक्रियादा करना चाहता हूँ जैसा भी मेरे छोटे भाई भगवन जी ने कहा हमें राजनीती करनी नहीं आती हमें पॉलिटिक्स करनी नहीं आती हम यहाँ पॉलिटिक्स करने भी नहीं आए अन्ना अंदोलन से शुरू हुआ था हमारा सिलसला अन्ना अंदोलन के बाद हमने पार्टी बनाई कसम खाई थी कि इस देश से प्रश्टाचार दूर करेंगे और आज भी उसी रस्ते के उपर चल रहे हैं पहले दिल्ली में प्रश्टाचार खतम किया अब पंजाब के अंदर सिलसला चालू हो गया आपने कभी सुना था कोई मुख्यमंत्री कि अपनी कैमिरेट के मिनिस्टर को खुदी पकड़के और जेल में डाल दे कमी सुना था आपने अब इमान साब ने थोड़े दिन पहले इनके पास एक कोई रेकॉर्डिंग देखे गया उस रेकॉर्डिंग को इन्होंने सुना उसमें पता चला कि इनका जो हेल्थ मिनिस्टर था वो गड़बड कर रहा था विपक्ष वालों को नहीं पता था भी मीडिया वालों को भी नहीं पता था ये चाहते तो दबा देते ये चाहते तो हेल्थ मिनिस्टर को बुला के बोलते कि निए थोड़ो मेरा हिस्सा कहा हैं इन्होंने ऐसा नहीं किया। इन्होंने अपनी पुलिस गुलाई और उसको पुलिस के आतों कर दी आज वो जेल में बैठा है। इनका है एंगा है। आम आदमी party कर सकती है केबल और कोई नी कर सकता जीरो tolerance भ्रशकाचारियों को छोड़ेंगे नी हमारे वाला करेगा उसको भी नी छोड़ेंगे उनके वाला करेगा उसको भी नी छोड़ेंगे इस खबर में फिलहाली तरह ही बाकी अप्डेट्स के लिए बने रहे रहे वन इंडिया हिंदी के साथ सेना में भरती की नई स्कीम अगरिपत को लेकर मचे घमासान में जहां सडकों पर उनमाद में युवा उपद्रव और हिंसा पर आमादा दिखे तो तमाम विपक्षी दल इसे लेकर बेहत आग बबूला नजराये थे एक के बाद एक केंदर सरकार की इस नई भरती स्कीम को लेकर जुआनी प्रहार किये जा रहे थे जिस पर सरकार तो कुछ फिर बदल के साथ अपने रुख पर कायम रही अलबता इस पर अब सियासत दानों के अलावा सम्विधानिक पदपर आसीन मेगाले के राजजपाल सत्तिपाल मलिक ने एक गर्मा गर्म बयान दे डाला है NDTV की एक रिपोर्ट के मुदाविक उन्हें भी सेना में भरती किये नए स्कीम नहीं भाई है लिहाजा उन्होंने भी तमाव विरोधी दलों के सुर में सुर मिलाते हुए इस स्कीम को वापिस लेने की अपील की है इसलिकर अपने एक बयान में उन्होंने कहा मैं प्रधानमंत्री मोदी से हाथ जोड़ कर अपील करता हूँ कि इस योजना को वापिस लें योजना बताती है कि सरकार और गावों के बीच दूरी बढ़ रही है मैं युवाओं से भी आगरह करता हूँ कि प्रधर्शन करते वक्त हिंसा ना करें सेरा में भरती की इस रई स्कीम पर नाराज़गी जाहिर करते हुए मेखाले के राज़िपाल सत्विपाल मलिक ने तंजगसते हुए कहा कि जो मुख्य منतری ये वादे कर रहे हैं कि वो नौकृरियां देंगे उनका ही भरोसा नहीं है कि वो दुबारा मुख्य मंतری बनेंगे या नहीं वहीँ उन्होंने कहा कि सेना के अधिकारी जो सरकार का बचाव कर रहे हैं वो भी गलत है राज़िपाल मलिक ने कहा कि वर्दी और नियायले की ही इज़द बची है लिहाजा वर्दी वाले जनरल को भी टीवी पर लाना सरासर गलत है उन्होंने कहा कि उन्हें पद की लालसा नहीं है लेकिन वो बोलना बंद नहीं करेंगे अपने बयान में वे आगे कहते हैं कि उन्हें कहा जाएं तो वे राज़िपाल का भी पद छोड़ने को तयार हैं आपको पता दें कि सेरा में भरती की इस नई स्कीम अगरिपत को लेकर कई राज्यों में जबरदस्थ विरोग देखने को बिला था अगर परदर्शनों के दोरान रेलवे की संपत्तियों को भी भारी रुकसान पहुचाया गया था हाला कि बाद में सरकार ने इस पर विचार करते हुए एक साल के लिए उम्र में छूट देने का एलान भी किया था लेकिन उसके बावजूद नाराज धीवाओं का गुसा शांत नहीं हुआ इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ किंद सरकार ने 14 जून को अगनी पर भड़ती योजना की गोशना की थी इस खोशना के बाद से पूरे देश में इंसक परदेशन के साथ साथ सियासत भी जाड़ी है तो वहीं इस योजना के विरोध में हस्तिना पूर्स से विदान सबा चुनाव लड़ी ही कॉंगरिस ने 3 और फिल्म अभी ने 3 अर्चना गौतम 24 जून को बुलंशेर पहुची यहां अर्चना गौतम ने 2 में तपती सड़क पर नंगे पाउं उतरी और अगनी पत योजना के खिलाब जम कर विरोध प्रदेशन किया प्रदेशन के दोरान अर्चना गौतम हातों में रसी की बेडियां और गले में फंदा डाले हुए नजर आई आपको बता देख फिल्म अभी ने 3 और कौंगरेस नेता अर्चना गौतम 24 जून को सेहना बढ़ती अगनी पत योजना और वियापक वेरोजगारी के विरोध में जिला कौंगरेस कमेटी और युत कौंगरेस कमेटी के साथ सड़क परूतरी इस दोरान अगनी पत योजना वापस लोग के नारे लगाए बदा देख दोरान कौंगरेस नेता और अभी नेतरी अर्चना गौतम ने कहा अगनी पत योजना देश और युवाओ के हितमे नहीं है इस योजना के तहत युवाओ को मात्र चार साल के लिए जॉप देंगे चार साल के बाद युवाओ को बीजेपी का चौकीडार बना दिये जाएगा या फिर उनसे पकोड़े तलवाए जाएंगे जानकारी के मताबिक इतना ही नहीं हर्चना गौतम ने कहा कि मोदी सरकार युवाओ के सपनों से खिलवाड कर रही है चार साल के लिए युवाओ को आर्मी में बढ़्जी किया जा रहा है चार साल बाद वो क्या करेंगे कहा घर में मार्पीट करेंगे चोरी करेंगे डेकैटी डालेंगे क्योंकि उनके पास कमाने का कोई सादन नहीं बचा होगा अर्चना गौतम ने इस दौरान सवाल पूछते हुए कहा कि ऐसी कौन सी मा होगी जो अपने बेटे को गोली खाने के लिए चार साल के लिए आर्मी में भेजेगी इस दौरान उन्होंने कहा कि कई बड़े कॉर्परेट घराने और दिगज उद्योपती जो इन युवाओं को चार साल बाद जॉब देने का आज वादा कर रहे हैं वो चार साल बाद इन्हें जॉब नहीं उनकी अंग्रेजी अच्छी नहीं होती है जबकि बड़ी-बड़ी कंपनियों में अंग्रेजी जरूरी होती है इसलिए मुझे लगता है कि बड़ी-बड़ी कंपनिया द्वारा जॉब देने के किये गए वाले वादे खोकले साबित होंगे खाबर में फिलाल इतना ही बने दिया बने इंडिया हिंदी के साथ चीन सीमा में बढ़ते तनाओं के बीच भारतीय सेना को बड़ा हत्यार मिला है ये वो हत्यार है जो दुश्मन को दूर से देखकर नश्त नाबूद करने के लिए काफी है देखते ही देखते बड़े से बड़े टैंक को तबाह करने की छमता रखता है एक साथ कई मोर्चों पर लड़ सकता है ये वहन इतना कमफर्टेबल है कि कोई वी साइनिक इसको चला कर दुश्मन के छक के छुड़ा सकता है भारतिय सेना ने चीन से जुड़ी सीमा पर इंफरेंटी कॉमबैक्ट वहन तैनात किया है जिसे शुक्रुआर को लगदाख में फारवर्ड पोस्ट हिरिया में तैनात नौर्दन आर्मी कमांडर लेफ्टिनेंट जंडर उपंदर दिवेदी ने चला कर देखा एलेसी पर चीन से चल रही तनातनी के बीच भारतिय सेना ने फ्यूचरिस्टिक इंफरेंट्री कॉमबैक्ट विकल यानि FICV को तैनात किया है जिसे मेकिन इंडिया प्रोजेक्ट के तैयार किया गया है ऐसे 1750 FICV सेना को मिलेंगे बता दें कि दुश्मन के टैंकों को नस्ट करने और सैनिकों को ले जाने के लिए भारतिय सेना को फ्यूचरिस्टिक इंफरेंट्री कॉमबैक्ट विकल की बहुत जरूरत थी इसके लिए सेना ने फ्यूटरिस्टिक इंफिंट्री कॉम्बैट वीकल की मांगी थी भारतिये सेना चाहती थी कि पूर्वी लगताक जैसे इलाकों में वहन को तैनात किया जाए ताकि सीमा को सुरक्चित और दुश्मन को मूतोर जवाब दिया जा सके सेना के सूत्रों के मुताविक सेना को हर साल 75 से 100 कॉम्बैट मिलेंगे जिन्हें जरूरत के हिसाब से तैनात किया जाएगा दुश्मन के टैंक नस्ट करने वाला ये पहला वहन दियार्डियो और टाटा ने मिल कर तायार किया है लेह लग्दाक जैसे दुर्गम इलाकों में भारतिय सेना को मजबूती प्रदान करने के लिए मेड इन इंडिया इंफ्रेंट्री कॉम्बैट विकल को सेना के बेड़े में शामिल किया गया है शुक्रवार को लग्दाक में फारवर्ड एरिया पोस्ट में तैनाध नौर्दन आर्मी को ये कॉम्बैट विकल मिला नौर्दन आर्मी कमांडर लेफ्रेंट जेनरल उपेंदर दिवेदी ने इस विकल को चलाया और बताया कि इस इलाके में ये विकल बहुत बेहतर तरीके से काम करेगा इसे यहाँ पर बहुत आसानी से चलाया जा सकता है उपेंदर दिवेदी ने बताया कि कोई भी इस वाहन को आसानी से चला सकता है जो भी इसे चलाएगा वो अठारे सो मीटर दूर दुश्मन को देख सकता है। इस वीकल में लगे हत्यारों को अंदर से ही बैट कर कंट्रूल किया जा सकता है। आपको बता दें कि Infantry Protected Mobility Vehicles के नाम की इन वहनों को इसी साल आप्रेल में भारती सेनों को सौपा गया था। लेकिन पहाडी इलाकों जैसे लग्दाक छेतर में इसका परिश्चन चला था। प्रिश्चन में यह पास रहा इसलिए नौर्दान आर्मी को सौपा गया है। Infantry Protected Mobility Vehicle की खासियत की बात करें तो इस वहन में एंटी टैंक मिसाल भी है। RFI के अनुसार इस Combat Vehicle को भारत की उत्री सीमाओं यानि लद्दाक, मद्द और सिक्किम सेक्टर के ओपरेशन्स के लिए तैनात किया जाएगा। इन IPMP का इस्तमाल सैनिकों के तेजी से मुवमेंट करने और टैंकों के खिलाफ किया जाता है। इन Combat Vehicles में 8-10 जैनिक अपने हाथ्यारों के साथ तैनात रह सकते हैं। इसके अलाओ मशीन गन और ATGM यानि Anti-Tank Guided Visiles से भी लैस किया गया है। सीना से जुड़ी इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है One India Hindi के साथ। पडोसी मुल्क पाकिस्तान जो बम बारूत गोले खरीदने के लिए अपने खजाने के द्वार खोल दिया करता है। उसे अब चाय की चुस्की के भी वांदे होते जा रहे हैं। जी हाँ बिल्कुल ठीक सुना आपने। वही प्याली भर चाय जिसे आप और हम सुड़क कर भूल जाया करते हैं। उसे सुड़कने से पहले अब पाकिस्तान की आवाम को दो बार सोचना पड़ेगा कि अगली प्याली नसीब होगी या नहीं। ऐसे में पाकिस्तान सरकार इसका भी हल ढुण लाई है। पाकिस्तान में ताजा ताजा बनी शहबाज शरीफ सरकार ने पाकिस्तान युनिवर्सटी को चाय का एक विकल्प सुझाया है। युनिवर्सटी को कहा गया है कि वो यहाँ पढ़ने वाले छात्रों को लसी और सत्तु पीने के लिए प्रोप साहित करे। इसे वो चाय के विकल्प के तोर पर ले सकते हैं। आयात किया जाता है। ऐसे में पाकिस्तान के उच्छ शिक्षा आयोग ने अब चाय के आयात पर खर्च में कटोती पर विचार किया और उसके लिए एक नया तरीका भी सुझाया। इस सिलसले में एक पाकिस्तानी अख़बार दन्यूज ने एक रिपोर्ट परकाशित की जिसमें बताया गया है कि शिक्षा निकाय ने कुल्पतियों से लसी और सत्तु जैसे स्थानिय पे की खपत को बढ़ाने के लिए कहा है। इसके साथ साथ लोगों से ये भी अपील की गई है कि वे चाय का कम से कम सिवन करें और अपनी दिंचर्या में बद्राव करते हुए चाय की तलब को कम करने की कोशिश करें। विकल्प साबित होगा बलकि इससे रोजगार भी बढ़ेगा और तंगी से जूचते लोगों को आए का जरिया भी मिल जाएगा। हलाकि इस फैसले को पाकिस्तान के लोग किस नजरिये से देखते हैं ये आने वाले दिनों में जाहिर हो जाएगा। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए बने रहेए वन इंडिया हिंदी के साथ। अमेरिका में लंबे समय से ये बहस छड़ी हुई थी कि यहाँ गर्भपात या अबॉर्शन पर परतिमंध लगाया जाए या नहीं। ये चर्चा उठ खड़े होने भर से कई संगठन सड़कों पर उतराये थे। पिछले कुछ हफ्तों से इसे लेकर सड़कों पर जोरदार प्रदर्शन भी देखा जा रहा था। लेकिन अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट ने इसे लेकर अब एक ऐसा फैसला सुना दिया है जिसने कई संगठनों को जोरदार जटका दिया है। अधिकार माना था। अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से अब अमेरिकी राज्यों के लिए फिर से गर्बपात पर पूर्ण परतिबंद लगाने का रास्ता साफ हो जाएगा। इस पर परतिबंद लगाने की विरोध में पिछले कुछ हफ्तों से अमेरिका की सडकों पर लगातार प्रदर्शन देखे जा रहे थे। अमेरिकी लोग इसे अपने अधिकारों का हरन बता रहे हैं। उनका मानना है कि उनके शरीर पर पूरी तरह से उनका ही अधिकार होना चाहिए। गौरतलब है कि अमेरिका में गर्भपात का कारून करीब 50 साल पुरारा था। यहां दुनिया के दूसरे देशों की तरह गर्भपात को लेकर बंदिशे नहीं थी। इसी वजह से वहां लोग अपनी बर्जी से अबॉर्शन करवाया करते थे। लेकिन वो अब से मुमकिन नहीं हो पाएगा। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए बने रहिए One India हिंदी के साथ। जिसने स्वास्त मंत्रालय और राज्य सरकारों के चिंता पढ़ा रखी है। देश में पिछले 24 गंटे में कोरोना की रफटार ने एक बार फिर से टेंसर बढ़ा दी है। पिछले 24 गंटे में कोरोना के 15,000 से जादा नए मामले सामने आए। देश में कोरोना की सूपर 940 नए मामले दर्ज किये गए महराष्ट में सबसे ज़्यादा 4205 मामले मिले इसके बाद केरल में 3981 दिल्ली में 1447 तमिलनाडू में 1369 और करनाटक में 816 नए मामले सामने आए देश में कुल नए मामलों में से 74.8% नए मामले इन 5 राज्यों में मिले है कोरोना के नए केस मिलने के बाद देश में अब मिले संक्रमिदों की संख्या 4,33,78,234 हो गई है देश में पिछले 24 गंटे में कोरोना से 20 मरीजों की मौत भी होई है जिसमें कोरोना संक्रमण से मनने वालों की कुल संख्या बढ़कर 5,24,974 हो गई है उदर देश में कोरोना क पिछले 24 घंटे में कुल 12,425 मरीज ठीक भी हुए। अब तक देश भर में कुरोना से ठीक होने वाले मरीजों की कुल संख्या बढ़कर 4,27,61,480 हो गई है। कुरोना केसों में जिस तरह से लगातार ही जाफा होता जा रहा है विश्रेशग्यों का मानना है कि कुरोना के बढ़ते मामले 4 लहर की आहट भी हो सकते हैं। महराष्ट केरल में सबसे ज़्यादा मामले है जिसको लेकर स्वास्त मंतराले ने राज्यों को निर्देश भी जारी किया है और कुरोना रोगथाम से संबंदिश सभी संभव उपाय करने को कहा गया है। इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है बन इंडिया हिंदी के साथ। तो जुलाई महा में डिये में बढ़ोतरी के साथ ही बकाया डिये का भुखतान भी किया जा सकता है। इतना ही ने पियफ पर ब्याज की रकम भी सरकारी करमचारियों के खाते में पहुँच सकती है। खबरों की बाने तो सरकार अपने करमचारियों के बगाया D.A. का भुकतान अगले महीने कर सकती है ये भुकतान लगभग 18 महीने से कोरोना के कारण लटका हुआ था अब ये कुल जमा एक बार में 2 लाग तक दिया जा सकता है इसके साथ ही सरकार कर्मचारियों के डिये में भी इजाफा करनी की ओर कोई फैसला ले सकती है कर्मचारियों के डिये में 4-5 फीसिदी तक की बढ़ूतरी की जा सकती है फिलाल कर्मचारियों को 34 फीसिदी की दर से डिये मिल रहा है अगर ये डिये बढ़ता है तो 50 लाग से जादा कर्मचारियों और 65 लाग पेंशनर्स को इसका सीधा फाइदा मिलेगा इतना ही ने अगले महा सरकार अपने कर्मचारियों को भविश्य निदी संगधन यानि EPFO के ब्याज का पैसा भी दे सकती है बता दें कि बड़ती महंगाई को देखते हुए सरकारी कर्मचारियों को राहत देने के लिए सरकार की ओर से ये कदम उठाए जा सकते हैं ये फैस्ट ले अगले महीने अमल में लाई जा सकते हैं तो फिलाल के लिए इस ख़बर में इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहिए One India हिंदी के साथ ओनलाइन पेमेंट जितना असान है उतना ही खतरनाक भी है क्योंकि अभी के दौर में साइबर क्राइम भी बढ़ गया है ऐसे में अगर आप ज्यादा तर ओनलाइन ट्रांजेक्शन करते हैं अगर आप कार्ड से पेमेंट करते हैं तो ये ख़बर आपके लिए है दरसल एक जुलाई से क्रेडिट डेविट कार्ड के नियम बदल जाएंगे आपके ऑनलाइन पेमेंट को और अधिक सुरक्षित बनाने के लिए रिजरो बैंक ने पिछले साल ही कार्ड टोकनाईजेशन की शुरुआत की थी जिसे एक जुलाई से लागू किया जाएगा इसके डेडलाइन पहले एक जनवरी 2022 थी जिसे बढ़ा करे एक जुलाई 2022 कर दिया गया था दरसल नहीं गाइडलाइन के मुताबिक कार्ड पेमेंट को और ज्यादा सुरक्षित बनाने के लिए मर्चेंट को अपने सर्वर पर ग्राहकों के कार्ड के डेटा को इस्टोर नहीं करने की हिदायद दी थी जिसके बाद ऑनलाइन मर्चेंट अपने कस्टमर के डेविट और क्रेडिट कार्ड की डीटेल या उनका डेटा स्टोर नहीं कर सकते हैं RBI ने मर्चेंट के लिए कार्ड और फाइल टोकन को अनिवारि कर दिया है इस नियम के बाद अब एक जुलाई को ग्राहकों के पेमेंट और ज्यादा सुरक्षित होंगे RBI के लिर्देश के मताविक ग्राहकों के डेविट या क्रेडिट कार्ड की डीटेल को एनक्रिप्टेड टोकन में बदलना होगा जिसकी मदस से पेमेंट की जा सकेगी यानि कि अब आपको एक जुलाई से हर बार पेमेंट के समय अपने कार्ड की पूरी डीटेल भरनी होगी अगर आपने कार्ड टोकनाइजेशन के लिए सहमती नहीं दी है इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ। हर तरफ पानी ही पानी, घर, सड़के, स्कूल और फसल, सब जलमग। ये हालात पुर्वोतर भारतिय राज्य असम का है, जहां कई दिनों से हो रही बारिश के बाद हालात मुश्किल हो गए हैं। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि असम के कई जिलों में बाड की वज़ा से भिशन तबाही मची हुई है। हजारों लोगों का आशियाना पानी में डूप चुका है। हालात ये हैं कि अपना घर बार छोड़ कर लोगों को शिवीरों में रहने को मजबूर होना पड़ रहा है। तो बीते 24 घंटे के दौरान असम में बाड की वज़ा से 10 लोगों की जान और चली गई। जिसके बाद अब इस साल असम में बाड और भुसकलन से मरने वालों का आकड़ा 118 पर पहुच गया है। तो वहीं बेजुबान जानवर भी परेशान है। सडके पानी में डूप गई हैं जिससे लोगों को एक जगा से दूसरी जगा जाने में समस्या हो रही है। एक रिपोर्ट के मुताबिक बीते 24 घंटे के दौरान असम के 28 जिलों के 2510 गाओं के कुल 33,333 लोग बाड से प्रभावित हुए हैं। जबकि बाड की वजह से लाखो हेक्टेर फसल शेत्र प्रभावित हुआ। बाड ने 173 सडकों और 20 पुलों को भी शतिकरस्त कर दिया। फिलाल रहत और बचाओ के लिए राज्य में सेना के साथ ही पुलिसबल, NDRF, SDRF, अगनी शमन और अपात कालीन कर्मियों के जवान समेत आपदा मित्र के वॉलन्टियर्स लगातार मदद पहुँचा रहे हैं। राज्य में बाड की मौजूदा इस्तिती पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और राज्य के सीम हिमंत बिस्वा शर्मा लगातार बाड की स्तिती पर करीब से नजर बनाये हुए हैं। कौरतलब है कि हर साल असम में बाड भुसकलन की घटनाएं सामने आती हैं और हजारों लोगों की जान चली जाती है। यहां की सबसे बड़ी नदी ब्रह्म पुत्र है जुसकी साहयक नदियों में आपार जल भरा हुआ है जुसकी वज़ा से बाड जैसी आफत बारिश के सीजन में ज्याद आती है। फिलाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिया बने रहीए One India हिंदी के साथ। पानी पानी असम लाखो लोग हुए बेघर ये भयावे तस्वीर असम की है। जहां बाड का कहर अब भी जारी है। असम के नागाओं जिले में बाड के स्थिती अभी भी गंभीर है। क्यूंकि जिले में पांच लाख से ज्यादा लोग अभी भी बाड से प्रभावित है। असिफीजदी से ज्यादा असम इस वक्त पानी में डूबा हुआ है। बाड और लगतार बारिश के बीच असम को बड़े नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। कई सडके वह गई हैं, हजारों घर तभाह हो गई हैं, कई पुल शती ग्रस्त हो गई हैं, बाड और बूसकलन में कई लोगों की मौत हो गई है। आंखडों के मताबिक बाड बूसकलन में मरनेवालों की संख्या 118 हो गई है। वहीं बाड की वजह से कई स्कूल भी पानी में डूप चुके हैं जुसकी वजह से स्कूली बच्चों की पढ़ाई प्रभावित हो रही है ऐसे में असम के नागाओं में छात्र छात्राओं की पढ़ाई जारी रखने में मदद के लिए बाढ़ रहत शिवीरों में प्रिस्कूल मॉडल इस्थापित किया गया है जहां बच्चों को ड्राइंग और सिंगिंग जैसी प्रिस्कूली गतिविधियां कराई जा रही है असम में भारी बारिश और बार से भारी तबाही देखने को मिल रही है बाढ़ और भुसकलन की दोहरी माल लोग छेल रहे है बाढ़ के स्थिती में कुछ खास सुधार नहीं हुआ है रहत और बचाओ कार्रे के लिए सेना, असम राइफल्स, NDRF, SDRF, भारतिय सेना, नागरिक सुरक्षा, अर्ध सैनिक बल, भारतिय वायु सेना, जिला प्रशासन के साथ, अगनी शमन और अपात कालीन सेवाओं जिला प्रशाशन की मदद कर रहे हैं प्रभावित शेत्रों में लोगों की सुरक्षित निकासी में मदद कर रहे हैं इसके साथ ही बचाकर सुरक्षित इस्थानों पर लाए गए लोगों की भूख मिटाने के लिए अनाज भी दिया जा रहा है, ताकि कोई भूख से न मरे फिलाल इस खबर में तरही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिया बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ दक्षन भारत के राजे केरल से पिछले महीने के अंत में शुरू हुआ मौनसून अब तक कई प्रिदेशों में पहुंच चुका है हाला कि राजेराजानी दिली समय देश के कई हिस्सों में लंबे समय से जारी मौनसून का बेसबरी से इंतिज़ार अब खतम ओने वाला है दरसल मौसम विवाग का अनुमान है कि 27 जून को मौनसून राजधानी में दस्तक देगा उदर मौसम विवाग ने आज कई राजियों में जहमाजम बारिश के आसार भी जताए है आपको बता दें पश्यमंगाल सिक्किम मिगाले आजी जैसे राजियों में अगले 5 दिनों तक बारिश की संबावना जताई गई है मालमों कि कीरल करनाटक जैसे दक्षन भारत के राजियों में बीते कई दिनों से लगातार बारिश हो रही है वहीं उत्तर भारत के लोग मौसुन का इंतिजार कर रहे है आने वाले दिनों की बात की जाए तो आएमडी के मताबिक कल यारी 26 जून को भी मौसम समा नहीं बना रहेगा कहीं-कहीं बादर चाहे रहेंगे लेकिन गर्मी का एहसास रहेगा 27 जून को दिल्ली के कुछ इलागों में गर्ज के साथ छीटा पड़ सकती है 28 जून से दिल्ली वाचियों के लिए मौसम एक बार फिर तो आना हो जाएगा दिन बर बादर चाहे रहेंगे और दिल्ली के अलग-अलग इलागों में बारिश देखने को मिलेगी इसके बाद 30 जून को भी ऐसा ही मौसम रहेगा और दिन बर रुक-रुक कर बारिश होती रहेगी बता दें 28 जून को दिल्ली में लगातार बारिश रहने के बाद 30 जून को भारी बारिश हो सकती है इसे लेकर मौसम विवाग की ओर से येलो लट जारी किया गया है 30 जून को दिन बर मौसम खराब बने रहने की सम्भावना जटाई गई है मौसम विवाग के मुताबिक 30 जून से मौसून की शुरुआत हो जाएगी और आगे भी मौसम यूही बना रहेगा आपको बता दें मद्धेश के वोपाल में आज आंदी और बारिश की सम्भावना है यहां का नियून तम तापमान 23 डिगरी सेल्सियस और अधिक्तम तापमान 38 डिगरी सेल्सियस तक रहने की सम्भावना है इसके अलावा चंडी गर में आज बाद अच्छा है रहेंगे मौसम यूहाग के मताबिक यहां का नियून तम तापमान 26 डिगरी सेल्सियस और अधिक्तम तापमान 49 डिगरी सेल्सियस रहने वाला है आपको बता दें मौसम यूहाग ने बताया है कि अगले 5 दिनों तक बंगाल से किम अरुणाजर प्रदेश, असम, मेगाले, नागालेंट, मनीपूर, मिदोरम और तिरपुरा में भारी बारिश होने वाली है इसके अलावा 27 जून से यूपी और उत्रखण में बारिश की गतिविदियां में भड़ोत्री होने की संभावना है इसके अलावा आज कोकाड़ा, गोवा और तटिये करनाटक में भी बारिश जारी रहेगी मद्य महराज और दक्षिन गुजराज में भी आज बारिश हो सकती है मौसम विज्ञानी को ने बताया है कि बंगाल की खाड़ी से दूसरी बार मौनसून सकरी होगा इसके बाद ये राजदानी समय तो तर प्रदेश में बारिश होने की अच्छी संभावना है ये मौसून जूट के अंतिन दिनों में सकरी होने का अनुमान है मौसम विज्ञानी अलट जारी करते हुए बताया है कि 60 किलोमेटर पती गंटे की रफ्तार से प्रदेश के 10 जिलों में हवाय चलेंगी इसमें जौनपूर, प्रताबगड, सुल्तानपूर, माराजगन, सिद्धातनगर, बर्लामपूर, श्रवस्ती, बहराइच, लकिनपूर, खीरी और पीलीवी जिले शामिल है इस खबर उतलार इतना ही बंदिया बंदिया हिंदी के साथ क्या कभी आपने सुना है? कोई सडक करोडों की लागत से बने और दो ही दिन में खराब हो जाए नहीं, तो ये खबर ध्यान से देखिए क्योंकि यहाँ सरकार और सरकारी तंत्रों की और से दावों और वादों के बड़े-बड़े पुल बनाये जाते हैं उन्हीं वादों पर सडके भी बनती हैं, जो बारिश की एक मार भी नहीं जहल पाती दरसल प्रधान मंत्री मोदी के बैंगलूरू दोरे से पहले 23 करोड की लागत से तयार की गई सडक, एक बारिश भी नहीं जहल पाई है बैंगलूरू महानगर पालिया ने हालही में सडक का निर्माड कराया था, महानगर पालिया ने 326 किलोमेटर सडक को बनाया, जो कि बैंगलूरू युनिवर्सिटी केंपस का हिस्सा है प्रधानमत्री मोधी इसी सडक से सोमवार को डॉक्टर भीम राव अमबेट कर स्कूल ओफ एकोनॉमिक्स पहुंचे थे कितनी शिद्दत और मेहनत से सडक बनाई गई होगी, जो राग की एक बारिश में ही बैठ गई सडक के बीचो बीच गड़ा हो गया, जहां सडक शतिग्रस हुई, वो विस्तुविद्याले केंपस के पास ही है सडक पर गुजरने वाले लोग देखते हैं, लेकिन देख के भी क्या करेंगे, सरकारी तंत को कोसने के अलावा ये कोई पहली बार नहीं हुआ है, जब रोड में इतना बड़ा गड़ा हो गया हो, इससे पहले प्रधान मंत्री मोदी अप्रेल में जाने वाले थे, तब भी सडक बनाई गई थी लेकिन पिया मोदी का दौरा रद हो गया, सडक की हालत थोड़े ही दिनों में खस्ता हो गई, और सडक पर बीच बीच में गड़े हो गए मानगर पालिका के इंजिनियर्स का कहना है कि पानी के लीक होने या फिर सीवेज पाइपलाइन के टूटने की बज़े से ये गड़ा हुआ, प्रधान मंत्री मोदी के आने से पहले इसकी मरम्मत करवाई गई थी स्पेशल कमिशनर बीबी एंपी ने कहा कि प्रोटोकॉल की बज़े से मजदूरों ने इसे दिन राति करके सड़क को तयार किया था इस ख़बर में फिलाल इतना ही, अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ 36 गण की बिलासपूर पुलिस ने एक ऐसा कारणामा किया है जिसकी चर्चा दूर दूर तक है पुलिस ने तसकरों से बरामत हुए गाजे का ऐसा इस्तिमाल किया है कि जिस पर लोगों को भरोसा ही नहीं हो रहा लेकिन घटना ये सच है दरसल बिलासपूर पुलिस का दावा है कि 12 टंग गांजा से उसने 5 मेगवाट बिजली का उतपादन किया है पुलिस ने इस कारणामे को अधिकारियों की मौझूदगी में कैमरे के सामने किया है पूरा वागया 36 गढ़के नशा विरोधी अभियान के तहत की गई कारवाई का है जहां पुलिस ने अनोखे तरीके से शुक्रवार को नशीले पदार्थों को नश्ट करते हुए इलाके के एक बायो मास प्लांट में करीब 12 टंग गांजा जलाया पूलिस का दावा है कि गांजे को जलाने के बाद लगबग 5 मेगावाट बिजली का उत्पादन हुआ दरसल बिलासपूर पूलिस के थानों में नशे से आजादी अभियान के तहत जब 12 टंग गांजे को पावर प्लांट की भट्टी में शुक्रवार को डालकर नश्ट किया गया जिससे करीब 5 मेगावाट बिजली का उत्पादन हुआ देश में नशीले पदार्थ को जलाकर बिजली उत्पादन का यह अनोखा मामला है नशे की सामागरी नश्टी करणग में गांजे के साथ नशीले कफ, सीरप, इंजेक्शन और टैबलेट को भी चलाकर नश्ट किया गया इसके अलावा उन पर गुल्डोजर भी चलाई गई पिलासपुल पुलिस रेंज आईजी रतनलान डांगी ने बताये कि 12-26 जूम तक नशे से आजादी पकवाड़ा बनाया जा रहा है इस दोरान सभी ठाना चेत्रों में नशे का कारोबार करने वालों के खिलाफ कारोई के दोरान बड़ी मातरा में गांजा जब्त किया गया था नशीले पदार्थों को जब्त करने के लिए द्रग डिस्पोजल कमेटी बनायी गयी थी कमेटी ने नशे के सावान की सूची तैयार की और उसे पावर प्लांट में डिस्पोजल करने करने न लिया गया ताकि विजली बन कर उपियोग किया जा सके जानकारी के मुताबिक बिलासपुर रेंज के सभी थानों में चप्ती में पांसु तिरपन प्रक्रणों में बारा दसमलों साथ छह साथ गांजग बरामत किया गया 13 नक पौधा, 8,380 नक पैबलेट, 11,220 नक कप सीरफ, 897 नक कैप्सूल और 222 नक इंजेक्शन बरामत किये गये थे जिसे पावर प्लान की भट्टी में नश्ट कर दिया गया इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे वन इंडिया हिंदी के साथ नमश्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ मर्दुल चंदेल बिहार के मुगेर से एक ऐसा हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है जिसे सुनकर सभी हैरान है दरसल हुआ ये कि शादी के मैच साथ दिन बाद एक नई नवेली दुलन अपने प्रेमी के संग फरार हो गई दरसल उसने अपने पती से कहा कि उसे मार्केट से कुछ समा लेना है जिसके लिए पती उसे मार्केट लेकर गया वहीं कुछ देर बाद उसका प्रेमी वहां आया और वो अपने प्रेमी का हाथ पकड़ कर एक स्कॉर्पियो गाड़ी में बैट कर फरार हो गई जिसका CCTV फोटेज भी वायरल हो रहा है आईए दिखाते हैं आपको जे CCTV फोटेज बिहार के मुंगेट से एक ऐसा मामला सामने आया है जिसे सुनकर सब हैरान है यहां शादी के महल साथ दिन बाद एक नव विवाईता अपने प्रेमी का हाथ पकड़ कर 9-11 हो गई हैरानी की बात गिये रही कि पती के सामने ही ये पूरी घटन हुई बेबस पती ने उनका पीचा करने की भी कोशिश की लेकिन तक तक दोनों मौके से फरार होने में काम्याब रहे इस मामले की तैकिकाद में जुटी पुलिस ने नई नवेली दुलन और उसके प्रेमी को पकड़ दिया है आपको पता दें ये पूरा मामला कोटवाली थाना इलाके का है यहां पोदार पॉलानी के रहने वाले एक युवक की शादी नया राम नगर थाना छेतर के नौवा गड़ी की रहने वाली एक युटी से बीते 14 जून को ही थी शादी के बाद चार दिन नवे वहता ससुराल में रही इसके बाद 18 जून को अपने माय के आ गई 21 जून को वह वापस ससुराल आई और दूसरे दिन यानी 22 को प्रेमी के साथ फरार हो गई आपको बता दे हैं दूलन ने पती से कहा था कि बजार चलिए मुझे चूडी और कुछ सामान खरीदना है पती उसे लेकर बजार गया जानना हो गया था अपने पती से बोली आप ही चूड़ी पसंद कीजिए जैसे ही पती चूडी पसंद करने लगा वैसे ही दूलन पीचे इंतजार कर रहे अपने प्रेमी का हाथ पकड़ कर भाग गई पती ने पीचा भी किया लेकिन तब तक गाड़ी में बैट कर दौनों फरार हो गए वहीं अब पिड़िक उपनी मा और बहन के साथ इस मामले की शिकायत देने कोतवाली पहुचा पुलिक्स को बताया गया कि हम लोग कोतवाली थाना इलाके के ही तीन दयाज चौक पर अंजली चूडी हाउस खरिदारी कर रहे थे तब ही मेरी पत्नी ने दूसरे यूगक का हाथ पकड़ लिया और सड़क पर खड़ी स्कौर्प्यो कार में बैट कर चली गई वो शादी के जेवर भी साथ में ले गई है और कुछ डॉक्यूमेंट भी रख कर लाई थी जिने अपने साथ ले गई आपको बताता है इस संबन में दुलन की साथ ने कहा कि हमारा एक ही लड़का है बड़े दून दाम से शादी की थी लेकिन बहु गरत निकल गई उसे अ आदार पर दूनन और उसके प्रेमी को बरामत कर मुंगेर कोतवाली थाना पुलिस के सुपूर्द कर दिया है इस संबन में कोतवाली थाने में अपरण का मामदा दर्च किया गया है लड़की का मेडिकल कराने के बाद अदालत में बयान दर्च कराए जाएंगे फिलाल प् मुझसे शादी कराने के लिए तयार नहीं थे जबरदस्ती इसकी शादी दूसरे लड़के से करा दी गई थी इस खबर अखलाल इतना ही बने दिया बने दिया हिंदी के साथ निमंतरन देने के बावजूद बरात में नहीं ले जाने पर एक यूवक ने अपने दूले दोस्त पर मांसिप प्रताणना का आरोप लगाते हुए 50 लाक रुपे का मानहानी का नोटित बीज दिया आपको बताते हैं हरिद्वार के अधिवक्ता अरण बदोरिया ने बताया कि हरिद्वार के बहादराबाद के रहने वाले रवी नामक यूवक ने अन्ने लोगों के साथ साथ अपने दोस्त चंद शेकर को विवा का नोटा दिया था और बरात में भी चलने के लिए कहा था लेकिन दूला रवी अपने दोस्त को छोड़ कर कतित रूप से समय से पहले ही बरात लेकर चला गया और जब चंदशेकर समय पर बरात में जाने के लिए पहुचा तो देखा कि वहाँ कोई नहीं था पता चले कि बरात तो जा चुकी थी अधिवक्ता ने बताया कि इस बात को चंदशेकर ने अपना अपमान समझ लिया और वो इसकदर मानसिक तराम में आ गया कि आत्माहत्या करने की सोचने लगा और दूले पर मानसिक ग्रूप से प्रताडित करने का आरोप लगाते हुए पचास लाग रुपे के मानहानी का कानूनी नोटिर बेज दिया चंदशेकर के वकील के मताबिक चंदशेकर ने जब अपने दोस्त रवी को फोन किया और वो इस अपमान को सैंड नहीं कर पाया था उन् vine polsk कील के इस अपमान को लेकर नियाएं दिलाने का भरोस्तावर देकर उन्होंने चंदशेकर को आत्माथ्या करने से रोका के चंदशेकर ने अपने दोस्त दोले को आनून करके भी गानकで बात भी उसके दोस्त ने जब उसकी बात को गंबीरता से नहीं लिया तो उसने धूले को पचास लाक रुपे का मानहानी का कानूनी नोटिल भेशते हुए तीन दिन में सरवजनी क्रूप से माफी नहीं मांगने पर कानूनी कारवाई करने की चेतावनी दिये इस ख़बर और फिलाल इतना ही बने रिया वन इंडिया हिंदी के साथ ताबटोर टार्गेट किलिंग के मामलों के बाद कश्मीन में सबसे बड़ी चिंदा का विशे है अमारनात यात्रा इस महीने शुरू होने जा रही इस यात्रा की सकुषलता प्रशाशन और सैना के लिए एम सवाल कि लिए बन वही है क्योंकि खुफिया जानकाली मिली है कि हाइबरिड आतनकी और पत्थरबाद दक्षणी कश्मीर की ओर पूच कर चुके हैं आपको बता दे यात्रा का पहला जत्ता जम्मू से उन्ति जून को रवाना होना है शैर की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए यात्रा से पहले करीब 5000 के करीब अद्रिक जवान जम्मू में तैनात की गए हैं वहीं किसी भी इस्तिती में निपटने के लिए जम्मू में कोई रियक्शन टीम को भी तैनात किया गया है बता दे हुफिया जानकारी के मताबिक इस साल होने वाली अमना त्यातर में पाकिस्तान बादा डालने के लिए हमरा बोल सकता है जिसके लिए वो स्टिकी बंप या मेगरेटिक बंप का इस्तिमाल कर सकता है आपको बता दे हाली के दिनों में जम्मू कश्मीर पुलिस समयत सुरक्षा एजंसियों ने सीमा पार से ड्रोन के जरिये बेजे गए कई इस्तिकी बंप समयत मेगरेटिक बंप को परामत किये हैं पुलिस ने अलट जारी करते जानकारी के मताबिक अधिकारियों ने इस दोरान सिना को समग्र सुरक्षा इस्तिती से अवगत कराते हुए यात्रा से सम्मंदित अलग-अलग विवस्ताओं पर चर्चा भी की इस खाबर में फिलाल इतना ही बनरिया बनरिया हिंदी के साथ शारुखान को बॉलिबूड का वाश्या यूही नहीं कहा जाता उन्होंने अपने करियर में जो मुकाम हासिल किया है उसके लिए उन्होंने खूब मेहनत की है आज उन्हें बॉलिबूड में काम करते हुए पूरे 30 साल हो गए है 25 जून 1992 आज ही के दिन शारुखान की पहली फिल्म दिवाना रिलीज हुई थी हलाकि इस फिल्म में में लीड रोल दिवंगत एक्टर रिशी कपूर का था लेकिन सबसे ज्यादा जिस एक्टर की चर्चा हुई वो थे डेब्यो एक्टर शारुखान पहली फिल्म में ही उन्होंने लोगों को अपनी एक्टिंग से दिवाना बना कर उनके दिलों पर छाप छूरती थी टीवी से बॉलिबुड तक का सफर करने वाले शारुखान आज इंडस्ट्री के टॉप एक्टर में शुमार है बाजीगर और डर जैसी ब्लोगबस्टर फिल्मों के साथ उन्होंने खुद को साबित किया शारुखान ने बॉलिबुड में अपने 30 साल के सफर में कई उतार चड़ाओ देखे लेकिन हार नहीं मानी और महनत करते गए और आज वो लाखों लोगों के लिए एक इंस्पिरेशन बन गए हैं बॉलिबुड में अपने 30 साल कुरे होने के इस खास मौके पर शारुखान ने ट्वीट कर अपने फांस को शुक्री आदा किया कि खान का ये ट्वीट काफी भावो कर देने वाला है जो तेजी से वाइरल हो रहा है शारुखान ने अपने ट्वीट में लिखा कि काम कर रहा हूँ और अभी देखा आपका ये धेर सारा प्यार जो आप 30 साल से मुझ पर लुटा रहे हैं अभी एहसास हुआ कि आपको एंटर्टेन करने की कोशिश करते हुए मैंने अपनी आधी से ज़्यादा जिंदगी निकाल दी है कल थोड़ा वक्त निकाल कर आप लोगों से बात करूँगा इस प्यार के लिए शुक्रिया इसकी बहुत जरुद थी पतादे कि शारुखान ने थीएटर से अपने करियर के शुरुआद की थी आज वो जिस मुकाम पर है उसे उन्होंने कड़ी मेहनत से हासिल किया है शारुखान जब थीएटर करते थे तब वो बहुत ही साधारन लुक में रहते थे इसके बाद दूरदर्शन पर आने वाले सीरियल फौजी और सरकस से एंटर्टेइन्मेंट इंडस्ट्री में कदम रखा और बिना रोके आगे बढ़ते रहे आज शारुखान बॉलगुट के बाज़चहा किंग खान किंग ओफ रोमांस जैसे नामों से मशूर है किंग खान ऐसे एक्टर हैं जिसने लोगों को सपने देखना सिखाया प्यार करना सिखाया जिंदगी से लड़ना सिखाया और मेहनत करना सिखाया शारुखान 56 साल के हो गए है फिल्म प्रोजेक्ट की बात करें तो पठान, जवान, डंकी किंग, खान की अपकमिंग फिल्म में हैं इसके अलावा ब्रहमास्त्र, टाइगर थ्री, लाल सिंग चड़ा और रोकेटरी दननम्बी इफेक्ट में आपको उनका कैमियो रोल देखने को मिलेगा अब उनके फैंस बेसबरी से उनकी अपकमिंग फिल्मों का इंतिजार कर रहे हैं फिल्हाल इस खबर में तना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहे हैं वन इंडिया हिंदी के साथ बॉलिवूट के दबंग एक्टर सलमान खान 56 के हो गए हैं सुपरस्टार सलमान खान को इंडुस्ट्री में कई नामों से फुकारा जाता है इनमें जो सबसे ज्यादा पॉपुलर है वो है भाईजान सलमान को उनके फान से लेकर इंडुस्ट्री के उनके कई कलीक्स भाईजान कहे कर ही पुकारते हैं लेकिन वॉलिवूट एक्टरेस सारा अली खान ले जाने अन जाने में भाईजान को नराज कर दिया है भरी महफिल में सारा ने सलमान खान को कुछ ऐसा कह दिया कि भाई जान उनसे नराज हो गए हैं दरसल बीते दिनों अबुधाबी में आईफा अवोर्ड्स 2022 का आयोजन हुआ था जहां बॉलबुड के कई सितारे पहुचे थे अवोर्ड्स शो को टीवी पर आज रात आज बजे दिखाया जाएगा इस बीच शो के कई प्रोमो वीडियोज सामने आ चुके हैं इन्हीं में से एक वीडियो ऐसा है जो इस समय शोशल मीडिया पर खूब चर्चाओं में है वीडियो में देखा जा सकता है कि सारा बातों ही बातों में सलमान खान को अंकल कह देती हैं जिसके बाद भाईजान को गुस्ता तो आता है लेकिन वो अपनी नराजगी जाहिर नहीं करते सलमान इशारों ही इशारों में कहते हैं कि आपकी पिक्चर तो गई जिसके बाद सारा कहती है कि मेरी पिक्चर क्यों गई इस पर सलमान कहते हैं कि आपने सब के सामने मुझे अंकल बुलाया इसके बाद सारा कहती है कि आप ही ने तो कहा था कि सब के सामने अंकल बुलाओ इसे सुनने के बाद तो इवेंट में आए सभी सितारे अपनी हसी पर कंट्रोल नहीं कर पाते और सभी जोर-जोर से हसने लगते हैं वहीं सलमान शांत खड़े हुजाते हैं वीडियो में देखा जा सकता है कि खुद सलमान और सारा भी इस मज़ेदार इंसिडेंट को इंजुआए करने लगते हैं दोनों को फिर 1997 की फिल्म जुड़वा के गाने पर थिरकते हुए भी देखा जा सकता है वीडियो पर लोगों के अलग-अलग रियक्शन्स आ रहे हैं एक यूजर ने लिखा सारा ने सलमान खान को गुसा दिला दिया है तो दूसरे ने कहा ये देखने के लिए और इंतिजार नहीं कर सकता कई लोग सारा के हूमर की तारिफ कर रहे हैं और उन्हें एंटर्टेनिंग बता रहे हैं शोशल मीडिया पर ये वीडियो खुब वारल हो रहा है तो वहीं वर्कफरंड की बात करें तो सारा अली खान लुकाचिपी 2 और गैसलाइट में नजर आने वाले हैं तो महीं सल्मान खान कभी एद कभी दिवाली गौट फादर टाइगर 3 में नजर आने वाले हैं फिलहाल इस खबर में तना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे हैं वन इंडिया हिंदी के साथ भारत और श्रिलंगा की महीला टीम के बीच इस वक्त तीन मैचों की T20 सीरीज के लिए जा रही है मकाबले की बात करें तो पहला मैच भारती टीम ने जीता और इसके बाद दूसरे मकाबले में शनिवार को टीम इंडिया ने जवर्दस जीत हासिल करते हुए सिरीज में दो जीरो से भड़त बना ली है साथ ही सिरीज पर भी कबजा कर लिया है बात करें मकाबले की तो श्रिलंगा की टीम पहले बलेवाजी करने उतरी जिन्होंने 87 रन जोड़े और साथ ही टीम को बहतर शुरुआ दिलाए इस जोड़ी को पूजा वस्तरकार ने तोड़ा और टीम इंडिया को पहली सफलता थी इसके बाद लगाता श्रिलंगा की टीम के बलेवाज एक के बाद एक आउट होते चले गए और कोई भी खिलाडी दोरे अंग तक नहीं पोच पाया भारती टीम के लिए सबसे ज़्यादा विकिट दिप्ती शर्मा ने चटकाए साथ ही रेनुका और राधा पूजा और हर्मन प्रीत को भी एक एक विकित बाद करें अगर भारती बले बादे की तो 126 रनों के लक्षे का पीछा करने उत्री भारती टीम को स्मिर्थी मंदाना ने शांदार शुरुआ दिलाई 34 गेंदों में 49 रन की पारी खेलते हुए टीम को जीत दिलाने में एहम भूमिका निबाई इसके लावा बात करें अगर टीम के अन्य खिलाडियों की तो कप्तान हर्मन प्रीत कौर ने शांदार 32 गेंदों में 31 रन की पारी खेलते हुए टीम को जीत दिलाई और वह नोट आउट रही दिपती शर्मा के साथ अंत में साजेदारी की इसके लावा याशितिका भाटिया के साथ भी हर्मन प्रीत कौर ने साजेदारी करते हुए टीम को 127 रन के स्कोर तक पहुचाया और 5 विकेट से जीत दिलाने में एहम भूमिका निबाई बता दें कि हर्मन प्रीत कौर ने टी 20 में मिताली राज के सबसे ज़्यादा रन बनाने के रिकौर्ड को भी तोड़ा और साथ ही उन्होंने शानदार बल्ले बाजी वी की अगर बात करें शिरलंका की गेंद बाजी की तो टीम के लिए ओशाधी ने दो विकेट चटकाए साथ इनो का भी दो विकेट चटकाने में काम्याब रही बराल अब तीसरे मुकाबला खेला जाएगा देखने वाली बात होगी क्या कुछ होता है आपकी क्या राय है क्रमेंट करके ज़र बताएं वीडियो को लाइक करें शियर करें और वन इंडिया को सब्सक्राइब करें नमस्कार पैंगलूरू के एम चिन्नस्वामे स्टेडियम में खेले जा रहे रंजी ट्रॉफी फाइनल मुकाबले में मंध्यप्रदेश की टीम ने चौथे दिन 536 रं बनाए तो वहीं चौथे दिन का खेल समापत होने तक मुंबई की टीम ने दो विकिट खोकर 113 रं बना लिये हैं आपको पता दे कि बारिश की वजह से चौथे दिन का खेल एक घंटा देड़ से खत्म हुआ तीसरे दिन की बात करें तो मध्यप्रदेश की टीम ने तीसरे दिन का खेल समापत होने तक 3 विकिट के नुकसान पर 368 रं बनाए थे वहीं चौथे दिन टीम अपने ओवरनाइट स्कोर में 168 रं ही आगे जोड सकी लेकिन इस 168 रं की वजह से मध्यप्रदेश 536 रं तक पहुँच पाया और मुंबई के खिलाफ 162 रं की बड़त पाकर इस मुकाबले में रंजी ट्रॉफी जीतने का दावेदार बन गया है आपको बता दे कि मध्यप्रदेश के लिए इस मुकाबले में यश्दूबे, शुभम शर्मा और रजट पड़िदार ने शतके पारी खेली इन तीनों ही बल्लेबाजों की शतक के वजह से मध्यप्रदेश इस मुकाबले में मजबूत हो गया है चौतरे दिन की बात करें तो बल्लेबाजी करने उत्री मुंबई के टीम ने दूसरी पारी में कप्तान प्रित्वी शौक के साथ यशश्बी जैसवाल के बजाए हार्दिक तोमर को बल्लेबाजी के लिए भेजा ताकि मुंबई की टीम जितने हो सके उतने रन और जोड़ कर इस मुखाबले में वापसी कर सके लेकिन अब ऐसा दिखाई दे रहा है कि पांच में दिन मध्य प्रदेश की टीम रंजी ट्रॉफी 2021 के सीजन को जीत कर एक नया कीरतिमान रचेगी इस वक्त मध्य प्रदेश की टीम रंजी ट्रॉफी से मातर एक कदम दूर नजर आ रही ह मध्य प्रदेश के लिए इस मुखाबले में हर एक खिलाडी ने शांदार प्रदर्शन करके दिखाया है वहीं आप मुंबई की बात करें तो मुंबई की टीम इस मुखाबले में पीछे है और पांचवे दिन रंजी ट्रॉफी जीतने के लिए उन्हें किसी चमतकार की जरूरत है मुंबई के गेनबाज भी इस मुखाबले में धेर नज़र आए जहां दूसरे और तीसरे दिन मुंबई के गेनबाज विकेट के लिए तर्च से वहीं चौथे दिन शम्स मौलानी ने पंजा मार कर चौथे दिन मुंबई को वापसी कराई फिलहाल मुंबई की टीम इस मुखाबले में 49 रनों से पीछे है अगर पांचवे दिन मध्य प्रदेश की गिनबाज मुंबई के जल्दी विकेट निकाल लेते हैं तो फिर ये मुखाबला पूरी तरह से मध्य प्रदेश की गृफ्त में आ जाएगा इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लिया बने रही है वन इंडिया के साथ अगर आज के दिन के मैं बात करूं तो आज का दिन खासतवार पर फिरस्टाफ के दौरान आपको excessive mental stress हो सकता है कोई पुराना matter आपके सामने आ सकता है जो आपके तनाव को और बढ़ा कर जा सकता है इसलिए सोच के समझ कर matters को सारे positivity के साथ अधियन करके आगे बढ़ने की जरूरत है रुके हुए काम आपके आगे बढ़ने शुरू होंगे अगर वो चीज किसी निवेश से सम्मंद रखती हुई आपके सामने आती है या आप काफी समय से निवेश करने की सोच रहे थे कुछ property matters में आगे बढ़ने की सोच रहे थे और चलते चलते कुछ ब्लॉके जा रहा था वहाँ पर किसी एक व्यक्ति विशेश की तरह से आपको आज के दिन बहुमूल राय मिल सकती है आज के दिन investment point of view से काफी अच्छा दिन साबित हो सकता है अगर टैक्ट फुली बिताया जाए तो बात करते हैं विर्शव राशी वालों के लिए स्वास संबंदी चिंताएं विर्शव राशी वालों आपके लिए बढ़ सकती हैं आज के दिन आपका और आपके माता या माता तुली किसी सदस्य का स्वास्त आपको चिंता दे सकता है तो वहाँ पर आपको balance बनाये रखने की जरूरत है साथ ही साथ आज के दिन आपको अपने आपको तनाव रहित होने के साथ साथ अपने lifestyle improvement techniques पर भी काम करने की जरूरत है आज के दिन आपको अपने लिए थोड़ा सा निकालना चाहिए जहाँ पर आप आप आखलन कर सकें कि क्या situation किस तरह से चल रही है उसमें किस तरह का interventions किस तरह का मुल्यांकन करके कौन सा step आप अपनी आत्मिक शांती के लिए ले सकते हैं क्योंकि अगर आप आत्म चिंतन आज के दिन करेंगे तो आप पाएंगे कि आपने काफी दुनों से अपने स्वास्त को या mental health को इग्नॉर करके आप चल रहे थे बात करते हैं मिथुन राशी वालों के लिए कामकाज के संदर्म में मिथुन राशी वालों आज के दिन आपको ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत है लंबे समय से चल रहा तनाव कारिशेत्र के संदर्ब में आपको आज के दिन कोई नकोई नुकसान पहुंचा कर जा सकता है इसलिए कारिशेत्र में कॉम्मिनिकेशन को क्लारिटी के साथ लेकर आगे बढ़ना है शब्दों का प्रयोग और जिस सेंस में आप बात कह रहे हैं उसी प्रस्पेक्टिव में या उसी सेंस में सामने वाला आपकी बात को समझे इसकी आपको पूरी कोशिश करने चाहिए कारिशेत्र में पराकरम की व्रधी होगी मन आपका शानत रहेगा लेकिन कॉमिनिकेशन पॉइंट अव व्यू से आपको आज के दिन पॉजिटिव होकर क्लारिटी के साथ बढ़ने की जरूरत है बात करते हैं करकराशी वालो के लिए करकराशी वालो आज के दिन के मैं बात करूँ तो आज के दिन positivity को embrace करिये समानिता आपकी परिस्थिती चलेगी कुछ खास उतार चड़ाव चीजों में देखने को नहीं मिलेगा जैसे चल रही है situations वैसे चलती रहेंगी लंबे समय से चल रहा पारिवारिक तनाव साजा होता हुआ नजर आएगा कुछ नई दिशा निर्देश सूचना संकेत आपको किसी मैत्रपूर्ण व्यक्ति विशेश से मिल सकते हैं जो कारशेतर के संदर्व में आपकी उननती के लिए कोई ना कोई स्टेप लिया जा सकता है या कारगर वो व्यक्ति हो सकता है विदेश यात्रा से संबंदित विदेश रहने इस्थान गमन से संबंदित या वहाँ पर settlement से सम्बंदित कोई ना कोई अगर आप प्रयास कर रहे थे तो उसमें आज के दिन positive step आपको देखने को मिल सकता है बात करते हैं सिंग राशी वालों के लिए सिंग राशी वालों आज के दिन थोड़ा सा ओर जावान बनाने के अपने आपको कोशिश करिये चीज़ों को विवस्ति धंग से लेकर आगे बढ़िये और गरास रही है डिस्सिप्लिन रही है हालकि फर्स्टाफ के दौरान थोड़ा सा आलस आपको सता सकता है कारेशेतर में कुछ चीज़ों को महत्रोपूर्ण तथियों को इग्नॉर भी कर सकते है तो आज के दिन अटेंटिवनेस जितनी आप अटेंटिव बन के चलेंगे उतना आपके लिए अलर्टनेस आपके लिए पॉजिटिविटी लेकर आएगी साथी साथ discipline approach लेकर चलेंगे तो आपके कारेशेतर में चल रही अनिमिताओं को आप आकलन भी कर पाएंगे समझ भी पाएंगे gap identification के बाद आप उसमें महत्रोपूर्ण कोई step भी ले पाएंगे साथी साथ आज के दिन स्वास संबंदी चिंताएं भी आपको second half के दोरान सता सकती है खास तोर पेट संबंदी रोग से आपको साफधान रहने की जरूरत है बात करते हैं कनेराशी वालों के लिए परिस्तितियां कनेराशी वालों आपके लिए बिल्कुल ठीक चल रही है अनुचित जो आपकी भाषा बीच-बीच में हो जाती है जहांपर आप stress आउट हो जाते हैं साथी साथ निवेश करने से पहले सारे आयाम को सारे आस्पेक्ट्स को सोचके समझ के आगे बढ़ने में ही पूर्टा आपको देखने को मिलेगी गुल मिला के आज का दिन अगर टैक्टफुली बिताया जाए तो काफी ज़दा लाबदा एक सिद्ध हो सकता है बात करते हैं तुला राशी वालों के लिए तुला राशी वालों आज के दिन के मैं बात करूँ तो आज का दिन जल्दबाजी में निवेश करने से बचा कर चलना है अपने आपको impulse पर आकर नाक तो shopping करनी है ना ही कोई investment partner को आगे लेकर जाना है अगर आपको लगता है कि आपके उपर कहीं से pressure आ रहा है कुछ deal करने का, कुछ चीजी खरीदने का तो आज के दिन आप उसको postpone कर सकते हैं unless and until आपने सारे तक्षियों को review कर लिया है तब आपका निवेश करना बनता है नहीं तो लंबे समय में यही किया हुआ निवेश आपको mental tension दे कर जा सकता है साथी साथ जोलों नौकरी चेंज करने के एकशुक है अगर आप अपने प्रयासों में तेजी आज के दिन लाएंगे तो आपको 10-15 दिन के अंदर अंदर शुबता या शुबसंकेट चीजों में देखने को मिलेगी चले बात करते हैं व्रिश्चिक राशी बालों के लिए व्रिश्चिक राशी बालों अगर आज के दिन की मैं बात करूँ तो आज का दिन सोच के समझ के सारे आयाम को अपने फेवर में लेकर आगे बढ़ने की जरूरत है नकरात्मक उर्जा को अपने आप से दूर रखे विवस्तित रहिए और आज की आज के दिन आप प्राथमिक्ताओं के दाएरे को बढ़ाते हुए और ज़्यादा चीजों में भी फोकस अपना बना रहे हैं कारे शेत्र के एक्सपैंशन के बारे में अगर आप सोचना चाहें तो परिस्तितियां आपके लिए नुकुल बन नहीं रहेंगी मन आपका शांत रहेगा विचार धराएं प्रबल रहेंगी स्वास्त के प्रती थोड़ा सा संवेधन शील रहे कारे शेत्र में उनती के लिए अवसर जो आप इतने दिनों से ढूंड रहे थे आज के दिन आपको वो मिलते हुए नज़र आएंगे कुल मिलाके आज का दिन साधारन तरीके से इफेक्टिवली अगर आप मैनेज करने की कोशिश करें तो आपके लिए सिचुवेशन ज़ार पॉसिटिव होते हुए नज़र आएंगी बात करते हैं धनुराशी वालों के लिए कारे शेत्र में धनुराशी वालों आज का दिन आपके लिए काफी ज़दा टायरिंग और टाक्सिंग हो सकता है स्वाससंबंदी चिंताएं आपको सता सकती है खास तोर पे परिवार पक्ष से आपको कुछ नकुछ नेगेटिविटी देखने को मिल सकती है परिवार में चोटी मोटी बातों को लेकर बहस हो सकती है संतान पक्ष से आज के दिन आपके चिंताएं बढ़ सकती है इसलिए आज के दिन आपको वेवस्ति धंग से परिवार की सारी उत्तर दायत्मों की पूर्ती करते हुए कोई एक effective एक ठोस निरने आज के दिन लेने की जरूरत है साथी साथ अगर आप traveling में interested है या आपकी कोई long term travel या कारेशेतर से संबंदि ट्रावल इंडिकेटेड है तो वो आपके stress factors को balance करती हुई जा सकती आपको rejuvenate करती हुई जा सकती और prepare कर सकती है आगया आने वाली चुनोतियों के लिए तो कुल मिला कि आज के दिन कारेशेतर से थोड़ा सा आपको समय लेकर अपने उपर काम करने की जरूरत है जिससे की आप rejuvenated feel कर पाएं बात करते हैं मकर राशी वालों के लिए आज के दिन खतम होता हुआ नजर आएगा या उसकी परिस्तितिया नुकूर होती हुए नजर आएंगी कोई दिशा निर्देश सूचना संकेत या कोई एक महतरपूर्ण परिस्तिती आपके लिए किसी व्यक्ति विशेश की तरफ से आ सकती है जो आपके रिष्टो में कोई एक अच्छी पॉजिविटी लेकर परिस्तिती बन सकती है साथी साथ लंबे समय से चल रहा पारिवाल एक चनाओ साजा होता हुआ नजर आएगा लेकिन आपको सोच के समझ के आगे बढ़ने की जरूरत है महतरपूर्ण ये है कि आप साई समय पर किस तरह का महतरपूर्ण डिसिजन लेते हैं तो आज के दिन टाइमिंग का आपको ख्याल रखते हुए कोई भी डिसिजन लेने की जरूरत है बात करते हैं कुमराज शिवालों के लिए कुमराशी बारों आज का दिन मेहनत जादा करा सकता है टाइरिंग टैक्सिंग हो सकता है चिटरापन भी बढ़ सकता है खान-पान अनियंतरित हो सकता है situations को balance out करने के लिए खान-पान पे पहले पूरा ध्यान देने की जरूरत है नकरात्मक्ता को अपने आप से दूर रखे मन को शांत रखे साथी साथ काम का बोज बढ़ सकता है अपने आपको relax रखने की कोशिश करिए priority wise चीज़ों को handle करने की कोशिश करिए क्योंकि pile up अगर आपकी चीज़े होंगी अब उनके प्रयास कारगर होते हुए नजर आएंगे विदेश settlement की परिस्तिती तेज तरीके से अब आगे बढ़ते हुए नजर आएगी खास तोर पर अगर documentary procedure में डिले हो रहा था तो बात करते हैं मीन राशी वालों के लिए मन को शांत रखिए मीन राशी वालों positivity को embrace करिये confidence level में जाफा करिये और आगे बढ़ते चलिये आप अपनी मन्जिल के बहुत ही निकट है साथी साथ अगर आप किसी competitive examination की तयारी कर रहे हैं multiple income resources को और आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं सब तरह से आपके लिए positivity indicated है द्रण निश्रे और संकल्प करी आगे बढ़ते चलिये आप अपने आपको उर्जावान बनाईए परिस्टितियों को अपने favor में लाईए साथी साथ आज के दिन दृष्टी कोण को आज के दिन आपको और प्रबल बनाना है अपने चीजों को देखने के नजरिये को बदलिए positivity आपके लिए आजाएगी साथी साथ कारिशेतर में नई strategy का भी आप आज के दिन अब लोकन करते हुए उसको भी execution mode में ला सकते हैं कारिशेतर में बिस्तार की परिस्टितियां बनी हुई है इसी के साथ मुझे आगिया दीजे मैं कल फिर आजरोंगी नमस्कार महराश्ट के सियासी संकट में एक जबरदस्त मोड़ा गया है सिबसेना से बागी हुए एकनाथ सिंदे ने बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बनाने की कबायत सुरू कर दी है इंडिया टूडे की खबर के मुताबिक एकनाथ सिंदे सुक्रवार की रात गोहाटी से निकले थे उन्होंने बडोदरा में जाकर महराश्ट के पूर्व सियम और बीजेपी के दिगज नेता देवेंद्र फटनवी से मुलकात की ऐसे भी दाबे हुए कि अमित साभी बडोदरा में मौझूद थे लेकिन इसकी किसी ने पुष्टी नहीं की है कि अमित साभी बैठक में थे या नहीं मेडिया रिपोर्ट के मुताबिक गोहाटी के होटल में बागियों के साथ रह रहे एकनाथ सिंदे प्राइवेट जेट से शुक्रवार की राद बडोदरा रवाना हुए थे एकनाथ सिंदे ने बडोदरा में फटनवी से मुलकात की उनसे मुलकात के बाद सिंदे सनिवार की सुबद 6 बच कर 45 मिनट पर गुहाटी बापस लोट गय दूसरी तरफ देवेंदर फटनवीज को लेकर दावा है कि उन्हें सुक्रवार की रात साढ़े 10 वजे मुंबई एर्पोर्ट पर देखा गया था सिंदे से मुलकात के बाद वो भी मुंबई लोटा है ऐसे भी दावे हो रहे हैं कि सुक्रवार की रात अमिद्सा बडोदरा के सरकिट हाउस में मुझूद थे बड़ी बात यह है कि सनिवार की सुबह ही पत्रकारों के सवालों के जबाब में सिब सेना सांसत संजे राउद ने देवेंद्र फटनवीश को महराष्ट के सियासी संकट से दूर रहने की सला दी थी मैं देवेंद्र जी को एक सला दूंगा वो भी राजनिते में बहुत सालों से माहिच खिला री है महराष्ट में लगातार गहराते सियासी संकट के वीच सनिवार को मुंबल के सिब सेना भवन में कारकारणी की बैठक भी हुई इसमें च्छा परस्ता उपास किये गए जिसमें बागी बिधायकों को किसी भी सूरत में माफ नहीं करने का फैसला भी लिया गया बैठक में नहीं आने वाले एकनाच सिंदे समेट 16 बागी बिधायकों को अयोग भोसित करने से जुड़ा नोटिस भी जारी किया गया जारी नोटिस में बागी बिधायकों को 27 जुन की शाम 5 बजे तक अनुपस्थित रहने पर लिखित जवाब देने को कहा गया है इन सब के विश सनिवार की साम ऐसी खबरे आई कि बडोदरा में देवेंदर फणनवीस और एगनाच सिंदे की मुलाकात हुई है इस कबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ महरास्ट में सियासी रार की बीच शूसेना के बागी विधायक बाला साहब ठाकरे के नाम से एक नई सियासी पार्टी को जन दे सकते हैं बागी शूसेना विधायकों के साथ असम के गुहाटी में ठेहरे एकनाच शिंदे नई पार्टी बना सकते हैं शियुसेना के बागी विधायक दीपक केसरकर ने इस बात के संकेती है एनाई के साथ बाचीत में उन्होंने कहा कि हमारे पास 38 विधायकों का समर्थन है हम विधान सभा में एक नया दल गठित करेंगे जिसका नाम बाला सहब ठाकरे शियुसेना हुका यह खबर उद्धव ठाकरे के नित्रत वाली शियुसेना द्वारा विधान सभा सायोग ठहराये जाने के दबाओ के बीचाई है आपको बता दें कि एकनाज शिंदे की बगावत के बाद शियुसेना ने उन्हें मनाने की कोशिश की लेकिन बात नहीं बने जिसके बाद अब शियुसेना की कोशिश पार्टी बचाने पर शिफ्ट हो चुकी है क्योंकि फ्लोर टेस्ट होते ही सरकार गिरने की पूरी संभावना नजर आ रही है वहीं पार्टी बचाने के लिए अब शुसेना बागियों के खिलाफ कारवाई की बात कर रही है इसके लिए डिप्टी स्पीकर से शिकायत की जा रही है और बागी विधायकों को नोटिस भेजने की तयारी भी है सियम उद्धव ठाकरे पहले ही बागी विधायकों को अपनी तरफ से अल्टीमेटम दे चुके हैं जिसमें उन्होंने 24 घंटे के भीतर बापसी की बात कही थी हैं राजनिति का सहजता में अकेले पड़े उद्धव ठाकरे शियुसेना की राष्ट्री कार्यकार्णी की बैठक को सम्बोधित कर रही है जिसमें बागीयों को सपष्ट संदेश देने की कोशिश की जा रही है ताकि शियुसेना में अपना सियासी रुदवा कायम रख सके है क्योंकि राजनितिक हलकों से मिली जानकारी के अनुसार बताया जा रहा है कि भारी संख्या में शियुसेना सांसत भी बागी रुखक तियार कर सकते हैं बताते चले कि शिंदे गुट ने नई पार्टी बनाने की बात तो की है हाला कि नियमों के हिसाब से पहले अलग पर में इतना हैं अपडेट्स के लिए बने रहे हैं वन इंडिया हिंदी के सार्ट महराष्ट में जारी शिवसेना वर्सस शिवसेना की लडाई और गहरा गई है मान मनवल और मनोहार के बाद भी एकनात शिंदे अपने रुख पर अडे हुए हैं लेकिन इस बीच उन्हें महराष्ट विधान सभा से एक जोरदार जटका लगा है महराष्ट विधान सभा के डिप्टी स्पीकर नरहरी जिर्वाल ने उनके अर्मानों पर पानी फेरते हुए अविश्वास प्रस्ताव को खारिच कर दिया है लिहाजा यहाँ से मायूसी हाथ लगने के बाद शिंदे गुट ने फैसला किया है कि वो अब सुप्रीम कोर्ट का रुख करेंगे शिंदे की ओर से ये फैसला ऐसे वक्त पर लिया गया है जब डिप्टी स्पीकर ने 16 बागी विधायकों को नोटिस जारी किया है उनसे 26 जून तक जवाब बांगा गया है आपको बता दें कि शिंदे गुट के विधायक अभी भी गुवाहाटी के एक रिजॉर्ट में बने हुए हैं इस बीच महाराष्ट के सियासी गलियारों में एक चर्चार ने जोर पकड़ा है कि एकनाथ शिंदे शिवसेना पर आधिपत्य नहीं जमाएंगे बलके अपने गुट के विधायकों के साथ एक अलग दल का गठन करेंगे इस बीच उड़ते उड़ते एक खबर ये भी आई कि वे अपने दल के नाम में शिवसेना और बाल ठाकरे के नाम का भी इस्तिमाल करने वाले हैं चर्चा ऐसी थी जिससे उद्धव के नेत्रित्व वाली शिवसेना के भी कान खड़े हो गए लिहाजा उन्होंने अगाडी मारते हुए सीधे चुनाव आयों के दर्वाजे पर दस्तक देने की बात कह डाली उद्धव ठाकरे की ओर से इस बात को लेकर पुरजोर आपत्ती जताई गई है कि शिवसेना के नाम का इस्तिमाल नहीं कर सकता इसे लेकर उद्धव गुट ने कारेकारणी की एक बैठक भी बुलाई जिसमें इस बात को लेकर प्रस्ताव पास हुआ कि किसी भी समूह या गुट को शिवसेना या बाल ठाकरे के नाम का इस्तिमाल करने की अनुमती नहीं दी जाएगी कारेकारणी की इस बैठक में पहुँचे नेताओं ने उद्धव ठाकरे में अपनी आस्था दिखाई साथी बागी विधायकों को लेकर आगे का फैसला उद्धव ठाकरे पर छोड़ दिया इस तोरान उद्धव ठाकरे ने पार्टी के बागी विधायकों को लेकर कहा कि वे एक ऐसे बंपर बैठे हैं जो सुलग रहा है वहीं शिंदे पर व्यंग गस्ते हुए उन्होंने कहा कि एक नाथ शिंदे पहले नाथ थे अब दास हो चुके हैं आपको बता दें कि इस बीच एक ऐसी चर्चा ने जोर पकड़ा था कि शिंदे अपने दलकानाम शिवसेना बाला सहब ठाकरे रखने पर विचार कर रहे हैं जिसके बाद उद्धव ठाकरे के गुट ने इसे गंभीरता से लेते हुए इसके खिलाफ चुनाव आयोग जाने की बात कह डाली विरासत की सियासत को बचाने की जद्दो जिहद और इस पर पनपे हालात अब उग्र होते दिखाई दे रहे हैं महारास्ट में कुछ जगहों पर शिवसेनिकों को उग्र होते देखा गया है पूरे में 244 लगाई गई है उधर शिंदेगुट में शामिल हुए विधायक तानाजी सावंद के आफिस में भी तोड़ फोड की गई है पूरे की शिवसेना प्रमुक का कहना है कि तोड़ फोड उनहीं के कारेकरताओं की ओर से की गई है चेतामनी भरे लहजे में उन्होंने कहा कि बागी विधायकों और गद्दारों को इसी तरह की कारवाई का सामना करना पड़ेगा इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रही है One India हिंदी के साथ महराष्ट में जारी सियासी महा संग्राम लगातार गहराता जा रहा है शनीवार को मुंबई के शिवसेना भवन में हुई राष्टिये कारकारनी की बैटक में च्छा परस्ताव पारित किये गए बड़ी बात ये रही कि बागी बिधायकों को किसी भी सूरत में माफ नहीं करने का फैसला लिया गया शिवसेना की राष्टिये कारकारनी की बैटक खत्म होने के बाद अनुपस्तित रहने वाले बिधायकों की चिंता जरूर बढ़ गई बैटक में नहीं आने वाले एकनाथ सिंदे समयत 16 बागी बिधायकों को अयोग घोशित करने का नोटिस जारी कर दिया गया जारी नोटिस में बागी बिधायकों से 27 जुन की शाम 5 बजे तक अनुपस्तित रहने पर लिखित जवाब देने को कहा गया है कहने का मतलब है कि सियम उद्धव ठाकरे ने बागी बिधायकों के खिलाब सबसे बड़ी चाल चल दी है 16 बागी बिधायकों को भेजे गए नोटिस में पूछा गया है कि आपकी सदस्ता क्यों न रद कर दी जाए एक दिल पहले सुक्रवार को ही सिबसेना ने 16 बागी बिधायकों की सदस्ता रद करने की अरजी डिप्टी स्पीकर को दी थी नोटिस में इस बात का भी जिक्र है कि अगर बागी बिधायक जवाब नहीं देते हैं तो ये मान लिया जाएगा कि उनके पास जबाब देने के लिए कुछ नहीं है इसके बाद कानून के तहट कारवाई की जाएगी सिबसेना की राष्टे कारकारनी की बैठक के बाद संजेर आउपने मीडिया को जानकारी भी उन्होंने बताया कि पार्टी ने तै किया है कि जिसने भी गदारी की है उसे माफ नहीं किया जाएगा बागी बिधायकों की खिलाब कठोर कारवाई की जाएगी अगर कोई बैक्ती या पार्टी राजनीतिक फाइदे के लिए बाल ठाकने के नाम का इस्तमाल करता है अगर जोड़कर गए है बोलोग शिवसना का नाम से अगर कोई अपने राजनीतिक फार्टी यूज करता है अगर जोड़कर गए है बोलोग शिवसना का नाम से भिक्मत मांगे और अगर होट मांगते है तो आपने खूद के बाप के नाम पर मांगे शिवसना के बाप, हमारे बाप बाला साथ ठाके के नाम पर मत मांगने का आपको अधिकार नहीं आप अपने बाप के नाम से होट मांग सकते। अपडेट्स के लिए बने रहे वन इंडिया हिंदी के साथ। उसका टैंपरेचर अब और बढ़ गया है। ठाडे में तो धाना 144 तक लगानी पड़ गई है। एक और शिवसेना वरकर्स के एक धड़े में नाराजगी दिख रही है। तो इस बीच शिवसेना के दूसरे धड़े मसलन एक नात शिंदे वाली शिवसेना में शिंदे समर्थक 38 विधायकों के परिवारों की सुरक्षा हटा ली गई है। इस बात से एक नात शिंदे इस कदर खफा हुए हैं कि उन्होंने इसे लेकर सीम उधव समेथ प्रदेश के ग्रह मंतरी और डीजेपी को एक चिठे लिख डाली है। इसमें उन्होंने सरकार पर ये आरोप मढ़ दिया है कि 38 विधायकों के परिवारों की सुरक्षा का हटाया जाना दर असल दुरभावना से लिया गया फैसला है। उन्होंने सीधे सीधे चेतावनी भरे लहजे में ये तक कह डाला कि अगर विधायकों के परिवार जनों को कोई चोट पहुचती है तो उसके लिए कोई और नहीं बलकि सीधे मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, संजे राउत, आदित्य ठाकरे और शरद पवार ही जिम्मिद प्रोटोकॉल के अनुसार प्रदान की गई सुरक्षा को प्रतिशोध के रूप में अवैध रूप से वापिस ले लिया गया है यह उल्लेक करने की आवश्यक्ता नहीं है यह भयावाह कदम हमारे संकल्प को तोड़ने का एक और प्रयास है और NCP और कॉंग्रेस के यह जवाब दिया है उन्होंने शिंदे के आरोपों को सरासर गलत बताया है अपने ट्वीट में ग्रह मंत्री दिलीप वलसे ने लिखा है ना तो मुख्यमंत्री और ना ही ग्रह विभाग ने राज्य में किसी विधाय की सुरक्षा हटाने के आदेश दिये हैं इस संबंध किये जा सकने लायक अस्तर शस्तर आदी लाए या ले जाए नहीं जा सकेंगे साथ ही किसी भी तरह के भड़काव पोस्टर लगाने पर भी प्रतिबंध लगाया गया है पुलिस की और से इस तरह के कदम एहतियाती तोर पर उठाए गए हैं इस खबर में फिलहाल इतरा ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रही है वर इंडिया हिंदी के साथ महराष्ट के महा संग्राम में हरुष सियासी किरदार पर जुबानी हमले हो रहे हैं जिसने सिमसेना या उसके नेताओं को चुनावती देने की कोशिश की एकनाथ सिन्दे के बागी तेवर के चलते सिमसेना के लिए लगातार मुश्किले खड़ी हो रही है सिन्दे कुट अपने 38 बिधायकों के साथ असम के एक होटल में टटा हुआ है दूसरी तरब सिमसेना सांसत संजे राउत ने एक बार फिर से कई मुद्धों पर बेवाक राय रखी मेडिया से बात करते हुए संजे राउत ने कहा कि सिमसेना राज और देश में बहुत बड़ी पाटी है इस पार्टी को बनाने में बाला सहाब ठाकरे, उद्धर ठाकरे और सभी कारकरताओंने खून पसीना बहाया है सिमसेना पर कोई भी आसानी से टाका नहीं डाल सकता केवल पैसे के दम पर कोई पार्टी नहीं खरीच सकता है संजे राउत ने बागी विधायकों को बकरी बताते हुए मुंबई आने की चुनोती भी इसके साथ ही बीजेपी के दिगज नेता दिवेंद्र फटनवीस पर भी बड़ा हमला कर दिया पार्टी बहुत बड़ी है राज्य में और देश में इस पार्टी को बनाने में हमने खुन पसीना बहाया है बाला साथ ठाकरी जी हो, उद्दव ठाकरी जी हो, सबी कारे करता हो तो ये पार्टी इतनी असानी से कोई हैजाक नहीं कर सकता सोच भी नहीं सकता ये पार्टी हमारे खुन से बनी हुई पार्टी है शेकडो लोगों ने बलिदान दिया इस पार्टी के लिए सिब पैसा है किसे के पास और पैसी की बल पर कोई पार्टी खरिद नहीं सकता बक्री जैसे बेवय बेवय कर रहा है छोड़ दीजिए ये बात अब भी मौका नहीं गया है कर भी रात को शरत पौर साब और अजीद पौर साब जयंद्र पाटिल प्रफुल पटेल सब मातुसरी पर आई थे उनके सामने उनके मौदूदगी में वहां से 10 हमिले ने आमसे बात किए उनके मौदूदगी में अरे क्या बोल रहे हैं कुन किसक किसमे कितना दम है वो पता चलेगा और मैं बहुत ही जिम्मेदारी से और कॉंफिरेंटली बोल रहा हूं यह हवा की बात नहीं है संजे राउत कभी हवा की हवा में बात नहीं करता है उद्धो ठाकरी जो चाहते हैं ओई मैं बोलूँगा और हमारे पास क्या है कुन सी ताक पता है वो अपने विधाय की बचाए आप महारास्ट्रा से बाहर है भाई आप महारास्ट्रा में आकर बात कर लिए किसी की शुरक्षा नहीं निकालीए यह जिम्मेदारी हमारी नहीं है लोगों का गुशा जरूर है अब तक गुशा जो है उसका बिस्पोर्ट नहीं हो है लेकिन हो सकता है अभी मेरे पास सांगले के लोग आए हमारे पुछना चाहते हैं हम लोग क्या करें अगर लोग भड़क गए तो आग लग जाएगी मैं आपको बताना चाहता हूं लेकिन सबको बोला है सयम रखो मुझे विश्वास है जब विधायक मुंबई में आ मैं देवेंदर जी को एक सला दूंगा वो भी राजनिते में बहुत सालों से माहिच खिला रही है आप जहमेले में मत पड़िए फिर एक बार जो सुबह का हो गया था ना वो श्याम का हो जाएगा इस जहमेले में मत पड़िए आप आपकी जो भी बची-कुची प्रतिष् वो संबाल कर रखिए चुनार में देखेंगे इस घहमेले में आप मत पड़िए आप फच जाओगे नमस्कार में अउकुल दिवेदी और आप देख रहे हैं वन इंडिया हिंदी स्यूसेना में वर्चसु की लड़ाई के चलते धाई साल में ही महाविकास अगाडी सरकार पर संकट के बादल चाय हुए है महाराश की राजिनीती में हर रोज परिवर्तन हो रहा है पहली बार महाराश की गर्दी में बैठा स्यूसेनिक राजिनीती में बगावर और राजिनीतिक दाउपेज का शिकार हो गया है सिवसेना में खीचतान जारी है उद्धो की कुर्सी के साथ-साथ उनकी पार्टी सिवसेना की कमान भी उनके हाथ से जाती हुई दिखाई दे रही है विधान सबा में सिवसेना का संख्या बल लगातार घट रहा है हालां कि इस बात के संकेत अब मिलने लगे हैं कि जल्द ही महाराष्ट में ये मामला निपटने वाला नहीं है महाराष्ट के लड़ाई लंबी चलने वाली है इसके पीछे एक बड़ा कारण है बागी मंत्री एक नाथ सिंदे दिन बदिन थाकतवर हो रहे हैं क्योंकि सिंदे सेना के पहले 33 विधायक थे जो गुरुवार को बढ़कर 38 हो गए 9 विधायक निर्दली हैं, 2 विधायक प्रहार जन्शक्ति पार्टी के हैं महाराष्ट में सप्ता और स्युसेना के कबजे की लड़ाई स्पीकर तक पहुँच गई अब सभी की निगाह स्पीकर के कदम पर होगी क्योंकि गुरुवार को स्पीकर ने महादिवक्ता के साथ बैट कर बात्चित की हैं ऐसे में फ्लोर्टेस्ट की संभावना भी बढ़ गई है अब सवाल है कि अगर फ्लोर्टेस्ट हुआ तो क्या होगा? अब आपको बताते ही फ्लोर्टेस्ट होता क्या है? दरसल फ्लोर्टेस्ट में फैसला किया जाता है कि मौझूदा दल के पास सरकार में बने रहने या बनाने के लिए संख्यावल है या नहीं इसमें राजपाल किसी तरह का हंस्ता छेट तो नहीं करते वहीं सुप्रीम कोट के एक आदेश में कहा गया है कि राजपाल को फ्लोर टेस्ट के आदेश देने के शक्ति से वंचित नहीं किया जा सकता अगर राजपाल को लगता है कि सरकार के पास सदन में संख्या बल कम है तो उचाहें तो फ्लोटेस्ट के लिए बुला सकते हैं अब आपको बताते हैं फ्लोटेस्ट लेता कौन है कानून के मुताबिक अगर विधानसभा सत्र चल रहा है तो विधानसभा अध्यक्ष फ्लोर टेस्ट के लिए बुला सकते हैं लेकिन अगर सत्र नहीं चल रहा तो अनुछेद 163 के तहट राजपाल फ्लोर टेस्ट के लिए बुला सकते हैं याद रहे महराष्ट में अभी फ्लोर टेस्ट के लिए राजपाल ही बुला सकते हैं क्योंकि वहाँ पर विधान सबा का सत्र नहीं चल रहा है। अब अगर बात बहुमत साबित करने की आई तो महराष्ट की 288 विधायकों वाली विधान साबा में किसी भी राजनीतिक दल को अपना बहुमत साबित करने के लिए 144 विधायकों का समर्थन चाहिए होता है। मौजूदा सरकार की बात करें तो M.V.A. सरकार में स्यूसेना के पचपन, N.C.P. के तिरपन, कॉंग्रेस के 44 विधायक, इसके अलावा M.N.S., स्वाभिमानी पक्ष, राष्टी समाज पक्ष के एक-एक विधायक और 6 विधायक निर्दलिये हैं जिनका समर्थन सरकार को मि मिला हुआ है. वहीं B.J.P. के पास 106 विधायक हैं, जो महराष्टे में मुख विपक्षी पार्टी है. अब बात कर लेते हैं उस समीकरन की जो एकनाज सिंदे की बगावत के बाद पैदा हुआ है. एकनाज सिंदे के बागी होने के बाद कहा जा रहा है कि उद्धो सरकार अल्प मत में चल रही है. क्योंकि सिंदे का दावा है कि सियुसेना के 38 विधायक उनके साथ है. इसके अलावा नौ निर्दली दो प्रहार जनसक्ती पार्टी के विधायकों का समर्तन सिंदे को मिला हुआ है. इसके साथ ही अगर B.J.P. साथ हाई तो B.J.P. के एक सुच्छ है. अगर सरकार के साथ विधायकों की बात करें तो 114 विधायक ऐसे हैं जो सरकार के साथ हैं. जिनमें N.C.P. के तिरपन, सियुसेना के बचे हुए 17 और कॉंग्रेस के 44 विधायक शामिल है. तो वहीं सरकार के खिलाफ या आंकड़ा ज्यादा बड़ा है. जहां 164 कुल वि राउत का एक अपना अलागी रुख है. संजय राउत का दावा है कि विधान सभा में सियुसेना का संख्याबल घटा जरूर है. लेकिन शक्ति परिच्छन में बागी विधायकों का समर्थन M.V.A. के साथ होगा. राउत ने कहा है कि संख्या किसी भी वक्त बदल सकती है. उन्होंने दावा किया है कि मुंबई लोटने के बाद सभी विधायक जो बागी है वो पार्टी के प्रति वफादारी की अस्री परिच्छा देंगे. राउत ने पत्रकारों से बादचीत में स्वैकार कर लिया है कि बगावत के कारण विधान सभा में पार्टी का संख्या बल होने का दावा किया है और लोकतंत्र संख्या बल पर ही चलता है. लेकिन नंबर किसी भी वक्त बदल सकते हैं. जब बागी विधायक लोटेंगे तो बाला साहब ठाकरे और स्युसेना के प्रति उनकी वफादारी की परिच्छा भी होगी. यानि सबके अपने दावे हैं और सबकी अपनी आंक्रे बाजी हैं. इस सबके बीच जो पीछे चूट रहा है वो है महराश्ट. महराश्ट का विकास मराथी मानुस जिसका विकास और उत्थान का दावा इन नेताओं ने किया था जो अब सत्ता की कुरसी के लिए खीशतान करते नजर आ रहें. उमीद है अपने वर्चस्तो की लड़ाई के बीच जल्द ही वो जनता का खयाल लाएंगे और जन्मानस के कारियों में फिर से रूची लेंगे. आपको हमारी ये खबर कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं. फिलाल इस खबर में इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहें वन शिंदे को नए नाम के साथ पार्टी बनाने की बात कर रहा है. तो शिवसेना नेता संजय राउत अपताकत दिखाने पर उतारू है. दोनों तरफ मामला टेंशन वाला है. बेहिसाब बैठके जल रही है. बैठकों के बाद बयान भी सामने आ रही है. नई नई रड़नीति शिवसेना बनाई जा रही है. लेकिन इस बीच सवाल है कि जो कई दवा उट रहा है. कि दो तिहाई शिवसेनिक विदायक बागी हो गए और उधो ठाकरे को भनक तक नहीं लगी. इस सवाल को अब शिवसेना के संगी साथी भी उठाने लगी है. दरसल आज तक की एक रिप अनक तक नहीं लगी. यह सव हैरान कर देने वाला घटना करम है. एनसीपी की बैठक में प्रमुखरूप से सवाल उठाते हुए कहा गया कि इतने बड़े स्तर पर बगावत हो गई. और पार्टी नेतरत तो इस सब से बेखबर कैसे रह गया. जो नेता सीम हाउस की बैठक म क्यों नहीं आ रही है? वहीं उद्धव ठाकरे ने इसका जवाब देते हुए कहा कि एकनाज शिंदेई बीजेपी के साथ जाने की बात कर रहे थे जिसको मैंने मना किया था. इसके अलावा उन्होंने कहा कि कुछ बागी विठायक उनके संपर्क में हैं. वो उनसे SMS के जरि क्रिया के लिए मना किया गया था. लेकिन आने वाले समय में पार्टी कारेकरता चुप नहीं बैठेंगे. फिलाल के लिए इस खबर में इतना ही, अब डेट्स के लिए बने रहे वन इंडिया हिंदी के साथ. महराष्ट में मचे सियासी घमासान के बीच केंद्रियों मंत्री और भारती रिपब्लिकन पार्टी के अध्याक्ष रामदास अठावले ने पूर्व सियम देवेंदर फन्नविस से मुलाकात की. मुलाकात के बाद उन्होंने कहा कि शिवसेना में फैली अंद्रूनी कला से हमारा कोई लेना देना नहीं है. कि मतलब जो शिव शेना में जो अंतरगत जगड़ा है उससे हमारा कोई संबंद नहीं है और एकना सिंदेजी और उद्दो ठाकरे की बीज में जो विवाद है वो निप्ता है उससे हमारा कोई संबंद नहीं है और हमें कोई वाच पर हम लोग है हमें कोई गाई करता नहीं है और सरकार बनाने के संबंद में हमने अभी कोई सोचाता नहीं है जब आगे क्या होता है हम ना देखते हैं लेकिन यह जो माननी जैसरत पवार जी माननी अजीत पवार जी माननी उद्धो ठाकरे जी संजेर राउ जी जो बोल रहे हैं कि हम मेजॉर्टी दिखाएगे तो इतने MLA मतलब आपको छोड़ कर जाए चले गए है चुछ यह ना के थर्टी जोवन MLA और साथ अपने इंडिमेंटेंटेंट MLA उनके साथ है तो इतने MLA अगर बाहर आए तो आप कैसे कहों से मुह से बोल सकते हैं कि हम मेजॉर्टी से तक करेगे तो ठीक बात है हाउस में अगर महराश्रा में इस्टी तरह का इल्लीगल काम नहीं चलना चाहिए और टू धर्ट मेजॉर्टी से एकना सिंदे के साथ एमेली चले गए है तो उनको मतलब सिव चना के माननेता मिलनी चाहिए और इसी तरह की दादागेरी करना अच्छी बात नहीं है जो तोड़पाट हो र सभी एमेले के घर को प्रोटेक्शन देने के आवशकता है आएंसी दादागेरी बिल्कुल नहीं चलेगी और दादागेरी अगर करने कुशित होगी तो दादागेरी को दादागेरी से उत्तर दिया जा सकता है इन सब के बीज सियम उद्धव ठाकरे ने शुषेना राश्री कारेकारणी समीती के बैठक बुलाई और आगे किरनीती पर चर्चा हुई बैठक में कई प्रस्ताओं पर मुहल लगी और मीडिया से बाचीत में संजे राउत ने कहा कि शुषेना के आगे फैसले खुद और कहा कि अगर बोट मांगना है या फिर पार्टी बनानी है तो अपने पिता के नाम पर करे बाला साहब का नाम लेने की जरूरत नहीं है बैराल महराश्ट की सियासत में लगातार नया मोड आता जा रहा है बागी विधायकों और सीयम उद्धो के बीच जंग लगातार ब महराश्ट में सियासी संकट जारी है शनिवार को शिप्षेना की कारकारणी की बैठक हुई इसमें बागी विधायकों के खिलाप कड़ी कारवाई का प्रस्ताव पास हुआ दूसरी तरफ सोला बागी विधायकों को अयोग ठहराने से जुड़ा नोटिस भी जारी किया गय इन सब के बिच महराश्ट के सियासी महासंगराम पर AI MIM चीप असदुदी नोवैसी ने भी बयान दिया है उन्होंने समचार एजनसी ANI से बात की और कहा कि महाविकास अगाडी को इस मामले पर विचार करने दे हम सामने आरे ड्रामा पर नजर रख रहे हैं ये बंदरों का डांस लग रहा है एक साखा से दूसरी साखा में खूदने वाले बंदरों की तरह काम कर रहे हैं यहां सुनिये महराश्ट संगट पर असदुदी नोवैसी ने क्या कुछ कहा मुझे इस बारे में कुछ बोलना नहीं है वो महाविकास अगाडी जाने वो तैक करें वो उनका अंदरोंी मामला है वो उस पर देखें वो फैसला करें हमको क्या करना है उससे हाँ बिलकुल हैं हम बहुत बड़े हमारा रोल है और रहेगा मगर इस मसले में वो वो खुद देख लें क्या होगा नहीं मालूं वो तैक करेंगे संजे राउत का जैसे बयान है कि सिसनी के रोट पे आएंगे इस इसको लेकर कहते हैं हरे रोट पे आएंगे तो आना चाहि ही जाने हम क्या करेंगे उसमें हम को क्या करना है उसमें मैं जा क्योंको उसमें खामखा अपना हाथ राजनितिकी के साथ हाँ ने हम भी है अरे ने अब ही तो हम चोटे मोटे पुलिटीशन हैं बड़े नहीं है इतने हम ने हम देख रहे हैं ना देख रहें नजर रख रहे हम देख रहे हैं कि वहां पर जो बंदरों का नाच हो रहा है एक जाड़ से दूसरे जाड़ को कूद रहा है कोई इस पेड़ से इस पेड़ पे आ रहा है देख रहे हैं तमाशा इखलाख का जलता हुआ घर देख रहा हूँ देखा नहीं जाता हम अगर देख रहा हूँ महराष्ट में जारी सियासी महा संगराम के बीच सनीवार को भी जबरदस्ट उतार चाढ़ों दिखा शिपसेना ने कहा है कि वो बागियों के सामने जुकने वाली नहीं है दूसरी तरब सिपसेना के बागी विधायकों के साथ असम में जम्मे एकनाथ सिंदे ने 38 विधायकों का समर्थन पत्र जारी कर दिया शिंदे की तरब से जारी पत्र में 38 विधायकों के हस्ताक्षर भी है दरसल महराष्ट में सियासी सह मात के जारी खेल के बीच हिंसा की खबरे भियानी शुरू हो गई है पूने में सिपसेना विधायक ताना जी सावंत के आफिस में पार्टी के कारकरताओं ने शनिवार को जम कर तोड़ फोड की इसके अलावा उनके दुकानों में भी तोड़ फोड की गई इस दोरान सिपसेनिक सावंत के खिलाप नारे वाजी भी करते दिखे उन्होंने ताना जी सावंत के आफिस और दुकानों की दिवारों पर गद्दार लिख दिया ताना जी सावंत भी एकनाथ सिंदे के साथ बुहाटी में है एक दिल पहले सुक्रवार को भी शिपसेना के कुरला से बागी विधायक मंगेस कुडालकर के ओफिस में तोलपोड की गई थी इस हमले कारोप शिपसेना के कारकरताओं पर लगा था कुडालकर मुंबई के कुरला से शिपसेना के विधायक है वो सुक्रवार को गुहाटी गए थे और एकनाथ सिंदे के गुट में शामिल हो गए थे इसके पहले सिमसेनको ने महराष्ट के नासिक में बागी नेता एकनाथ सिंदे के पोश्टर पर भी कालिक पोती थी पोश्टर पर अंडे भी फेके गए और सिंदे के बिरोद में जोरदार नारेवाजी भी की गई थी इन सब के बिच स्वनिवार को पूले में सिब सेना के बिदायक ताना जी सावंत के आफिस में पार्टी के कारकरताओं ने जम कर तोड़ फोड़ की यहाँ पर अवार लए्ट पार्टी का ज्रुट झाल्ग। महाराष्ट में महा अगारी सरकार स्यूसेना की फूट से जूज रही है औरे मामले में लगतार वार पलटवार का खिल चल रहा राजी की सियासत दिन बदिन गर्माती दिख रही है इस बीच मौका पाकर निर्दली इसांसद नौनीत राणा ने उद्धो सरकार और संज राउत पर निशाना साधा है नौनीत राणा ने वीडियो जारी करते हुए ग्रहमंत्री अमिश्ता से महाराष्ट में राष्ट पती सासन लगाने की मांगी है सोशल मीडिया पर नौनीत राणा ने एक वीडियो शेर किया है जिसमें वो कहती है ये गुंड़ागर्दी बंद की जाए महाराष्ट में उद्धो ठाकरे गुंड़ागर्दी पावर का गलत इस्तमाल समिधान को खत्म करने वाला नियम राज्य मिल्ले कराए है उन्होंने कहा कि मेरी विन्ती है कि इनके परिवारों को सुरक्षा दी जाए साथ ही महाराष्ट में रश्टपती शासन लागो किया जाए उन्होंने कहा कि आप बताईए कि ये विधायक आखिर क्यों इनसे अलग होए है उन्होंने ग्रहमंती अमिशा से हाथ जोड़कर विन्ती की है कि बाला साहब की विचारधारा पर चलने वाले इन विधायकों के परिवारों को सुरक्षा दी जाए मैं अमिशा जी से विन्ती करूंगी चितने भी विधायक जो बाला साहब के विचारधारों पर लेकर हिंदुत वादी विचारधारों को लेकर उद्दव ठाकरे को छोड़कर अपनी विचारधारों से जुड़कर वो अलग अपनी निरने ले रहे हैं उनके परिवार को सिक् जाए और हमारे महाराष्ट्र से उद्धव ठाकरे की गुंडे शाई ये बंद की जाए क्योंकि बार-बार ये ठाई वर्षों में हमने मेरे हमारे महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे की गुंडा गर्दी और पावर का दुरूपियों और सभीदान को खतम करने वाला नियम इन्होंने महाराष्ट्र में लाया है ये 20 सालों में मैं आपसे विनंती करूंगी जल्द से जल्द ये परिवारों को सिक्योर किया जाए और राष्चपती शाषन ये महाराष्ट्र में लगाये जाए इतनी में आपसे जरूर विनंती करूंगी दरसल बागी विधायकों को लेकर शुसेना कारेकरताओं में गुस्सा देखने को मिल रहा है। इसी के चलते पुरे में शुसेना के बागी विधायक ताना जी सावंद के दफ्तर में शुसेना कारेकरताओं ने तोड़ पोड़ की है। इस दोरान कारेकरताओं ने उद्धो ठाकरे पर हमला बोलते हुए फीडियो शेर किया पतादे कि इस उसेना के नेता संजय राउत ने कुणे में बागी विधायक ताना जी सावंत के दफ्तर में हुई तोड़ पोड को सही करार देते हुए कहा था कि ये केवल एक्षन का रियक्षन है उन्होंने कहा कि इस उसेना महारास्ट में शिव सेना दो फार्ड होने की कगार पर है उद्धफ ठाकरे ने पहले मनाने की कोशिश की फिर पद छोड़ा फिर छोड़ा सरकारी आवास और तो और शिंदे का पार्टी में पद और कद बढ़ाने की भी पेशकश की लेकिन मजाल क्या कि एकनात शिंदे ट अपने रुख पर कायम बने हुए हैं उन्होंने जता दिया है कि मान मनवल के लिए अब बहुत देर हो चुकी है लिहाजा पार्टी का विभाजन तह है इस बात से शिव सेना में खुद उधव और उनके वफादार सहयोगी आहत हैं पार्टी में इस तरह के बिखराव को ल गए हैं ऐसे में इसे तंजपूर ढंग से महरास्ट में ओपरेशन लोटस भी कहा जा रहा है बीजेपी हाला की इसे लेकर शांत मुद्रा में बनी हुई है इसे शिव सेना का आंतरिक मसला बता कर वो लगभग मौन बनी हुई है वो और बात है कि महरास्ट के राजनितिक सं संकट को लेकर विरोधी दल बीजेपी पर प्रहार कर रहे हैं इस बीच कनहिया कुमार ने भी बीजेपी को निशाने पर लिया है इसे लेकर उन्होंने एक ट्वीट करते हुए बीजेपी पर तंज कसा है अपने ट्वीट में कनहिया कुमार लिखते हैं कि इसे ऑपरेशन लोटस नहीं बलकि आउपरेशन लूटस कहा जाना चाहिए। करहिया कुमार की ओर से ऐसा बयान तब सामने आया है जब महाराश्ट में पनपास सियासी संकट और गहरा गया है। शिवसेना तूट के कगार पर है एकनात शिंदे अपने गुट को लेकर नामों पर विचार मिमर्श कर रहे हैं। तो इस बीच महाराश्ट के कुछ जिलों में तनाव बढ़ता दिखाई दे रहा है। शिंदे के ग्रह जिले ठाणे में धारा 144 लगानी पड़ी है ताकि किसी तरह की अराजकता की संभावना को कम किया जा सके। ठाणे में पुलिस ने निशेधाग्या लगा दी है। ऐसे में इस शेत्र में किसी भी प्रकार से हिंसावे प्रयोग किये जा सकने लायक अस्तर शुस्तर आदी लाने या ले जाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। साथ ही किसी भी तरह के भड़काऊं पोस्टर लगाने पर भी प्रतिबंध लगाया गया है पुलिस की ओर से इस तरह की कदम एहतियाती तौर पर उठाए गए हैं इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रहिए One India हिंदी के साथ महरास्ट में सियासी टकराओ जारी है शूसेना वर्सेज शूसेना के इस पूरे सियासी घड़ना करम के बीच रोजाना नई नई रणनीत देखने को मिल रही है दो पालों में बटे शूसेना फिलहाल अपना अस्तित तलाश रही है लेकिन इस बीच बॉलिवुड की चर्चि जामे है दरसल कंगना रनाओत का एक पुराना वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वाइरल हो रहा है इस वीडियो में कंगना रनाओत कह रही है कि उद्धर ठाकरे का घमंड टूट जाएका कंगना रनाओत का यह वीडियो साल 2020 का है जब अभिनेतरी का ओफिस पर ब घमंड टूटेगा इसके अलावा कंगना रनाओत का एक और वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें वैं कहती है कि जब भी कोई व्यक्ती औरत का अपमान करता है उसका पतल जरूर होता है उद्र ठाकरे तूझे क्या लगता है कि तुने फिल्म माफिया के साथ मिलके मेरा घर तोड के मुझसे बहुत बड़ा बद्ला लिया है आज मेरा घर तूटा है कल तेरा घमंड तूटेगा यह वक्त का पहिया है याद रखना हमेशा एक जैसा नहीं रहता है आपको बता दें कि बीमसी ने साल 2020 में कंगना अनौत के मुंबई स्थिल ओफिस में जमकर तोड़ फोर की थी इसके बाद अभिनेत्री ने बीमसी के खिलाफ बॉंबे हाई कोड का दरवाजा खटखटाया था और मुआबजे की मांग की थी इस मामले में कोड का फैसला भी कंगना के हक में आया था कोड का कहना था कि बीमसी ने खराब नियत से यह कतम उठाय था और कंगना का दफ़तर गलत इरादे से तबाह किया क्या कोड ने कहा कि यह नागरिकों के अधिकार के भी विरुध था अदालत के फैसले के बाद कंगनार अनौत ने ट्वीट किया था जब कोई व्यक्ति सरकार के खिलाफ खड़ा होता है और जीतता है तो यह व्यक्ति की जीत नहीं बलकि लोकतर की जीत नहीं है यह पूरा मुद्धा उस वक्त काफी चर्चा में रहा था जो एक बार फिर वायरत को रहा है फिलाल के लिए इस खबर में इतना है अब डेट्स के लिए बने रहे हैं वर इंडिया हिंदी के साथ जम्बू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री और पीडीपी प्रमुख महभूबा मुफ्ती ने आज केंदर की मोधी सरकार पर जमकर निशाना साथा उन्होंने कहा कि इस देश को जवाहरलाल नहरू, इंदरा गांधी, राजीब गांधी जैसे नेताओं के खून पसीने से बनाया गया था जिसका अधार लोक्तंडर और धर्म निर्पेक्ष्टा था भाजपा इसके विपरीच चल रही है, मैंने अपने जीवन में इससे भ्रष्ट सरकार नहीं देखी है महबूबा मुफ्ती ने आगे कहा कि मैं युवाओं के अभिवावकों से अनरोध करती हूँ, कि युवाओं को बंदुक उठाने से रोखें अवल, I would not like to go into their statements, whatever they are saying but they have made a mess of this country, BJP the country which was built with so much of you know blood and sweat by leaders like Jawaharlal Nehru over the years by the Congress party whether it was Vajshpaa, Indira Gandhi, you know all the leaders the basic fundamentals of the India where democracy and secularism, they are turning everything upside down they are the most corrupt system that I have ever seen in my life because the way they are purchasing MLAs after the elections, be it Madhya Pradesh, be it Rajasthan, be it you know Goa, be it now in Maharashtra, there is no example of such corruption in the history of India for the last 70 years so this is all corruption, nothing else, I have nothing else to say about it इसके साथ ही महबुबा मुफ्ती ने शोपिया में हुए सूमो धमाके का भी जिक्र किया उन्होंने कहा कि सूमो में हुए धमाके में चालक शौकत एहमर शेह को गिरफतार कर लिया क्या और उसे हिरासत में ले लिया क्या दस दिनों के बाद वे कहते हैं कि वह कोपवाडा में एक मढ़भेड में मारा गया था लेकिन वह हिरासत से वहां तक आखिर कैसे पहुचा तो फिलाल के लिए इस खबर में इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहिए वर इंडिया हिंदी के साथ चाखा के इंस्पेक्टर दर्शन सिंग बरार की शिकायत पर की गई है तीस्ता सितलवाड और पूर्व IPS आर्बी श्रीकुमार और संजीव भट के खिलाफ ये कारवाई गुजराद दंगा मामले में जोटी जानकारी देने के आरोप में की गई है दर्श FIR के मताबिक इस मामले में आरोपियों ने जाक्या जाफरी के जरीए कोर्ट में कई आचिकाय दी थी जबकि SIT समेट अन्य आयों को गलत जानकारिया दी थी आज तक की एक रिपोर्ट के मताबिक गिरफतार किये गए पूर्व IPS अधिकारी आर्बे श्रीकुमार को लेकर जोजानकारिया सामने आई है उसके मताबिक गुजराद दंगा मामले में सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इस मामले में सीम की बैठक में शामिल होने के दावितारों के बयान राजनीतिक तोर से संसरी पैदा करने वाले थे आपको बता दें कि इस संबंध में पूर्व IPS आर्मी श्रीकुमार के अलावा हीरेन पांडिया और संजीव भट ने SIT के सामने जो बयान दर्ज करवाए थे वे जूठे और निराधार साबित हुए थे बाद में जब इसकी जाच परख की गई तो मालूम पड़ा कि लौ एंड ओर्डर की समिक्षा के लिए जो बैठक बुलाई गई थी उस बैठक में वे शामिल ही नहीं हुए थे वही 24 जून को गुजरात दंगा मामले में सुप्रीम कोर्ट ने SIT की रिपोर्ट के खिलाफ जाकिया जाफरी की ओर से दायर याचिका को रद्द कर दिया था इसरद करते हुए कोर्ट ने टिपड़ी की थी कि इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि तीस्ता इस पूरे मामले में इसी वज़ह से गुशी रही क्योंकि जाकिया जाफरी इस मामले में असल पीडित है कोड ने अपनी टिपड़ी में ये भी कहा था कि तीस्ता अपने हिसाब से इस मामले में मदद के बहाने इसे नियंत्रित कर रही थी और अपने हित को साधने की भी कोशिश कर रही थी इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपनेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ सुप्रीम कोड ने 2002 गुजरात दंगे के मामले में असाइटी की ओर से पीम नरेंद्र मोधी को दी गई क्लीन चीट बरकरार रखी है कोड ने असाइटी के काम की तारीफ करते हुए कहा कि राज्य प्रिशासन के कुछ हधिकारियों की लापरवाही का मतलब ये नहीं राज्य प्रिशासन की ये साजिश थी मैं सुप्रीम कोड के फैतले के बाद ग्रे मंत्री अमिशा ने अनाई को दिये इंटर्विव में कहा कि पियम मोधी पिछले 18 सालों से भगवान शंकर की तरह विश्पान करते रहे लेकिन किसी से कभी भी कुछ नहीं कहा उन्होंने कहा कि मैंने प्रधान मंत्री मोधी को नजदीक से इस दर्द को जेलते हुए देखा है क्योंकि न्याईक प्रक्रिया चल रही थी तो सब कुछ सत्य होने के बावजूद भी हम कुछ नहीं बोले बहुत मजबूत मन का आदमी ही ये स्टेंड ले सकता है दिखे सबसे पहले क्लीन चीट नहीं है मैं इसके बारे में बात में बात करूंगा सुप्रिम कोट ने पूरे आरोपों को खारीज किया है और आरोप क्यूं घड़े गहे इसके बारे में भी सुप्रिम कोट ने का है एक प्रकार से आप कह सकती हो कि सुप्रिम कौट ने आरोब पोलिटिकली मोटिवेटेड है ये भी सिद्ध कर दिया है सुप्रिम कौट के जजमेंट ने सिद्ध किया है जहां तक कैसा लगा का सवाल है 18-19 साल की लड़ाई देश का इतना बड़ा नेता एक सब्द बोले बगर सभी दुखों को भगवान संकर के विश्पान की तरह गले में उतार कर सहन करकर लड़ता रहा और आज जब अन्त में सत्य सोने की तरह बारा है चमकता हुआ बारा है तो आनन्द ही होगा मैंने बहुत नद्दीक से मोदी जी को इस दर्द को जिलते हुए दिखा है इस आरोपों को जिलते हुए दिखा है और सब कुछ सत्य होने के बावजूद भी क्यूंकि नाएक प्रक्रिया चालू है हम कुछ नहीं बोलेंगे इस टेंड को कोई बहुत मजबूत मन का आदमी ही इस टेंड ले सकता है इसके साथ ही अमिर्शा ने कहा कि मोदी और बीजेपी के खलाब करीब दो दर्शक से दुश प्रचार चले रहा था उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोट ने सभी आरोपों को खारिज कर दिया आप कह सकते हैं कि सुप्रीम कोट के फैसले ने ये सिद्ध कर दिया कि सभी आरोप राजनितिक रूप से प्रेडित थे उननीस साल के बाद सुप्रीम कौट की खंडपिट ने आज जो जजमेंट दिया है उस जजमेंट से मोदी जी पर लगे हुए सारे घलत आरोप को खारीच कर दिया गया और ये भी कहा गया है कि कुछ लोगों ने उस आरोपों को पोलिटिकली मोटिवेटेड तरीके से लगाया था विस्टेड इंट्रेस था ना मैं बताता हूँ बाद में और तीसरा इस से भारतिय जनता पार्टी की सरकार पर जो धब्बा लगा था वो भी धुला है और मोटिजी जैसे वैस्विक नेता पर जो घलत आरोप लगाये थे मैं मानता हूँ कि लोग तंत्रन के अंदर मोटिजी ने संविधान का संद्मान कैसे हो सकता है इसका एक आदर्स उदाहन सभी राधनिती में काम करने वालों लोगों के सामने करा है मोटिजी की भी पुत्ताच हुई थे किसी ने धर्णा प्रदसन नहीं करा था देश भर से कारे करता आकर मोटिजी के समर्थन में सॉलिरालिटी के लिए खड़े नहीं हुए थे हम कानून को कॉपरेट किये थे आपको बता दें कि जश्टिस ए एम खान विलकर दिनेश महश्वरी और सीटी रवी कुमार की बेंच ने 452 पन्नों में फैसला सुनाया सुनमाई के दोरान कोट ने कहा कि जो छान बीन हुई उसमें ऐसा कोई तत्थ है नहीं जो बताया कि अल्प संख्यक समुदा के खलाब हिंसा के लिए हाई लेवल पैर्ट साजिश रची गई थी इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ बिहार के राजदानी पतना में शनिवार को एक बार फिर से बिमान हाथ सटल गया पतना एरपोर्ट से उरान भरने के ठीक पहले गुहाटी जा रही स्पाइज जेट की फलाइट में तकनीकी खरावी आ गई जिसके बाद प्लेन को रनवे से बापस लोटा दिया गया दरसल पटना से गुहाटी जारी स्पाइस जेट की फ्लाइट एस्जी 3724 में खरावी आ गई उडान भरनेक के ठीक पहले बिमान में खरावी के बाद फ्लाइट को रंबे से हटा दिया गया सारे यात्यों को उतारा गया और जान्ट शुरू की गई रिपोर्ट्स के मुताबिक स्पाइजेट का प्लेन पटना से गुहाटी के लिए टेक ओफ करने वाला था टेक ओफ के दौरान ही वार्निंग लाइट जलने लगी जिसके बाद टेक ओफ को कैंसिल कर दिया गया इस फ्लाइट में करीब 50 यातरी सामिल थे दरसर स्पाइजेट की फ्लाइट SG-3724 अमरित्सर से पटना आती है इसके बाद फ्लाइट को पटना से गुहाटी वेजा जाता है शनिवार कूरान भरने से ठीक पहले स्पाइजेट की फ्लाइट में खरावी की सिकायत मिली थी बताते चले कि कुछ दिनों पहले भी पटना से नई दिल्ली जारी स्पाइजेट की फ्लाइट के इंजन में बर्ड हिट हो गया था इसकारण इंजन में आग लग गई थी बात में पाइलेट ने सूझ बूच के साथ प्लेन को पटना एरपोर्ट पर लेंड करा दिया था उस फ्लाइट में 185 पैसेंजर्स के अलावा कुरू मेंबर्स भी मौजूद थे इस ख़बर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे वन इंडिया हिंदी के साथ इंडिये की राष्टपती पत के उमिदबार द्रौपदी मुर्मू ने शुक्रवार को अपना नमांकन दाखिल कर दिया इस मौके पर पियम नरेंद्र मोधी समित कई दिगजनेता मौजूद रहे एंडिये की राष्टपती पत की उमिदबार के लिए बीजेपी लगातार समर्थन चुटा रही है इसी बिच द्रौपदी मुर्मू ने TMC प्रमुक और पश्चिम बंगाल की CM ममता बनर्जी से समर्थन की अपील की PTI की रिपोर्ट के मुताबिक द्रौपदी मुर्मू ने पश्चिम बंगाल की CM ममता बनर्जी से फोन पर बात चीत की इस दोरान उन्होंने ममता बनर्जी से समर्थन देने की अपील की रिपोर्ट के मुताबिक ममता बनर्जी ने NDA की राष्टपती पत की उमिद्वार द्रौपदी मुर्मू को शुबकाम नाय दी लेकिन राष्टपती चुनाओं में उनने समर्थन देने पर कुछ नहीं कहा NDA की उमिदवार द्रौपदी मुर्मू ने ममता बनर जी के अलावा कॉंग्रेस सद्यक्ट सोनिया गांधी जारखंड के सियम हेमंत सोरेन और NCP चीप सरद पवार से भी बात की उन्होंने तमाम बड़े दलों से समर्थन मांगा है सभी ने द्रौपदी मुर्मू को राष्टपती चुनाओं के लिए सुबकामनाय दी रिबोर्ट के मुताविक नमांकन दाखिल करने से पहले तमाम नेताओं को फोन किया गया था दरसल विपक्ष ने यस्वंथ सिना को राष्टपती पत का उमिदबार बनाया है 27 जुन को दिल्ली में राष्टपती पत के उमिदबार यस्वंथ सिना अपना नमांकन दाखिल करेंगे रिपोर्ट के मुताविक मम्ता बनर जी ने द्रौपदी मुर्मू से कहा कि पाटी तै करेगी कि क्या करना है अगर सियासी समीकरन की बात करें तो मम्ता बनर जी का द्रौपदी मुर्मू को समर्थन देना संभव नहीं है हैसा इसलिए कि यस्वन्थ सीना राष्टपती पत के उमिदवार है विपक्षी दलो ने यस्वन्थ सीना को अपना उमिदवार बनाया है इसके पहले भी ममता बनर्जी ने राष्टपती चुनाओ को लेकर दिल्ली में कई नेताओं के साथ बैठक की थी उनकी कोशिश विपक्ष के उमिदवार के लिए समर्थन चुटाना था अगर राष्टपती पत के चुनाओ की बात करें तो 18 जुलाई को मतदान होगा यदि द्रौकदी मुर्मु को जीत मिलती है तो वो पहली आदिवासी और दूसरी महिला राष्टपती होंगी मौजूदा राष्टपती रामनात कोविंद का कारेकाल 24 जुलाई को समाप्त हो रहा है इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ राष्टपती चुनाम में एंडिये ने दुरौपती मूर्मु को उमीदवार बनाया है बीज़ेटी की आदिवासी कार्ड ने विपक्ची दिलो को भी राष्टपती चुनाम में समर्थन की मुद्दे पर पसुपेश में डाल दिया है औरीशा से आने वाली आदिवासी नेता दुरौपती मूर्मु ने पक्ची खेमे में सेन लगा दिये बताते हैं आज बीज़ेटी चीप मायवती ने मूर्मु को राष्टपती चुनाम में समर्थन देने का एलान किया है उन्होंने काए कि आदिवासी समाज BSP के मूवमेंट का खास हिस्सा है इसलिए हमने दुरौपती मूर्मू को समर्थन देने का एलान किया है परत्मान समय में इसी कड़ी में राष्टपती चुनाव में अपना फैंसला खुद लेने के लिए सर्तंत्र आजाद है जिसके तहती हमारी पार्टी ने आदिवासी समाज को अपनी मूवमेंट का खास हिस्सा मानते हुए दुरौपती मूर्मियों को राष्टपदी पद के लिए अपना समर्थन देने का फैंसला लिया है और हमने यह अती महत्रपुन फैसला बीजेपी वे इनके अंडिये के पक्षवे नहीं और ना ही इनके विपक्ष यूपिये के विरोध में कोई सोच कर लिया है बलकि अपनी पार्टी वे मूव्मेंट को विश्रेश ध्यान में रखकर ही एक आदिवाची समाज की योग्ये वे करमठ महला को देश का राष्टपती बनाने के लिए ये खास फैसला लिया है हलाके वे कितना फिरिली होकर वे बिना किसी दवाग के कारे कर पाएगी ये तो आगे चलकर समय ही बताएगा अन्त में अब मैं अपने आदिवाची समाज की महला को देश का राष्टपती बनाने के लिए अपने पार्टे का बोट देने का एलान करते हुए अपने बात यहीं समाग करती हूँ बहुजों समाज पार्टी की प्रमुप मायवती ने द्रौपती मुरू के समर्थन का एलान कर दिया है लखनों में बसका प्रमुप मायवती ने एलान किया कि हमने राष्पती जुना में एंडिये की उमीदवार द्रौपती मुरू का समर्थन करने का फैसला किया है मायवती ने NDA candidate के समर्थन को लेकर उठाये जा सकने वाले सवालों का जवाब भी दिया उन्होंने का कि हमने ये फैसला ना तो बीजेपी या NDA के पक्ष में नाही विपक्ष के विरोध में लिया है मायवती ने ये भी साफ किया कि हमने ये फैसला अपनी पार्टी और आंदलन को ध्यान में रखते हुए लिया है गौर्टलब है कि बसपा दलित मुव्मेंट में उपजी पार्टी है पार्टी का बेज वोट बैंक भी दलित है एंडिये केंडिडेट द्रौपती मुर्मू आदिवासी समुदाय से आती है ऐसे में बसपा भी इस पर सोपेश में फसीती की द्रौपती मुर्मू का समर्तन करे या विपक्षी दलो के उमीदवार पूर केंद्रे मंतरी यश्वन सिना का आपको बता द्रौपती मुर्में एंडिये की राश्पती पत की उमीदवार है वो इससे पहले जहरकंड की पहली महिला राज्यपार ले चुकी है सत्तादारी एंडिये का उमीदवार होने के दाते उनकी जीत तैमानी जा रिए ऐसा होने पर वो देश की पहली आदिवासी महिला राश्पति होंगी बीएसपी का समर्टन मिलने से एंडिय की उमिद्वार को और मजबूती मिली है इस खपर में फिलाल इतना ही बनरिया बनरिया हिंदी के साथ देश में राश्पति चुनाव को लेकर अब सियासत तेज हो गई है वहीं विपक्षी पार्टी के बीच भी अब जुबानी जंग लगातार तीज होती जा रही है एंडिया ने आदिवासी समुदाय के मिला द्रौपती मुर्मू को अपना उमिद्वार बनाया तो वहीं विपक्ष की ओर से यश्वन सिना राश्पति पत के उमिद्वार है बियस्पी सुप्रीमो मायावती ने पश्रिम मंगाल की सीम ममता बनर जी पर तंज कसा उन्होंने कहा कि ममताव अनर्जी ने राश्पती चुनाव के लिए एक विपक्षी उमिद्वार का चैन करने के लिए 15 जून को एक बैठक बुलाई थी जिसमें केवल चैनित पार्टियों को आमंतरित किया जब शरत पवार ने 21 जून को एक बैठक बुलाई तो भी बीएसपी को आमंतरित नहीं किया गया ये उनके जातिवादी उद्देशों को दर्शाता है दरसल विपक्ष की ओर से राष्टपती उमिद्वार को लेकर होई हाल फिलाल बैठकों में बीएसपी को नहीं बुलाई गया जिसको लेकर मयावती नाराज है बता दें कि विपक्ष की ओर से 21 जून को राष्टपती चुनाव को लेकर एक बैठक बुलाई गयी थी ये बैठक ममता वनेर जी ने बुलाई थी जिसमें विपक्ष की तमाम बड़ी पार्टियां शामिल हुई लेकिन इस बैठक में ना तो मयावती को बुलाया गया और नहीं उनसे यश्वन सिन्हा को उमिद्वार बनाय जाने से पहले चर्चक ही गई जिसको लेकर अब उन्हो का खास हिस्सा मानते हुए द्रौक्ति मुर्मुक राश्पती पद के लिए अपना समर्थन देने का फैसला लिया है इसके साथ ही मयावती ने ये भी साप किया कि हमने ये फैसला एंडिये के पक्ष में या यूपिये के विरोध में नहीं लिया बलकि अपनी पार्टी के को ध्यान में रखते हुए एक आदिवासी महिला को देश की राश्पती बनाने के लिए ये फैसला लिया गया इस खपर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है बन इंडिया हिंदी के साथ भारत में महंगाई ने आम जन जीवन को अस्त बेस्ट कर दिया है खालात ऐसे हैं कि आम से लेकर खास जनता तक महंगाई से प्रभावित है पेट्रॉल डीजल से लेकर LPG और खाने पीने के सामान भी महंगे हो गए हैं दुनिया के कई दूसरे देशों में भी महंगाई ने पर देशाना साधा है ओवैसी ने ट्वीट करके बढ़ती महंगाई पर मोदी सरकार पर जोरदार तंज कसा है ओवैसी ने ट्वीट में लिखा ये सजबी प्रधान मंतरी सिरी नरेंदर मोदी जी के नेतरित में महंगाई नई उचाईया छू रही है ये हमारा सवभाग है क कि हमें ऐसे परधान सेवक मिले हैं मोदी जी लगता है कि आप कहीं और बीजी है टेंसन मत लीजिए आपके आठ साल के राज की बदोलत देश बास्यों की सहन सकती भी नई उचाईया छू रही है अपने ट्वीट के साथ असदुदी नोवैसी ने एक चार्ट भी सेयर किया जिसमें उर्जा, कपड़े और खाने पीने से जुड़े सामानों की लिश्ट और उनके बढ़ते दामों का जिक्र है बताते चले कि AIMIM चिप असदुदीन ओवैसी लगतार केंदर सरकार पर जुवानी हमले करते रहते हैं इसके पहले ओवैसी ने अगनिपत स्कीम को लेकर फ़न इंडिया हिंदी के साथ करीब 300 मीटर तक विरत यातरा पर भी सवार दिखाई दिये इस दोरान सैकडों की संख्या में पार्टी कारे करताओं ने तिरंगा यातरा निकाली यहां से केजरिवाल का रत धालपूर पहुंचा जहां उन्होंने प्रदेश सरकार पर स्वास्थ, शिक्षा और बिजली सम कई मूरभूत सुविदाओं के अभाव के मुद्धोपर जम कर प्रहार किया, प्राटी के सिध्धानतों का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि हम राजनीती नहीं जानते और नाहे हिमाचल में राजनीती करने आए है उन्होंने कहा कि पार्टी का मक्जद सिर्फ और अचार को मिटाना है आप आज इतनी धूप में हमारे साथ तिरंगा यात्रा निकालने के लिए कठ्थे हुए आज आप यहाँ पे सारे कठ्थे हुए इसके लिए मैं तहे दिल से आपका शुक्रियादा करना चाहता हूँ जैसा भी मेरे छोटे भाई भगवन जी ने कहा हमें राजनीती करनी नहीं आती हमें पॉलिटिक्स करनी नहीं आती हम यहाँ पॉलिटिक्स करने भी नहीं आए अन्ना अंदोलन से शुरू हुआ था हमारा सिलसला अन्ना अंदोलन के बाद हमने पार्टी बनाई कसम खाई थी क इस देश से प्रश्टाचार दूर करेंगे और आज भी उसी रस्ते के ऊपर चल रहे हैं पहले दिल्ली में प्रश्टाचार खतम किया अब पंजाब के अंदर सिलसला चालू हो गया आपने कमी सुना था कोई मुख्यमंत्री अपनी कैमिरेट के मिनिस्टर को खुदी पकड़ के और जेल में डाल दे कमी सुना था अब इमान साब ने थोड़े दिन पहले इनके पास एक कोई रेकॉर्डिंग लेके गया उस रेकॉर्डिंग को इन्होंने सुना उसमें पता चला कि इनका जो हेल्थ मिनिस्टर था वो गड़बड कर रहा था विपक्ष वालों को नहीं पता था भी, मीडिया वालों को भी नहीं पता था, ये चाहते तो दबा देते, ये चाहते तो हेल्थ मिनिस्टर को बुला के बोलते कि थोड़ा मेरा हिस्सा कहा है, इन्होंने ऐसा नहीं किया, इन्होंने अपनी पुलिस बुलाई और उसको पुलिस के आतों कर दिया, आज हमारे वाला करेगा उसको भी नहीं छोड़ेंगे उनके वाला करेगा उसको भी नहीं छोड़ेंगे इस खबर में फिलहाली तरह ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रहे रहे वन इंडिया हिंदी के साथ सेना में भरती की नई स्कीम अगरीपत को लेकर मचे घमासान में जहां सडकों पर उनमाद में युवा उपद्रव और हिंसा पर आमादा दिखे तो तमाम विपक्षी दल इसे लेकर बेहत आग बबूला नजराये थे एक के बाद एक केंदर सरकार की इस नई भरती स्कीम को लेकर जुआनी प्रहार किये जा रहे थे जिस पर सरकार तो कुछ फिर बदल के साथ अपने रुख पर कायम रही अलबता इस पर अब सियासत दानों के अलावा सम्वधानिक पदपर आसीन मेगाले के राजजपाल सत्तिपाल मलिक ने एक गर्मा गर्म बयान दे डाला है NDR TV के एक रिपोर्ट के मुदाविक उन्हें भी सेरा में भरती किये नए स्कीम नहीं भाई है लिहाजा उन्होंने भी तमाम विरोधी दलों के सुर्मे सुर्म मिलाते हुए इस स्कीम को वापिस लेने की अपील की है इसलिए कर अपने एक बयान में उन्होंने कहा मैं प्रधानमंत्री मोदी से हाथ जोड़ कर अपील करता हूँ कि इस योजना को वापिस लें योजना बताती है कि सरकार और गावों के बीच दूरी बढ़ रही है मैं युवाओं से भी आगरह करता हूँ कि प्रधर्शन करते वक्त हिंसा ना करें सेरा में भर्ति की इस रही स्कीम पर नाराजगी जाहिर करते हुए बेखाले के राज़िपाल सत्यपाल मलिक ने तंज कसते हुए कहा कि जो मुख्यमंत्री ये वादे कर रहे हैं कि वो नौकरियां देंगे उनका ही भरोसा नहीं है कि वो दोबारा मुख्यमंत्री बनेंगे या नहीं वहीं उन्होंने कहा कि सेना के अधिकारी जो सरकार का बचाव कर रहे हैं वो भी गलत है राजिपाल मलिक ने कहा कि वर्दी और न्यायाले की ही इज़त बची है लिहाजा वर्दी वाले जनरल को भी टीवी पर लाना सरासर गलत है उन्होंने कहा कि उन्हें पद की लालसा नहीं है लेकिन वो बोलना बंद नहीं करेंगे अपने बयान में वे आगे कहते हैं कि उन्हें कहा जाए तो वे राज्यपाल का भी पद छोड़ने को तयार हैं आपको पता दें कि सेना में भरती की इस नई स्कीम अगरीपत को लेकर कई राज्यों में जबरदस्त विरोध देखने को मिला था अगर परदर्शनों के दोरान रेलवे की संपत्तियों को भी भारी नुकसान पहुचाया गया था हाला कि बाद में सरकार ने इस पर विचार करते हुए एक साल के लिए उम्र में छूट देने का एलान भी किया था लेकिन उसके बावजूद नाराज धिवाओं का गुसा शांक नहीं हुआ इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ किंद सरकार ने 14 जून को अगनी पत भड़ती योजना की थी इस खोशना के बाद से पूरे देश में इंसक प्रदेशन के साथ साथ सियासत भी जाड़ी है तो वहीं इस योजना के विरोध में हस्तिना पूर्ट से विदान सबा चुनाव लड़ी ही कॉंग्रिस नेतरी और फिल्म अभी नेतरी अर्चना गौतम 24 जून को बुलंचेर पहुंची यहां अर्चना गौतम ने दूप में तपती सड़क पर नंगे पाउं उतरी और अगनी पत योजना के खिलाब जंप कर विरोध प्रदेशन किया प्रदेशन के दूरान अर्चना गौतम हातों में रसी की बेडियां और गले में फंदा डाले हुए नजर आई आपको बतादे फिल्म अभी नेतरी और कौंगरेस नेता अर्चना गौतम 24 जून को सेहना बढ़ती अगनी पत योजना और वियापक बेरोजगारी के विरोध में जिला कौंगरेस कमेटी और युथ कौंगरेस कमेटी के साथ सड़क परूतरी इस दोरान अगनी पत योजन के लिए जौब देंगे चार साल के बाद युवाओ को बीजेपी का चौकीडार बना दिया जाएगा या फिर उनसे पकोड़े तलवाये जाएंगे जानकारी के मताबिक इतना ही नहीं अर्चना गौतम ने कहा कि मोधी सरकार युवाओ के सपनों से खिलवार कर रही है चार साल के लिए युवाओ को आर्मी में वर्दी किया जा रहा है चार साल बात वो क्या करेंगे कहा घर में मार्पीट करेंगे चोरी करेंगे डेकैटी डालेंगे क्योंकि उनके पास कमाने का कोई सादन नहीं बचा होगा अर्चना गौतम ने इस दोरान सवाल पूछते हुए क कहा कि ऐसी कौन सी मा होगी जो अपने बेटे को गोली खाने के लिए चार साल के लिए आर्मी में भेजेगी इस दोरान उनने कहा कि कई बड़े कॉर्परेट घराने और दिगज उद्योपती जो इन युवाओ को चार साल बात जौब देने का आज वादा कर रहे हैं वो चा मुझे लगता है कि बड़ी-बड़ी कंपनिया द्वारा जौब देने के किये गए वाले वादे खोकले साबित होंगे खाबर में फिलाल इतना ही बनरिया बनरिया हिंडिया हिंदी के साथ चीन सीमा में बढ़ते तनाव के बीच भारतीय सीना को बड़ा हत्यार मिला है ये वो हत्यार है जो दुश्मन को दूर से देखकर नश्त नाबूद करने के लिए काफी है देखते ही देखते बड़े से बड़े टैंक को तबाह करने की छमता रखता है एक साथ कई मोर्चों पर लड़ सकता है ये वहन इतना कमफर्टेबल है कि कोई भी साइनिक इसको चला कर दुश्मन के छक के छुला सकता है भारतिय सेना ने चीन से जुड़ी सीमा पर इंफ्रेंट्री कॉमबैक्ट वहन तैनात किया है जिसे शुक्रुआर को लगदाफ में फारवर्ड पोस्ट एरिया में तैनात नौर्धन आर्मी कमांडर लेफ्टिनेंट जन्डर उपंदर दिवेदी ने चला कर देखा एलेसी पर चीन से चल रही तनातनी के बीच भारतिय सेना ने फ्यूचरिस्टिक इंफ्रेंट्री कॉमबैक्ट विकल यानि FICV को तैनात किया है जिसे मेकिन इंडिया प्रोजेक्ट करता है तैयार किया गया है ऐसे 1750 FICV सेना को मिलेंगे बता दें कि दुस्मन के टैंकों को नंस्ट करने और सैनिकों को ले जाने के लिए भारतिय सेना को फ्यूचरिस्टिक इंफ्रेंट्री कॉमबैक्ट विकल की बहुत जरूरत थी सेना के सूत्रों के मुंताबेक सेना को हर साल 75-100 कॉमबैक्ट मिलेंगे जिन्हें जरूरत के हिसाब से तैनाग किया जाएगा दुश्मन के टैंक नस्ट करने वाला ये पहला वहन दियाडियो और टाटा ने मिल कर तायार किया है लेह लगदाक जैसे दुर्गम इलाकों में भारतिय सेना को मजबूती प्रदान करने के लिए मेड इन इंडिया इंफ्रेंट्री कॉमबैक्ट विकल को सेना के बेड़े में शामिल किया गया है शुक्रवार को लगदाक में फारवर्ड एरिया पोस्ट में तैनाग नॉर्दन आर्मी को ये कॉमबैक्ट विकल मिला Northern Army Commander Lieutenant General उपेंदर दिवेदी ने इस वीकल को चलाया और बताया कि इस इलाके में ये वीकल बहुत बहुत बहुतर तरीके से काम करेगा इसे यहाँ पर बहुत आसानी से चलाये जा सकता है उपेंदर दिवेदी ने बताया कि कोई भी इस वाहन को आसानी से चला सकता है जो भी इसे चलायेगा वो अठारे सो मीटर दूर दुश्मन को देख सकता है इस वीकल में लगे हत्यारों को अंदर से ही बैट कर कंट्रूल किया जा सकता है आपको बता दें कि Infantry Protected Mobility Vehicles के नाम की इन वाहनों को इसी साल आपरेल में भारती सेनों को सौपा गया था लेकिन पहाडी इलाकों जैसे लग्दाक छेतर में इसका परिश्चन चला था प्रसुच्छन में यह पास रहा इसलिए नौर्दान आर्मी को सौपा गया है Infantry Protected Mobility Vehicle की खासियत की बात करें तो इस वाहन में एंटी टैंक मिसाल भी है RFI के अनुसार इस Combat Vehicle को भारत के उत्री सीमाओं यानि लग्दाक, मद और सिक्किम सेक्टर के ओपरेशन्स के लिए तैनात किया जाएगा इन IPMP का इस्तमाल सैनिकों के तेजी से मुमेंट करने और टैंकों के खिलाफ किया जाता है इन Combat Vehicles में 8-10 सैनिक अपने हाथ्यारों के साथ तैनात रह सकते हैं इसके अलाओ मशीन गन और ATGM यानि Anti-Tank Guided Visile से भी लैस किया गया है सीने से जुड़ी इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है One India Hindi के साथ पडोसी मुल्क पाकिस्तान जो बम बारूत गोले खरीदने के लिए अपने खजाने के द्वार खोल दिया करता है उसे अब चाय की चुस्की के भी वांदे होते जा रहे हैं जी हाँ बिल्कुल ठीक सुना आपने वही प्याली भर चाय जिसे आप और हम सुड़क कर भूल जाया करते हैं उसे सुड़कने से पहले अब पाकिस्तान की आवाम को दो बार सोचना पड़ेगा कि अगली प्याली नसीब होगी या नहीं ऐसे में पाकिस्तान सरकार इसका भी हल ढूण लाई है पाकिस्तान में ताजा ताजा बनी शहबाज शरीफ सरकार ने पाकिस्तान युनिवर्सिटी को चाय का एक विकल्प सुझाया है युनिवर्सिटी को कहा गया है कि वो यहाँ पढ़ने वाले च्छात्रों को लसी और सत्तू पीने के लिए प्रोत्साहित करे इसे वो चाय के विकल्ब के तौर पर ले सकते हैं अब आपके जहन में ये सवाल कौंध रहा होगा कि चाय के विकल्ब को लेकर पाकिस्तानी सरकार ने ऐसा सुझाव दिया कियो और तमाम बड़े-बड़े मसर्वों को छोड़ चाय को लेकर विचार किया कियो यह सवाल आपके जहन में उठना भी चाहिए दरसल पाकिस्तान इन दिनों बुरे आर्थिक दौर से गुजर रहा है ऐसे में बाहर से आयात होने वाली चीजों पर होने वाले खर्च में कटोती की जा रही है पाकिस्तान में बड़ी मात्रा में चाय का भी आयात किया जाता है ऐसे में पाकिस्तान के उच्छ शिक्षा आयोग ने अब चाय के आयात पर खर्च में कटोती पर विजार किया और उसके लिए एक नया तरीका भी सुझाया इस सिलसले में एक पाकिस्तानी अख़बार दन्यूज ने एक रिपोर्ट प्रकाशित की जिसमें बताया गया है कि शिक्षा निकाय ने कुल पतियों से लसी और सत्तु जैसे स्थानिय पे की खपत को बढ़ाने के लिए कहा है इसके साथ साथ लोगों से ये भी अपील की गई है कि वे चाय का कम से कम सिवन करें और अपनी दिन्चर्या में बदलाव करते हुए चाय की तलब को कम करने की कोशिश करें पाकिस्तान पहले ही बहुत सी गैर जरूरी चीज़ों के आयात में कटोती कर चुका है जबकि सरकारी करमचारियों के खर्चों में भी कई तरह की बंदिशें लगाई गई थी चाय के आयात में कटोती के साथ मुलक में सब्तू और लशी के सेवन को अपनाने को लेकर पाकिस्तान उच्छ शिक्षा आयोग की दलील है कि ये ना केवल एक सेहत बंद विकल्प साबित होगा बलकि इससे रोजगार भी बढ़ेगा और तंगी से जूचते लोगों को आये का जरिया भी मिल जाएगा हलाकि इस फैसले को पाकिस्तान के लोग किस नजरिये से देखते हैं ये आने वाले दिनों में जाहिर हो जाएगा इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रहेए One India हिंदी के साथ अमेरिका में लंबे समय से ये बहस श्री हुई थी कि यहां गर्भपात या अबॉर्शन पर परतिबंध लगाया जाए या नहीं ये चर्चा उठ खड़े होने भर से कई संगठन सड़कों पर उतराये थे पिछले कुछ हफतों से इसे लेकर सड़कों पर जोरदार प्रदर्शन भी देखा जा रहा था लेकिन अमेरिकी स्प्रीम कोर्ट ने इसे लेकर अब एक ऐसा फैसला सुना दिया है जिस ने कई संगठनों को जोरदार झटका दिया है स्प्रीम कोर्ट ने डॉप्स वर्सस जैक्सन वाद में 6-3 की सहमती के आधार पर फैसला सुनाते हुए कहा कि अमेरिका में अबॉर्शन सम्वेधानिक अधिकार नहीं है कोर्ट ने ये फैसला सुनाते हुए साल 1973 के उस फैसले को पलट दिया जिसे रो वर्सेस वेड के नाम से जाना जाता है उस फैसले में कोर्ट ने गर्भपात के अधिकार को समवेधानिक अधिकार माना था अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से अब अमेरिकी राज्यों के लिए फिर से गर्भपात पर पूर्ण पर्तिबंध लगाने का रास्ता साफ हो जाएगा इसे लिकर हुमेन राइट्स एक्टिविस्ट का कहना है कि इससे अमेरिकी महिलाओं की आजादी उनके खुद के फैसले लेने की स्वतंतरता और व्यक्तिकत स्वायत्तिता की रास्त्री समझ हमेशा हमेशा के लिए बदल जाएगी साल 1994 के बाद से अमेरिका ऐसा चौथा दिश बन गया है जिसने अबोर्शन राइट्स को वापिस लिया है इस पर प्रतिबंद लगाने की विरोध में पिछले कुछ हफ्तों से अमेरिका की सड़कों पर लगतार प्रदर्शन देखे जा रहे थे अमेरिकी लोग इसे अपने अधिकारों का हरनन बता रहे हैं उनका मानना है कि उनके शरीर पर पूरी तरह से उनका ही अधिकार होना चाहिए गौरतलब है कि अमेरिका में गर्भपात का कानून करीब 50 साल पुरारा था यहाँ दुनिया के दूसरे देशों की तरह गर्भपात को लेकर बंदिशे नहीं थी इसी वजह से वहाँ लोग अपनी बर्जी से अबॉर्शन करवाया करते थे लेकिन वो अब से मुम्किन नहीं हो पाएगा इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रहे हैं वन इंडिया हिंदी के साथ देश और दुनिया में कोरोना के बढ़ते मामलों ने एक बार फिट से डराना शुरू कर दिया है दुनिया के कई देशों में चौथी लहर चल लई है तो यह अब भारत में भी पिछले कुछ दिनों में लगातार कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हैं देश के कई राज्यों में कोरोना केसों में लगातारी जाफा हो रहा है जिसने स्वास्त मंत्रालय और राज्य सरकारों की चिंता पढ़ा रखी है देश में पिछले 24 गंटे में कोरोना की रफ्तार ने एक बार फिर से टेंसर बढ़ा दी है पिछले 24 गंटे में कोरोना के 15,000 से ज़्यादा नए मामले सामने आए देश में कोरोना की सूपर स्पीड के भी चेक्टिव केस की तादाद भी बढ़ती जा रही है कोरोना के नए मामलों में आई तेजी के साथी देश में अब एक्टिव केसों के संख्या कुल तकरीबन 22,000 तक पहुँच गई है देश में पिछले 24 गंटे में 15,940 नए मामले दर्ज किये गए महराष्ट में सबसे ज़्यादा 4,205 मामले मिले इसके बाद केरल में 3,981, दिल्ली में 1,447, तमिलनाडू में 1,369 और करनाटक में 816 नए मामले सामने आए देश में कुल नए मामलों में से 74,08% नए मामले इन 5 राज्यों में मिले है कॉरोना के नए केस मिलने के बाद देश में अब मिले संक्रमीदों की संख्या 4,33,78,234 हो गई है देश में पिछले 24 घंटे में कॉरोना से 20 मरीजों की मौत भी होई है जिसमें कॉरोना संक्रमर से मनने वालों की कुल संख्या बढ़कर 5,24,974 हो गई है उधर देश में कुरोना की रिकवरी रेट अब ठान में दस्मलाव 5-8 फिजदी हो गई है पिछले 24 घंटे में कुल 12,425 मरीज ठीक भी हुए अब तक देश बर में कुरोना से ठीक होने वाले मरीजों की कुल संख्या बढ़कर 4,27,61,480 हो गई है कुरोना केसों में जिस तरह से लगातार ही जाफा होता जा रहा है विश्रेशग्यों का मानना है कि कुरोना के बढ़ते मामले 4 लहर की आहट भी हो सकते हैं महराष्ट केरल में सबसे ज़्यादा मामले है जिसको लेकर स्वास्त मंत्राले ने राज्यों को निर्देश पी जारी किया है और कुरोना रोगथाम से संबंदे सभी संभव उपाय करने को कहा गया है इस ख़वर में फिलाल इतना ही अब डेट्स के लिए बने रही है बन इंडिया है हिंदी के साथ सरकारी कर्मचारियों के लिए जुलाई कई सोगात लेकर आ सकता है सरकार अपने कर्मचारियों तीन बड़े तोहफे देने के मूड में नजर आ रही है दरसल सरकार अपने करमचारियों के वेतन में बढ़ोतरी से लेकर बकाया राश्य के भुकतान पर विचार कर रही है प्लानिंग की जा रही है सब कुछ ठीक रहा तो जुलाई महा में डिये में बढ़ोतरी के साथ भी बकाया डिये का भुकतान भी किया जा सकता है इतना ही ने PF पर ब्याज की रकम भी सरकारी करमचारियों के खाते में पहुँच सकती है खबरों की माने तो सरकार अपने करमचारियों के बकाया DA का भुखतान अगले महीने कर सकती है ये भुखतान लगभग 18 महीने से कोरोना के कारण लटका हुआ था अब ये कुल जमा एक बार में 2 लाग तक दिया जा सकता है इसके साथ ही सरकार करमचारियों के DA में भी इजाफा करने की ओर कोई फैसला ले सकती है करमचारियों के DA में 4-5 फीसिदी तक की बढ़ुतरी की जा सकती है फिलाल कर्मचारियों को 34 फीसेदी की दर से डिये मिल रहा है अगर ये डिये बढ़ता है तो 50 लाग से जादा कर्मचारियों और 65 लाग पेंशनर्स को इसका सीधा फायदा मिलेगा इतना ही ने अगले महा सरकार अपने कर्मचारियों को भविशी निदी संगधन यानी EPFO के ब्याज का पैसा भी दे सकती है बता दें कि बड़ती महंगाई को देखते हुए सरकारी कर्मचारियों को राहत देने के लिए सरकार की और से ये कदम उठाए जा सकते हैं ये फैस्ट ले अगले महीने अमल में लाई जा सकते हैं तो फिलाल के लिए इस खबर में इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ ओनलाइन पेमेंट जितना असान है उतना ही खतरनाक भी है क्योंकि अभी के दोर में साइबर क्राइम भी बढ़ गया है ऐसे में अगर आप ज्यादा तर ओनलाइन ट्रांजेक्शन करते हैं अगर आप कार्ड से पेमेंट करते हैं तो ये खबर आपके लिए है दरसल एक जुलाई से क्रेडिट डेविट कार्ड के नियम बदल जाएंगे आपके ओनलाइन पेमेंट को और अधिक सुरक्षित बनाने के लिए रिजरो बैंक ने पिछले साल ही कार्ड टोकनाईजेशन की शुरुआत की थी जिसे एक जुलाई से लागू किया जाएगा इसकी डेडलाइन पहले एक जनवरी 2022 थी जिसे बढ़ा करे एक जुलाई 2022 कर दिया गया था दरसल नहीं गाइडलाइन के मुताबिक कार्ड पेमेंट को और ज्यादा सुरक्षित बनाने के लिए मर्चेंट को अपने सर्वर पर ग्राहकों के कार्ड के डेटा को श्टोर नहीं करने की हिदाद दी थी जिसके बाद ऑनलाइन मर्चेंट अपने कस्टमर के डेविट और क्रेडिट कार्ड की डीटेल या उनका डेटा श्टोर नहीं कर सकते हैं RBI ने मर्चेंट के लिए card on file token को अनिवारिक कर दिया है इस नियम के बाद अब एक जुलाई को ग्राहकों के payment और ज्यादा सुरक्षित होंगे RBI के लिर्देश के मताविक ग्राहकों के debit या credit card की detail को encrypted token में बदलना होगा जिसकी मदद से payment की जा सकेगी यानि कि अब आपको 8 जुलाई से हर बार payment के समय अपने card की पूरी detail भरनी होगी अगर आपने card tokenization के लिए सहमती नहीं दी है तो उस payment से पहले अपने credit या debit card की पूरी detail भरनी होगी वही अगर कोई ग्राहक card tokenization के लिए सहमती देता है तो उसे सिर्फ CVV और OTP भरनी होगी और payment हो जाएगा यानि ये पूरी स्वतंतरताब ग्राहकों पर होगी मर्चंट के हाथों में कुछ नहीं होगा बिना अनुमती के वो आपके detail अपने server पर save नहीं कर सकते इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है One India Hindi के साथ हर तरफ पानी ही पानी घर, सडके, स्कूल और फसल सब जलमग ये हालात पुर्वोतर भारतिय राज्य असम का है जहां कई दिनों से हो रही बारिश के बाद हालात मुश्किल हो गए है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि असम के कई जिलों में बाड की वज़ा से भिशन तबाही मची हुई है हजारों लोगों का आशियाना पानी में टूप चुका है हालात ये हैं कि अपना घर बार छोड़ कर लोगों को शिवीरों में रहने को मजबूर होना पड़ रहा है तो बीते 24 घंटे के दौरान असम में बाड की वज़ा से 10 लोगों की जान और चली गई जिसके बाद अब इस साल असम में बाड और भुसकलन से मरने वालों का आखड़ा 118 पर पहुच गया है तो वहीं बेज़ुबान जानवर भी परेशान है सड़के पानी में डूप गई हैं जिससे लोगों को एक जगा से दूसरी जगा जाने में समस्या हो रही है एक रिपोर्ट के मुताबिक बीते 24 घंटे के दौरान असम के 28 जिलों के 2510 गाओं के कुल 33,333 लोग बाड से प्रभावित हुए हैं जबकि बाड की वज़ा से लाखों हेक्टेर फसल शेत्र प्रभावित हुआ बाड ने 173 सड़कों और 20 पुलों को भी शतिकरस्ट कर दिया फिलाल रहत और बचाओ के लिए राज्य में सेना के साथ ही पुलिसबल, NDRF, SDRF, अगनी शमन और अपात कालीन कर्मियों के जवान समेत आपदा मित्र के वॉलन्टियर्स लगातार मदद पहुँचा रहे हैं राज्य में बाड की मौजूदा इस्तिती पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और राज्य के सीम हीमंत बिस्वा शर्मा लगातार बाड की स्तिती पर करीब से नظर बनाय हुए हैं कौरतलब है कि हर साल असम में बार बुसकलं की घटनाएं सामने आती हैं और हजारों लोगों की जान चली जाती है यहां की सबसे बड़ी नदी ब्रह्म पुत्र है जिसकी साहयक नदियों में आपार जल भरा हुआ है जिसकी बज़ा से बार जैसी आफत बारिश के सीजन में जियादा आती है फिलाल इस खबर में तना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिया बने रहीए One India हिंदी के साथ पानी पानी असम लाखों लोग हुए बेघर ये भयावे तस्वीर असम की है जहां बार का कहर अब भी जारी है असम के नागाओं जिले में बार के स्थिती अभी भी गंभीर है क्यूंकि जिले में पांच लाग से ज्यादा लोग अभी भी बार से प्रभावित है अस्सी फ हाजारों घर तभा हो गए हैं, कई पुल शतिग्रस्त हो गए हैं, बाढ़ और भुसकलन में कई लोगों की मौत हो गई हैं, आख़ों के मताबिक बाढ़ भुसकलन में मरने वालों की संख्या 118 हो गई है, वहीं बाढ़ की वजह से कई स्कूल भी पानी में डूप चुके हैं बाड राहत शिवीरो में प्री स्कूल मॉडल इस्थापित किया गया है जहां बच्चों को ड्राइंग और सिंगिंग जैसी प्री स्कूली गतिविधियां कराई जा रही है फिजिकल एक्सेसाइज करवाते है फिर उसके बाद हम प्री स्कूल एक्टिविटीश से उसके अंदर धारए जैसे की गाना गाना असम में भारी बारिश और बार से भारी तबाही देखने को मिल रही है बार और भुसकलन की दोहरी माल लोग छेल रही है बार के स्थिती में कुछ खास सुधार नहीं हुआ है रहत और बचाओ कार्य के लिए सेना, असम राइफल्स, NDRF, SDRF, भारतिय सेना, नागरिक सुरक्षा, अर्ध सैनिक बल, भारतिय वायु सेना, जिलाप्रशासन के साथ, अगनी शमन और अपात कालीन सेवाओं, जिलाप्रशासन की मदद कर रहे हैं प्रभावित शेत्रों में लोगों की सुरक्षित निकासी में मदद कर रहे हैं इसके साथ ही बचा कर सुरक्षित इस्थानों पर लाए गए लोगों की भूप मिटाने के लिए अनाज भी दिया जा रहा है, ताकि कोई भूप से न मरे फिलाल इस खबर में तना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिया बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ दक्षन भारत के राजे केरल से पिछले महीने के अंत में शुरू हुआ मौनसून अब तक कई प्रिदेशों में पहुंच चुका है हानकि राजे राजदानी दिली समय देश के कई हिस्तों में लंबे समय से जारी मौनसून का बेसबरी से इंतिज़दार अब खतम होने वाला है दरसल मौनसून विवाग का अनुमान है कि 27 जून को मौनसून राजदानी में दस्तक देगा उदर मौसर विवाग ने आज कई राजियों में जहमाजम बारिश के आसार भी जताएं आपको बता दें पश्चिम बंगाल सिक्किम मिगाले आधी जैसे राजियों में अगले पांच दिनों तक बारिश की संबावना जताई गई है मालमों की केरल करनाटक यासे दक्षन भारत के राजियों में बीते कई दिनों से लगातार बारिश हो रही है वहीं उत्तर भारत के लोग मौसुम का इंतिजार कर रहे है आने वाले दिनों की बात की जाए तो आएमडी के मुताबिक कल यारी 26 जून को भी मौसम समा नहीं बना रहेगा कहीं-कहीं बादर चाहे रहेंगे लेकिन गर्मी का एहसास रहेगा 27 जून को दिल्ली के कुछ इलागों में गरज के साथ छीटा पड़ सकती है 28 जून से दिल्ली वाचियों के लिए मौसम एक बाद फिर तो आना हो जाएगा दिन बर बादर चाहे रहेंगे और दिल्ली के अलग-अलग इलागों में बारिश देखने को मिलेगी इसके बाद 29 जून को भी ऐसा ही मौसम रहेगा और दिन बर रुक-रुक कर बारिश होती रहेगी बताते हैं 28 जून को दिल्ली में लगातार बारिश रहने के बाद 30 जून को भारी बारिश हो सकती है इसे लेकर मौसम विवाग की ओर से येलो लट जारी किया गया है 30 जून को दिन बर मौसम खराब बने रहने की संबावना जताई गई है मौसम विवाग के मुताबिक 30 जून से मौसून की शुरुआत हो जाएगी और आगे भी मौसम यूही बना रहेगा आपको बताते है मध्य पिदेश के वोपाल में आज हांदी और बारिश की संबावना है यहां का नियून तम तापमान 23 डिगरी सेल्सियस और अधिक्तम तापमान 38 डिगरी सेल्सियस तक रहने की संबावना है इसके अलावा चंडीगर में आज बाद अच्छाहे रहेंगे मौसम यूहां के मताबिक यहां का नियून तम तापमान 26 डिगरी सेल्सियस और अधिक्तम तापमान 49 डिगरी सेल्सियस रहने वाला है आपको बता दें मौसम विवाग ने बताया है कि अगले पांस दिनों तक बंगाल से किम अरुणाजर प्रदेश, असम, मेगाले, नागालेंट, मनीपूल, मिदोरम और तिरपूरा में भारी बारिश होने वाली है इसके अलावा 27 जून से यूपी और उत्तरखण में बारिश की गतिविदियां में भड़ोत्री होने की संभावना है इसके अलावा आज कोकाड़ा, गोवा और तटिये करनाटक में भी बारिश जारी रहेगी मद्य महराज और दक्षिन गुजराज में भी आज बारिश हो सकती है मौसम विज्ञानी को ने बताया है कि बंगाल की खाड़ी से दूसरी बार मौनसून सक्री होगा इसके बाद ही राजदानी समयत उत्तरखण में बारिश होने की अच्छी संभावना है ये मौसून जूट के अंतिन दिनों में सक्री होने का अनुमान है मौसम विवाग ने अलट जानी करते हुए बताया है कि 60 किलोमेटर पती घंटे की रफ्तार तरप्रिदेश के 10 जिलों में हवाय चलेंगी इसमें जौनपूर, प्रताबगड, सुल्तानपूर, माराजगन, सिद्दादनगर, बर्लामपूर, श्रवस्ती, बहराइच, लकिनपूर, खीरी और पीलीवीट जिले शामिल है इस खबर उन्पलार इतना ही बनरिया बनिया हिंदी के साथ क्या कभी आपने सुना है? कोई सडक करोडों की लागत से बने और दो ही दिन में खराब हो जाए नहीं, तो ये खबर ध्यान से देखिए क्योंकि यहां सरकार और सरकारी तंत्रों की और से दावों और वादों के बड़े-बड़े पुल बनाये जाते हैं उन्हीं वादों पर सडके भी बनती हैं, जो बारिश की एक मार भी नहीं जहल पाती दरसल प्रधान मंत्री मोदी के बैंगलोरू दोरे से पहले 23 करोड की लागत से तयार की गई सडक, एक बारिश भी नहीं जहल पाई है बैंगलोरू महानगर पालिगा ने हाल ही में सडक का निर्माड कराया था, महानगर पालिगा ने 396 किलोमेटर सडक को बनाया, जो कि बैंगलोरू युनिवर्सिटी केमपस का हिस्सा है प्रधानमत्री मोदी इसी सडक से सोमवार को डॉक्टर भीम राव अमबेट कर स्कूल ओफ एकोनॉमिक्स पहुँचे थे कितनी शिद्दत और मेहनत से सडक बनाई गई होगी, जो राग की एक बारिश में ही बैठ गई सडक के बीचों बीच गढ़ा हो गया, जहां सडक शतिग्रस हुई, वो विस्तुविद्याले केमपस के पास ही है सडक पर गुजरने वाले लोग देखते हैं, लेकिन देख के भी क्या करेंगे, सरकारी तंत को कोशने के अलावा ये कोई पहली बार नहीं हुआ है, जब रोड में इतना बड़ा गढ़ा हो गया हो, इससे पहले प्रधान मंत्री मोदी अप्रैल में जाने वाले थे, तब भी सडक बनाई गई थी लेकिन पियम मोदी का दोरा रद हो गया, सडक की हालत थोड़े ही दिनों में खस्ता हो गई, और सडक पर बीच बीच में गड़े हो गए मान अगर पालिका के इंजिनियर्स का कहना है कि पानी के लीक होने या फिर सीवेज पाइपलाइन के टूटने की बज़े से यह गठा हुआ, प्रधान मंत्री मोदी के आने से पहले इसकी मरम्मत करवाई गई थी स्पेशल कमिशनर बीबी एंपी ने कहा कि प्रोटोकॉल की बज़े से मजदूरों ने इसे दिन राती करके सड़क को तयार किया था इस ख़बर में फिलाल इतना ही, अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ 36 गण की बिलासपूर पुलिस ने एक ऐसा कारणामा किया है जिसकी चर्चा दूर दूर तक है पुलिस ने तसकरों से बरामत हुए गाजे का ऐसा इस्तिमाल किया है कि जिस पर लोगों को भरोसा ही नहीं हो रहा लेकिन घटना ये सच है दरसल बिलासपूर पुलिस का दावा है कि 12 टंग गांजा से उसने 5 मेगवाड बिजली का उत्पादन किया है पुलिस ने इस कारनामे को अधिकारियों की मौझूद्गी में कैमरे के सामने किया है पूरा वागया 36 गढ़के नशा विरोधी अभियान के तहत की गई कारवाई का है जहां पुलिस ने अनोखे तरीके से शुक्रवार को नशीले पदार्थों को नश्ट करते हुए इलाके के एक बायो मास प्लांट में करीब 12 टंग गांजा जलाया पूलिस का दावा है कि गांजे को जलाने के बाद लगबग 5 मेगावाट बिजली का उत्पादन हुआ दरसल बिलासपूर पूलिस के थानों में नशे से आजादी अभियान के तहत जब 12 टंग गांजे को पावर प्लांट की भट्टी में शुकरवार को डालकर नश्ट किया गया जिससे करीब 5 मेगावाट बिजली का उत्पादन हुआ देश में नशीले पदार्त को जलाकर बिजले उत्पादन का यह अनोखा मामला है नशे की सामागरी नश्टी करणग में गांजे के साथ नशीले कफ, सीरप, इंजेक्शन और टैबलेट को भी जलाकर नश्ट किया गया इसके अलावा उन पर बुल्डोजर भी चलाई गई पिलासपुल पुलिस रेंज आईजी रतललाल डांगी ने बताया कि 12-26 जून तक नशे से आजादी पकवाड़ा बनाया जा रहा है इस दोरान सभी थाना छेतों में नशे का कारोबार करने वालों के खिलाफ कारोवाई के दोरान बड़ी मात्रा में गांजा जब्त किया गया था नशीले पदार्थों को जब्त करने के लिए द्रग डिस्पोजल कमेटी बनाई गयी थी कमेटी ने नशे के सावान की सूची तैयार की और उसे पावर प्लांट में डिस्पोजल करने कंडे न लिया गया ताकि विजली बनकर उपियोग किया जा सके जानकारी के मुताबिक बिलासपुर रेंज के सभी थानों में चपती में पान सु तिरपन प्रक्रणों में 12.76 गांजग बरामत किया गया 13 नक पौधा, 8,380 नक टैबलेट, 11,220 नक कप सीरफ, 897 नक कैप्सूल और 222 नक इंजग्सन बरामत किये गये थे जिसे पावर प्लांट की भट्टी में नश्ट कर दिया गया इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहे वन इंडिया हिंदी के साथ नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ मर्दुल चन्देल बिहार के मुगेर से एक ऐसा हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है जिसे सुनकर सभी हैरान है दरसल हुआ यह की शादी के मैच साथ दिन बाद एक नई नवेली दूलन अपने प्रेमी के संग फरार हो गई दरसल उसने अपने पती से कहा की उसे मार्किट से कुछ समान लेना है जिसके लिए पती उसे मार्किट लेकर गया वहीं कुछ देर बाद उसका प्रेमी वहां आया और वो अपने प्रेमी का हाथ पकड़ कर एक स्कॉर्पियो गाड़ी में बैट कर फरार हो गई जिसका CCTV फोटेज भी वायरल हो रहा है आईए दिखाते हैं आपको जे CCTV फोटेज बिहार के मुगेर से एक ऐसा मामला सामने आया है जिसे सुनकर सब हैरान है यहां शादी के महल साथ दिन बाद एक नव विवायता अपने प्रेमी का हाथ पकड़ कर 9-11 हो गई हैरानी की बात यह रही कि पती के सामने ही ये पुरी घटन होई बेबसपती ने उनका पीचा करने की भी कोशिश की लेकिन तब तक दोनों मौके से फरार होने में काम्याब रहे इस मामले की तैकिकाद में जुटी पुलिस ने नई नवेली दुलन और उसके प्रेमी को पकड़ दिया है आपको बताते हैं ये पूरा मामला कोटवाली थाना इलाके का है यहां पोदार कॉरानी के रहने वाले एक युगक की शादी नया राम नगर थाना छेत्र के नौवा गड़ी की रहने वाली एक युखती से बीते 14 जून को ही थी शादी के बाद चार दिन नवी वाहता ससुराल में रही इसके बाद 18 जून को अपने माय के आगई 21 जून को वो वापस ससुराल आई और दूसर दिन यानी 22 को प्रेमी के साथ फरार हो गई आपको बता दें दूलन ने पती से कहा तकी बजार चलिए मुझे चूड़ी और कुछ सामान खरीदना है पती उसे लेकर बजार गया जानना वुगायता अपने पती से बोली आप ही चूड़ी पसंद कीजिए जैसे ही पती चूड़ी पसंद करने लगा वैसे ही दूलन पीचे इंतजार कर रहे अपने पिरमी का हाथ पकड़ कर भाग गई पती ने पीचा भी किया लेकिन तब तक गाड़ी में बैट कर दौनों फरार हो गए वहीं अब पिड़िक अपनी मा और बहन के साथ इस मामले की शिकायत देने कोतवाली पहुंचा पुलिस को बताया गया कि हम लोग कोतवाली थाना इलाके के ही दीन दयाज चौक पर अंजली चूड़ी हाउस खरिदारी कर रहे थे भी मेरी पतनी ने दूसरे यूग का हाथ पकड़ लिया और सड़क पर खड़ी स्कॉर्प्यो कार में पैट कर चली गई वो शादी के जेवर भी साथ में ले गई है और कुछ डॉक्यूमेंट भी रख कर लाई थी जिनने अपने साथ ले गई आपको बता दे हैं इस संबन में दूलन की साथ ने कहा कि हमारा एक ही लड़का है बड़े दून दाम से शादी की थी लेकिन बहु गलत निकल गई उसे अगर प्रेमी के साथ ही जाना था तो वो शादी ही नहीं करती हमारे परिवार के साथ उसके परिवार वालों ने दोका किया अब हमारे परिवार की बेज़जती हो रही है बता दें नया रामनगा थाना पुलिस ने सूचना के आदार पर दूलन और उसके प्रेमी को बरामत कर मुंगेर कोतवाली थाना पुलिस के सुपुर्द कर दिया है इस संबन में कोतवाली थाने में अपरण का मामदा दर्च किया गया है लड़की का मैडिकल कराने के बाद अदालत में वयानतर्च कराय जाएंगे फिलाल प्रेमी को हिराशप में लेकर फूस्ताज की जा रही है फूस्ताज में प्रेमी ने बताया इची जब पेशे से ड्राइवर हूं और दूसरे की गाड़ी चलाता हूं हमारे बीच पिछले 6 साल से प्रिम प्रसंग चला था लेकिन लड़की के घरवाले मुझसे शादी कराने के लिए तयार नहीं थे जबर्दस्ती इसकी शादी दूसरे लड़के से करा दी गई थी इस खबर अकलाल इतना ही बने लिया बने लिया हिंदी के साथ निमंतरन देने के बावजूद बरात में नहीं ले जाने पर एक यूवक ने अपने धूले दोस्त पर मानसिफ प्रताड़ना का आरोप लगाते हुए 50 लाक रुपे का मानहानी का नोटित बीच दिया आपको बताते हैं हरिद्वार के अधिवक्ता अरोण बदोरिया ने बताया कि हरिद्वार के बहादराबाद के रहने वाले रवी नामक यूवक ने अन्ने लोगों के साथ साथ अपने दोस्त चंदशेकर को विवा का नियोता दिया था और बराद में भी चलने के लिए कहा था लेकिन दूला रवी अपने दोस्त को छोड़कर कतित रूप से समय से पहले ही बराद लेका चला गया और जब चंदशेकर समय पर बरात में जाने के लिए पहुंचा तो देखा कि वहाँ कोई नहीं था पता चले कि बरात तो जा चुकी थी अधिवक्ता ने बताया कि इस बात को चंदशेकर ने अपना अपमान समझ लिया और वो इसकदर मानसिक तराम में आ गया कि आत्माहत्या करने की सोचने लगा और दूले पर मानसिक रूप से प्रताडित करने का आरोप लगाते हुए 50 लाग रुपे के मानहानी का कानूनी नोटिस बेज दिया चंदशेकर के वकील के मताबिक चंदशेकर ने जब अपने दोस्त रवी को फोन किया तो उसने कहा कि वो तो बरात लेकर निकल गए है और आप लोगों को अब बरात में आने की कोई जरूत नहीं है आप लोग अपने घर जाओ वकील बदोरिया का कहना है कि चंदशेकर भहुत ज़्यादा मांसिक तराम में आ गया था और वो इस अपमान को सैन नहीं कर पाया था उन्होंने बताया कि इस अपमान को लेकर नियाय दिलाने का भरोसा देकर उन्होंने चंदशेकर को हाथ महत्या करने से रोका चंदशेकर ने अपने दोस्त दूले को फोन करके मानहानी का नोटिस बेजने की बात बताई मगर इसके बात भी उसके दोस्त ने जब उसकी बात को गंबीरता से नहीं लिया तो उसके दूले को 50 लाक रुपे का मानहानी का कानूनी नोटिस बेजते हुए तीन दिन में सरवजनी कुरूप से माफी नहीं मांगने पर कानूनी कारवाई करने की चेतावनी दिये इस ख़बर में फिलाल इतना ही बने रिया वन इंडिया हिंदी के साथ तावड तोड टार्गेट किलिंग के मामलों के बाद कश्मीन में सबसे बड़ी चिंता का विशे है अमारनात यातरा इस मईदें शुरू होने जा रही इस यातरा की सकुषलता प्रशाशन और सैना के लिए एम सवाल कि लिए बन वही है क्योंकि खुफिया जानकारी मिली है कि हाइबिर्ड आतंकी और पत्थरबाद दक्षणी कश्मीर की ओर फूच कर चुके हैं आपको बता दें यातरा का पहला जत्ता जम्मू से उन्ति जून को रवाना होना है शेहर की सुरक्षा को ध्यान में लगते हुए यातरा से पहले करीब 5000 के करीब अत्रिक जवान जम्मू में तैनाद की गए है वहीं किसी भी इस्तिती में निपटने के लिए जम्मू में कोई रियक्शन टीम को भी तैनाद किया गया है बता दे खूफिया जानकारी के मताबिक इस साल होने वाली अमना तैतर में पाकिस्तान बादा डालने के लिए हमला बोल सकता है जिसके लिए वो इस्तिकी बंप या मेगरेटिक बंप का इस्तमाल कर सकता है आपको पता दे हाली के दिनों में जम्मू कश्मीर पुलिस समयद सुरक्षा एजंसियों ने सीमा पार से ड्रोन के जरिये बेजे गए कई इस्तिकी बंप समयद मेगरेटिक बंप को परामत किये है पुलिस ने अलट जारी करते हुए आम जंता से अपील किये कि गाड़ी चलाने से पहले एक बार पूदी गाड़ी को चेक कर ले बीते दुनों जम्मू कश्मीर के उपराजेपाल मनो सिना ने सुरक्षा विवस्ता और अन्य तेयारियों की समिक्षा की है जानकारी के मताबिक अधिकारियों ने इस दौरान सिना को समग्र सुरक्षा इस्तिती से अवगत कराते हुए यात्रा से सम्मंदित अलग-अलग विवस्ताओं पर चर्चा भी की इस खबर में फिलाल इतना ही बनडिया बनडिया हिंदी के साथ शारुखान को बॉलिवूड का वाश्या यू ही नहीं कहा जाता उन्होंने अपने करियर में जो मुकाम हासिल किया है उसके लिए उन्होंने खूब महनत की है आज उन्हें बॉलिवूड में काम करते हुए पूरे 30 साल हो गए है 25 जून 1992 आज ही के दिन शारुखान की पहली फिल्म दिवाना रिलीज हुई थी हलाकि इस फिल्म में में लीड रोल दिवंगत एक्टर रिशी कपूर का था लेकिन सबसे ज्यादा जिस एक्टर की चर्चा हुई वो थे डेब्यो एक्टर शारुखान पहली फिल्म में ही उन्होंने लोगों को अपनी एक्टिंग से दिवाना बना कर उनके दिलों पर छाप छूर दी थी टीवी से बॉलिबुड तक का सफर करने वाले शारुखान आज इंडस्टरी के टॉप एक्टर में शुमार है बाजीगर और डर जैसी ब्लॉगबस्टर फिल्मों के साथ उन्होंने खुद को साबित किया शारुखान ने बॉलिबुड में अपने 30 साल के सफर में कई उतार चड़ाओ देखे लेकिन हार नहीं मानी और महनत करते गए और आज वो लाखों लोगों के लिए एक इंस्पिरेशन बन गए है बॉलिबुड में अपने 30 साल कोरे होने के इस खास मौके पर शारुखान ने ट्वीट कर अपने फ्रांस को शुकरी आदा किया किन खान का ये ट्वीट काफी भावो कर देने वाला है जो तेजी से वाइरल हो रहा है शारुखान ने अपने ट्वीट में लिखा कि काम कर रहा हूँ और अभी देखा आपका ये धेर सारा प्यार जो आप 30 साल से मुझ पर लुटा रही है अभी एहसास हुआ कि आपको एंटर्टेन करने की कोशिश करते हुए मैंने अपनी आधी से ज़्यादा जिन्दगी निकाल दी है कल थोड़ा वक्त निकाल कर आप लोगों से बाद करूँगा इस प्यार के लिए शुक्रिया इसकी बहुत ज़रुद थी पतादे कि शारुखान ने थिएटर से अपने करियर की शुरुआत की थी आज वो जिस मुकाम पर है उसे उन्होंने कड़ी मेहनत से हासिल किया है शारुखान जब थीएटर करते थे तब वो बहुत ही साधारण लुक में रहते थे इसके बाद दूरदर्शन पर आने वाले सीरियल फौजी और सरकस से एंटर्टेन्मेंट इंडस्ट्री में कदम रखा और बीना रोके आगे बढ़ते रहे आज शारुखान वाले बुट के बाज़ चहां किंग खान किंग ओफ रोमांस जैसे नामों से मशूर है किंग खान ऐसे एक्टर हैं जिसने लोगों को सपने देखना सिखाया प्यार करना सिखाया जिंदगी से लड़ना सिखाया और महनत करना सिखाया शारुखान 56 साल के हो गए है फिल्म प्रोजेक्ट की बात करें तो पठान, जवान, डंकी किंग, खान की अपकमिंग फिल्म में हैं इसके अलावा ब्रहमास्त्र, टाइगर थ्री, लाल सिंग चंधा और रोकेटरी दननम्बी इफेक्ट में आपको उनका कैमियो रोल देखने को मिलेगा अब उनके फैंस बेसबरी से उनकी अपकमिंग फिल्मों का इंतिजार कर रहे हैं फिल्हाल इस खबर में तना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहे हैं वन इंडिया हिंदी के साथ बॉलिवूट के दबंग एक्टर सलमान खान 56 के हो गए हैं सुपरस्टार सलमान खान को इंडिस्ट्री में कई नामों से पुकारा जाता है इनमें जो सबसे ज्यादा पॉपुलर है वो है भाईजान सलमान को उनके फान से लेकर इंडिस्ट्री के उनके कई कलीक्स भाईजान कहे कर ही पुकारते हैं लेकिन बॉलिवूट एक्टरेस सारा अली खान ले जाने अंजाने में भाईजान को नराज कर दिया है भरी महफिल में सारा ने सलमान खान को कुछ ऐसा कह दिया कि भाई जान उनसे नराज हो गए है दरसल बीते दिनों अबुधाबी में आईफा अवोर्ड्स 2022 का आयोजन हुआ था जहां बॉलेबुट के कई सितारे पहुचे थे अवोर्ड्स शो को टीवी पर आज रात आट बजे दिखाया जाएगा इस बीच शो के कई प्रोमो वीडियोज सामने आ चुके है इन्ही में से एक वीडियो ऐसा है जो इस समय शोशल मीडिया पर खूब चर्चाओं में है वीडियो में देखा जा सकता है कि सारा बातों ही बातों में सल्मान खान को अंकल कह देती है जिसके बाद भाईजान को गुस्ता तो आता है लेकिन वो अपनी नराजगी जाहिर नहीं करते सल्मान इशारों ही इशारों में कहते हैं कि आपकी पिक्चर तो गई जिसके बाद सारा कहती हैं कि मेरी पिक्चर क्यों गई इस पर सलमान कहते हैं कि आपने सब के सामने मुझे अंकल बुलाया इसके बाद सारा कहती हैं कि आप ही ने तो कहा था कि सब के सामने अंकल बुलाओ इसे सुनने के बाद तो इवेंट में आए सभी सितारे अपनी हसी पर कंट्रोल नहीं कर पाते और सभी जोर-जोर से हसने लगते हैं वहीं सल्मान शांत खड़े हुजाते हैं वीडियो में देखा जा सकता है कि खुद सल्मान और सारा भी इस मज़ेदार इंसिडेंट को इंजुआए करने लगते हैं दोनों को फिर 1997 की फिल्म जुड़वा के गाने पर थिरकते हुए भी देखा जा सकता है वीडियो पर लोगों के अलग-अलग रियक्शन्स आ रहे हैं एक यूजर ने लिखा सारा ने सल्मान खान को गुस्सा दिला दिया है तो दूसरे ने कहा ये देखने के लिए और इंतिजार नहीं कर सकता कई लोग सारा के हूमर की तारिफ कर रहे हैं और उन्हें एंटर्टेनिंग बता रहे हैं शोशल मीडिया पर ये वीडियो खुब वारल हो रहा है तो वहीं वर्क फ्रेंट की बात करें तो सारा अली खान लुकाचिपी 2 और गैस लाइट में नज़र आने वाले हैं तो महीं सल्मान खान कभी ईद कभी दिवाली गौट फादर टाइगर थ्री में नज़र आने वाले हैं फिलहाल इस खबर में तना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे हैं वन इंडिया हिंदी के साथ भारत और श्रिलंगा की महीला टीम के बीच इस वक्त तीन मैचों की T20 सीरीज के लिए जा रही है मकाबले की बात करें तो पहला मैच भारती टीम ने जीता और इसके बाद दूसरे मकाबले में शनिवार को टीम इंडिया ने जबर्दस जीत हासिल करते हुए सिरीज में दो जीरो से भड़त बना ली है साथ ही सिरीज पर विकपजा कर लिया है बात करें मकाबले की तो श्रिलंगा की टीम पहले बलेवाजी करने उतरी श्रिलंगा के लिए टीम की कप्तान और साथी ओपनिंग बलेवाज ने शांदार बलेवाजी की और टीम के लिए 87 रन जोड़े दोना ही खिलाडी जिनमें विश्मी गुणारतने और कप्तान चामीरा अट्टा पट्टू रही जिन्होंने 87 रन जोड़े और साथी टीम को बहतर शुरुआ दिलाए इस जोड़ी को पूजा वस्त्राकार ने तोड़ा और टीम इंडिया को पहली सफलता थी इसके बाद लगाता श्रिलंका की टीम के बल्लेबाज एक के बाद एक आउट होते चले गए और कोई भी खिलाडी दोरे अंग तक नहीं पहुच पाया भारती टीम के लिए सबसे ज़्यादा विकिट दिप्ती शर्मा ने चटकाई साथी रेनुका और राधा पूजा और हर्मनप्रीत को भी एक एक विकित बाद करें अगर भारती बल्ले बाद की तो 126 रनों के लक्षे का पीछा करने उत्री भारती टीम को स्मृती मंदाना ने शांदार शुरुआ दिलाई 34 गेंदों में 49 रन की पारी खेलते हुए टीम को जीत दिलाने में एहम भूमी का निबाई इसके लावा बात करें अगर टीम के अन्य खिलाडियों की तो कप्तान हर्मन प्रीत कौर ने शांदार 32 गेंदों में 31 रन की पारी खेलते हुए टीम को जीत दिलाई और वह नोट आउट रही बता दें कि हर्मन प्रीत कौर ने T20 में मिताली राज के सबसे ज़्यादा रन बनाने के रिकौर्ड को भी तोड़ा और साथ ही उन्होंने शांदार बल्ले बाजी भी की अगर बात करें श्रिलंका की गेंद बाजी की तो टीम के लिए ओशाधी ने दो विकेट चटकाई साथे इनोका भी दो विकेट चटकाने में काम्याब रही बराल अब तीसरे मुकाबला खेला जाएगा देखने वाली बात होगी क्या कुछ होता है आपकी क्या राय है क्रमेंट करके ज़र बताएं वीडियो को लाइक करें शियर करें और वन इंडियो को सब्सक्राइब करें नमस्कार पैंगलूरू के एम चिननस्वामे स्टेडियम में खेले जा रहे रंजी ट्रॉफी फाइनल मुखाबले में मंध्य प्रदेश की टीम ने चौथे दिन 536 रं बनाए तो वहीं चौथे दिन का खेल समाप्त होने तक मुंबई की टीम ने दो विकिट खोकर 113 रं बना लिये हैं आपको पता दे कि बारिश की वजह से चौथे दिन का खेल एक घंटा देड से खत्म हुआ तीसरे दिन की बात करे तो मध्य प्रदेश की टीम ने तीसरे दिन का खेल समाप्त होने तक 3 विकिट के नुकसान पर 368 रं बनाए थे वहीं चौथे दिन टीम अपने ओवरनाइट स्कोर में 168 रं ही आगे जोड सकी लेकिन इस 168 रं की वजह से मध्य प्रदेश 536 रं तक पहुँच पाया और मुंबई के खिलाफ 162 रं की बड़त पाकर इस मुकाबले में रंजी ट्रॉफी जीतने का दावेदार बन गया है आपको बता दे कि मध्य प्रदेश के लिए इस मुकाबले में यश्दूबे, शुभम शर्मा और रजत पड़िदार ने शतके पारी के लिए इन तीनों ही बल्लेबाजों की शतक के वजह से मध्य प्रदेश इस मुकाबले में मजबूत हो गया है चौथरे दिन की बात करें तो बल्लेबाजी करने उतरी मुंबई की टीम ने दूसरी पारी में कप्तान प्रत्वी शौ के साथ यश्दूबी जैस्वाल के बजाए हार्दिक तोमर को बल्लेबाजी के लिए भेजा ताकि मुंबई की टीम जितने हो सके उतने रन और जोड़ कर इस मुखाबले में वापसी कर सके लेकिन अब ऐसा दिखाई दे रहा है कि पांच में दिन मध्य प्रदेश की टीम रंजी ट्रॉफी 2021 की सीजन को जीत कर एक नया कीरतिमान रचेगी इस वक्त मध्य प्रदेश की टीम रंजी ट्रॉफी से मातर एक कदम दूर नजर आ रही है मध्य प्रदेश के लिए इस मुखाबले में हर एक खिलारी ने शांदार प्रदर्शन करके दिखाया है वहीं आप मुंबई की बात करें तो मुंबई की टीम इस मुखाबले में पीछे है और पांचवे दिन रंजी ट्रॉफी जीतने के लिए उन्हें किसी चमतकार की जरूरत है मुंबई की गेंबाज भी इस मुखाबले में धेर नजर आए जहां दूसरे और तीसरे दिन मुंबई की गेंबाज विकेट के लिए तरसे वहीं चौथे दिन शम्स मौलानी ने पंजा मार कर चौथे दिन मुंबई को वापसी कराई फिलहाल मुंबई की टीम इस मुखाबले में 49 रनों से पीछे है अगर पांचवे दिन मध्य प्रदेश की गिनबाज मुंबई के जल्दी विकेट निकाल लेते हैं तो फिर ये मुखाबला पूरी तरह से मध्य प्रदेश के गृफ्त में आ जाएगा इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लिया बने रही है वन इंडिया के साथ अगर आज के दिन के मैं बात करूं तो आज का दिन खास्तवार पर फरस्टाफ के दौरान आपको excessive mental stress हो सकता है कोई पुराना matter आपके सामने आ सकता है जो आपके तनाव को और बढ़ा कर जा सकता है इसलिए सोच के समझ कर matters को सारे positivity के साथ अध्यन करके आगे बढ़ने की जरूरत है रुके उड़े काम आपके आगे बढ़ने शुरू होंगे अगर वो चीज किसी निवेश से संबंद रखती हुई आपके सामने आती है या आप काफी समय से निवेश करने की सोच रहे थे कुछ property matters में आगे बढ़ने की सोच रहे थे और चलते चलते कुछ ब्लॉके जा रहा था वहाँ पर किसी एक व्यक्ति विशेश की तरह से आपको आज के दिन बहुमूल राए मिल सकती है आज के दिन investment point of view से काफी अच्छा दिन साबित हो सकता है अगर tactfully बिताया जाए तो बात करते हैं विर्शव राशी वालों के लिए स्वास्त संबंदी चिंताएं विर्शव राशी वालों आपके लिए बढ़ सकती हैं आज के दिन आपका और आपके माता या माता तुलिक किसी सदस्से का स्वास्त आपको चिंता दे सकता है तो वहाँ पर आपको balance बनाए रखने की जरूरत है साथ ही साथ आज के दिन आपको अपने आपको तनाव रहित होने के साथ साथ अपने lifestyle improvement techniques पर भी काम करने की जरूरत है आज के दिन आपको अपने लिए थोड़ा सा निकालना चाहिए जहाँ पर आप आप आखलन कर सकें कि क्या situation किस तरह से चल रही है उसमें किस तरह का interventions किस तरह का मुल्यांकन करके कौन से step आप अपनी आत्मिक शांती के लिए ले सकते हैं क्यूंकि अगर आप आत्म चिंतन आज के दिन करेंगे तो आप पाएंगे कि आपने काफी दुनों से अपने स्वास्त को या mental health को इग्नॉर करके आप चल रहे थे बात करते हैं मिथुन राशी बालों के लिए कामकाज के संदर्म में मिथुन राशी बालों आज के दिन आपको ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत है लंबे समय से चल रहा तनाव कारिशेत्र के संदर्ब में आपको आज के दिन कोई नकोई नुकसान पहुचा कर जा सकता है इसलिए कारिशेत्र में कॉम्यूनिकेशन को क्लारिटी के साथ लेकर आगे बढ़ना है शब्दों का प्रयोग और जिस सेंस में आप बात कहा रहे हैं उसी प्रस्पेक्टिव में या उसी सेंस में सामने वाला आपकी बात को समझे इसकी आपको पूरी कोशिश करनी चाहिए कारिशेत्र में पराकरम की वृद्धी होगी मन आपका शानत रहेगा लेकिन कॉमिनिकेशन पॉर्ण आपको आज के दिन पॉजिटिव होकर क्लारिटी के साथ बढ़ने की जरूरत है बात करते हैं करक राशी वालों के लिए करक राशिवालों आज के दिन के मैं बात करूँ तो आज के दिन पॉजिटिविटी को इंब्रेस करिए समानेता आपकी परिस्थिती चलेगी कुछ खास उतार चड़ाव चीजों में देखने को नहीं मिलेगा जैसे चल रही हैं सिटुवेशन वैसे चलती रहेंगी लंबे समय से चल रहा पारिवारिक तनाव साजा होता हुआ नजर आएगा कुछ नई दिशा निर्देश सूचना संकेत आपको किसी मेत्रपूर्ण व्यक्ति विशेश से मिल सकते हैं जो कारशेतर के संदर्व में आपकी उननती के लिए कोई ना कोई स्टेप लिया जा सकता है या कारगर वो व्यक्ति हो सकता है विदेश यात्रा से संबंदित विदेश रहने इस्थान गमन से संबंदित या वहाँ पर settlement से संबंदित कोई ना कोई अगर आप प्रयास कर रहे थे तो उसमें आज के दिन positive step आपको देखने को मिल सकता है बात करते हैं सिंग राशी वालों के लिए सिंग राशी वालों आज का दिन थोड़ा सा ओर जावान बनाने के अपने आपको कोशिश करिये चीजों को विवस्ति धंग से लेकर आगे बढ़िये और अगरास रही है डिस्रिप्लिन रही है हाला कि फर्स्टाफ के दौरान थोड़ा सा आलस आपको सता सकता है कारेशेतर में कुछ चीजों को महत्रपूर्ण तथियों को इग्नोर भी कर सकते हैं तो आज के दिन अटेंटिवनेस जितनी आप अटेंटिव बन के चलेंगे उतना आपके लिए अलर्टनेस आपके लिए पॉजिटिविटी लेकर आएगी साथी साथ डिस्रिप्लिन अप्रोच लेकर चलेंगे तो आपके कारेशेतर में चल रही अनिमिताओं को आप आकलन भी कर पाएंगे समझ भी पाएंगे गैप आइटिफिकेशन के बात आप उसमें महत्रपूर्ण कोई स्टेप भी ले पाएंगे साथी साथ आज के दिन स्वास संबंदी चिंताएं भी आपको सेकंड हाफ के दौरान सता सकती है खास तोर पे पेट संबंदी रोग से आपको साफधान रहने की जरूरत है बात कर दें कनेराशी वालों के लिए परिस्तितियां करने राशी वालों आपके लिए बिल्कुल ठीक चल रही है अनुचित जो आपकी भाशा बीच-बीच में हो जाती है जहां पर आप स्ट्रेस आउट हो जाते हैं और परिवार पे स्ट्रेस निकाल देते हैं पर आज के दिन आपको थोड़ा कंट्रोल करने की जरूरत है स्ट्रेस फैक्टर्स को बैलन्स आउट करिए शब्दों का प्रियोग सोच के समझ के करिए खासतर पे निजी संबंदों में क्योंकि यही आज के दिन से दरार डालने का काम कर सकते हैं साथी साथ निवेश करने से पहले सारे आयाम को सारे आस्पेक्ट्स को सोच के समझ के आगे बढ़ने में ही पूर्टा आपको देखने को मिलेगी गुल मिला के आज का दिन अगर टैक्टफुली बिताया जाए तो काफी ज़दा लाबदा एक सिद्ध हो सकता है बात करते हैं तुला राशी वालों के लिए तुला राशी वालों आज के दिन के मैं बात करूँ तो आज का दिन जल्दबाजी में निवेश करने से बचा कर चलना है अपने आपको impulse पर आकर नाक तो shopping करनी है ना ही कोई investment partner को आगे लेकर जाना है अगर आपको लगता है कि आपके उपर कहीं से pressure आ रहा है कुछ deal करने का, कुछ चीजे खरीदने का तो आज के दिन आप उसको postpone कर सकते हैं unless and until आपने सारे तक्षियों को review कर लिया है तब आपका निवेश करना बनता है नहीं तो लंबे समय में यही किया हुआ निवेश आपको mental tension दे कर जा सकता है साथी साथ जोलोग नौकरी चेंज करने के एक्षुक हैं अगर आप अपने प्रयासों में तेजी आज के दिन लाएंगे तो आपको 10-15 दिन के अंदर अंदर शुबता या शुबसंकेट चीजों में देखने को मिलेगी चले बात करते हैं व्रिश्चिक राशी बालों के लिए व्रिश्चिक राशी बालों अगर आज के दिन की मैं बात करूँ तो आज का दिन सोच के समझ के सारे आयाम को अपने फेवर में लेकर आगे बढ़ने की जरूरत है नकरात्मक उर्जा को अपने आप से दूर रखिए विवस्तित रहिए, औरगनाइस रहिए, डिस्सिप्रिन रहिए अपने लिए भी समय निकाल पाना उतना ही जरूरी है जितना की आज के दिन आप प्राथमिक्ताओं के दाएरे को बढ़ाते हुए और ज़्यादा चीजों में भी फोकस अपना बना रहे है कारे शेत्र के एक्स्पैंशन के बारे में अगर आप सोचना चाहें के लिए सिचुवेशन दोर पॉसिटिव होते हुए नजर आएंगी बात करते हैं धनूराशी वालों के लिए कारे शेत्र में धनूराशी वालों आज का दिन आपके लिए काफी ज़दा टाइरिंग और टाक्सिंग हो सकता है स्वास संबंदी चिंताएं आपको सता सकती है खास तोर पे परिवार पक्ष से आपको कुछ न कुछ नेगेटिविटी देखने को मिल सकती है परिवार में छोटी मोटी बातों को लेकर बहस हो सकती है संतान पक्ष से आज के दिन आपके चिंताएं बढ़ सकती हैं इसलिए आज के दिन आपको वेवस्थित धंग से परिवार की सारी उत्तरदायत्मों की पूर्ती करते हुए कोई एक effective यह थोस निरने आज के दिन लेने की जरूरत है साथी साथ अगर आप traveling में interested है या आपकी कोई long term travel या कारेशेतर से संबंदिट travel indicated है तो वो आपके stress factors को balance करती हुई जा सकती आपको rejuvenate करती हुई जा सकती और prepare कर सकती आगया आने वाली चुनोतियों के लिए तो कुल मिला कि आज के दिन कारेशेतर से थोड़ा सा आपको समय लेकर अपने उपर काम करने की जरूरत है जिससे की आप rejuvenated feel कर पाएं बात करते हैं मकर राची वालों के लिए मकर राची वालों अगर आज के दिन के मैं बात करूँ तो आज का दिन आपके लिए नए उर्जा का एक प्रतीक बनमाना जा सकता है संबंदों में positivity देखने को मिलेगी कोई परिवारिक स्थर पे अगर आपका कोई तनाव या चुनोती आपके लिए आ रही होगी रिष्टों में संबंदों में वो भी अब challenge आज के दिन खतम होता हुआ नजर आएगा या उसकी परिस्थितिया नुकूर होती हुए नजर आएगी कोई दिशा निर्देश सूचना संकेत या कोई एक महतरपूर्ण परिस्थिति आपके लिए किसी व्यक्ति विशेश की तरफ से आ सकती है जो आपके रिष्टों में कोई एक अच्छी positivity लेकर परिस्थिति बन सकती है साथी साथ लंबे समय से चल रहा पारिवालिक चनाओ साजा होता हुआ नजर आएगा लेकिन आपको सोच के समझ के आगे बढ़ने की जरूरत है महतरपूर्ण ये है कि आप साई समय पर किस तरह का महतरपूर्ण डिसिजन लेते हैं तो आज के दिन टाइमिंग का आपको ख्याल रखते हुए कोई भी डिसिजन लेने की जरूरत है बात करते हैं कुमराशी बालों के लिए कुमराई शिवारों आज का दिन मेहनत जादा करा सकता है टाइरिंग टैक्सिंग हो सकता है चिटड़ापन भी बढ़ सकता है खान पान अनियंतरित हो सकता है situations को balance out करने के लिए खान पान पे पहले पूरा ध्यान देने की जरूरत है नकरात्मक्ता को अपने आप से दूर रखे मन को शांत रखे साथी साथ काम का बोज बढ़ सकता है अपने आपको relax रखने की कोशिश करिए priority wise चीज़ों को handle करने की कोशिश करिए क्योंकि pile up अगर आपकी चीज़े होंगी तो आपका तनाव या stress factor और एग्रिबेट होता हुए नजर आएगा जो लोग promotion के एक शुक थे या promotion की परिस्थितिया बन रही थी अब उनके लिए वो परिस्थितिया नुकूल होती हुए नजर आएगी इसी के संदर्व में नौकरी चेंज करने के लिए जो लोग एक शुक थे या प्रियास रथ थे अब उनके प्रियास कारगर होते हुए नजर आएगे विदेश settlement की परिस्थिती तेज तरीके से अब आगे बढ़ते हुए नजर आएगी आगे बढ़ते चलिए आप अपने आपको उर्जावान बनाईए परिस्थितियों को अपने फेवर में लाईए साथी साथ आज के दिन दृष्टी कोण को आज के दिन आपको और प्रबल बनाना है अपने चीजों को देखने के नजरिये को बदलिए पॉजिटिविटी आपके लिए आजाएगी साथी साथ कारिशेतर में नई स्ट्राटेजी का भी आप आज के दिन अब लोकन करते हुए उसको भी एक्जिक्यूशन मोड में ला सकते हैं कारिशेतर में बिस्तार की परिस्टितियां बनी हुई है इसी के साथ मुझे आग्या दीजे मैं कल फिर आजरोंगे नमस्कार महराश्ट के सियासी संकट में एक जबरदस्त मोडा गया है सिपसेना से बागी हुए एकनाथ सिंदे ने बीजे पी के साथ मिलकर सरकार बनाने की कबायत शुरू कर दी है इंडिया टूडे की खबर के मुताबिक एकनाथ सिंदे सुक्रोबार की रात गोहाटी से निकले थे उन्होंने बडोदरा में जाकर महराष्ट के पूर्व सियम और बीजे पी के दिगज नेता देवेंद्र फटनवीस से मुलकात की ऐसे भी दाबे हुए कि अमित साभी बडोदरा में मुझूद थे लेकिन इसकी किसी ने पुष्टी नहीं कि है कि अमित साभी बैठक में थे या नहीं मेडिया रिपोर्ट के मुताबिक गोहाटी के होटल में बागियों के साथ रह रहे एकनाथ सिंदे प्राइवेट जेट से सुक्रोबार की रात बडोदरा रवाना हुए थे एकनाथ सिंदे ने बडोदरा में फटनवी से मुलाकात की उनसे मुलाकात के बाद सिंदे सनिवार की सुबद 6 बच कर 45 मिनट पर गोहाटी